हलो बच्चो कैसे आप क्या हाल चल आपकी CMA Intergroup 2 Corporate Accounting का आज मैं आपके लेके आ रहा हूँ Marathon Part 2 ये 2022 syllabus में Marathon Part 2 और इसमें मैंने पूरी कोशिश किये कि Part 1 के बाद जितने chapters बज़ते हैं उन सबको मैं कबर कर लू आगे की दो मिनिट बहुत धान से मेरी बात सुनेंगे फिर Marathon में Entry करते हैं और आपको आपका time waste नहीं करूँगा क्योंकि time बहुत किमती है दोखो इस Marathon के अंदर में जितने भी theory आपके लिए relevant है जितने भी practical concept आपके लिए relevant है जितने भी MCQ बन सकते हैं आपका अभी जो model question paper नहीं रिलिज किया उन सब को मैंने इस आपका marathon part 2 में cover करने कोशिश किये मेरे बचे जो बच्चा इस marathon को ठीक से revise कर लेगा और उसके बाद regular class में जो question उन्होंने solve किया है बस page परट लेगा उसका कोई भी कोशिशन एक्जाम में छूट जाए ऐसा होई नहीं सकता ये notes जिससे मैं आज आपको revise कराऊंगा इस notes को मैंने video के description में upload कर दिया है उसको download कर लेंगे सम्हाल कर रखेंगे क्योंकि यही notes में बच्चे exam के time पे पूरे syllabus को आपको 2-5 गंटे में revise करने में आपको help करेगा must तरीके से तो आए time waste नहीं करते हैं मैं आपको थोड़ा सा एक short में brief introduction दे दू कि marathon part 2 के अंदर में जिन chapters को में लो cover कर रहे हैं उसमें है एक आपका employees stock option plan employees stock purchase scheme यहीं कि एक chapter आपका buy back of equity shares issue of adventure, redemption of adventure, banking company, insurance, index 1, index 2, index 10 I think 3 या 2 index बच गए time नहीं मिल पाया क्योंकि आप मुझे नए recordings पे काम करना है जो नए बैस शूरू होने वाला उन पे work करना है तो मेरे बच्चे आज और इस पार जो marathon आपका जाएगा आपके attempt में वो इतने तक ही जाएगा जो December वाले बच्चे होंगे उनके लिए बाकी भी चीज़े लेकर आजाओंगा लेकिन believe कीजिए जो marathon part 2 है और जो marathon part 1 जिन बच्चों ने नहीं देखा जल्दे से channel पर देख लिजए उसका description में link भी दे दूँगा इन सबकों मिलाके आपके booklet का 95% syllabus मैंने cover कर दिया है यानि कि जो बचा दो दिन का time proper तरीके से devote कर लेगा वो पूरा 100% syllabus आपका मतलब 95% आप revise कर लेंगे जो index छोट गए है आप एक काम कीजिए जो class में मेरे साथ notes बनाए है आप उससे revise कीजिए बहुत बेहतरीन तरीके से आपको class मेंने पढ़ाया है वो देखते ही सारी बाते recall हो जाएंगे चलिए आगे बढ़ने के पहले वीडियो को जरूर लाइक कर दिजिए क्योंकि believe कीज बहुत मस्त तरीके से recording किया है और मस्त तरीके से आपका exam जाएगा इस बात को ensure करेगा यह marathon बच्चे all the way time risk किये बेगर आई शुरुबात करते है अपना marathon part 2 and first chapter आपका employees stock option plan thank you बच्चो आई स्टार्ट करते है हलो बच्चो कैसे हैं आप क्या हाल चल आपके CMA Intergroup 2 corporate accounting के इस marathon कम revision series में जिस chapter कम revision करने वाले हैं that is employees stock option plan and employees stock procedure scheme डोनों में बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपने पढ़ाई क्या हुआ है बिलिब कीजिए बहुत ही मस्त तरीके से मैं यहाँ पर revise कराऊंगा पूरी कोशिश करूँगा कि जितने भी इसके theory है जितने practical हैं जो MCQ बन सकती हूँ उन सबको मैं यहाँ पर cover करूँ यह notes जिससे मैं आपको revise करा रहा हूँ बचे वीडियो के description में मैंने upload कर दिया उसको download कर लेंगे संभाल कर रखेंगे same notes exam के time पे 5-10 minutes में पूरे chapter को revise करने में आपको help करेगा आईए ना शुरू करते हैं complete revision देखो employees stock option plan and employees stock procedures की में एक word है that is called stock इस stock का क्या मतलब होता है bundle of shares येस bundle of shares ध्यान सुनेंगे आप जब भी कोई company अपने organization के अंदर जो उनके quality employees होते हैं quality human resources होते हैं उनको लंबे समय तक अगर retain रखना चाहते हैं वो चाहते हैं कि लंबे समय तक हमारे company में काम करें तो company के पास आज एक बहुत अच्छा जो आपका उपाय चलता है that is what कि उनको अपने company के shares उनको offer करें या तो free of cost free of cost या फिर बहुत ही minimum price पे as compared to prevailing market price इससे क्या होता है कि जब employees हमारे company के shares purchase कर लेते हैं या हम उनको दे देते हैं तो उनको भी लगता है कि हम भी इस company के अंदर में एक as a owner है और वो लंबे समय तक आपका organization को जी जान से वो मेनत करके आपको serve करते हैं ये जो company अपने employee को shares issue करते हैं under the scheme of employees stock option plan या फिर employees stock purchase scheme इसकी accounting कैसे होता है company के book में यही chapter आपको सिखाएगा ठीक ना तो मैं आपको बता दू हम लोगों ने पढ़ा भी है और हम आपको यहां पर revision भी कराएंगे कि दो पार्ट में इस chapter का पूरा का पूरा revision होगा पहले पार्ट में हम लोग employees stock option plan या फिर scheme meaning same होता है employees stock option plan का revision करेंगे और फिर employees stock purchase plan के अंदर में accounting कैसे होता हम उसका revision करेंगे ठीक ना एक शीज़ तो पका है कि in order to retain quality human resources in the organization कहते हैं कि offer कौन company company offer innovative compensation strategy to their employees including directors one of such category of innovative strategy involved paying compensation the value which is based on value of the company's stock यानि की bundle of shares shares के बिस पे उनको compensation pay करना वो यहां पे cover होता है फिर मैं इन theory पे थोड़ा सा बाद में आना चाहता हूँ पहले मैं इसको practically आपको revise करा दूँ फिर इन theory को भी देख लेंगे and कुछ sections तो बहुत important है हम उसके उपर में भी आप यहां पे focus करेंगे क्योंकि MCQ में इन sections के आने के बहुँ ज़ादा chances है आईए ना पहले start करता हूँ employees stock option plan के अंदर में accounting कैसे होएगा employees stock option plan में बताओ पहले होता क्या है हम लोग क्या करते हैं कि आज हम अपने employee को बोलते हैं जैसे मालो यह time period दान सुनिए फिर मैं आउँग आउँगा आज हमने अपने employee को कहा suppose that आज का दिन आपका first April 2024 है कोई भी date हो सकता है हमने अपने employee को कहा कि देखो जी आप एक, दो, तीन ये तीन साल, चार साल, पांच साल, एक साल, दो साल कुछ भी हो सकता है फिलहाल हमने अपने employee कहा कि आप हमरे पास 3 years तक काम कर लो अगर आप 3 साल तक काम कर लोगे तो आप लोगों को मैं यहाँ पे 10,000 shares आपको दूँगा कौन कह रही है, company कह रही है कि 10,000 shares हम आपको देंगे आज नहीं, कब देंगे, 3 साल अगर काम कर लोगे तो तो जितने साल आपको काम करने का हम condition डालते हैं कि हमारे company में आज से इतने समय तक आपको रहना होगा, इसको हम क्या बोलते हैं जी, wasting period क्या बोलते हैं, wasting period wasting period आपका, है ना जितने समय तक काम करो अगर आप इतने समय तक काम कर लोगे तो हमने कहा कि आज जिन share की market price आज इसका market price मानलो आपका 30 रुपीज है हम उन share को आपको मानलो यहां पर 5 रुपीज की rate से देने को त्यार है तो جzen shares की value आज 30 रुपीज है हम आपको 5 रुपीज के rate से देने को तियार है, यह जो 5 जिस rate से हम आपको shares देते हैं, उनको क्या है बोलते हैं, exercise price यहाद है आपको exercise price हम इसको बोला करते थे कि इस price से आप shares को purchase कर सकते हो यानि कि इस option को exercise कर सकते हो आपका यहाँ पे ठीक न तो हमारा यहाँ पे हमारी जो company वो कहते है कि जिन shares को जो 30 रुपिज के shares है 5 रुपिज के इसाब से मैं अगर अपने employee को देता हूँ तो per share मुझे 25 रुपिज का loss होगा यह loss भी एक तरीके से मैं अपने employee को compensation ही तो दे रहा हूँ क्योंकि इन shares को market में मैं sale करता तो market में sale करके मुझे 30 रुपिज के हिसाब से एक share का पैसा मिलता जबकि मैं अपने employee को 5 रुपिज के rate से दे रहा हूँ तो per share जो मुझे 25 रुपिज का loss होगा because of this is of उस 25 को company कहते है का हम इसको अपने profit loss में खर्च करूप में दिखाएंगे तो income tax ने कहा कि ठीक है यह जो 10,000 shares में 25 के साब से जितना भी आपको loss होगा इन सारे loss को किसी एक साल के profit loss में दिखाने के बजा है अगर यह employee आपके पास 3 साल तो काम करेंगे तो इन सारे खर्चों को 3 से divide कर दो और फिर जितना जितना आएगा उसको हर एक साल के profit loss में दिखाओ यह जो accounting होगी यह कैसे होगी उन्हीं के बारे में हमें यहाँ पर सीखना है मैं बिल्कुल आपका समय waste नहीं करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इस सारी बाते एक size price क्या होता है wasting period क्या होता है इन सबको पहले क्यों ना मैं numerically आपको यहाँ पर समझा दू फिर theory को एक बार फिर से वहाँ पर revise करा दू accounting treatment of ESOP में revision question number one मेरे साथ देखेंगा आप यहाँ पर revision question number one आपको chapter का concept revise हो गया कि क्यों यह chapter बना है क्योंकि जो भी employees को आप बिल्कुल throw away price पर अगर कोई हम shares offer करते हैं तो company को यहाँ पर एक loss हो रहा है company कहती है कि एक तरीके से अपनी employee को compensation ही तो pay कर रहे हैं जैसे salary pay करते है compensation करूप में हम यहाँ पर यह भी compensation करूप में दे रहे हैं तो income tax authority company को क्या बोलते हैं कि जितना भी आपको loss हो रहा because of this compensation उसको जितने साल तक company में उस employee को आप अपने पास return रखोगे उतने साल में divide करके हर एक साल कुछ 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 खर्च दिखाई हो कैसे दिखाया जागा वही हम यहाँ पर study करेंगे सुनेंगे द्यान से revision question number one basic question है first April 2024 को x limited announce 20,000 equity shares of 10 each आज के दिन पर 20,000 shares हमने क्या-क्या announce किया company ने जिनका face value 10 रुपिज था लेकिन आज उसकी market value क्या था जी 65 on date of announcement तो जिन जो shares आज 65 रुपिज के थे ना बचे कहता है कि उनको हमने दिया as iso to employee at an excise price of 5 रुपिज 65 का समान employee को 5 रुपिज के rate से देने की बाद करते हैं wasting period कहता है कि 3 years होगा आप जानते हैं कि wasting period का मतलब कि जितने समय तक at least आपको काम करना पड़ेगा अगर ये 5 रुपिज के rate सब share सेना चाहते हैं तो आज नहीं दूँगा wasting period end होने के बाद आपको दिया जाता है assume that although options were excised on 31st March 27 यानि कि आज से तीन साल के बाद बोलता है कि बता हो इसके entrance क्या बनेगी देखो मैं आपको हमेशा बता दू क्लास में भी बता है मैं दुबारा बता दू कि जब भी आप ऐसे कोशन को solve करें जिसमें कई सारे date आपके पास हो तो हमेशा होता है कि पहले एक diagram को बना के आप उसने सारी बाते लिख ले और वही काम किया मेरे बचे मैंने diagram पहले से बना दिया ताकि आपका revision का time आपका kill ना हो तो हमने क्या देखा कि 1st April 24 को 20,000 ESOP हमने announce किया अपने employee को आज उसकी market price कितनी है 65 रुपेज और exercise price जिस price पो वो share हम अपने employee को देंगे वो कितना बता रहा 5 रुपेज तो मुझे बताईए कि company को जो loss होगा per share इन ESOP के चलते हो कितना होगा आपका 60 रुपेज यहाँ पे होगा loss per share company को 60 रुपेज का loss per share होगा ठीक ना तो कहता है कि आप इसकी accounting करो देखो यह simple सा कोशन है मैं चाहता था कि आपका mind पूरा fresh तरीके से revise हो जाए company ने क्या बोला कि देखो जी यह जो 60 per share हमें loss हो रहा है तो total हमें loss कितना होगा अगर यह सारे options excise हो जाएंगे तो तो यहां देखिए कहते हैं कि पहले इस 60 को देखो हम क्या बोलते हैं इस 60 को बोलते हैं intrinsic value या फिर market price per option ध्यान से मैं बच्चे यहां पर exam में बच्चे गलतिया करते हैं आप गलतिया नहीं करना यह जो 60 यहां पर निकल का है ना इसको हम क्या बोलते हैं intrinsic value per share intrinsic value का मतलब कि जो भी हम shares एक 65 का 5 रुपिज के हिसाब से अगर employee को दे रहे हैं तो per share हमें loss कितना हो रहा 60 को क्या बोलते हैं या तो intrinsic value per option कह देगा या फिर market price per option कह देगा per option इसको ध्यान एकना per option कह देगा यह निकाल के तो यह हमारा कितना आ गया 60 total expected loss due to ESOP company को total कितना loss होने के chances लग रहे हैं तो 20,000 ESOP है 60 के हिसाब से आपका कितना जी यह आपका 12,000 रुपिज का amount यह mistake है यह loss कितना आपका हो गया 12,000 रुपिज का सही कर लेंगे 12,000 का loss तो खुद सोचो इस 12,000 का जो company को loss होगा इस से company उस employee से benefit कितने साल तक लेगी 3 साल एक साल, दो साल, तीन साल तो कहा जाता है कि 12,000 रुपिज का जो आपको total loss होगा इसको 3 से डिवाइड किजे and 4,000, 4,000 रुपिज हर एक साल आप अपने profit loss में ख़ज को रुप में दिखाईए तो देखिए हम इसमें कैसे accounting करेंगे हमें कहा गया है कि जिस तिन ESOP अनाउंस ह हुआ, जिस दिन ESOP अनाउंस हुआ, उस दिन हम कोई entry पास नहीं करते हैं, अब logic आप अलेरी जानते हैं, मैं फिर भी थोड़ा सा रिवाइज करा दूगा, but we do not pass any entry on the date on which the ESOP has been announced, यह हम पहली entry का पास करेंगे जी, when we are going to prepare our profit loss account, क्योंकि जिस दिन हम profit loss बनाएंगे न बच् expense कितना book होगा, तो first year में यह जो 12 lakhs रुपिज का amount है, इससे हम employee से benefit 3 years लेंगे, तो हर एक साल हम अपने profit loss में कितना खर्च दिखाएंगे, 4 lakhs रुपिज का amount, तो पहले साल, यानि कि first year के end में क्या हुआ, यह देखिए, employee stock option expense account, expense का बढ़ना हमेशा क्या होता है, debit होता है, तो employee stock option expense account debit किया 4 lakhs रुपिज, लेकिन shares हम उनको आज नहीं दे रहें बचे, वो 3 साल के बाद दिया जाएगा, तो आज हम क्या करेंगे, एक तो इसको debit करेंगे, और entry होगा to employee stock option outstanding account, employee stock option outstanding account and 4 lakhs, 4 lakhs entry complete कर लेंगे, उसके बाद, यह जो हमने expenses आपका 4 lakhs रुपिज बुक किय यह 4 lakhs expense को कहां transfer कर देंगे, अपने profit loss account में, अगर हम देखें इन दोनों ही entry का ultimate impact, तो ultimate impact क्या हुआ, यह employee stock option expense account debit or credit cancel हो गया, तो ultimate impact profit loss account से अपने amount निकाला और इस account में क्या क्या transfer कर दिया, हमने उन shares के नाम पे transfer कर दिया, जो आज से 3 साल के बाद हम अपनी employee को देंगे, को doubt इसके इंडर में नहीं से, क्या सर, हम इसकी एक entry नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, आपको दो entry पास करना होगा, पहले expenses को book करने का, फिर उसको profit loss में transfer करने का, आए, सेम का मेरे बचे, फिर हम 31st March 26, यानि कि एक साल के बाद दुबारा आ गए, और अगले साल भी हमने क्य क्या क्या, सेम एंट्री हैं क्या, इंप्लोज स्टोक आफशन एक्समेंस अकाउंट डेबिटेड टू इंप्लोज स्टोक आफशन आफशनिंग अकाउंट 4 लैक्स, 4 लैक्स, और फिर इस expense को हमने क्या क्या, अगले साल के profit loss में transfer कर दिया, सेम काम, थर्ड यर में भी हमने क एक्सपेंसेज को बुक किया, उसको profit loss में transfer कर दिया, ठीक है न, अब देखो यहां तक तीन साल गुजरने के बाद आपके पास क्या हुआ, तो इंप्लोज स्टोक आफशन आफशन आफशनिंग में 4 लैक्स रुपेज यहां पे थे, 4 लैक्स रुपेज फिर हमने यहां पे transfer किया, एन 4 लैक्स हमने यहां पे किया जी फिर से transfer किया, employees stock option आफशनिंग अकाउंट में total amount कितना 12 लैक्स रुपेज, 12 लैक्स रुपेज, अब हम लोग क्या करेंगे, तीन साल के बाद यहां पे हमारी entry पास होगी, और entry में क्या करेंगे, ध्यान दिए, पहले से 12 लैक्स कहां पड़ा हुआ है, employees stock option आफशनिंग अकाउंट में, 12 लैक्स पहले से हैं, मुझे बताओ, 31st month 27, यानि कि यहां पेविल को लास में आपका, यहां, हमने क्या employee से कुछ पैसे चार्ज की है, यह सर, कितना चार्ज किया था, 5 लैक्स पर शेर, तो जितने भी options हमने employee को दिय हैं, उस पे 5 लैक्स पर शेर क्या किजिए, amount कलेक कर लेजिए, तो हमने 20,000 into 5 employees से कितना लिया, 1 लैक रुपेज, for giving 20,000 shares, तो आप क्या करो, यह 1 लैक रुपेज जो आपने लिया ना, एक तो बैंक को डेबिट कर दो, पैसा कंपनी में आया, और उस 1 लैक को भी हमने क्या- कितना पैसा, profits से निकाल कर रखा हुआ है, 12 लैक्स रुपेज का amount, तो 12 पहले से था, 1 लैक आपका यहां पर हो गया, total amount कितना हो गया, 13 लैक्स, और आज ही, आज ही मिरे बचे हमें अपनी employee को क्या करना, shares देना है, तो आए अगली entry हम shares देने का करेंगे, और shares देने के या, तो आपने क्या बोला, two equity share capital and two security premium, आप जानते हैं इस बात को कि share capital के against जो amount लिखा जाता है, वो हमेशा उसकी face value, और face value से उपर का कुछ amount है, तो security premium, तो 20,000 shares into 10, 2 लैक्स चला गया capital के आगे में, और बाकि क्योंकि 65 रुपीज मेरे बचे हमने employees stock option आउस्टिंग एकाउ इसे लेकर, तो 65 में 10 चला गया share capital और बाकि कब 55 क्या करेंगे, हम security premium के नाम पर record करेंगे, हमारी entry complete हो जाएगी, exam में confirmed है, मैं guarantee के साथ बता रहा हूँ, इतना simple question तो नहीं आएगा, लेकिन इसी question से आपके सारे concepts आगे revise होने वाले हैं, मुझे विश्वा से आपको इसारी ब बहुत ध्यान से पढ़ना होगा, कि क्या वो entry पूछ रहा है, या फिर account पूछ रहा है, या दोनों पूछ रहा है, अगर उसने account पूछ दिया, तो account भी हम बना लेंगे, हम क्या करेंगे, जो general entry किया, उसका impact यहाँ पर दिखाएंगे, यह देखिए, expenses account, employees stock option expenses account, तो जब option optioning account, तो expense में क्या बोला, to optioning, यह देखिए आपका, expense में हमने क्या बोला, to optioning account, और फिर उसी टाइम पे, साल के एंड में, यह सारे expense हमने कहाँ ट्रांसफर कर दिया, profit loss में, expense है, इसा कोई BDCD होता नहीं है, यह इस साल का जो भी खर्चे, इस साल के profit loss में transfer हो जाएंगे, फिर second year में हमने कहाँ transfer किया, profit loss में, third year भी कहाँ गया, transfer profit loss में, यह काम खतम हो गया, इसके बाद employee stock option option, आउस्टिंग account, हमने जब यहाँ पे कहा, आपका two employee stock option, आउस्टिंग account, आउस्टिंग में क्या बोलेंगे, employee stock option expense account, four lakhs रुपेज, और वो four lakhs क्या बनेंगे, two balance CD, है यह कठा करते हैं, तो यह कब खतम होगा, when we will issue the shares to the ultimate आपका employee, जब हम उनको shares issue कर देंगे, four lakhs, फिर यह four lakhs यहाँ पे बीडिया गया, again अगले साल four lakhs रुपेज, total eight lakhs हो गया, फिर eight lakhs, यहाँ four lakhs, और हमने यहाँ पे transfer किया, profit loss से, और employee से जो one lakh रुपेज लिया था, वो examiner कहता है कि यह account बनाओ, और बच्चा क्या करता है, सिम entry कर किया जाता है, तो जो बोलेगा, अगर वही कर करेंगे, तो ही आपको marks मिलेगा, सर एक बाब बताओ, account अगर आ गया बनाने के लिए, और हमें entry बनाना पड़ गया, क्योंकि हम directly account अगर नहीं बना सकते हैं, तो हम तो कोई बात नहीं, लेकिन कहाना जो पूछा वो बिना बनाए, आपको marks नहीं मिलेगा, इसलिए आपको यह सब बनाना चाहिए, clear आपको yes sir, तो हमने यह बता दिया, कुछ important notes मैंने लिख दिया, revision के टाइम पे आपको help करेगा, वो क्या जे, सूने के ध्यान से, यह जो intrinsic value per share निकालते हैं, intrinsic value per option कह दे, तो हमने यहाँ पे per option, per option, है ना intrinsic value per option, जिसको की दूसरा नाम हम क्या दे सकते हैं जी, loss per share due to ESO, वही था ना, जो loss आपको हुआ, यह निकालते समय, we deduct, आपका exercise price per share, कितना रुपे था, 5 रुपेज, from the market price per share, market price question में कितना था, 65, लेकिन ध्यान of announcement of ESO, हम लोग यह जो market price लेते हैं, कब का लेते हैं, on the date of announcement of ESO, ESO जिस दिन announce किया गया, exam में examiner क्या करेगा, आपको परशान करने के लिए, date of announcement के दिन पे जो market price था, उसके साथ-साथ आगे के भी market price question में दिये रहेंगे, ignore करना, कोई काम का नहीं है, exam में, जो भी question आएग नहीं करेंगे, दूसरा, सुनेंगे, मैंने बोल भी दिया, market price pressure given in question on any other date will be completely irrelevant, कोई काम का नहीं रहेगा, थर्ड में, balance of employees or stock option option, बहुत ध्यान से, यह one mark के लिए आपका question है, कहते हैं कि यह, जो employees stock option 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 में जो balance पढ़ा हुआ है, पहले साल के end में 4 lakhs, दूसरे साल के end में कित नहीं था आपका 13, 12 lakhs, जो भी, कहते हैं कि यह जो इस account में जो यह balance पढ़ा हुआ है, यह balance कहां दिखाया जाएगा, ओविस बात है, balance जाएगा, आपका balance sheet में, balance sheet में जब जाएगा, तो किस heading में जाएगा, shareholders fund, shareholders fund में बच्छे, जो reserve surplus होता है उस heading में जाता है, क्योंकि यह profit से निकाल कर रखा हुआ आपका पैसा है, जो आज नहीं, बाद में, वो equity में ही convert होना है, इनके बदले में हम ultimately क्या, उनको बाद में equity shares देने वाले हैं, तो जब भी हम profit से निकाल कर इस पैसे को अपने पास रखते हैं, तो हम कहां रखते है, reserve surplus heading के अंदर में, मैंने उस ब आपको बता दिया है, एक्जाम में भी हमने किया था, कि ये कहां दिखाता है, reserve surplus में, कोई आदमी पोश देता है, इसा क्यों तो बोल देना, कि ये जो हमने पैसा निकाल कर रखा, ultimately ये बाद में share capital में ही तो convert हो जाएगा, share holders का ही तो बन जाएगा, तो हम क्या करेंगा, जी आप एक्जाम में यूज किजे, कहीं कोई दिकत नहीं है, लेकिन इस नाम को ही आप लेके चलना, क्योंकि हमारा institute इसी नाम को लेके चलता है, employee stock option, expense account, expense होना जरूरी है, clear, और पहांचवा intrinsic value per equity share, is calculator कब निकालते है, on date of announcement of this, मैंने पहली बता दिया, कि जब intrinsic नहीं कि जो option क जो value है ना, मतलब lost जो per share आपको हो रहा हो, कब निकालते है, on date of announcement of this, clear आपको yes sir, आप याद किजे, मैंने आपको क्लास में भी काता, आप सभी बच्चे जिससे भी पढ़े होंगे, चाया आप self study की होंगे, आप जानते हैं कि इतना simple question तो नहीं आएगा, अगर हमने employees को 20,000 इसोप announce किया कि भी जितने भी हमार पास, मालो 30 employees थें, मालो हमार पास यहाँ पे क्या था जी, यह आपके 200 employees थें, और हमने सभी employee को बोला कि per employee कितने, इसोप देंगे जी 100 आपका, तो 200 into 100 कितना हो गया था, यह बन गया था आपका 20,000, तो आज हमारे पास यहाँ पे 200 employee है औ और उन सब को हमने 20,000 शेफ देने का बोला कि 3 साल के बाद हम आपको इसू करेंगे। लेकिन 200 इंप्लॉई में कई सारे इंप्लॉई हो सकता है कि बीच में ही काम छोड़ दें। और अगर बीच में काम छोड़ देंगे तो फिर हम आकाउंटिंग कैसे करेंगे उनके बारे में मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहता हूँ। ठीकて ना जो कि एकजाम कोशन बनेगा इतना स्रेट फॉरण कभी नहीं बनेगा आज 200 इंप्लॉई हैं यहाँ कहएगा कि 20 इंप्लॉई ने काम छोड़ दिया यहाँ कहेगा कि 30 ने छोड़ दिया यहाँ 50 ने छोड़ दिया तो फिर आकाउंटिंग में कैसे काम होगा उसक formula से क्या करेंगे आप बहुत असानी से expenses recognize कर लेंगे वो फोला मैं यहाँ पर बता देता हूँ फिर इसको मैं revise भी करा दूँगा सुनिए द्यान से statement showing competition of expenses to be recognized each year हर एक साल profit loss में मैं कितना expense दिखा हूँ पिछले वाले question में 4 lakhs 4 lakhs 4 lakhs था लेकिन एक्जाम में मैं क्या करूँ तो हमने कहा कि देखो जी आपको यह formula याद एकना पड़ेगा वह formula क्या है दिखरा आपको yes sir total expected options to be exercised फिर से total expected options to be exercised कितने options लगता है आपको कि exercise होएंगे वो लिजे into intrinsic value of isop intrinsic value of isop का मतलब क्या आपका market price minus exercise price है न divided by total wasting period जितने साल आपका wasting period है 3 years था ना तो 3 से divide करेंगे और into last wasting period कितने साल खतम हो गए जिसने आप निकाल लो कि हमें profit loss में कितना खर्च दिखाना है total left तो आप left से multiply करेंगे और इसमें minus कर देंगे total expenses already recognized till the end of previous in the profit loss account और इसके through हम क्या करेंगे जिए expenses को recognize करेंगे जो बच्चा इस तरीके से formula नहीं पढ़ा है कोई और तरीके से कोई बात नहीं आपको अभी revision कराऊंगा और इस पे जबरजस माफ्सरी हो जाएगी बहुत clarity के साथ इस chapter पर आप command कर लेंगे इस formula के through आपका आईए मैं आपको आगे बढ़ाता हूँ और revision question number two दिखाता हूँ revision question number two सुनेंगे दियान से मेरी बात है revision question number two दिख रहाँ आपको yes sir two कहता है कि X limited offer 15,000 ESOP to its employee 15,000 on first April 2023 लिख दिया है मैंने यहापे diagram पे मैंने लिख दिया always prepare diagram exam में working notes में हमेशा परे diagram बना लिजे क्योंकि यह diagram आपको बहुत clarity देगा किसी भी question का असानी से solve करने के लिए तो हमने लिख दिया कि 15,000 ESOP announce किये गए है कहता कि exercisable on 31st March 26 यानि कि इस दिन पे आपने क्या करना होगा तो wasting period कितना हो गया एक साल दो साल तीन साल three years employee काम करेंगे तभी यह shares देंगे ऐसा employee को अपने बोला है कहता कि on 1st January 2024 1000 options were withdrawn from the employee employee से हमने क्या क्या 1000 out of 15,000 1000 options withdraw कर लिया withdraw करने के बहुत सरे reason होते हैं employee काम छोड़के भाग गए होंगे employee बदमाश हो गए आपने उनको बोला कि भी आम आपको नहीं देंगे तो कोई बात नहीं हमें numerical question का practice करते समय हमने बोला कि 1st January को 1000 options withdraw हो गए cancel हो गए ठीक है ना आगे बढ़िए फिर कहता कि on 31st March 25 यहां पे कहता है 8000 options फिर से cancelled हो गए है due to resignation of employee employee काम चोड़के चले गए तो फिर से आपने क्या क्या 8000 options यहां पे cancel कर दिया rest of the option कहता है कि we're availed to employee on the due date सोचो ना 15000 में one plus eight 9000 तो खतम हो गए तो इतना बज़ गया 6000 वो 6000 यहां पे avail हो गया टिक मांक करने के मतलब कि हमें उतने इस अप जो है employee को देने पड़े अब कोशन ने आप से game खेलना शुरू किया पड़ी आ गया आपका कहता कि market price on first first 2023 यहां पे जिस दिन इस अप अनाउंस हुआ था उस दिन कहता कि 40 रुपीज है market price कितना 40 रुपीज कहता कि वही उसकी face value भी है कोई बात नहीं अभी फिलाल कहें किजिए market price आज कितना था आपका 40 रुपीज कहता कि however market price on 31st March 26 यहां पे market price कहता कि 80 रुपीज है मेरे प्यारे बच्चों यह market price totally क्या होगा irrelevant होगा हमें market price हमाले relevant कब होगा on the date of announcement भी सब उसके बाद का कभी भी बताए एक साल का दो साल का तीन साल का सब irrelevant है कोई काम का नहीं ठीक है न तो कहता है कि आप इसकी entries पास करना है ठीक है यह diagram बन गया यह सर अब हम क्या करेंगे कि पह क्योंकि आप देख सकते हैं कि कोशन में कहीं पर भी exercise price जो पिछले कोशन में 5 पर पिछ था ना बचे वो आपको नहीं बता रहा है इसका मतलब कि हमने अपनी employee को क्या क्या free of cost shares देने की बात किये हमने कहा बस आप हमारे पस क्या करो जी तीन साल काम कर लो तीन साल काम कर लो इस table का हम सारा लेंगे जो हमने आपका यह मैंने formula दोबारा यहां लिख दिया जो उपर में था जो हम लोगों ने class में किया और जो मैंने यहां पर आपको दिखाया सुनेंगे सारे बच्चे खासकर जो बच्चे self study कर रहे हैं उनको और अच्छे तरीके से आप बात दे आगे यह रहा हमारा पहला year end 31st March 24 मुझे बताईए कि पहले साल में यानि कि यहां पर मैं profit loss में expense कितना दिखाऊंगा तो उसके लिए मने क्या बोला जी यहां देखिया आप total expected options to be exercised मुझे बताईए कि इस दिन पर आपको क्या लगता है कि कितने options exercise किये जाएंगे आपका 31 first March 26 को यानि कि employee को यहां पर कितने शर्ष लगता है यहां पर क्या लगता है कि इस दिन पर हमें कितने शर्ष employee को देने होंगे तो सुनो ना 15,000 हमने around किया था जिस दिन हम profit loss में खर्ष दिखा रहे हैं उस समय तक 1000 option cancel हो चुके हैं तो 15-1 यानि कि 14,000 options हमें यहां पर लगता हमने 15 announce किया था 1000 cancel हो गया तो यहां कितना बज़ गया 14,000 उसी 14,000 पर यह मानते हुए कि आगे यहां पर हमारा खर्ष बुक होगा हम 14,000 के हिसाब से लेंगे यह देखिए हमने क्या क्या 15,000 total option थे 1000 आज के पहले cancel हो गया तो कितना आज बज़ गया 14,000 और आपको intrinsic value of isop कितन है 40 रुपीज 40 रुपे लॉस होगा पर्षर हो लिया यह जो total loss आपका होगा 14,000 into 40 कितने साल में 3 एर्स में क्योंकि wasting period आप देख सकते हो आपका 3 साल चलदा 1, 2 और 3 आपका तो हमने क्या क्या 3 से उसको divide किया और अभी तक total lapse आपका wasting period कितना है total आपका lapse यानि कि कितने साल खतम हुए एक साल तो एक से multiply किया और इसमें मैनस करेंगे क्या जी मैनस करेंगे total expenses already recognized till the end of previous year अभी कोई previous year है नहीं यह पहला साल है तो हमेशा पहले साल में क्या होता यह नील होता आपका तो मुझे बताई इसका equation से कितना मांट आ गया 18667 यानि कि पहले साल में आप अपन बोग किया जाएगा यानि कि पहले साल में based on the estimation हम इतना अपने profit loss में खर्च के रुप में दिखा देंगे अब समय आगे चला पहले सारी working एक साथ हो जाती है पहले सारी working हमने यहां का working कर लिया अब हम यहां के working पे आप आ गया है जब हम यहां पे working करने आए तो हमने क्या खाएंगे और धाने ना कई सारे बचे confused हो जाते हैं कि सरी eight thousand क्या minus होगा yes minus होगा क्यों minus होगा क्यों क्यों profit loss हमेशा हमें बनाते हैं आज तक कुछ अगर हो चुका है तो उन सब को consider करते हुए हम चलते हैं आपका तो अब हम क्या करेंगे जी हमने कहा कि second year के end में हम आ गए हैना अब हम निकाल ले again total expected options to be exercised हमने कहा कि देखो जी हमारे पास fifteen thousand में one thousand यहाँ पे चले गए eight thousand यहाँ चले गए तो अब हमें यहाँ पे कितने option exercised होने के expectation है expectation है तो हमने कहा कि one or eight nine thousand हटा दीजिए किसमें सिर्फ fifteen thousand में से तो fifteen में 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 बचे हमने nine हटा दिया तो कितना बज़ गया six thousand वह हमने six यहाँ पे ले लिया forty divide by three and our total left wasting rate कितना हो चुका two जो पहले यहाँ पे one था नाइटिश two आपका तो two जब आपने किया तो यह amount निकल क आप चुके हैं यानि कि one eight six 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 seven तो जब हमने इसको मैनस किया ना तो पता है क्या हुआ यह figure आपका negative में आ गया negative में आने का मतलब कि पिछले साल जो हमने खर्चे दिखा दिये हैं वो बहुत ज़्यादा दिखा दिये हैं जो दो साल का जो situation है उसको देखने के बाद लगता है कि उतना खर्च नहीं होना चाहिए तो बताईए हमारा इंस्टिट क्या बोलता है है ना मैंने बताया था कि सी एंस्टिट कुछ अलग बोलता है हमारा इंस्टिट कुछ अलग बोलता है और हमें अपने इंस्टिट के मताबर कोशन सोल करना है तो दिखान दीजिए पहले साल में तो हम expense book करेंगे and दूसरे साल में हम expense को क्या करेंगे reverse करेंगे reverse करेंगे क्योंकि आपका ही calculation negative में आ गया पोच्छी में आएगा तो expense बोग किया जागा negative में तो हम उसको reverse करेंगे मैं पहले इस दो साल के entry आपको दिखा जेता हूँ फिर तीसरे साल का एंटरी नहीं होगा हम साल के end में आ गए यह देखिए expense हमने बुक किया और उसको कहां ट्रांस्वर किया आफसेडिंग अकाउंट में आपका इस अपका अकाउंट में और फिर इस expense को हमने क्या क्या profit loss में ट्रांस्वर कर दिया second year में बच्चे हमने expense को reverse किया expense को डेविट करने के बजाए हमने क्या क्या क्रेड कर दिया और जो employee stock option आफसेडिंग में जो amount हम जमा करते थे हम उसको क्रेड करते थे उसको हम क्या करेंगे डेविट कर देंगे मतलब entry reverse कर देंगे 26667 जो कलकुष्ण महाँ पे निकल के आपका आया है और फिर इस amount को हम क्या करेंगे profit loss account में जाके आपका reverse कर दिया जाएगा तो profit loss में यहां मैंने गलती कर दी है यह entry reverse हो जाएगा reverse का मतलब कि आपका मैं इसको सही कर देता हूँ है ना यह profit loss से खर्चे थोड़े profit loss में reverse कर रहे हैं तो आपका employee stock option expense account debited to आपका profit loss account इसको सही कर लिजे मैं कोशिश करूँगा कि notes जो मैं description में डालूँगा उसमें सही कर दूँगा अगर नहीं सही है तो आप ज़रूर सही कर लिजे है ना expenses को हमने क्या किया जी आपका profit loss में कि profit loss में ऐसे तो हर एक साल expense debit में आते हैं यह क्या हो जागा credit side में हो जाएगा क्योंकि देख लो जब इसका account बनाएंगो तो by improved stock option expense account हो जाएगा बहुत detail में इसका class में हमने discussion किया हुआ है बस यहां पर revision करा रहा हूँ है ना revision करा रहा हूँ कुछ भी नहीं आपका कोई doubt इसमें नहीं से अब आज यह तिसरे साल में क्या होगा तिसरे साल में तो third year में हम क्या करेंगे फिर से वही काम यह देखिए तिसरे साल के end में बताओ आपका total expected option to big size कितना है तो आपका one और eight हटा दो तो जो six ते वही रह गए आपका यहनी कि आप तिसरे साल के खर्श book करेंगे हमने क्या लिया again आपका six thousand into forty divided by three laps total कितने होगे थ्री होगे है पहले साल में one था फिर two था फिर three था आपका और अभी तक पिछले साल के end तक हम expense कितना दिखा चुके है total expenses already recognized in the profit of steel the end of previous year 60,000 यह expense profit loss में दिखाया है उस 160 को हम क्या करेंगे minus करेंगे तो तिसरे साल में जो expense आपको दिखाना हो कितना हो जाएगा आपका 80,000 का amount है ना इस 80,000 से तिसरे साल में आप entry कीजे तो यह देखिए third year के entry आपका यह third year के entry 80,000 से expense book हुआ और वो फिर आपका profit loss में चला गया और आज ही मेरे बचे यानि कि तिसरे साल के end में यह 6,000 option exercised हो गए है हमने employee को दे दिया मुझे जल्दे से question यहां पर पढ़के बताओ कि क्या employee से हमने कोई भी पैसा लिया नहीं लिया तो पैसे लेने के तो कोई entry होगे नहीं अगर पैसा लेते तो बैंक तो अगें इंप्लोई इस्टोक ऑप्शन आउस्टेंग एकाउंट बट पैसे लेने कोई entry होगे नहीं पस हमें क्या करना उनको शेर्स दे देना है तो आप बताओ कि employee के नाम प करके आप उसको क्या किजी जी capital में convert कर दो और अगर face value से कुछ ज़्यादा है तो आप उसको premium में transfer करेंगे लेकिन कोशन ने कह दिया कि बहुत जो market value है न 40 वहीं उसकी face value है मतलब कोई premium का नाम फिर यहां पे नहीं आएगा तो हमने क्या क्या यह देखिए आपका यहां पे employees stock option आप्शनिंग में कितना जी 6,000 shares पे per share 40 रुपीज हमने जमा करकर रखा हुआ है यहने कि 240,000 देविट कर दिया और equity share capital में हमने convert कर दिया clear ना बचे बोलो ना हाब अदमाश यह तो simple simple बाते आप सबने पढ़ा होगा बस revise करा रहा हूँ ताकि बाके बाते सारी बाते recall हो जाए और जिसको revision करने में आपको 5-6 गंटे लगते हैं मैं उसको चाहता हूँ कि 1 गंटे में आपको revise करा दो और कुछ भी दूसरा motive नहीं ह बस कसम खालो डाइग्राम जरूर बनाना डाइग्राम नहीं बनाओगे तो ही काम खराब होगा दो बच कहीं logic नहीं आपका exam इसको marks करने के और मुझे लगता है कि exam में कोशन आ गया तो 7 marks कोशन बनेगा सोच लेना आप है ना नए आटोपिक है पहले 2016 syllabus में नहीं हुआ करत था ठीक है ना आए रिविजन कोशन बत री यह एक अच्छा कोशन में ने बनाया है और आपके institute के स्टेडी मैट से कोशन में ने लिया है ठीक है ना सुनेंगे के लिमिटेड ग्रांटेड ओप्शन फॉर 16,000 इंप्लॉई और 1st 10, 2020 बहुत ध्यान से पीछे के जो दो कोशन डिविजन किया उसमें जो इस अप ग्रांट हुआ था बिल्कुल साल के स्टार्टिंग में यहां साल के बिश में कहता है कि 1st 10, 2020 को आपने ग्रांट किया 8 रुपीज 80 मैं आपको उन शेर्स को 80 रुपीज के हिसाब से देने को त्यार हूँ जबकि मार्केट प्राइस कहता है कि उसका कितना था जी 170 यानि कि जिन शेर की मार्केट प्राइस आज आपका 170 है मैं आपको 80 के रुपेज दे रहा हूँ तो यहां पे आपका पर शेर ज कि मार्केट प्राइस कहे देंगे किसका जी मार्केट प्राइस फेर वैलू इंटेंसिक वैलू आपका कुछ भी कह सकते हैं बड़ी ऑप्षन का 90 रुपिज आपका ठीक है ना जो आप इसू कर रहे हो ठीक है अब हम क्या करें ने बिलकुल सेम काम कहीं कुछ नहीं नहीं बस ध्याने करना कि आज हुआ इयर एंडिंग कम हो रहा जा हूं प्रॉफिट लोसे एंट्री करते हैं 31 माच 21, 31 माच 22, 31 माच 23, 31 माच 24, 31 माच क्योंकि फोर एंड हाफ यर का है तो साड़े चार आधा साल इधर हो गया फिर एक दो तीन और चार तो फोर एंड हाफ यर सो गया मैंने डैग्राम में बना दिया आपका अगे करना दो वेस्टिंग प्रियर फोर एंड हाफ 8000 अनवेस्टेड ऑप्शन लैप्स ओन फर्स टोल 2020 यहां पर मिष्ट रहा है फर्स टोल 2022 को यह थाज्ट अनवेस्टेड का मतलब होता है जिसका वेस्टिंग प्रियर अभी खतम नहीं हुआ है और हमने दिख भी रहा ह First 12 2022 कहां पे आएगा यहां पे तो wasting period मेरे बच्छे आपका end होता है यहां पे उसके पहले क्या हुआ वो lapsed हो गया किसी भी रिजन सोच सकता है यानि कि 8000 options cancel हो गया बस यह cancel हो गया और कहता है कि 6000 जो options है न वो exercise रुबा on 30th 9 2025 यह 30th 9 2025 कब आयागा यहां पे देखिए आप मैं अभी कोशन को आगे पढ़ूँगा कोशन में एक साल का यहां पे exercise period है exercise period का मतलब क्या होता है जब भी हम employee से इन ESOP के बदले में कुछ amount लेते हैं कुछ भी amount लेते हैं तो wasting period के बाद उनको कुछ समय दिया जाता है जिन समय में इन shares को आप हमसे ले सकते हो तो उस समय को हम क्या बोलते हैं exercise period कोशन में exercise period वन येर दिया हुआ है मतलब कि four and half years end होने के बाद एक साल का आपके पास समय होगा जिस समय में इन shares को आप हमसे परचेज कर सकते हो तो कॉशन वही कह रहा है कि आपका 6000 options नप आपका exercise यानि के लोगों ने परचेज कर लिया 39.2025 को इस दिन पे आपका इस दिन पे and 2000 wasted option wasted option का मतलब क्या जिसका wasting period खतम हो चुका है shares आप हमसे ले सकते हो लेकिन employee ने ये 2000 shares नहीं लिया इसलिए एक size period के एंड में हमने क्या क्या इसको भी cancel कर दिया और वही कहता है कि यहां पे left हो गया है ना जब आप amount charge कर रहे हो तो उनके पास option होता है कि वो shares ले की ना ले नहीं लिया उन्होंने नहीं चाहिए उनको कम से कम rate में भी तो हमने कहा कि आप free cancel कर दिया हमें इसकी entry pass करना है बोलता कि जड़ा बताओ आप इसको pass entries to record the above transaction आईए ना ध्यान दीजिए आप यहां पे वही आपको मैंने क्या क्या यहां पे table बनाया है बहुत अच्छा बच्चे बहुत important है और एक बार कोई भी बच्चा इस table से एक बार हाथ से practice कर लेगा यह chapter बच्चे का खेल बन जाएगा हमने क्या क्या पहले हम आएं आपका देखो ना यहां कुछ होगा नहीं पहला खर्च का book किया जागा 31st March 21 को जिसे हम profit loss बनाते है आप मुझे बताओ कि कितने समय अभी तक end हुए half year 6 मेना खतम हुआ है तो expenses आपका 6 months का जो होगा वही इस पर profit loss में book किया जागा यह देखिए हमने 31st March 21 को बोला क्या जी हमने कहा यहां पे कि total expected option बता ही कितना यहां पे total expected तो अभी कुछ withdraw हुआ नहीं है पूरे 16,000 16,000 को 90 के हिसाब से multiply करेंगे 16,000 into 90 total wasting period कितना है 4 and half अभी तक समय कितना खतम हुआ half year half year और minus आपका नहीं क्योंकि पहले साल के पहले तो कुछ था ही नहीं तो expenses कि कितना book हो गया 1,60,000 कोई doubt इसकेंदर में नहीं से फिर हम क्या किये second year के end में यहां पे आ गए second year one and half year आपका हुआ लेकि यहां से देखा जा तो क्या यह खतम अभी यहां पे हम आ गए यहां पे हम आ गए यहां पे क्या करेंगे again देखो कोई भी भी बीच में लेकर हम आगे बढ़े हमने का कि 16,000 into 90 divided 4.5 और अभी तक समय कितना लेक्स दो चुका 1.5 आदा साल पिछले साल में एक साल करंट यह मैं पिछले साल के end तक जो एक्सपेंस रिकोगनाईज कर चुके हो 160 तो इस पर हमने क्या क्या इसको आपने जब किया तो यह आपका 320 आ रहा है एक बाच एक अले इस 320 ही आएगा 320 आएगा तो हमने क्या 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 थर्ट एर में दिखा देना है अब आजाओ थर्ड एर में यानि कि 31st March 23 आपका थर्ड एर में आपको इस डाइगराम में क्या दिख रहा जी मतलब यह खतम यहां जब यहां पर हमें एक्सपेंसिज बुक करने जाएंगे तो 8,000 आप्शन से यहां पर लैब स्टो चुके हैं यानि कि जब यहां पर खच बुक करने गाए तो हमने क्या बोला जी 16,000 में 8,000 खतम तो जो एक्सपेंसिज हमें लगता है कि इस दिन आपका हमें देना पड़ेगा वो कितने शेर्ष पर लग रहा आपका 8,000 पर क्योंकि 8,000 खतम हो गया 16,000 मैंना से 8,000 उन 8,000 पर हम क्या करेंगे यहां पर एक्सपेंसिज बुक करेंगे यह देखें थर्ड में हम आए और हमने एक्सपेंसिज बुक करना शुरू किया 8,000 इन्टु 90 दिखरा आपको यह सर्व 8,000 इन्टु 90 इन्टु 2.5 इन्टु 2.5 आपका और इसमें से हमने क्या क्या अभी तक जो एक्सपेंसिज दिखा चुके है यानि कि यह दो अमाउंट यानि कि 480 हमने मैनस किया बने बचे यहां पर ब्रैकेट में आ गया क्योंकि आप देख सकते हैं यह वाला जो अमाउंट है ना यह वाला अमाउंट यह आपको क्या यह आपको कम दिख रहा है और पहले जो खर्ष हम दिखा चुके वो ज़्यादा दिख रहा है तो यह निगेटिव आने का मतलब क्या हमें तिसरे साल में 80,000 को reverse करना पड़ेगा जो expenses पहले सा हमने recognize किया profit loss account में उसमें से इतना में क्या करना होगा जो reverse करना होगा clear ना यह सर फिर हम fourth में आ गए fourth में same formula हमने लगाया और अभी तक expense कितना दिखा चुके हैं जी तो यह देखिए हमने expense इन दोनों को add किया इसको minus किया तो कितना होगा फोर लैक्स रुपेज फोर हटाया तो आपका one sixty और पांच वे साल में कितना one sixty तो हर एक साल का यह working हो गया आप entry बहुत असानी से कर सकते हैं हो सकता है exam में सिर्व यही पूछ दे कि बहाँ statement शो करो कि the amount of expenses to be written off each year from the profit loss account तो मुझे सिर्व आपको यही table बना कि आ जाना है और आपको पूरे marks मिल जाएंगे वो entry कहेगा तो entry कर देंगे यह देखिए entry starting में no entry पहले साल में expenses book किया one sixty और profit loss में transfer कर दिया दूसरे साल में expense book किया three twenty and profit loss में transfer कर दिया तीसरे साल में हमने क्या क्या expense को reverse किया expense कम कर दिया और जो reserve में पैसा था उसको भी हमने क्या क्या कम कर दिया reverse कर दिया entry हमने और उसके बाद आप क्या करोगे यह जो expenses है वो हमने क्या बोला employee stock option expense to profit loss यानि कि profit उसे कहा जाएगा credit side चला जाएगा यानि कि हमने reverse कर दिया आपका अगर इस दोनों entry का ultimate impact देखोगे न तो क्या निकल कह रहा है यह expense credit और expense आपका debit हो गया तो ultimately employees stock option outstanding में जितना amount था उसमें से हमने 80 निकाल कर हमने क्या क्या profit loss में transfer कर दिया जो पहले profit loss में हम पैसा add क्या करते थे वहाँ से minus क्या करते थे हम उसमें जाके वहाँ पर transfer कर दिया ठीक है न बच्चे यह सर फिर fourth year में आपने expense book किया 160 fifth year में profit loss में transfer किया बहुत असानी से अब आज आज आफ fifth year के end में क्या हमने shares free of cost दिया है nicer हमने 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 पैसा charge किया मुझे बताओ कितने पैसे charge किये है 80 रुपेज तो आप देखो इसके बीच में यानि कि आपका thirtieth nine को six thousand share सी employee ने लिया यानि कि six thousand options पे आपको 80 के हिसाब से पैसे मिले होंगे जब पैसा आया होगा तो bank बढ़ा के to employee stock option optioning account है न six thousand into आपका 80 और वही six thousand into 80 हमने क्या क्या यहां पे काम किया ठीक न यह entry हमने complete कर लिया यह कोई doubt इसके अंदर में नहीं साथ अब हम आज क्या करेंगे वो six thousand shares issue कर देंगे है ना बच्छे अब सुनो जड़ा हम लोगों ने क्या क्या था कि आपका जिन इनको हम shares अब दे रहे है वो six thousand employee इनको इनको जो हम shares दे रहे है वो एक तो हमने क्या किया जी 90 रुपीज हमने profit low से निकाला per share निकांग चार सालों में 90 आपका निकाल लिया और 80 हमने उनसे ले लिया तो total isop account में इनके नाम का पैसा कितना हो 90 प्लस 80 है निकी 170 उस 170 को आप debit कर देजिए और debit करके हम क्या करेंगे shares issue कर देंगे 170 में share capital लगा कितना जाएगा face value कहीं बता रहा नहीं तो 10 रुपे अगर face value shares करना बता है we always zoom कितना जी 10 रुपेज and 10 के उपर का जो amount होगा premium में जाएगा आप देख सकते हैं वही काम हमने किया है यह देखे आप यहाँ पे 170 से debit किया 10 रुपेज गया capital में बाकी चला गया premium के अंदर में और जो option मेरे मेंचे lapse हो चुके हैं यह देखिए यह 2000 जो lapse हो चुके हैं जो lapse हो चुके हैं इनका पैसा हमने किस अकाउंट में रखा था इंप्लोई स्टोक ऑप्शन आउस्टेनिंग अकाउंट में और हमें shares नहीं देना पड़ा तो अगर हम shares नहीं दे पाएं तो भी कोई दिकत नहीं है जो lapse हो गया ना उनके नाम का पैसा जो इंप्लोई स्टोक ऑप्शन आउस्टेनिंग में पड़ा हुआ है उसके अगेंस हमें shares नहीं देना तो हमारा जो चीज वो सिखार हुआ गलत ही है उनको पता नहीं क्यों बट स्टेडी मेंट को follow करना है यहां भी reserve में transferring होता है बट कोई बात नहीं वो बोलेंगे तो हमें वो काम करना पड़ेगा तो हम वही करेंगे जो स्टेडी मेंट में लिखा हुआ है लेकिन last वाले में वो भी कहते है पैसा directly कहा जाएगा reserve में एक्जाम में कोशन आ गया कि जो left wasted options हैं क्या बोला left wasted option वो अगर हम क्या करते हैं उनको हम cancel करते हैं तो जो amount available है in employees stock option आउस्लिटिंग अकाउंट वो कहां transfer किया जाएगा चार option profit loss यह हो तो कहां general leisure में transfer किया जाएगा clear मेरे बच्चो यह सर तो यह बात ध्यान रखेंगे अच्छा है अगर कोई बच्चा self study कर रहा है यह चाहता कि इस chapter पर कमांड कर लो तो बस एक ही काम करना कम से कम यह कोशन जो मैंने करा है ना इसको आप हाथ से पूरा solve कर लो और solve करते से में आप इसको फिर उसका बाद इससे match कर लो इस chapter पर जबजस कमांड हो जागा बाकि जो मेरे paid strengths है वो तो जानते हैं कि इस पर कितना बच्चे की तरीके समने क्लास में खेल किला है और हमने कम सकम 17-18 कोशन बदमाश क्लास में किये हैं इस पर जबजस कमांड करने के लिए variety जो कोशन के साथ आपका clear ना yes sir तो third question भी revised हो गया अब मैं आपके पास आगया एक और भी type of question है fourth उसको भी देख लिजए कहीं ये question आ जाए तो बाकी बच्चे बेवकुब बनेंगे बट आप मजे करेंगे सुनेंगे fourth question और आखों को बहुत अच्छी तरीके से कमसकों दो सेंटीमिटर ज्यादा आँखों को खोल कर इस question को मेरे साथ आप रिवाइज करेंगे fourth question ABC limited a listed company granted 2000 options on first for 2023 at an excise price of 50 रुपेज excise price मुझा जिन पे उनको लेना है कहता कि market price at the time was hundred per options oh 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 बहुत ध्यान से यहाँ पे मरे बचे market price आपको share का नहीं बता रहा है option का बता रहा है option का market price option का मतलब क्या हो गया market price option का मतलब कि यह बता रहा है आपको यह बता रहा है बदमाश यानि कि कुछ ऐसी कहानी घटिद घटिदी होंगी पता है क्या जो यहाँ पे market price आपका जो per share रहा होगा ना पर share जो कोशन आपको नहीं बता रहा है फिर वो कहता है कि जो exercise price यानि कि जीश price पे आज आपने share हमने बोला कि आप हमसे ले सकते हो अच्छा नहीं दिख रहा है यह देखिया एक size price नहीं कि जीश price तो आप share ले सकते हो कितना था जी आपका 50 था ना यह 50 रुपेज था आपका तो यह आपको 50 बता रहा है और इसको मैनस करके आपको बता रहा है क्या जी market price आपका per option option का market price कितना है 150 150 यह बता रहा है मैं बच्छे 100 रुपेज 100 रुपेज यह बता रहा आपको तो यह understood है कि आपके share की market price यहां पर कितनी रही होगी 150 150 market price रहा होगा 50 के size तो option का कितना होगा 100 रुपेज का अक्सर बच्छे गलतिया करते हो market price per share का समझ लेते जब option का कह देगा तो option कमानेंगे intrinsic value of the option fair value of the option market price of the option तो option यह बता रहा है जो company को loss per share हो रहा है बदमाश इस बात को ध्यान रखना ठीक है आगे पढ़ना अब आप समझ गए है कहता है कि इस question में जो share का face value 10 रुपे है कोई कोई नहीं कहता है कि maximum जो excise period होगा वो आपका one year होगा और wasting period कहता है कि two years होगा ठीक है तो आज अगर option excise क्या गया पहले wasting period देखिए एक साल और दो साल यह रहा गया आपका wasting period ही आपका wasting period होगया और इसके बाद एक साल कहता है excise period होगा तो यह आपका excise period होगया कूल ना फिर कहता है कि आपका on first for 2024, first for 2024 यानि कि ठीक इसके एक दिन के बाद, यानि कि first year के end होने के एक दिन के बाद, कहता है कि आपका यहाँ पे, कहाँ चला गया, first for 2024 को 600 unwasted option left हो गया, मतलब कि यहाँ पे आपने 600 को cancel कर दिया, बरबाद फेक दिया आपने, और कहता है, why 1200 options were excised on 36, 2025, यहाँ पे 200 excised हुआ, remaining जो बच गया, बचे last में क्या हुआ, वो left हो गया, तो remaining कितना बच गया, 200, मैं जानता हूँ कि आप इसकी entry बहुत असानी से कर जाएंगे, exactly same जैसे मैं पहले से revise कर रहे हैं, वैसे entry बनेगा, बट yes, मैं आपको यह जरूर करके दिखा दूँगा, क्योंकि मैं बहुत प्यार करता हूँ आपसे, कसम से बोल लो, यह देखो आप, statement show expenses to be recognized, बहुत सिंपल है, आप बताइए कि इस दिन पर option excise होने के कितने चांस लग रहे हैं, पूरे 2000, क्योंकि जो cancel हुआ, एक दिन के बाद हुआ, अगर यह यहां भी cancel होता ना, तो मैं फिर 2000 minus 6 ने करके करता आपका, लेकि क्योंकि बाद में हुआ, यहां तक हम नहीं पता, तो 2000 को हमने क्या क्या लिया आपका, 2000, option per share कितना है, जी 100 से multiply किया, दो साल में खर्चे दिखा रहे हैं, एक साल में कितना, मैनस निल, पहले साल में में सा निल होता, वन लाक रुपेज, जब सेकेंड यहर, यानि कि 31st March 22, यहां पर जब हम खर्च बुक करने जाएंगे, 23, 24, यह गलत लिख दिया, मैंने यहां पर, यह आपका क्या हो गया है, 31st March 2024 है, सही कर लेंगे, आप लोग, यह 24 है, और यह आपका 25 है, 31st March 25, हैना सही कर लेंगे, नोट्स महीं, तो कहीं दिकत नहों बाद में आपको, कहां चला गया, यह, तो अब यहां पर कितना, आप द अब उनको शेर्स नहीं देना होगा, तो जो खर्चे में यहां पर बूक करने जाओंगा, टोटल कितना, 2000-6, यानि कि 1400 कूपर में, तो हमने क्या क्या, क्या, वो 1400 लिया, 100 से multiply, 2 से divide, तो यह, और पिछले साल तक जो खर्च दिखा चुके है, मैनस क्या, 40,000, इस बार में, खर्च वन लेक दिखाए, दूसरे साल में 40,000, फिर उनसे पैसा लेजे, इंप्रोई स्टॉक उप्शन आउट्सिनिंग में ट्रांसर कीजे, और फिर उनको शेर्स एशू कर दो, जो लैप्स होगा, वो लैप्स करने के रिजर में ट्रांसर कर देंगे, आपका कोई कोईशन करके, हम लोग आपको डाउट सेशन टाइम पे आपको दिखाए, नहीं बदमाश, ये आलिडी आप जानते हैं, रिवाइज भी करा दिया बदमाश, और रेगलर क्लास में भी कोईशन हमने किया हुआ है, स्टेडी मैड का भी कोईशन है, क्यों आप बात नहीं करो गया, एक और भी कोईशन बहुत ध्यान से मेरा सुनना, ये भी कोईशन अक्सर देखा है कि बच्चे एक्जाम में गलतियां करते हैं, तो आप नहीं करना, अभी आप इंटर में हो, जल्द आप फाइनल में आओगे, फाइनल में फोर्ट ग्रूप में आओगे, वहाँ पर इनटो शेर्स रुपे इच्ट थीक है, और फॉस्ट एप्ल टू थाउजन टूट टूट तुटिछ इट ग्रांटेड टूटी तूटि थाउजन इंफ्टिट को ऑप्शन आपका फूर्टू में गार्गे प्रूप यहां पर मार्केट प्राइस ऑप्शन का नहीं बताया option का कहेगा तो फिर तो भीया समझेगे आप अधरवाइज हम क्या बोलेंगे जी जो share से उनका आपका जिस price आपको purchase करना है और उनका आपका share का market price options कहता है एक size होगा between first January 2024 से 15 March 2024 पता है इस question को मैंने क्यों revision में डाला क्योंकि आप देखेंगे इस question में सिर्फ एक साल की कहानी है कोई wasting period आपका एक साल से ज्यादा नहीं जा रहा है एक ही साल हमने एक साल आए हमने बोला कि भीया आप हमारे पास क्या करो जी यहां तक बस काम कर लो यह आट नो मेने हो रहे हैं हम आपको shares दे देंगे एक ही साल की कहानी है तो मेरे बचे यह तो question और सिंपल हो जाएगा सुन लिजे क्या बता रहा है कहता है कि हमने कितने 20,000 इसो परनाउंस किये हैं है ना और कहता है कि आपका employees exercise their option for 18,000 shares only हमने कहा था कि 1st January से 15 March यानि कि इस के बीच में यह हमारा क्या हो गया यह हो गया exercise period यह हो गया बचे exercise period यह हो गया बचे exercise period यानि कि जिस period में आप ये share समसे ले सकते हो और यह हमारा क्या हो गया wasting period wasting period तो अगर यह wasting period आप over कर लेते हो तो हम आपको क्या करेंगे जी हम यहाँ पर आपको shares देदेंगे कितने 20,000 लेकिन 20,000 हमने बोला but employee ने क्या क्या सिर्फ 18,000 लिया sir क्यों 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 हमने price charge किया है ना जब price charge करते हैं तो उनके पास option होता है लेंगे ना लें तो उन्होंने सिर्फ 18,000 लिये और जो लोग 2000 दिन के पास था out of 18 हटा के वो क्या हो गया यहाँ पर left हो गया बोलता कि बताओ entry करना है बहुत simple entry क्या करेंगे जी पर बचे अब यहाँ पर जो अभी तक हम to employees stock option आउसनिंग अकाउंट लिखा करते थे ना entry वो तब होता है जब 3 साल 4 साल 2 साल की कहानी हो हम तो सब कुछ current year में हो गया ना तो पता मैं क्या करूंगा यह देखे आप यहाँ पर 1st January से 15 March में जैसे जैसे लोगों ने shares लिया होगा हमने क्या entry 1000 shares पे उनसे पैसा कितना लिया 40 की हिसाब से तो bank to आपका 18,000 bank count debit कर दिया 18,000 into 40 आपको जितना पैसा उनसे चार्ज किया और हम उनको shares issue कर रहे है 18,000 into 10 आपका 18,000 है ना 18,000 उनने लिया ना तो हमने 18,000 40 की हिसाब से उनसे bank में पैसा लिया जो उनको हम shares ले रहे हैं उसके न 20 कहां चला गया premium के अंदर में आपका यानि कि हमने हमने कहा accounting में कि employee से हमने 7,20,000 का amount लिया लेकिन हमने shares कितना दिया इन दोनों को add करके कितना हो गया 23,40,000 हमने अपने employee को 23,40,000 का shares लिया लेकिन इस में से जो उनसे पैसा लिया 720 तो company को loss कितना हो गया जी 16,20,000 क्या वो loss हमें कई वर्षों में write-off करना कि सिब current tier में करना क्योंकि यहां एक ही साल में सारी कानी है तो सारा का सारा amount हम क्या करेंगे employee stock option expense दिखा देंगे और यह expense साल के end में हम क्या करेंगे जी profit loss में दिखा देंगे काम कतम हो गया यहां पर employee stock option outstanding लाने कोई मतलब नहीं बन था समझे बना हमने employee को आपका इतने का shares दिया इतना हमें loss हुआ इतना हमने पैसा लिया इतना हमें loss हुआ उस loss को एक ही साल में हमें दिखाना है क्योंकि यह दो तिन साल में divide करना नहीं यह current tier में सब कुछ है तो उसको क्या करेंग expense debit कर देंगे और साल के end में यानि कि 31st March 24 को हम उसको profit loss में transfer करने के entry कर देंगे यह दिए हम पर 31st March 2024 और यह जो option आपके lapse हो गया है यह देखिए इसका कोई entry नहीं बनेगा entry तब होता कि पहले से कुछ पैसा employee stock option option में हमने रखा है नहीं लिया तो ठीक है रिजर में transfer कर देंगे आपने हमने कोई share साब को दिया है नहीं है तो इसके हम कोई entry पास नहीं करेंगे और यहां पर हमारा काम ख़तम होगे तो मरे बचे जितने type के questions बन सकते हैं मैंने आपक साब आपने किसको छोड़ दिया सब भी अरे आप सब मेरे ही बचे हो सब मेरे ही बचे हो क्या बात करते हो कैसे छोड़ दूँ मैं आपको सुने धान से पता है exam में कभी examiner game क्या खिलता है मैं वो game आपको बता दू मैं game और हमने class में regular किया बट मैं खासकर उन बच्चों को यहां पे exam में कभी कभी क्या होता बचे कभी कभी क्या होता जैसे यही कोशन है यह कोशन आपका ठीक ना यहां पे आपको कोशन में वो 120,000 बताने के बजाए यह न बता के वो कहेगा कि 200 company में employees है और पर employee हमने उनको क्या जी 100 options दिये है options इस सब कुछ भी बोल देगा 200 employee है और पर employee हमने क्या किया जी 100 options उनको हमने दिया है कि आप 3 साल के बाद हमसे ले सकते हो उस case में आपको ध्यान से देखना होगा कि अगर कोशन कहता है अगर कोशन कहता है कि यहां पे कुछ लोगों ने आपका काम छोड़ दिया तो पता आप क्या बोलेगा कि 30 employees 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 left कर गए य 100 यानि कि 3000 options क्या हो गया cancel हो गया यही वह न बच्छे यानि कि मैं से भी यह बोलना चाहता हूं कि जब भी आपको employee पर आपको दे तो इसको इससे multiply करके आप कहा किजिए कोशन में अपने लिए इसको लेकर आपाईए जो हमने दिखाया था इसोप total कितने है आप इसको लेक होगे उनको भी इसोप में convert करके फिर आप दिमांगों लेके चलिए कि 3000 options cancelled हो गया है अगर आपके ऐसा नहों कि आपने 20,000 में 300 को मैंस किया तो काम खराब हो जाएगा 300 in 200 वो आपके options cancelled हो है ठीक है न बच्छे तो इस वाद को ध्यान करेंगे हम लोंने class में questions किया हुआ है म ये सारी बाते हैं एक काम जरूर करेंगे जो मेरे pay difference है कि मेरे booklet का ये जो दो कोशन 9 और 10 आज ही इसी revision के बाद आप जरूर इस कोशन को कर जाएंगे ये एक बड़ा कोशन था जो कि हमने अगर कोशन advance लेवल का बना तो कैसे solve किया जाएगा क्या होगा वो चीज मैंने यहा पार्ट खतम हो गया now we come to the B part दो था ना बचे एक employees stock option plan और दूसरा हमारा क्या था employees stock purchase plan या purchase scheme option आपका तो इसकी accounting कैसे करेंगे very simple इसकी तो accounting ना सिखाओ तो भी समझ में आ जाएगा employees stock purchase plan में और उसमें क्या फुरक है धान दीजे employees stock option plan जो पीशे पढ़ के आए हम वहाँ पे अपने employee को एक option देते हैं एक option देते हैं कि आप चाहो तो आप इतने समय काम कर लो तीन साल चार साल पांच साल तो हम आपको इतने shares इस rate से free of cost दे देंगे इसमें क्या होता है कि जब भी employee market में shares issue करती है पबली को तो पबली को shares issue करने के टाइम पे पहला preference वो किसको दे देते हैं अपने employee को वो अपने employee को बोलते हैं कि भीया मैं आज अपना IPO निकालने वाली हूँ मैं shares public को issue करने वाली हूँ उन shares को आपको अगर लेना तो पहले आप ले लो पहले आप ले लो उसके बाद हम अगर आप नहीं लोगे तो पबली को देंगे इसलिए क्योंकि आप मालिक बन जाओ ना हमारी company में दूसरे को मालिक को बनाया जी आप हमारे company की employee हो आप मालिक भी बन जाओ ताकि आप company को अची तरीके से serve करो तो हम उनको क्या करते हैं उनको आपका purchase करने का shares को purchase करने का परचेज करने का हम क्या करते उनको प्लान देते हैं क्लियर आपको यहां पर यह सच और इसमें कोई वेस्टिंग प्रेड नहीं होता वो तब ना कि जब हमको फ्री ओ कॉस्ट ऐसा कुछ कर रहे हैं आपका मतलब यहां तो बस सिंपले जी भी या हम शेर्स मारकेट में पबली को इशू करने बाले हैं हम चाहते हैं कि पबली के पहले हम आपको दे दे तो आप चाहो तो ले लो आपको यहां कोई वेस्टिंग प्रेड नहीं होगा बस भी यहां हम आपको इस प्राइस पे देना चाहते हैं आप चाहो तो ले लो हाँ जेनरली क्या होता है कि जब इसमें हम शेर्स इंप्लॉई को देते हैं तो हम चाहते हैं कि थोड़ा कम रेट पर देता कि वो पर्शेज करेता कि हमारे कमपनी में रहे हुआ हमेशा और इसकी अकाउंटिंग कैसे होगी मैं आपको दिखाता हूँ अकाउंटिंग पर इंप्लॉईस्टों को पर्शेज स्कीम ये इसकी अकाउंटिंग एग्जैक्ली ऐसे ही होगे बच्चा ये भी कहा था एक साल वाली कहाली थी ना तो क्योंकि यहां पर कोई वेस्टिंग प्रेट नहीं होता हमने स्कीम निकाला आपने शेर्स लिया हम ए प्रू करा के देया हुआ है पढ़िए मेरे साथ 1st April 2024 को आपके स्टेडी मेंट का ही कोशन है एक स्लिम्टर ओफर 200 शेर्स तू इच और फिर 400 इंप्लॉई उसी रूप में है जैसे पहले बताया था 400 हमारे इंप्लॉई है हर एक एंप्लॉई को 200 शेर्स हमने बोला कि आप चाहो तो ले लो किस रेट से जी 25 और बच्छे पर्शेज में हमेशा प्राइस होगा वहाँ पर प्राइस हो सकता नहीं भी हो सकते बरत यहां पर हमेशा होगा 25 के साब से इंप्लॉई को बोला कि अगर इन शेर्स को आप पर्शेज करो तो तीन साल तक आगया बेच नहीं स सकते हैं तीन साल तक आप नहीं बेच सकते हैं क्योंकि हम आपको थ्रोएप प्राइस पर दे रहे हैं मार्केट से तो क्यों आप कहीं ऐसा नहों कि हम आभी आपको दे हो मार्केट में बेच दो नहीं जी आपको तीन साल तक रखना है कहता है कि आपका ऐसे तो मार्केट प् तो वेंटी एट रुपीज है टुवन्टी एट रुपीज तो मेरे पिछे द्दान एकना अगर यह आपका आपका डूटु वो पोस्वेस्टिंग रेस्टिक्षण के बारे में बात नहीं करता अगर नहीं करता तो market price कितना हो था 30 रुपेज लेकिन इस restriction के चलते 30 नहोंगे market price कितना हो गया 28 हो गया तो हम 28 रुपेज का share मानेंगे कि 25 की साब से दिया गया है पर share loss कितना company को हो रहा 3 रुपे उसको expense group में profit loss में दिखा देंगे ये देखे आपका आगे बढ़ेंगे up to 30th April 2024 जो एक मेने का समय उनको दिया गया था 50% employee नहीं क्या किया जी shares accept किया 25 क्रेट से सब ने नहीं हमारे total employee कितने थे हमारे थे 400 ना तो उसके 50% यानि कि आधे लोगों ने shares purchase किया तो ठीक है 400 का आधा कितना हो गया 200 employees कितने shares उन्होंने purchase क्या होगा जी तो 200 employee और पर employee 200 shares ते यानि कि 40,000 shares यहां पर क्या हुआ कि हमने employee को दिया होगा किस rate से हमने दिया होगा at the rate of आपका 25 जिसकी market price यानि कि fair value आज कितनी है 28 30 मत ले न क्योंकि यहां पर restriction चलते हैं खुद कह रहा है कि price 28 का दिख रहा हमें तो ठीक है तो आपका यह देखिए fair value of the option यानि कि हमें per share loss कितना होगा 3 रुपेज तो total loss कितना हो जाएगा 60,000 कैसे आपका गलत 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 total loss कितना हो जाएगा आपका 200 into 200 आपका 40,000 है न तो 40,000 40,000 into 3 यहनि कि 120 एक लाग 20,000 रुपे का हमें यहां पर loss होगा company को loss होगा आए एंट्री करते हैं यह देखिए आप यहां पर हमने employees से 40,000 shares per 25 की साफ समाउंट लिया उसको bank पर लेकर आ जाएए जो shares issue किया 40,000 into 10 4 लाक्स रुपेज premium में कितना जाएगा 40,000 into 18 28 रुपेज का आज price 10 रुपेज फेज तो बागी क्या 18 रुपेज premium में चला गया और यह जो आपका 120 वो कहां चला गया expense को रुप में आपका book हो गया यही expense में पर चाहो तो अगली entry साल के end में हम profit loss account debit to expense आपका 120 साल के end में हम दिखा देंगे हमारी entry complete हो जाएगी end question खताब होगी तो आप basically मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो आपकी entry बनती है यह जो entry बनती है वो exactly उसी तरीके से जैसे यहाँ पे बना था आपका एक सलवाले के अंदर में और कुछ भी नहीं ठीक है तो बाकी आप समझ गये हैं इस सारी बाते मैंने आपको बता दी मैं आप चाहता हूँ कि इसका जो theory भी जिसमें की MCQ बन सकता हो भी आपके दिवाँ में बैठ जाए और आप confident feel करें कि yes हमें संतोश सर ने बहुत ज़्यादा strong कर दिया है बाकी ब बदमाश भाग जाते हैं आप देख लो marathon पार्ट वन जो आपका है उसमें I think 15,000 20 सार बच्चों ने देखा है CMA Intergroup 1 का marathon देखो उसमें I think 40 सार 45 सार बच्चों ने देख ला पिछले 10 बारा दिन के अंदर में लाइक करते हैं नहीं है तो क्या करूं मैं चलो आपकी मर्जी आ प्लान तो मेरे बचे उस केस में आपको क्या करना होगा Employee Stock Option प्लान के अंदर में ये सारी बाते आपको लिखनी पड़ेंगे क्या लिखनी पड़ेंगे अगर ये कोशन 3 से 4 नमर का बन जा है एक तो एच पर section 237 of company 2013 Employee Stock Option का जो meaning है वो आपको बताना पड़ेगा ये section भी आ आपको ये से बाकी बाते आप इसको लिख लेंगे कोई दिकत नहीं है features of isop बहुत जूरी है आप ये भी याद लेंगे क्योंकि अगर exam में 3 to 4 marks आया तो 3 to 4 marks में इतना आपका answer हम expect करते हैं लेकिन 4 से अगर मालो ये 7 marks में आ गया 7 marks में तो उस case मेरे बचे 7 marks का जाएगा त इसमें जो entries pass कर रहे हैं आम लोग उस entries में आपको कुछ बात है कि आपको बता देना होगा कि on date of announcement of isop no entry will be passed at the end of each year during the wasting period पहले में employee expense compensation to profit loss to employee stock option outstanding account और फिर दुसरा entry profit loss to expense account ये दिखाते चलेंगे फिर दिखाएंगे during the excise period entry क्या होगा जी तो bank count debited to आपका employee stock option outstanding account if any amount has been received और उसके बाद आपका क्या फिर आप दिखा रहें isop to equity share capital to ये आपका वो entries आपको दिखाने ही पड़ेंगी तब जाके पूरे marks मिलेंगे अगर 3 to 4 marks आया तो इतने तक क्या को दिखाए आपको पूरे marks मिलेंगे किसी कीमत नहीं कि आदे नंबर भी खाट ले इंपोरेंट टम्स भी आपके बहुत important है mcq के लिए option का मिनिंग आप जान चुके एक right है but it's not an obligation wasting plate आप जान चुके क्या होता है excise plate आप जान चुके क्या हो चुके excise price जान चुके intrinsic value भी जान चुके है it is the excess of market price over the excise price clear ना फिर ये सारी बाते मैंने आपको बता ही दिया आप तो कुछ बचा नहीं है और last minute बचे इसकी थोड़ा सा देख लिजए ये वाला employee stock purchase plan इसकी थोड़ा सा है आपका refer to a scheme under which the company offers shares to employee as a part of public issue और अदरवाईज हो सकता है एक्जाम में आ जाए कि dash ये dash हो जाए ये dash हो जाए रेफर्स तो a scheme under which a company offers shares to employee as a part of public issue और अदरवाईज तो आपको employee stock purchase scheme में टिक्मा कर देना, employee stock option में टिक्मा मत कर देना, bonus issue मत कर देना, right issue मत कर देना, इसमें टिक्मा करना चार option कुछ भी हैगा सही में टिक्मा करना होगा fair value of ESPS क्या होता है same number of shares जितना है into fair value per share minus issue price यानि कि आपका intrinsic value per option आपका तो वो निकल के आगया, ये entries मैंने दिखा दिया जो मैंने आपको बताया और इस तरीके से काम खतम हो गया बच्चे, आपका ये जो employee compensation expense है, है ना, चाहे उसमें चाहे इसमें, वो कहा जाता है, profit loss account में, ये तो आप जानते हैं किसमें employee benefit expense के अंदर में, है ना, employee, आपने आप बहुत अच्छी तरीके से revision किये, एक काम जरूर करेंगे सारे बच्चे आप में से, मुझसे पढ़े हो, किसी और से पढ़े हो, self study कियो हो, अब regular class में जितने सारे questions आपने solve किया ना, एक बार उसको पेज प्लट लेना, अच्छा इसका answer ऐसा, इसका answer ऐसा, इसका answer ऐस बच्चे, जै सी ओसी, जै हमारा ICMI, जै मेरे बच्चे, यानि कि आप, all the best, all the best, आगे बढ़िए, thank you. झाल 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 झाल, इसका झाल, a झाल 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 हलो बच्चो कैसे हैं आप क्या हाल चल आपके कोर्परेर्ट अकाउंटिंग CMA इंटर ग्रूप 2 के इस रिविजन स्रीज में जिस चप्टर का अब हम रिविजन स्टार्ट करने वाले उसका नाम है बाइबाइब कॉटिशेर्स येस बाइबाइब कॉटिशेर्स बहुत ही अच्छी तरीके से आपने इसकी पढ़ाई किये उतने ही बेस्ट तरीके से मैं इसका रिविजन कराऊंगा सारे थियोरी सारे प्रेक्टल सारे टाइबस अफ एमसी क्यू जो इससे बन सकते हैं और एक्जाम में जिस कोशन के आने कि इस बाइब पूर चान से जाए उन सबको मैं इस रिविजन स्रीज में कवर करने वाला आईए ना शुरुबात करते हैं रिविजन आफ आफ आपका बाइब कॉफी कुड़ी शेर्स देखो पहले मैं आपको दिखा दो इसका नोट्स जो मैंने डिजाइन किया है जिस नोट्स को आप डाउनलोड करके अपने पास रख लेंगे और यही नोट्स आपको एक्जाम में आ सकते हैं क्या सकते हैं उनमें कितना लिखना है क्या क्या लिखना है उसको भी मैंने कवर किया है बहुत सारी बाते हैं लेकिन इन सब को रिवाइज करने के पहले मैं शुरुबात करूँगा accounting of buyback के revision से क्योंकि जब हम accounting में उसके practical concept में जो हम study करते है उसी को theory में हमें समझना होता है कुछ अलग से चीज़े नहीं होती है तो आए अकाउंटिंग फॉर बाई-बाई के अंदर में आपका रिविजिन स्टार करा हूँ मैं थोड़ा सा इसके अंदर में एंट्री करने के पहले एक शौट में आपको डिस्क्रिप्शन देना चाहिए एक शौट में के टेन लेक्स रुपिज के शेर्स मार्केट में पबली के पास है तो जितने शेर्स पबली के पास है यानि के टेन लेक्स का इसमें से मान लिजे कि कमपनी फॉर लेक्स रुपिज के एकविटी शेर्स को बाई-बै करना चाहती है बाई-बै का मतलब होता है कि मार्केट मे पबली के पास जो शेर्स है उन से उन शेर्स को क्या करना जी वापस परशेज करना कंपनी वापस उन से परशेज कर लेगी उनको एक अमाउंट पे करके और शेर्स वापस ले लेना तो suppose that मान लिजे कि कंपनी डिसाइड कि है कि out of 10 lakhs 4 lakhs रुपीज के equity shares का हम buyback करेंगे तो आपको पता है कि अगर आप equity shares का buyback करना चाहते हो तो certain provision से जिनको पहले में fulfill करना पड़ता है बिना उनको fulfill किये बेगर आप equity shares का buyback नहीं कर सकते हैं और ये भी आप जानते हैं कि ये जो conditions में आपको बताने वाला हूं वो क् safeguard the interest of liability liability जो इस company को कर्ज देते हैं उनका विश्वास किसी तरीके से खराब ना हो इसलिए वो conditions बताया गया है जो हमें fulfill करना होता है अब क्योंकि वो reason exactly इसके पेशी का क्या है हमने regular class में ही पढ़ा हुआ है redemption of professionals का revision कराते समय भी मैंने उसको already बताया तो मैं अब उसमें नहीं जाओंगा सीधे में content यानि कि आपके इसके content पे आऊंगा और आपको ये पता होना चाहिए कि अगर मैं four lakhs के equity shares आपका buyback कर रहा हूं अपने public से तो जितने रुपे के shares का buyback करते हो उतने रुपे आपको क्या करना होता जी कि company के bell sheet में जो free reserve है free reserve या फिर security premium उससे हमें उनको freeze करना होता है यानि कि उनको CRR में transfer करना होता है तो वही मैंने दिखाया कि अगर आप मालो four lakhs के equity shares का buyback कर रहे हो तो आपको capital redemption reserve या buyback reserve कोई भी एक नाम लिख सकते हैं दोनों allowed है ऐसे आपके institute ने maximum लेकि चलिए कहीं को इदिकत नहीं तो अगर मैं four lakhs के equity shares का buyback कर रहा हूं तो हमें four lakhs CRR बनाना पड़ेगा और इसको बनाने के लिए क्लिए क्या जी एक हमारे पास option is security premium का और दुसरा आपका free reserve का free reserve exactly same जो हमने redemption of professionals का revision करते समय बताया था वही चीज मैं आपको यहाँ पर commitment equalization reserve या fund हो गया capital reserve कोर सा realized in cash जो cash में realize हुआ है उनको या फिर free portion of different types of fund इन सब को हमने क्या बोला जी free reserve कहा आपको बस ध्यान करना capital reserve जो cash में realized है वो भी free category में आपका आएगा और इन सब को मेरे बचे इन में से कोई भी नाम लेकर हम क्या करेंगे CRR में transfer कर देंगे ये transferring कितने का होगा up to the face value of equity shares to be buyback क्लिर ना तो आपका ये entry हो जाए अगर आप कहते हो कि ने जी हम CRR को नहीं बनाना चाहते हैं तो हमारे पास और second option है second option में कहा गया है कि जितने रुपे के equity shares का buyback हो रहा है उतने रुपे के नए share साप issue कर दो यानि कि एक मालिक गया तो कोई बात नहीं दूसरे मालिक लेकर आ जाओ तो फोर लैक्स रुपेज के अगर मैं equity shares का buyback कर रहा हूं तो फोर लैक्स के नए share में issue कर दूँगा एक्ट में लिखा गया है नया shares एक्ट में लिखा गया है नया shares लेकिन सेवी guideline इसने आपको कहा है कि जिस टाइप के shares का buyback हो रहा है उस टाइप के shares आप issue नहीं कर सकते हैं यानि कि अगर मैं equity shares का buyback कर रहा हूं तो किस security को मुझे issue करना होगा preference shares को issue करना होगा और इसकलिए मैंने दिखा दिया bank count debit to preference share capital account ये भी जो entry pass किया जागा हो कितने इस होगा जी 4 lakhs मतलब जितने रुपे की equity shares का buyback हो रहा है उतने रुपे के face value से या फिर तिसरा हमार पास तरीका क्या है partly from one partly from two partly from one two का मतलब कि अगर 4 lakhs की equity shares buyback कर रहे हैं तो 3 lakhs का बना दीजिए CRR 1 lakh का आप नया आशू कर लो या फिर 1 lakh का CRR 3 lakhs का नया आशू कर लो कुछ भी कर सकते हैं आपकी मर्जी बट ये जितने रुपे के equity shares buyback हो रहे हैं उनके face value तक आपको comply करना पड़ेगा face value तक face value तक आपका ठीक है नहीं मैं आपको बता दिया एक ची paid up करना होता है उनको fully paid up करना होता है and fully paid up करके फिर हम क्या करेंगे redeem करेंगे now fully paid up करने के हमारे पास दो तरीके हुआ करते थे final call कर लेना या फिर bonus call कर लेना bonus call करने वाला तरीका आपने bonus issue chapter में पढ़ा हुआ है final call का मतलब की पैसा मंगा लेना exam में confirmed बताएगा कि shares कैसे fully paid up किये जाएंगे ना बताया तो मेरे बचे आपका institute क्या करता है ना institute इस chapter के अंदर में वो final call करने का option prefer करता है तो आप क्या करना final call करना और final call करके पैसा मंगा करना को fully paid up करना question बोले चाहें नहीं मैं revision करते हुआ आपको दिखाता हूँ आईए ना ये देखिए आपका revision question मे 1 lakh equity share से 10 रुपीच वाले 8 paid up मतलब shares are not fully paid up तो ठीक है अगर fully paid up नहीं है and question कहता है कि आप इनका buyback करोगे तो आपको 2 रुपीच पहले क्या करना होगा जी उन से मंगाना होगा मंगाने के दो तरीका या तो call कर लीजे या फिर bonus call जो बताया है वो तरीका follow करना ना बताया त क्योंकि institute को में follow करना होता है तो वही आपका लेकर चलेंगे ठीक है ता फिर कहता कि इतने equity shares है and 25,000 कहता कि preference shares है fully called up preference shares की information useless है कोई मतलब नहीं बनता security premium account में कहता कि 40,000 है और reserve में कहता कि 7 lakhs रुपीच का amount पढ़ा हुआ है they decides to buyback 20,000 equity shares at the rate of 12 यानि कि 1 lakh equity shares में से कितना buyback कि क्या जा रहा है 20,000 और 10 रुपीच का share है किस rate से क्या जा रहा है 12 यानि कि premium buyback हो रहा है pass necessary entry entry क्या होगा पर बच्छे कोशन में कहीं कुछ नहीं बोला फिर भी क्या करें आप equity share final call कीजिए यानि कि उन से पैसा मंगाए सब से पैसा मंगाए तो equity share final call account debuted to capital account और आपका bank to equity share final account ये पैसा हमारा क्या हो गया आगे आपका now share सा fully paid up जो fully paid up हो चुके हैं तो अब इनको क्या कीजिए redeem करने काम शुरू कीजिए इनको redeem करने काम तो हमने क्या क्या किया जी हमें अपने balance sheet से equity share capital को हटाना पड़ेगा और अगर हम premium पे redeem कर रहे हैं तो premium on buyback को हमें debit करना होगा premium on buyback यानि कि हम extra pay कर रहे हैं कुछ भी आप extra pay कर रहे हैं तो हमारे लिए क्या हो रहा है expense हो रहा expense को हमने debit किया to आपका equity shareholder account यानि कि हमने 2 plus 40 240 का amount pay करने की बात की अब हम क्या करेंगे आपका अगला इस 240 का payment करने के पहले आप क्या किजिए अपना जो provision से उसको fulfill कीजिए CRR हमें बनाना होगा यह CRR 240 से बनेगा या फिर 2 lex से 2 lex यानि कि up to the face value compliance जो है हमारा है वो हमेशा क्या face value से करना होता है तो 2 lex रुपिज का हमने CRR बनाया इस 2 lex में कहता है कि security premium में आपका amount कितना पड़ा हुआ है 40,000 तो 40,000 का amount ले लिया हमने और बाकि जो 160 है उसको ज sequence mention है कि आपको पहले इसी से करना किसी से भी हम निकाल सकते दोनों में से आपका तो हमने क्या क्या CRR बना लिया और CRR बनाने के बाद अब हमने यह जो equity share holder account है ना उनका हमने payment कर दिया तो holder to bank account और यह जो premium on buyback है मरे बचे premium on buyback जो हमारा expense है हम इसको write of कर देंगे इसको write of कर करने के लिए हमारे पास exactly वही आपका entry यहां भी suggest किया जाता है जो हमने redemption of preference shares के time पे आपका premium को write of किया था exactly same वो क्या होता है security premium account को debit करेंगे free reserve को debit करेंगे and to premium on buyback आपका क्योंकि हमारे इस question में जितना भी premium यहां पर पढ़ा हुआ था यह 40,000 यह already आप use कर चुके यहां प जर से तो जर जर से हमने 40,000 निकाला and to premium on buyback को हमने write of कर दिया काम पूरा हो गया इससे कोई doubt आपको नहीं सर तो हमने क्या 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 रिवाज कर लिया धान दीजे वही equity shares buyback होंगे जो कि fully paid up है if they are not fully paid up firstly we make them fully paid up fully paid up करने के दो तरीके होते हैं या तो final call कीजे या फिर bonus call जा है ठीक ना और अगर आपका जब हम यहां पे compliance करते हैं redemption के पहले तो compliance is required only up to the face value of equity shares to be buyback तिसरी बात देखा है कि अगर आपका redemption buyback आपके equity shares का अगर premium पे हो रहा है तो इस premium को write of करने के लिए हमारे पास entry pass करना होता है उस entry को pass करने के लिए हमारे पास option क्या है security premium free reserve to premium on buy back free reserve का क्या मतलब होता exactly वही मतलब जो मैंने आपको उपर में यहां दिखाया था exactly वही मतलब जो हमने आपको यहां पर free reserve का मतलब बताया था लेकिन इसके साथ साथ वो capital reserve जो की not realize in cash है जो not realize in cash है उसको भी आप यहां पर यूज कर सकते हैं आपका यहां पे आप free reserve के अंद realize in cash also है ना capital अगर आपका और ये भी आप जानते हैं कि exam में आपको ना बता है कि जो balance sheet में capital लिजर दिया हुआ है वो realized in cash है या नहीं तो हम क्या मानते है realize in cash है और अगर realize in cash है तो उसको सब जगा हम यूज कर सकते हैं ठीक है ना तो ये आपके चीजे मैंने आपको बता दी अब आएए एक चीज और रिविजन question number two जब भी हम equity shares का जो buyback करते हैं buyback तो वो buyback मैंने बच्चे पार्क पे भी हो सकता है premium पे भी हो सकता है discount पे भी हो सकता है equity shares का issue करना discount पे allowed नहीं है लेकिन buyback हम discount पे कर सकते हैं है ना मान लो एक share market में आपका जो की 10 रुपिज face value रखता है हमने देखा कि किसी आदमी को पहुँज़ादा पैसी के requirement हमने का कि भी हा आपके equity shares को लेने को त्यार है लेकिन हम partial रुपिज 9 देंगे आपका allowed है buyback हम होते हैं वो premium पे होते है generally लेकिन एक के अंदर में company के पास छूट है उसको buyback करना वो आपका पार पे करे premium करें चाहिए discount पे तो premium पे अगर buyback हुआ तो पिछला case तो हमने देख लिया अगर buyback हमारा discount पे होता है तो उसमें कोशन कैसे solve किया जाएंगा उसका भी revision कराता हूँ सुनिए ptc company limited has a share capital of 15 lakhs रुपिज comprising 1 lakh equity shares of 10 each and 50,000 preference shares of EA यह preference shares का तो कोई use ही यहां पे नहीं क्योंकि हम equity shares का buyback करते तो preference shares ऐसी दे दिया है कोशन ने कोई काम कर नहीं company has sufficient general user to create to enable to comply with the legal formality connected with the buyback of security कहता है कि company के पास खूब सारा general user account पड़ा हुआ है अगर आपको जो फॉमलिटी है आपका CRR बनाने वाला उसको comply करने के लिए आप चिंता ना करो जितने पैसे requirement होगी सारा का सारा पैसा रिजार्ड हो पड़ा हुआ है आप अरामस उसे को बाई बै किया जा रहा है नाइन रुपीज के रेट से जिसका face value किया है टेन रुपीज तो टेन का समान अगर नाइन रुपीज में company purchase करेगी तो company को फाइदा हो जाएगा और आप जानते हैं कुस फाइदों को कहा हम लों ट्रांस्वर करते हैं capital reserve में capital capital profit आपका होता है तो देखो न entry क्या बना एक तो आप पहले देखो equity shares को हमने debit किया यह पहले से shares fully paid up है मैं दुबारा करना नहीं है equity share two lakhs का हटाया लेकिन holder account में कितना pay करना 180 नाइन उपीच की साफ से तो फाइदा कितना हो गया 20,000 कहां transfer कर दिया हमने capital reserve account में को doubt इसके इंदर में नहीं उसके बाद में बच्चे आप हमने क्या-क्या equity share older को हमने payment कर दिया कितना pay करना था 180 हमने pay कर दिया है हमें आपका हमें अब comply करना है तो जेनरल लिजर से आपको क्या करना CRR में transfer करना compliance is always required up to the face value चाहे redemption पार पर हो रहा है premium पर हो रहा है या किस पर हमें फरक नहीं पड़ता तो two lakhs के क्योंकि conditions आपका बायबे के जा रहे तो हमने क्या क्या किया में two lakhs रुपीश रांसर कर दिया मुझे विश्वास से ये भी आपको समझ में आ गया होगा हम लोगों ने मेरे जो regular बच्चे मैंने उनको समझाया था क्लास के अंदर में कि देखो आप जो payment वाली entry करोगे ना हमेशा इस entry को pass करने के बाद करना लेकिन हमारा institute कहता कि बोल अदरवाज entry पास करेंगे अदरवाज कोई भी entry पहले बाद में ठीक है चलिए अब आईए revision question बथरी ऊपर के दो question का जो हम लोगों ने revision किया उसमें हमने जो compliance है आपका इस act का उसको कैसे फुलबिल किया by creating CRR लेकिन आप जानते हैं कि compliance दो तरीके सो सकता है या तो CRR बना three alpha company limited has paid up equity share capital of 20 lakhs in 2 lakhs shares of 10 inch 2 lakhs shares आपके 10 रुपे वाले it resolved to buyback 50,000 equity shares at the rate of 15 inch यानि कि 2 lakhs में से 50,000 shares का buyback हो रहा है और 15 grade से आपका premium पया नहीं कि ठीक है for this purpose it issued 20,000 preference shares of 10 inch at par payable along with application उन्होंने इसके लिए क्या किया जी 20,000 preference shares issue किया है तो ठीक है देख लेता हूँ कि 20,000 preference shares जो हमने issue किया उसको issue करके कितने से compliance हो गया जितने से compliance हो गया ठीक है जो बाकी बने भचेगा हम उसका बना लेंगे CRR कहता है आगे पढ़ना company has to its credit 2,500,000 in security premium और कहता कि 10,000 आपका general reserve account में पढ़ा हुआ है company utilized general reserve उसने साब साब कह दिया कि equity shares के buyback को करने के लिए company ने क्या यूज किया है general reserve यानि कि security premium में जो amount पढ़ा हुआ बचे that will not be utilized for compliance of आपका परोजर अंडर buyback of equity shares यानि कि CRR बनाने के लिए जब उसने बोल दिया reserve यूज करो तो reserve यूज करेंगे ये देखो ना हमने क्या किया आप क्योंकि पहले shares आपका already पहले से fully paid up है हमें fully paid up नहीं करना हमने compliance कैसे पूरा किया है 20,000 preferences issue करके 10 रुपीज बाले है एड पार और सारा पैसा कहता कि application प्या गया तो एक तो bank to preferential application and application to capital account तो इससे क्या हुआ कि application create debit cancel हो गया entry हो गया bank account dedicated to preferential capital account बट जब कोशन में application word बोल देगा तो आप क्या करना दो पार्ट में entry दिखा देना otherwise अगर ऐसा ना बोले तो आप चाहो तो दो entry करो चाहिए एक entry करो फरक नहीं अगर एक entry करोगे तो bank account debited to preferential capital account हो जाएगा दो entry करोगे तो ऐसे सब में पूरे marks मिलेंगे जब वो कह देंगे कि पैसा application पर आया है पूरा का पूरा तो फिर आप क्या करना कि फिर आप दो entry अलग अलग दिखा देना ताकि वो बदमाश लोग marks ना करते ठीक है ना तो यह हमने क्या कि आपका यहां पर दिखा दिया हमने अप कम्प्लाइंस हमें कम्प्लाइंस पूरा करना किस से था जी यह देखो आप जो हमने ड्यू के एंट्री पास की है एक्विटिशनर कैपिटल फाइप लेक्स रुपीज डेबिट हुआ और 10 रुपीज का जो शेर ता बचे 50,000 शेर इंटू आपका 10 हमने जो बाइवे किया 15 किरेट्ट से है तो 50,000 इंटू आपका 5 हमने क्या किया प्रीमिag को डेविट किया 250 हमें पेह 느िकेमें कितना करना 750 है seven fifty का payment तो करना है लेकिन हमें जो provisions को fulfill करना हूँ कितमे से करना five lakhs है up to the face value five lakhs में से हमने अभी तक compliance कितमे से कर लिया है two lakhs रोपेज कि two lakhs का हमने share issue कर लिए तो 5 lakhs में 2 lakhs comply हो चुका और हमें कितना comply करना 3 lakhs उस 3 lakhs के लिए अब देखिए हमने यहाँ पे क्या क्या CRR को हमने ग्रेड कर लिया जेनरल रिजर तो CRR क्योंकि कोशने पहले ही कहा था कि आप इसके लिए रिजर को यूज की जाए CRR को हमने वो काम पूरा किया ठीक है और फिर हमने क्या किया यह जो equity वालों को payment करना है यहाँ पे कितना payment करना था हमें 750 का amount यह equity वालों को हमने क्या किया किया यहाँ पे payment कर दिया कोई भी entry पहले बाद में कर सकते है कोई दिकत नहीं और ये जो premium on buyback कितने रुपे का amount था ये देखिया आप यहाँ पे 250 जो हमारा expense था उस expense को right of करने के लिए हमने क्या क्या security premium को use कर लिया कोश ने इसको right of करने के लिए कौन से नाम को use करना उसके बारे में नहीं बोला है तो ठीक है हमारे पास option में क्या होता है पहले होता security premium फिर होता free ऐसे कोई भी पहले बात में कर सकते है बड़ premium को आप क्या करना है use करके यहाँ पर right of कर लेना clear मेरे बच्चों ये sir तो ये भी क्या क्या मैंने revise करा दिया एक चीज और मैं बता दू आगे बढ़ने के पहले आपने पढ़ा हुआ है कि जैसे यहाँ पे हमने कितने से comply करना था ये question आपका हमें आपका equity shares को जो redeem कर रहे हमें compliance जो था minimum requirement कितने से था 5 lakhs 5 lakhs का या तो नया issue कीज़े या 5 lakhs का क्या बना ये CRR या दोनों मिला किया आपका 5 lakhs में से हम लोगों ने क्या क्या आप देखो यहाँ पे 5 lakhs में से 2 lakhs का compliance की से पूरा कर लिया preference shares को issue करके कितना बज़ी गया था 3 lakhs और उस 3 lakhs के लिए हमने क्या क्या जी यहाँ पे equity shares issue की है तो 3 lakhs का हमने क्या किया जी यहाँ पे CRR बनाया यहाँ तो कोई दिकत नहीं से मैं आपको बात बताना चाहता हूँ मान लो मिरे बचे यहाँ पे जो आपने equity shares का जो आपने यहाँ पे बाइवे का जो equity shares बाइवे किया वो 5 lakhs रुपेज से आपको comply करना था 5 lakhs से comply करना था इस compliance को करने के लिए अगर आपने preference shares जो issue किया है अगर वो premium पे issue किया है premium पे मतलब कि हम लोगों ने क्या क्या अगर issue कर दिया premium पे तो भी compliance कितने समाना जाएगा face value से यही पढ़ाना हमने same exactly same जो redemption और preference shares के time पे अपने पढ़ाता same चीज़ यहां पे इसलिए बार बार उसको यहां पर revision नहीं करा रहा है क्योंकि आप देखो हमें 5 lakhs से section यहां पे comply करना था 5 lakhs से comply करने के लिए हमने क्या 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 मान लोग कोशन कहता है कि 2 lakhs रुपीज के हमने preference shares issue किया है at a premium of 40,000 यानि कि हमने total पैसा कितना receive किया 240 on issue of new preference shares फिर भी compliance कितने समाना जाएगा compliance माना जाएगा 2 lakhs यानि कि face value से premium वाले amount से compliance हम यहां पे नहीं मानते है उसके हम CRR के लिए transfer करते समय देखेंगे new issue से compliance कितना हुआ up to the face value यानि कि अगर even though हम issue premium पे कर रहा हूँ compliance कितने से मानेंगे face value से मानेंगे ठीक ना यह शी आप जानते है तो मैं इसमें क्यों जादा बात करूँ अब revision कर रहे हैं हम लोग यहां पे तो इस तरीके से सारी बाते मैंने बता दी अब आएए एक बहुत ही important आपको यहां पे मैं revision कराना चाहता हूँ section 68 of company 2013 यानि कि quantum of buyback के उपर में पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि examiner आपके exam में अगर इस chapter से typical question बनाने की कोशिश करेगा तो आपको section 68 को पर में कोशन आएगा जिसमें आपको बोलेगा कि आप बताओ कि company to the maximum कितने shares का buyback कर सकती है आप से पूछेगा तो मेरे बचे आप जानते हैं कि जब भी quantum यानि कि maximum buyback of equity shares कितना हो सकता है अगर यह निकानना होगा तो तीन taste को आपको pass करना होता है तीन taste इन तीन में से जो भी आपका lower होगा जो list होगा उतने ही shares का हम buyback कर सकते है to the maximum आपका जानते हो आप ना जो बचे नहीं पढ़े हुए है वो बहुत ध्यान से इस बात को सुनेंगे और दो question को मैं यहाँ पे कराऊंगा उसको आज ही इसी note से आप हाँ से practice कर लेंगे जो बचे नहीं पढ़े है मेरे जो बचे है जो regular class के उनको मैंने सब कुछ कराया हुआ बहुत ध्यान से बिना किसी dispute के आप इसको पूरा revise करके जाएंगे मैं उन बचे को बोला हूँ जो बचे self study कर रहे है और यहाँ पे इस marathon से revision कर रहे है जरूर इसके अंदर में जो दो कोशन कराऊंगे उसको करके जाएंगे बचे जरूर जाएंगे आप है ना सुनी द्यान से section 68 of company 2016 में कहा गया है कि equity shares जो to the maximum buyback हो सकता है जो तीन टेस्ट को satisfy करेगा पहला क्या है यह share outstanding test यह क्या बोलता है यह देखिया share outstanding test में आप पता किजिए कि अभी existing आपके company में equity shares कितने है मालो हमारे पास existing equity shares यहाँ पे 2 lakh shares है माल लिजिए अभी कोशन करके दिखाऊंगा कि 2 lakh shares आपके पास है तो as per आपका share outstanding test या देखना to the maximum जो आपका buyback हो सकता equity shares आपका eligible for buyback यानि कि जितना आपके पास equity shares है इनका 25% बताइए तो 2 lakhs अगर आपके company में existing equity shares है इनका 25% कितना हो गया 50,000 equity shares to the maximum आप buyback कर सकते हो according to share outstanding test यह test आपको कहता है कि 50,000 इससे ज़्यादा buyback नहीं कर सकते है लेकिन test एक ही नहीं बच्चे test तीन हमारे पास हैं तो अब आईए हम resource test का revision करें बताइए resource test में क्या पढ़ा हुआ है कि आपको resource test में आपको as certain किजिए shareholders fund कि आज buyback के ठीक पहले आपके company में shareholders fund कितना पढ़ा हुआ है shareholders fund का मतलब क्या होता paid up capital आपका paid up capital का मतलब कि paid up जो आपके balance sheet में अभी equity और प्लस preference share capital है उन दोनों का sum क्योंकि paid up equity ने लिखा गया है at में क्या बोला गया है aggregate paid up share capital तो paid up में equity plus preference दोनों हो जाएगा हमने आपको बताया हुआ है और प्लस टेकिजिए free reserves free reserve का exactly वही meaning जो CRR को आते समय हमने लिया था CRR को create करते समय जो लिया था कौन सा capital जर रियलाइज इन cash profit loss account हो गया dividend equation fund हो गया return running हो गया जलजर हो गया वो सब आपके आएंगे तो हमने कहा कि पहले पता किजिए कि आपका shareholder fund कितना है बाय बाय के पहले जिसमें कि aggregate of paid up share capital plus free reserves including security premium यहां भी security premium याद है ना हमने जब यहां पे entry pass किया था CRR को बनाने के लिए तो CRR को बनाने के लिए था premium and free reserves free reserves का मतलब क्या होता यहां पे आपको बताया गया था तो जितने में free reserves होंगे वो plus security premium उन सब को add करेंगे और add करके जो amount आएगा बचे उसी को हम बोलेंगे क्या जी total आपका shareholders fund आपका कितना पड़ा हुआ है जितना shareholders fund हुआ मान लिजे आपका ये जो amount निकल के आ रहा है मान लो ये जो amount निकल के रहा है वो amount निकल के रहा है पोज़ देट आपका 80 लेक्स रुपिज का मालो 60 लेक्स रुपिज का 60 लेक्स रुपिज अभी कोशन में दिखाऊंगा तो आप number of shares जो buyback कर सकते हो resource rates के मताबिक हो कितना जी हम लोग क्या करते हैं यहां पर लेते shareholders fund यहीं कि 60 लेक्स रुपिज का amount और इस 60 लेक्स को हम क्या करते हैं buyback price जिस price पर shares को buyback कर रहो जिसे पिछले वाले कोशन में 15 रुपिज था तो हम क्या करेंगे इसको 15 से divide कर देंगे और फिर यह कितना आ जागा जी माल जी हमारे पास आ गया यहां पर 40,000 माल जी आपका आ गया 40,000 जो भी आपका आएगा माल जी आपका एक काम करें न इसको six lakhs कर देते हैं माल लो यह amount कितना निकल का है six lakhs तो हमने क्या क्या six lakhs को जो paid up आपका plus three ज़र्स डिवाट 50 याने की 40,000 shares का buyback हो सकता है as per resource test आपका तो पहला test हमारे पास क्या था पहला test आपका share outstanding test जो की 50,000 shares अलाव कर रहा है इस test के मताबी क्या जी 40,000 shares अलाव कर रहा है और तिसरा test हमें क्या करना होता है debt equity test आपका जिसमें कहा गया कि debt equity ratio क्या होना चाहिए two is to one यानि कि debt equity ratio two is to one का मतलब हो गया debt divided by equity it should be two is to one यानि कि buyback हो जाने के बाद buyback हो जाने के बाद जितना भी equity है उसका दो गुना से ज़्यादा debt नहीं होना चाहिए इस ratio का मतलब हो क्या बोला कि जो amount of debt should not exceed twice the equity after the buyback after the buyback के बाद आपका वो आपका debt equity ratio test होता है तो एक्जाम में अब आई जड़ा MCQ यहाँ पर क्या पूछ सकता है पता एक कोशन आपको दिया रहेगा और वो कहता है कि एक बाद बताईए एच पर share outstanding test कितने shares का buyback हो सकता है तो बहुत सारी information होंगी उसमें से इसमें ये काम करके आप उसको निकाल लेंगे वो कहता है बताओ कि resource test के मताविक maximum shares कितना buyback हो सकता है तो फिर आप इस तरीके से निकालेंगा अभी प्रैक्किक कोशन में revise करा होंगा debt equity ratio के मताविक आपका maximum buyback कितना हो सकता है तो उसको निकाले कैसे जाएगा भी मैं सिखाऊंगा लेकि इस ratio कि यहाँ दखना क्योंकि इस ratio पर ही कोशन आजाएगा कि for buyback of equity shares debt after the buyback debt equity ratio required is what चार पांच चार option होंगे जिसमें एक रहेगा two is to one या two by one तो उसमें टिक्मा करेंगे two is to one one is to two नहीं two is to one debt आपका दो रुपे होगा to the maximum आपका equity के मुकाबले clear ना yes sir तो अब मैं और यहाँ पे बता दूँ क्योंकि बच्चे बहुत ही बदमाशी करते हैं यहाँ पे debt का मतलब मेरे बच्चे सारी लावरिटी होगी चाहे वो long term है चाहे short term सारी लावरिटी है जितनी भी company के अंदर में लावरिटी है सब को जिसमें cover किया जागा short term long term बच्चमन में जब आप छोटे बच्चे थे तो आपके बारवी क्लास में debt equity में पढ़ा करते थे debt का मतलब long term debts बट यहाँ पे long term प्लस short term दोनों होगा और equity का मतलब क्या जी again equity share capital, profit share capital and all free reserves including security premium वही जो उपर से हम देखते आ रहे हैं CRR को बनाने के लिए जो free reserve and security premium है exactly वही चीश सब जगा चलता है सिर्फ premium on buyback को write off करने के लिए जब हम free reserve की बात कर रहे हैं तो जो non cash capital reserve वो भी वहाँ पे consider हो जागा बाकि सब कुछ से हम चलना बच्चे ठीक है ना तो आईए ना इन सब का revision कराने के लिए मैंने यहाँ पे question number 4 एक रखा हुआ है और एक आपके लिए question number 5 ठीक है ना दो question मैं क्यों करा रहा हूँ इसका बहुत अच्छा खासा region है बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना institute ने quantum of buyback को decide करने के लिए जो अपने booklet में question दिया है वहाँ पे दो तरीके का formula दिया है debt equity को लेकर बाकि दोनों का तो same है debt equity ratio को लेकर दो तरीके का formula दिया हूँ मुझे समझ मनी आ रहा कि दो तरीके क्यों formula दिया है बढ़ फिर भी कोई बात नहीं हमें exam के टाइम पर ज्यादा सोचने का टाइम नहीं होता हम काव कौन सा formula अप्लाई करके आ जाएंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ ठीक है ना आईए दियान से सुनिए ऐसे institute से मैं गुजारिश करता हूँ कि गलत चीज को हटा दे उन्होंने गलती आप छोड़ो ना आईए फूर्स आपका exam है कहता है कि XYZ का आपका capital structure बता रहा है 31st March 24 को जिसमें कि equity share capital सारे figure करोड में है general reserve बता रहा है security premium है and profit loss account ये कहता है कि export reserve जो कि statutory reserve है statutory free reserves नहीं होते हैं तो free reserve में क्या हो गया जी एक general profit loss account और security premium तो आएगा ही आएगा आएगा आपने देखा है सब जगा loan funds इन्होंने इक अठा करके बता दिया कि 800 करूर का है आपका loan funds अब नीचे आईए shareholders have an on recommendation of board of directors approved special resolution at their meeting on 10th April a proposal to buy back maximum permissible equity shares considering the huge cash surplus falling account of one of its division company के पास खुब सरा cash पढ़ा हुआ है उस cash को कहां पी यूज कर रहे हैं उनको नहीं समझ मारा है तो वो चाहते हैं कि भी आपका equity shares को buy back कर लिया जाए जो public के पास fall two में control पढ़ा हुआ है उनसे वापस लिया जाए ताकि control कुछ important लोग जो company के जोनने create किया था उनी के बिच में आ जाए वो चाहते हैं ऐसा और वो maximum वो आपका equity shares का buy back करना चाहते है बट कितना वो बता नहीं रहे हैं वो कह रहे हैं कि अभी जो market price चलना ना market में वो 25 रुपे चलना है लेकि मैंने आपको पहले revision करते समय और regular class भी बताया हुआ है कि जो आपका buy back होता है जेनरली क्या होता ना कि market price से उपर होता है premium कुछ extra premium पे करकर ताकि लोग लालच में क्या करें वो shares हमें आपका दे दे तो वो कहे भी रहा है कि market price ऐसे तो 25 था लेकिन in order to induce existing shareholder to offer their shares for buy back उनको इस बात को प्रेद करने के लिए कि भी आप दे दो अपने shares buy back के अंदर में हमने क्या क्या 20% above market price उनको price offer किया यानि कि 25 प्लस 20% कितना हो जागा रुपिज 30 के हिसाब से हम क्या करना चाहते है उनके shares को buy back करना चाहते इन शोट यही मतलब निकल के आता है आपको एडवाईज करना कि कितने shares buy back आप कर सकते है and record journal entries for the same assuming buy back has been completed in full within 3 months तो देखो एंटरिश तो आपको करने आता है कितने shares का buy back होगा वो निकाल लीज़े काम पूरा हो जाएगा कहता है कि पहले बताओ उन्होंने कोशन को थोड़ा लंबा कर दिया if borrowed funds are 1200 करूर मतलब balance sheet में कितना है 800 कहते हैं कि 800 के जगा पे अगर यह 1200 है debt आपका या फिर 1500 है तो क्या आपका answer change हो जाएगा obvious बाते change हो जाएगा क्योंकि 3 test satisfy करने पढ़ेंगे starting के 2 test में तो को impact नहीं पढ़ने वाला लेकिन तीसरे वाले में debt equity ratio के अंदर में debt आपका 800 है 12 है कि 15 है उससे तो answer में change होगा यह होगा अब वो आई जड़ा इस question को solve करना शुरू करते है exam में आपको क्या करना होगा तीनों test के बारे मताना होगा पहला क्या ज़िए share outstanding test इसके अंदर में चेकेजिए company के अंदर में total shares कितने है यह 300 करोड रुपेज का आपका amount देख रहा है amount और 110 रुपेज का है तो shares कितने होगे 30 करोड हमने कहा कि भईया अभी total जो existing shares हो कितने 30 करोड buyback to the maximum कितना हो सकता है 25% तो 25% हमने निकाला 7.5 करोड 7.5 करोड यह share outstanding कितने shares का जो buyback है हम to the maximum कर सकते है this test तो इस test में कितना 7.5 करोड shares का shares का मेरे बच्चे आप यहाँ पे buyback shares का क्योंकि आपने यह जो उपर में लिखाता है यह share से लिखाता company का कितने shares का buyback कर सकते है company के shareholder fund total कितने है और shareholder fund में क्या आएगा paid up share capital और प्लस आपका free reserve including security premium तो paid up capital में आपका 300 करोड है यह देख सकते हैं आप यहाँ पे equity preference तो कहीं दिखरे रहा है तो 300 करोड वो ले लिया और आपके पास reserve में क्या क्या आगया जी free में आगया 270 and 50 और एक आगया security premium इन तीनों को हमने add किया तो आप देखो add करके कितना आगया 420 करोड तो shareholder fund हमारा कितना हो गया 720 करोड हम to the maximum कितने resource का buy buy कर सकते 25% of 720 करोड यानि कि वो निकल के आगया 180 करोड और अगर 180 करोड का हम buy buy करना चाहते 30 रुपीज के इसाब से तो 180 करोड डिवाइड वै 30 यानि कि हम यहां पे 6 करोड shares का buy buy कर सकते हैं as per condition 2 आपका condition 1 ने हमें कितना लाव किया था आपका 7.5 करोड shares का और इसने कितना लाव किया आपका 6 करोड shares का अब आगये हम तिसरे test के पास यानि कि debt equity ratio सुनिए ध्यान से debt equity ratio में बचे क्योंकि question ने तीन situation आपको दिया हुआ है तो एक situation में आपका जो borrow fund है 800 करोड जो balance sheet में दिया है और नीचे में उसने कह दिया कि मालो यह 1200 है मालो यह 15 तो फिर कितना होगा हम इस test कूपर में आ रहे हैं ठीक ना तो borrow fund में 800, 1200 and 1500 हमने पहरे यहाँ पर लिख दिया अब हम क्या करेंगे जी कि अब जना सोचो कि आपका debt equity ratio आपका यहाँ पर कितना होना चाहिए 2 is to 1 यानि कि debt अगर आपका 2 है तो equity कितना होगा जी 1 होगा बिलकुल उसका आधा debt का half होना चाहिए after the buyback after the buyback तो मुझे यह बताए कि अभी फिलाल हमारे पास अगर debt आपका 800 है यहाँ पर 800 है तो equity कितना होना चाहिए 400 तभी तो इसका half होगा अगर 12 तो कितना 6 इतना आपका यह तो यह आपका minimum equity जो हमें maintain करना होगा after buyback to make the ratio 2 is to 1 आपका वो इतना इतना equity होना चाहिए हमारे पास अभी present equity कितना equity का मतलब क्या shareholder fund equity का मतलब क्या shareholder fund तो हमारे पास present equity कितना है जी आप देखो present equity अभी आपका 720 करोड निकाला था नामने यह देखे आपका present equity मतलब यह आपका capital प्लस आपका reserve मिलके 720 करोड तो हमारे पास कहा है कि 400, 600 and 750 तीन situation में आपका equity minimum इतना होना चाहिए after the buyback लेकिन present अभी हमारे पास कितना 720, 720, 720 situation में तो maximum possible dilution in equity मानें यानि कि हम इस ratio के मताविक maximum कितने equity shares का buyback कर सकते है तो हमने का कि 720 में 400 तो हमें minimum छोड़ना पड़ेगा 320 आपका maximum equity shares का buyback हो सकता है situation 2 में आपका 120 का आपका हो सकता है situation 3 में कुछ भी नहीं क्योंकि आप देख सकते हो कि हमें 750 यहाँ पे minimum equity छोड़ना है और equity पहले से ही आपका 720 है तो फिर buyback तो यहाँ पर हो ही नहीं सकता तीसरे situation में यह हमारे पास यहाँ निकाल दिया गया good doubt तो maximum अगर हम equity के लिए इतना fund dilute कर सकते हैं fund पैसा इतना पैसा dilute मतलब इतना पैसा huge कर सकते हैं इसके मताविक तो आपका make the buyback of equity shares तो मुझे बताओ कितने shares का buyback कर सकते हैं 320 करोड रुपीज हमारे पास है और 30 की हिसाब से हम buyback करते हैं तो 320 को 30 से divide करोगे 10.67 करोड shares का करोड आपके shares का buyback हो सकता यहाँ पे इसमें 4 करोड shares का आप यहाँ पे buyback कर सकते हैं और तिसरे वाले में कुछ भी नहीं आपका तो यह हमने क्या किया जी आपका यह निकाल दिया अब मेरे बचे हमें decide करना है situation 1 में 2 में 3 में कि maximum buyback कितना कर सकते हैं considering all the 3 conditions तो हमने क्या क्या situation 1, 2, 3 यहाँ पे ले लिया पहले situation 1 को समझ लो बागी तो हम देखी लेंगे share option test के मताविक 7.5 CR हम buyback कर सकते हैं इसके मताविक 6 CR कर सकते हैं और तिसरे test के मताविक हम 10.67 करोड आपका shares का buyback कर सकते हैं तो इन तीनों में से जो list होगा list क्या निकल क्या आगिया 6 उतने का हम बोलेंगे कि buyback होगा तो 6 CR, 6 CR यह सारे figure लिख देना इसे ना exam में इन करोड यह जरू लिख देना कि सारे figure करोड में है 6 CR करोड shares का हम यानि कि यहां पे maximum buyback कर सकते हैं situation 1 में 2 में 4 CR, यहां पे बाकि सब सेम रहगा, यहां बस change हो जागा क्योंकि debt equity के मताबिक जो उसने अलाव किया था वो 4 CR का था आपका तो यहां पे 4 CR करोड CR करोड shares का आप यहां पे buyback कर सकते हो और तिस्रे वाले में कुछ भी नहीं आपका देखो मैं आपको बता दूँ कि हम लोगों ने जो class में पढ़ा हुआ है उस class के अंदर में फिलाल मैं address कर रहा हूँ जो मेरे paid students है हमने यह तरीका नहीं पढ़ा हुआ है क्योंकि यह तरीका बिलकुल भी logical नहीं मेरे बचे यह तरीका बिलकुल भी logical नहीं है debt equity ratio को उपर में इसलिए आप अगर institute के study mat को follow करेंगे तो जहां पर उन्होंने यह solution दिया है ठीक उसके नीचे में alternate solution भी दिया हुआ है और यह alternate solution exactly वही है जो हम लोगों ने class में किया है जिसका revision कोशनमर फाइब के मताबिक मैं कराऊंगा भी कोशनमर फाइब के मताबिक जिसको मैं revision भी कराऊंगा और खासकर मैं बोलना हूँ जो मेरे self study वाले बच्चे है जो मुझसे नहीं पढ़े है वो मेरे बच्चे जरूर इस कोशन को हाथ से solve करके चले जाना क्योंकि बाइबैक में exam में अगर कोशन आ गया न तो इस पर चांसे जब five या four जरूर कोई ने कोई एक बनेगा तो four तो मैंने बता दिया जो कि बड़ा simple है इसमें आपका किसी भी बच्चे को इस test में कोई दिकत नहीं होगा इस test में कोई दिकत नहीं होगा debt equity ratio में जो इन्होंने किया कि बया debt हमारा इतना है तो by way के बाद equity हमारा अब इसको छोड़ दो सिभी यहां देखो आप debt हमारा four hundred है by way के बाद हमारा equity four hundred होना चाहिए अभी equity हमारा share oldest fund seven equity के मतलब क्या हो गया यह आपका share oldest fund present जो आपका share oldest fund है वो हमारे पास कितना दिक रहा जी seven twenty seven twenty में हमें क्या करना है तो seven twenty में अगर मैं four hundred as a minimum balance छोड़ दो तो to the maximum resources जो use कर सकते हैं for by way को कितना three twenty कर सकते हैं और three twenty करने के लिए आपका thirty के साब से इसको इससे divide किए तो इतने करोड शेर्स का by way को सकता है यह हमने निकाल दिया but this is actually not the correct answer institute ने भी कहा अब दोखो कब हम इस तरीकों के use करेंगे और कब पांचवा वो भी मैं बताऊंगा बड़ फिलाल यह बात समझ मागे ना it's so simple इसमें तो कोई दिकत नहीं है यह तो आपका दिमाग में इसी बैठ गया होगा मैंने लिख दिया कि alternate answer has been given by the institute based on the formula solved by COC regular strengths जो हमारे regular strengths है उन्होंने जो formula से solve किया वो भी उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है बट anyway अब आईए यहाँ पे आपका अब मेरे बचे मैं आपको 5th question solve कराता हूँ और मैं आपको 5th question solve कराता है समेक बहुत simple सी बात बताऊंगा जो बचे एक equation के तरू इस question को solve किया जाता है deputy equity ratio का जिन बचे ने वो तरीका follow नहीं किया अभी तक वो क्या करेंगे कि आपको अभी जो पिछला तरीका बता है ना हमने यह तरीका यह जिस तरीके से नहीं निकाला हुआ है इसी तरीके से आप चाहो तो इसको solve कर सकते है बट वही बचे उस तरीके को apply करेंगे जिनों ने algebraic equation बाला formula नहीं पढ़ा है repeat कर रहा हूँ ध्यान से यह मत बोलना कि सर ने बताया नहीं जो मेरे paid friends हैं वो हमेशा क्या करेंगे fifth question जब एक्जाम में आएगा तो वो जो formula है बचे उसी को apply करेंगे तरीके से question solve करेंगे मैं वो भी तरीका आपको यहां पर समझा दूँगा इस question के अंदर में भी लेकिन जीन बच्चों ने चाहिए वो मेरे बच्चे हैं चाहिए किसी और faculty के अगर वो formula उन्होंने apply किया है तो उसी के मताबी question को solve करके आएंगे बच्चे अदरवाज चांसे जाएक इंसूट थोड़े बड़े marks काट लेगा आपका तो आप वो नहीं गलती करेंगे क्योंकि इस question का solution भी जो उन्होंने दिया है exactly वही तरीका जो हम लोगोंने class में follow किया है और वो बदमाश लोग है इनका solution करते समय उन्होंने अपने solution में लिखा कि working notes देखो बट working notes उन्होंने book में दिया है नहीं है और working notes का वही जो हम लोगोंने class में किया जो मैं आपको यहां पर revise करा हूँगा ठीक है ना इसके बाद मैं अब उन बच्चों को थोड़ा सा एक line देना चाहता हूँ कि जो बच्चे self study कर रहे हैं या कहीं और से पढ़े हैं और अगर जो formula में आपको सिखाने वाला हूँ अगर आप उसको सीख लेते हैं तो आप इसी को follow करना मार्क्स करने के chance जीरो के बराबर हो जाएंगे हो सकता है कि इस तरीके में थोड़ा सा मार्क्स कर जाएं बट यहां पे बिलकुल जीरो चाहन से जाएं तो आप मैं start करता हूँ आपकी मर्जी आपके विवेग पे मैंने छोड़ दिया सुनिये ध्यान से पांच बा कोशन आर लिम्टेट कहता है कि once to buyback one lakh equity shares 10 रुपीज वाले 20 के हिसाब से one lakh equity shares buyback करना चाहते है और rate कितना जी 20 यानि के premium पे आपका buyback is allowed in its article of a session often necessary सब कुछ ठीक है company में ये सब ठीक है हमें कुछ ने कहते है company को आख खुब सारा bank में पैसा है तो क्या फरक बढ़ता है हमें नहीं हमें तो compliance जो company jack का है वो आपका या तो CRR या ना इशो करना ही करना है falling information आपको बता रहा है equity shares आपका 50 lakhs रुपीज के है और एक share 10 का यानि कि 5 lakh shares है general zero free dividend equation free balance in profit loss free debenture, bank loan और current liability क्या होगे debt हो गए for calculating आपका debt equity ratio clear yes sir वो कहते हैं कि you have been appointed as legal expert to advise the buyback process verify करो कि जो company 1 lakh equity shares buyback करना चाहते है 20 के हिसाब से क्या as per companies act में जो provision से उसके अंदर allowed है यानि कि वो 3 tastes आपको देखने पड़ेंगे और उस tastes को देखने के लिए यहाँ पे आ गया पहला test share outstanding test आपका यह तो आप जानते हैं company में shares हैं कितने 5 lakhs 50 lakhs तो amount यह शेर 5 lakhs है तो 5 lakhs का 25% यानि कि 1 lakh 25,000 shares दूसरा test resource test जिसमें कि maximum कितना हो सकता जी 25% और paid up capital प्लस free results free results including security premium आप जानते हैं इस पूरे chapter में security premium को free results को रुप में treat के जा रहा है तो मैं free results के आगे security premium लिखू ना लिखू आपका मानना है कि वो भी आपको उसके इंदर में है तो देखो ना यहाँ पे equity share capital कितना 50 lakhs रुपेज free results आपका 75 है तो total paid up capital free results कितना हो गया 1.25 lakhs 1.25 lakhs में हम maximum यहाँ पे resource कितना यूज कर सकते buyback के लिए इसका 25% यहनी कि 31,25,000 और इस 31,25,000 का आपका buyback करने के लिए 20 रुपेज के हिसाब से हम कितने shares का buyback कर सकते है 1,56,250 पहले वाला test 125 दूसरा test कहता है कि 156,250 ठीक है ना अब हम आगे तिसरे test के पास तिसरा जिसमें depth equity ratio क्या होता है 2 is to 1 पहले मैं उन बच्चों को बता देना चाहता हूँ जिनोंने formula वाला नहीं पड़ा हूँ है वो exam में अगर पिछले वाले question के मताविक answer कर के आना चाहते है तो कैसे कर के आएंगे पहले उनकों मैं बता देना चाहता हूँ है न फिर मैं equation वाला revise करा हूँगा पर बच्चे हमारे पास जो existing debt existing equity प्लस रिजाएंगे जो share holders fund है वो 1.25 लेक्स देख चुके आप और जो existing debt है वो 1.81 लेक्स debt यानि कि इस तीनों कसम है न ये तीनों current non current सभी आपका debt में माने जाएंगे तो कितना हो गया 81 लेक्स क्योंकि अगर आपका debt 2 है तो equity after buyback कितना हो चाहिए 1 उसका half यानि कि minimum जो equity आपके पास रह जाने चाहिए after the buyback वो कितना होगा जी 90 लेक 50 थाउजन इसका half इसका half यानि कि इतना equity होना चाहिए अब ध्यान से आगे बढ़ने के पहले मैं आपको पिछले जो question किया उसके मुताबिक revise करा दो देखो अगर हमारे पास total equity कितना है जी 1,25,000 1,25 लेक्स 1,25 लेक्स equity में हमें minimum कितना छोड़ देना है 90,50,000 तो maximum जो हमारा यहां पे पैसा यूज हो सकता है for buyback as per condition 3 1,25 लेक्स में से 90,50,000 को अगर हटा दो तो आपका 34,50,000 का आप यहां पे buyback कर सकते हो तो maximum number of equity shares कितना buyback कर सकते हैं तो 34,50,000 और divide by कितना जी 20 20 कि साब सब buyback हो रहा है divide by आपका 20 यह आ गया 1,72,500 shares आपका ठीक है ना फिर examiner को हम बताएंगे कि भी जा तीन जो condition आपने बताया पहले वाले condition के मताविक 125,000 दूसरे के मताविक इतना तिसरे के मताविक इतना तो इन तीनों में minimum कौन सा है इन तीनों में minimum यह आपका निकल कर आपका 125,000 तो to the maximum company 125,000 equity shares का buyback कर सकती है और क्योंकि यहाँ पे आपका 1,000,000 ही company buyback करना चाहती है तो वो allowed है वो buyback कर सकती है कोई उसको रोक नहीं सकता under the provisions of company जैक इतना लिक आप answer खतम कर देंगे clear न यह सर लेकिन मेरे बच्चों लेकिन जीन बच्चों ने यह जो अभी answer किया उस answer में पता नहीं हो सकता है कि examiner पूरा marks ले दे हो सकता है थोड़े मुझे काट ले लेकिन जो तरीका अब बता रहा हूँ जो हम लोगों ने class में पढ़ा हुआ है अगर वो तरीका करेंगे थोड़ा सा complex होता है लेकिन marks पूरे मिलेंगे अब वो भी मेरे vision करा दो यह देखिए आपका उसके मताबिक हमारा condition one तो ठीक है बच्चे one में तो कोई दिकत नहीं है one वो भी वही बोलता है two यह भी बोलता है three में आईए three में आईए मैं logic नहीं समझाऊंगा मैं सीधे वो आपका formula समझा दूँगा और अगर self study वाले बच्चे इसको एक बार लिख के हाँ से practice कर लेंगे तो बाते दिमाँ में बैठ जाएंगे सुनिये द्यान से यह debt equity ratio third क्या बोलता है यह कहता है यहाँ पे कि हमारे पास जो shareholders fund है वो इतना है अभी buyback के पहले और total debt हमारे पास कितना 1.81 lakhs buyback के बाद ratio आपका 2.1 होना चाहिए यानि कि जितना हमारा debt हो उसका आधा equity होना चाहिए जाकि 90.50 यानि कि equity के अंदर में इतना पैसा तो हमें minimum छोड़ ही देना होगा हम उसको use नहीं कर सकते है for buyback इतना तो कम सकम चाहिए चाहिए तो फिर हम कितना maximum buyback कर सकते है according to condition 3 यानि कि debt equity ratio तो हमने कहा कि देखो जी मान लिजे कि जो maximum permitted buyback है वो आपका why है जितना buyback use condition 3 के मताविक हम कर सकते है वो आपका कितना है जी why हमने मान लिया तो हमने कहा कि और मान लो कि amount transfer to CRR आपको पता है ना जब हम equity shifts का buyback करते है तो हम क्या करते हैं CRR create करते है यहाँ पे कोशने नया आशुद नहीं बताया तो CRR बनाएंगे और जब CRR बनाएंगे तो जितना पैसा अभी आपका shareholders fund का है इसमें से कुछ पैसा क्या होगा जी CRR में transfer हो जाएगा और CRR में transfer हो जाएगा तो वो पैसा आपको क्या वो भी इसमें से निकलेगा वो भी इसमें से निकलेगा तो इसमें से दो चीज निकलेगा एक तो ये minimum इतना छोड़ना होगा और इसमें से जो पैसा CRR में जाएगा वो भी तो हमें consider करना होगा तो हमने एक लास में आपको बहुत लोजिकली समझाया है कि देखो जी, मान लो amount transfer to CRR कितना है X, CRR में कितना transfer करते है इसमें से जो हमें CRR में transfer कर देना होगा यानि कि एक समाँ जो हमने माना और जो हमें minimum equity shares required है after the buyback आपका कितना जी? 90,50,000 1,25,000 मैंस जो CRR में चला जाएगा मैंस मैंस जो minimum छोड़ना है इसके बाद जो पैसा बचेगा न बचे वही पैसा हम यूज कर सकते है for the buyback आज़ पर आपका third test जिसको हमने y मान लिया है तो अब हम क्या करेंगे इसको solve करेंगे तो इस minus x को उधर लेके चले गए तो y plus x हो गया यानि कि x plus y और इसमें से इसको minus किया तो कितना हो गया? 34,50,000 यह हमारा क्या हो गया? आपका first equation बन गया first equation यहां logic नहीं बता सकता class में क्या हुआ है आपको whatever revise करना सब कुछ दिमांग में recall हो जाएगा यह first case हो गया अब हमें क्या करना है? क्योंकि दो variable है किसी एक variable को दूसरे variable में उसकी value निकालना होगा एक और equation हमने डूडना शुरू किया हमने कहा कि ना हो दूसरा equation maximum amount जो permitted for buyback है मालो maximum amount जो permitted for buyback है माल लिजे वो 20 lakhs का amount है तो 20 lakhs का amount है बच्चे मालो assume कि हमने मालो 20 lakhs है उसको 20 से divide किया क्योंकि एक share जो buyback हो रहा है तो 20 lakhs का amount जो हमारे पास available था maximum buyback करने के लिए 20 से divide किया तो 1 lakh shares आ गया जिसका buyback कर सकते है और उस 1 lakh को 10 से multiply आ गया तो क्या हो गया face value of उन shares का जिसको buyback कर सकते है और ये face value हमने किसकी को बाना था हमने आपका X ये जो amount CRR में जाएगा वो भी क्या जाएगा जी X यानि के face value of equations to be buybacked आपका तो हमने कह दिया कि ये जो आपका होगा वो X के बराबर होगा अकर कोई बच्चा बिल्कुल इसको recall नहीं कर पा रहा है मेरा regular class है तो एक बार regular class में जाके slowly उसको एक बार revise कर लो बहुत अच्छी तरीके सबको समझवा जागा बच्चे अगर आप भूल गए हैं तो ऐसे भूलने कोई logic नहीं क्योंकि हमने बहुत conceptually आपको समझाय हुआ है तो ये हमने आपको दिखाया अब हमने कहा कि maximum amount जो permitted है वो कितना है y और 20 से हमने कहा किया दिवाइड किया इंटू 10 से मल्लिप्लाइ किया जो की x यानि की face value of equation to buy back आपको आपको आगया जब हमने इसको solve किया तो ये आगया 2x is equal to y क्योंकि ये ये दोनों कट गए और 2 से x को मल्लिप्लाइ किया 2x is equal to y आपको निकल किया equation 2 अब हमें क्या करना है कि अब हम लोग ये जो equation 2 में y की जो value है ना हम उसको क्या करेंगे put कर लेंगे आपका equation 1 में equation 1 क्या था x plus y is equal to इतना वो लिखा हमने और इसमें putting the value of y तो y की value क्या है जी ये देखो y की value 2x है ना तो हमने यहां 2x लिख दिया तो x plus 2x is equal to इतना 3x is equal to इतना तो x जो आपका निकल किया गया जो face value of equation 2 buybacked है वो 11.50 आगया है ना face आपका x तो maximum amount जो permitted है वो कितना निकल किया जाएगा वो तो ये देखो आपका वो कितना y किसके बराबर 2x के तो हमने इसको क्या किया से multiply किया 23 lakhs आ गया और यहां पर आ गया number of shares which can be buybacked HPE condition 3 23 lakhs रुपीज का amount हमारा निकल क्या गया exact amount जिसको भाइबेक कर यूज कर सकते है 20 की साब से यहने की 1,15,000 shares 1,15,000 shares अब मेरे बचे हमने क्या क्या यहां पर तीनों को रखा share outstanding में इतना है resource test में इतना है deputy equity में इतना है तो तीनों का list क्या हो गया 115 जो maximum होगा company कितना buyback plan कर रही है 1 lakh का तो ठीक है गोन कर देंगे इससे ज़्यादा नहीं कर सकती उससे कम कर रही है तो since actual buyback उससे ले से तो ठीक है जी अच्छी बात है कर सकतो कोई रोकेगा नहीं अराम से और exam में अगर entry पूछेगा तो general entry तो आपको आता ही आता है 1 lakh कोटे शिर्स बाई बाई करने के आप entry पास करतेंगे clear आपको तो ये बातें मैंने आपको बता दी एक बात दुबारा बता दो कोई भी बच्चा जो इस formula को इस इसको अगर वो नहीं याद कर पा रहा है नहीं समझ पा रहा है तो simple वाल तरीका जो पिछला वाला वो अप्लाई कर देजे otherwise मेरे बच्चे आप क्या करेंगे बहुत लेंदी हो रहा है मैं सारे बच्चे को फिर पता क्या advice करता हूँ कि अगर situation ऐसे आजाए ना तो institute ने जो ये तरीका simple वाल दिया इसी के मताबिक answer निकाल देजे एक साल का आएगा तो equation वाला दिखाई अच्छा लगता है equation वाला नहीं समझ मा रहा है तो कोई बात ने इसके मताबिक दिखा देजिए लेकिन तीन साल का जब आएगा तो equation वाला मत करना बहुत लंबा equation चला जाएगा best क्या होगा जी कि फिर हम इसी तरीके से क्या करेंगा solve कर करके आजाएंगे बिना किसी दिकत के कोई doubt इसके अंदर में नहीं से तो मेरे बच्छे इसमें numerical जितनी सारी बाते थी मैंने बता दी अब आईए थोड़ा theory का भी हम revision कर ले और must तरीके से इस पर exam दे और believe किजे आपकी तयारी बहुत अच्छी है बहुत अच्छी है एक्जाम में कोईशन का level बहुत सिंपल होने वाला है एक काम करना मैंने कुछ यहां लिखा था और मैं पता नहीं कैसे फट गया सभी मेरे बच्छे जो COC के regular students है मेरे booklet का कोईशन नमर 7 जरूर कर लेना जिसके अंदर में redemption of preferences, bonus issue buyback और आपका employee stock option plan चारों के आपका club कोईशन है जरूर कर लेना क्योंकि exam में वैसे कोईशन बनते हैं जरूर ठीक है न जरूर बहुत कर लेंगा बागे समने भी पढ़ाओगा तो मैं अब आता हूँ इसके थियोदी के पास आईए ध्यान देंगे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ exam में आजाए important reasons for adopting buyback strategy region बताओ क्यों buyback होता है क्या फाइदा buyback अगर पूछ दे आपको तो कुछ बाते तो मैंने बता दिया number A cash rich company may resort to buyback win they have only few projects to invest अभी जैसे question किया था जिसके भास खुब सारे cash है कहीं पैसा invest करने को नहीं दिख रहा कहां पैसा invest करे है buyback कर लो buyback कर लो equity shares का एक तो आपको वो reason होगा दूसरा at times buyback may be more tax effective means of rewarding shareholders इसमें tax कई सारे benefit मिलते हैं वो tax में पढ़ेंगे but tax benefit भी आप अपना बता सकते buyback के अंदर में तिसरा theoretically buyback tend to improve the valuation of company as the capital base is reduced valuation company का improve होता है buyback आपने कर लिया तो पहले जो company का जो worth हा वो इतने सारे shares में divide होके हम निकालते थे share की एक share की value अब इतने shares में divide होगा क्योंकि जो इतने मालिक थे ना वो इतने मालिक में क्या होगे convert होगे कम होगे आपका shares buyback कर लिया न तो value यहाँ पर क्या दिखता है कि एक तरीके से company के valuation बढ़ जाता है इसमें by showing the confidence to use its resources to buyback its own shares company may hint that management perceives it as undervalued मतलब कि यह माना जागा कि अगर हम confidently देख रहे हैं कि हम buyback कर रहे है इसका मतलब कि आज की share की value ने undervalued है आगे और बढ़ने वाली है तभी हम बोलते हैं भाया आजा आजा जिसको दे रहा है देदा हो हम लोग ले लेंगे आपका हमें लगता है कि वो भी जो buyback हो रहा है कम प्राइस पर हो रहा है और buyback क्या help करेगा जो यह promoters है उनको स्टेक अपने पास वापस लेकर आने में जो बिखरा वाधा पबलिक में उसको वापस लाने में यह 5 point धान रखेंगे एक्जाम में आ जाए तो आपको लिखना पड़ेगा कुछ lines जो बहुत ही important है MCQ के लिए जैसे कि आप जो धान नहीं देते हैं अब एक्जाम में पता क्या होगा और कहीं पर यह वर्ड लिखा होगा तो ध्यान नहीं करना इस वर्ड में आप टिक्मा करेंगे इतने लोगों सा डाके कुछ लोगों में लेकर आना दूसरी बात यह आप जानते हैं कि कमपनी में बाइबेक एक्जाम में आजागा कमपनी बाइबेक करती है जी पहला उप्षन एड पार पे दूसरा प्रीमियम तिसरा डिसकाउंट और चोगता आल तो हम आल में टिक्मा करेंगे हाइवर इन इस पूरा लाइन दिया रहाएगा मेरे बच्चे कहेगा कि मौस्ट के से बाइबेक अजागा फांट टू बी मेड एट डैश प्रीमियम डिसकाउंट पार एनी तो क्या करेंगे प्रीमियम पर टिक्मा करेंगे इस सारे इंपोर्टेंट लाइन से हैं जो एम सी को में बन सकते हैं इन सच केस, बाइबेक इनवेल्ज्त प्रीमियम अफ, पैमेंट ओफ कैप्टल, पैमेंट ओफ कैप्टल, दूसरा पैमेंट ओफ कैप्टल, तैसरा बोफ, चौथा नन, तो क्या बोफ में टिकमा करेंगे। समझे मेरे बातना बदमाश इंस्टूट हमेशा जब MCQ बनाता है थियोरी काना तो अपने स्टेडिमेंट से कोई लाइन उठा लेता है जो इस लाइन पर हम कभी ध्यान नहीं देते हैं तो वो सब मैंने यहां पर दे दिया आपके लिए चोथा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो बाइबैक में यादि कि बाइबैक के लिए कौन-कौन सा रेगुलेशन कौन हमें बताता है तो एक तो आपका एक तो हमें कौन बताता जी कमपनी चेक्ट एक बताता आपका कमपनी शेयर कैपिल डिवेंचरल 2014 और एक सेवी हमें बताता है तो एक्जाम में तीन के साथ चोथा रहेगा औल अब दो आप वहां ठिकमा करेंगे रेस्ट्रिक्शन ऑन परचेज बाइ कमपनी और गिविंग ऑफ लोन बाइट ऑन परचेज ऑफ शेयर्स जो कमपनी अपने शेयर्स को ही बाइबाइग कर ले या लोन दे किसी को कि मेरे शेयर्स परचेज कर लो इसका रेस्ट्रिक्शन का सेक्शन कोन सा बहुत इंपोर्टन है सेक्शन 67 इसमें चार सेक्शन है 67, 68, 69, 70 तो 67 या देखना है restriction पे बात करता है class आपने पड़ा हुआ है every buyback shall be completed within one year था ना उस question में तीन मेना कहा था क्योंकि उसको बताना होता है कि वह एक साल में buyback complete हो जाना चाहिए जब आपने special resolution पास कर लिया सारे permission लिया तो एक साल के अंदर में buyback होना बहुत जुरी है one year आपका जिसनी ने special resolution पास किया गया उस दिन से एक साल के अंदर में आपका हो जाना चाहिए कुछ important question जो short notes में हमारे exam में आ सकते बच्चे उसमें आपका section 68 of the act 68 में 67 में क्या बताया गया restriction है कि या आप किसी को loan नहीं दे सकते कि या हम ही आपको loan दे रहे हमारे shares कुस पैसे से मुझे buyback कर दो 68 कहता है a company may purchase its own shares out of free reserve security premium या proceeds of issue of any shares or other separate securities आपका है ना यह आपको बता रहा ना जो भी पढ़ा आपका 68 में इस बाते बताएगी है provided that no buyback of any kind of shares or other security shall be made out of proceeds of any either issue of same kind same kind of shares में आप नहीं कर सकते है buyback must be authorized by articles of association यह सारी बाते कहां लिखा है वो 68 में 68 में बहुत सारी बाते लिखे गई है बट एक्जाम में आ जाए ना write a short notes on section 68 तो वो बाते जो आपको लिखना ही चाहिए जिससे आपको अच्छे marks मिलेंगे वो कौन कौन सी है अगर buyback आपका 10% यह उससे less है और टोटल आपका पेड़ पका प्लस त्रीजर्स 10% यह उससे less है तो special resolution की requirement नहीं है अगर आपका article में mention है आप अपने कर सकते हो such buyback है जबने authorized by board by means of resolution passed in its meeting आपका तो आपका 10% से कम और उस case में आप एक resolution pass कर तो special की requirement नहीं है आप अपना buyback कर सकते हो कब जब 10% year less से होगा तो otherwise आपको special resolution pass करना ही पड़ेगा अगर buyback 10% से ज़्यादा का होता है तो ठीक ना buyback should not be should be 25% or less of aggregate of paid up share capital freezers of the company moreover buyback of equity in financial years shall not be more than 25% paid up और यह पता क्या हुआ वो दो टेस्ट जो starting वाले ना वो यहां पर बता दिये गए दो टेस्ट आपका ठीक ना और ratio of aggregate of secured unsecured और यह आपका यह क्या बता दिया गया deputy equity ratio तेस्ट बता दिया गया और फिर all shares जो buyback हो रहे they must be fully paid up तो point number F तक में यानि कि section 68 तक में जितनी सारी बाते बहुत आसानी से exam में आप examiner को लिख के बता सकते हो कि भाया एक तो buyback आपका यहां सो होना चाहिए आपका articles mention होना चाहिए आपको special resolution पास करना होगा बट यह इस case में नहीं पास करना होगा फिर आपका test A test B यहां पे आगया test C के बारे में बता दिया और shares में से fully paid up बहुत असानी से poor remarks देंगे किसी भी examiner का हिमत नहीं कि आधा number भी आपका कार्ट लेगर इतनी बात लिख दिया आपने language कुछ भी रखिये content यह होना चाहिए मेरे बच्चे ठीक ना and section 69 69 में कहा गया कि where a company purchase its own shares out of free reserves security premium a sum equal to nominal value of shares so purchase shall be transferred to CRR वो भी हमने देख लिया condition के अंदर में अब देख रो 68 में यह तो बोला जा रहा है कि आप इस में से कर सकते हो आप यह कर सकते हो ऐसे ऐसे लेकिन कितने amount का CRR बनाना है कितने amount का नया issue करना है वो 68 में नहीं बताया गया है वो आपको 69 में बताया गया है CRR बनाना है तो हम क्या करेंगे जी आपका CRR का पैसा कहां यूज कर सकते हैं तो bonus issue के लिए वहाँ भी पढ़ा था आपने redemption preferences में यहां भी पढ़ रहे हैं तो यह दो बात है एक तो face value से comply करना होगा और CRR का पैसा कहां कायूज कर सकते हैं only for bonus issue यह 69 में mention किया गया है याद रहे हैगी बच्चे यह सच और फिर accounting तो मैंने आपको समझाए दिया मुझे नहीं लगता कि अब इसमें कुछ बचा हुआ है आप सभी बच्चों से एक ही बात यह भी मैंने 68 आपको बता दिया यह चीज़ आप जानते हैं टेस्ट के बारे में एक ही चीज़े आप सबसे request कर रहा हूँ कि regular class में चाहे मुझे से पढ़े हो चाहे किसी और faculty से चाहे self study की हो जितने सारे questions आपने solve किये ना अपने notebook में बस page पलट लेना यह मुझे आता मुझे आता है अच्छा सर ने इसका treatment ऐसे समझाया था यहां पर important बात बताया थी कि ध्यान रखना वो जरूर आप करके जाएंगे अब सारे प्यारे बच्चों को all the best इस revision को यहीं पर end करता हूँ बच्चे अगले revision मिलता हूँ अगले chapter में आप सभी बहुत प्यारे बच्चे हैं आगे बढ़िए CMA अपने नाम के साथ जोड़िए और कहिए जै हमारा CMA all the best बच्चे thank you thank you जी मिलते हैं अगले chapter में thank you अगले बच्चे बच्चे झाल झाल हंज बच्चो कैसे आप क्या हल चल आपके दिवेंचर्स क्या है एक्जाम में आजा दिवेंचर्स क्या है तो आपको कहना है स्रेट से पे करूँगा सब उसको पर में में इनशन होता आपका ठीक है ना कहता कि डिवेंचर्स का डिफिनिशन आपको दिया एक सेक्षन टू थार्टी ओव कंपनी यह तू थाउजन थाटीन में है यह सेक्षन आपको याद रखना होगा और फिर डिवेंचर्स का डिफिनिशन कभी कभी टू मार्क से कोशन आ जाता है तो भी आपने क्या करना है यह डिफिनिशन आपको लिखना होगा ठीक है तो आपको यह पर दिहान रखना है अगर मालो कि आजा कि राइट शॉर्ट न विच एविडेंशेजर लोन तू दे कंपनी यह फिक्स्ट इंट्रेस बेरिंग सेक्योर्टी जापका जिसमें की इंट्रेस पे करते हैं आपका रिव डेट पे इंट्रेस पेवलाइट प्री डिटरमाइंट फिक्स रेट जो पहले से रेट आपका डिसाइड़ है और आप का डेट भी ही डिगार्डलेस और प्रोफिट मतलब प्रोफिट होगा या नहीं होगा उसे मतलब नहीं इंट्रेस हमारा एक्स्टेंस होता है कंपनी हमेशा पे करती है और इजिजनल सम इज रिपेड एट इस पेसिफाइड फूचर डेट और इज इज इस कनवर्टेड इ ठीक है ना एंड इट का जनली भी बोट और सोल त्रू स्टॉक स्टे एक्सजेंज एड प्राइस अबब और बिलो इट्स फेस बेलो जनली स्टॉक स्टेड इसकी मार्केटिंग मार्केटिंग सेलिंग पर चेजिजिंग होती है तो रिपीट कर रहा हूं कि अगर कि यह ना मैंने कि जैसे हो सकता कि मालो एक्जाम में आजब फिलिंदी ब्लैंक्स केंदर में मालो तो इट इजए डैश विच एविदेंस इजा लोन तो क्या डॉकुमेंट आपका हो गया है इट इजए डैश वेर इंट्रेस फॉर्स और डियू उनस पेसी तो एफिक्स इ कोलता है यह देखोगा आपने इतनी जब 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 स्टेडी किये ना कि सवाल ही भी बनता कि कुछ अलग से आपका कोशन बन जाए आओ ना एक बार शेयर्स और डिवेंट्रेस में क्या डिफरेंस है जब वो एक बार देख लें ऐसे तो जिनरली क्या होता है कि बच्चे न पूरा कॉंसेप्ट है जो हम इस डिवेंजन में भी करने वाले है जल्ली बताए शेयर्स डिवेंट्रेस में क्या डिफरेंस होता है डिवेंट्रेस कंपनी के लिवेंट्रेस कंपनी के ओनर होते हैं डिवेंट्रेस कंपनी के ओनर होते हैं डिवेंट्रेस कंपनी के ओनर होत होता है वह वरिवल होता है फिक्स नहीं होता आपका इंट्रेस्ट rough को हम कहते हैं चार्ज अगेंस प्रॉफिट प्रॉफिट मतलब डिकाते हैं अपने प्रॉफिट लॉज में लेकिन ट्यूटि' है it's not a charge it is an appropriation of profit shareholders को मिलता आपका profit का distribution आपका deventures के मरबचे कई kinds होते कई types को होते भी दिखाऊंगा secured unsecured redeemable irredeemable convertible non convertible registered bearer बहुत तरीके के बट इनके सिब दो तरीके के दो टाइप होते equity shares and preferred shares ठीक ना कहते हैं कि कंपनी deventures को कहां दिखाती है आपके non current liability के अंदर में long term boring sub heading के अंदर में और इनको shareholders fund के अंदर में share capital के अंदर दिखाती है deventures को आप other deventures में या shares में convert कर सकते हो लेकिन जो equity shares होते हैं उनको हम यहाँ पर दुबारा किसी और security में convert नहीं कर सकते हैं डिवेंचर्स कैन नोट बी फॉर्फिटेड फॉर नोन पेमेंट अगर यहां डिफॉल्ट होता है तो इनका फॉर्फिचर नहीं होता है जितना कर्च दिया उतनी लबिटी मानी जाती है बट इनका फॉर्फिट किया जाता है एट मेजोटी डिवेंचर होल्डर ज shareholders के पहले इनको pay किया जाएगा और यहां shareholders deventure holder के बाद pay किया जाएगे यह तेन मैंने यहाँ पर differences दे दिया है एक्जाम में जितने बोले उतने आप लिख लेंगे अगर मेरा मानना है कि five marks से question आते हैं तो कम से कम five तो differences होने ही चाहिए और five marks अगर माननो six marks का आगया मतलब बोले का कितने लिखने हैं आप एक ओडेंगे उतना लिख देंगे कोई भी आप लिख देंगे कोई दिकत नहीं है now come to types of debentures debentures कितने तरीके के होते हैं पर बच्चे debentures कितने तरीके के होते हैं इसके लिए आपका डिपेंड करता है कि किसके basis पे classification होता है security, convertibility, permanence, negotiability या priority के basis पे कहते हैं कि अगर आप security के basis पे classification कर रहे हैं तो secured debentures और दुसरा होता unsecured debentures secured debentures मतलब जिनको हमने अगर उनका payment ना कर पाऊं तो उनको security होते हैं कि यह assets वो बेजगून का पैसा मिलेगा उसको बोलते है secured यह secured भी दो तरेके का होता fixed and floating fixed charge का मतलब कि अगर हमने default किया तो आपको इस asset को बेज़के आपका payment किया जाएगा वो होता fixed charge floating का मतलब कि company में जितने भी assets उनके से किसी को बेज़के आपका payment किया जा सकता है पढ़ा ना अपने सब चीजे तो अगर एक्जाम में आजा राइट है short notes होना आपका secured deventures तो इस सारी बात आपको लिखनी होगी एक तो पहला कि this deventures are secured by charge upon some or all assets of the company फिर दुसरा बताना पड़ेगा कि यह दो तरेके के charge होता fixed and floating fixed का charge मतलब कि किसी specific asset पे floating का मतलब किसी basis पे इतनी बात आपको बतानी होगी unsecured या फिर naked deventures unsecured के naked बोलते हैं आपका मतलब कि they are not secure है यह आपका secure नहीं होते हैं तो यह आपका निकल करी बहुत risk होते हैं यह कम risk होते हैं इस अब आप देख लेंगे convertibility convertible मतलब कि जो deventures future में किसी date पे किसी समय के बाद किसी और security में किसी और deventures में convert हो सकते हैं उसको बोलते convertible non-convertible के मतलब कि जो आगे future में convert नहीं हो सकते हैं उनका payment cash में ही किया जाएगा उसको बोलते non-convertible permanence का redeemable, irredeemable redeemable मतलब कि deventures एक time period के बाद redeem हो जाएंगे irredeemable मतलब कि कभी redeem नहीं होंगे हमारे इंडिया में irredeemable deventures नहीं होते हैं हमारे इंडिया में redeemable deventures आपके होते हैं यह irredeemable सिर्फ और सिर्फ liquidation के time पे इनका payment करता है liquidation मतलब कमपनी के बंद होने के time पे negotiability registered or bearer registered deventures जो होते हैं कमपनी के register of deventures नहीं का नाम mention होता है जिनका नाम mention है कमपनी उन्हीं को interest बे करती है उन्हीं को date of liquidation अगर payment करना है तो उन्हीं को payment करते हैं अगर वो आपका register deventures है तो bearer का मतलब मेरे बच्छे जिसके पास भी उनका नाम mention नहीं है वो paper वो जो acknowledgement है ना डिवेंचर का वो paper जिसके पास होगा company उसी को interest बे कर देगी वो bearer होता है जो उसको bearer करेगा उनको दे देगी है ना तो ये भी आपको ध्यान लखना है priority first mortgage second mortgage first mortgage का मतलब होता है कि अगर जैसे मानलो कि एक ही property है suppose that मैंने क्या किया जी building security group में दिया diventure value को और building जो दिया है वो इनको भी दिया इनको भी दिया है है क्योंकि building की value बहुत ज़्यादा थी तो पहले क्या होता है कि अगर मानलो कभी payment करना होगा तो building को बेच के जो पैसे आएंगे वो पहले हम first mortgage जबालो का payment करते हैं इनका payment होने के बाद फिर second mortgage जबालो का payment होता है है ना तो these diventures are people first out of property charge और यह आपका satisfy the claim of first diventures इनको बाद इनका payment करते हैं ठीक ना यह भी हो गया तो exam में आपको यह धान देना होगा कि किसके basis पर बोल देगा कि what are different types of diventures on the basis of negotiability तो आपको यह बताना पड़ेगा on the basis of permanence तो इनके बारें बताना पड़ेगा जैसे ही बताएगा वो आपको यहाँ पर ready रखना है ठीक है चलिए अब इसके बाद हम आगे आपका इसका practical part जो हम लोगों ने बहुत बेहतर तरीके से class में किया है मैं revision भी उसी तरीके से कराऊंगा अपने class कहीं कोशन मैंने उठाया थोड़ा सा change करके practice question 1 इसके अंदर में blueprint limited purchases building 150 हम लोग देख रहे हैं कि अगर हमने diventures issue किया for cash मतलब की पैसे के लिए sorry for consideration other than cash cash के लिए नहीं कोई और purpose के लिए और purpose का मतलब क्या बताया था कोई किसी का हमने business purchase कर लिया या कोई हमने asset को purchase कर लिया उसके बदले में हम payment diventures के थू कर रहे हैं तो कहता कि blueprint limited purchases building 150 का plant machinery आपका 140 furniture 10,000 का from वादवायन company took over liability of 20,000 for a purchase consideration मतलब इन सब के बदले में हमें कितना payment करना 3,15,000 blueprint limited paid the purchase consideration by issue 12% diventures of 100 is at a premium 5% बोलता बताओ entry क्या होगा बने बचिए पहला entry क्या होता है purchase करने का बताइए ये entry किसके book में हो रहा है तो in the book of in the book of क्या नाम है blueprints blueprints के book पर हम ये entry pass कर रहे है ठीक ना जो पर्चेजर है उसने building purchase किया तो building बढ़ गया उसने plant machinery purchase किया plant machinery बढ़ गया furniture purchase किया furniture बढ़ गया liability लिया तो हमारी liability बढ़ गयी और इन सब के बदले में वादभा एन company को हमें कितना payment करना 3,15,000 ये आपका purchase consideration होता है मतलब इसके बदले में बढ़ बचे आप देखो 150 140 and 10 त्री लैक्स के assets है and 20 के liability तो 3,00 के assets 20 के liability net amount कितना है 280 280 के मतलब में कितना payment करना है 3,15 जब भी आपके पास net assets जितना आएगा अगर उससे ज्यादा payment कर रहे हो तो इसका मतलब कि उस company के brand value के चलते that is called goodwill यानि कि उपर में जो balancing figure आएगा हम क्या करेंगे goodwill से लेकर इसको आपका manage करते हैं हमने बता है कि अगर उपर में आएगा तो goodwill हो जाएगा नीचे में तो capital reserve हो जाएगा वो capital profit आपका होता है तो हमने क्या क्या कि पहले entry complete की अब मेरे बचे या वाधवा एन company को हमें payment करना कितना 3,15,000 इस 3,15,000 का payment करने के लिए हमने इस question में जो shares issue किया है वो 100 का है और कहता है कि 5% premium पे तो आपने क्या किया यहाँ पे अगर 3,15,000 का payment करना है एक share जो आप issue कर रहो 105 के साब से तो 15 से divide किया यानि कि 3,000 deventures हमें क्या करने होंगे यहाँ पे issue करने होंगे अगर हमें 3,15,000 का payment करना है और जो एक deventure में आपको दे रहा हूँ उसकी value अगर 105 बे तो हमें कितना issue करना पड़ेगा 3,000 deventures हमने क्या क्या यही काम किया कोई doubt इसके अंदर में नहीं सर तो यह भी हमने आपको बता दिया एक ही चीच बताना था debit में balancing figure आएगा तो goodwill नीचे में तो capital जारू और यहाँ पर issue किसी पर हुआ premium पे एक और example यहाँ same question को है कि मान लो इसी question में purchase consideration 270 है यहाँ कितना था 3,15,000 अब कितना 270 और payment जो किया हमने वो deventures issue करके at 10% discount deventures discount पे issue हो सकते हैं है ना वो आपका shares नहीं होते है ठीक है तो यहाँ पर ठीक है हमने क्या किया बच्छे इसकी entry same जी उपर की सारी बात लिखा 3,000,000 के assets 20,000 के liability यानि कि 280 and 280 के बदले में इस पर कितना payment कर रहे है 270 तो 280 का assets आएगा और 270 payment कर रहा हूं तो अब हमें वादवाइन कंपनी को कितना payment करना है 2,70,000 जितना payment करना है उपर लिखा एक diventure आपका 100 का है 10% discount यानि कि 90 की साब से उनको दे रहे है तो 90 की साब से कितने आगे 3,000 तो 3,000 diventures diventures के आगे हमेशा उसकी face value 3,000 into आपका 100 यानि कि 3,00 का amount वादवाइन कंपनी को हमें 270 का payment करना है तो discount on issue कितना आगे आपका 30,000 तो ये कैसे आगया आपका diventures को issue करना collateral करूप में मैंने बता है कि collateral का मतलब additional security होता है जब भी हम bank से या किसी से loan लेने जाते हैं वो bank वाला हमसे security मांगता है हमने कहा कि देखो जी हमें loan दे दो अगर मैं आपका payment ना कर पाऊं तो मेरा ये bottle लेके चले जाना हमने उसको principal यानि कि main security क्या bottle दिय उसने कहा कि ठीक है जी हम loan दो दे देंगे कल को bottle टूट किया तो हम क्या करेंगे हमें कुछ और security दो और यानि कि additional security additional मतलब collateral security साथ में कुछ और security दो और अगर हम साथ में कुछ और security देने के लिए अगर diventures उसको security group में देते हैं तो diventures issued as collateral security कहा जाता है जब हम किसी को security group में देते हैं diventures as collateral तो वो जो security मेरे बच्चे मतलब वो diventures का कोई मतलब नहीं बन था उस security group में कब उसकी value create होगी diventures कब आपका security कब diventures बन जाएगा तो जो bank से loan लिया था ना अगर उस loan में या bank वाले की interest में कोई default करता हूं तो उस case में क्या होता है कि bank वाला क्या करता है जी कि मेरा पहले इस assets को बेज के अपना पैसा recover करेगा अगर इससे पैसा recover नहीं हुआ तो जि नहीं claims all the rights of being a diventure holder फिर diventures जिंदा हो जाता है इससे फायदा क्या होगा बैंक वाले को फायदा ही होता है वरे बच्चे कि ये जो bank उससे जो loan लिया था ना उसके पास security group में ये था सिब ये बेज के पैसा ले सकता है लेकिन अगर वो diventures में convert हो जाता है जितना amount से default हुआ उतने से तो उतना diventures पे convert होता ही मेरे पास ये बैंक के पास उस company के बाकी सेट्स पे भी claim बन जाता है उनको बेज कम पैसा recover कर जाते है बहुत प्यारे तरीके से class में बताया है उन्हीं बातों को मैंने यहाँ पर बता दिया बहुत important है exam में आपका theory के लिए और ये 3 to 5 marks मे सकता है a collateral security may be defined as additional security in addition to some principal security ये principal security था इसके साथ हमने additional group में दिया when a limited company obtains loan from bank or any other financial institutions it may pledge pledge मतब गिरवी देना some asset as security against said loan but the lending institution may insist वो बोल सकते है on some more asset as collateral security so that amount of loan can be realized in full with the help of collateral security in such a case company may issue its debentures as collateral security ध्यार से collateral security will not be used or realized as long as company fulfill its obligation regarding payment of interest when due and repayment of loan on the maturity date in case of default in payment of interest or repayment of loan और अगर interest या loan के repayment में default करता है तो कहता है कि if the amount realized from sale of principal security falls short अगर इससे पैसा realized पूरा नहीं हो पाता of the loan money then loan of lending institutions converted into debentures of company and lending institutions claim all the rights of being a debenture holder. Deventures issued as collateral security will be realized by the lender only in case loan is not repaid on the due date. ये बाते मैंने आपको बताया है और exam में अगर theory आजा तो इतनी ही बाते आपको लिखनी है. Good out इसके अंदर में? नहीं सरफ. इसके बाद मरे बचे, let's revise accounting treatment of issue of dementia such collateral security. हमने आपको दो तरीका बताया है कि जब भी collateral security पे का जो accounting treatment होता है, उसके लिए दो तरीका है, जिसको जाहे उसको follow कर ले, exam में जो बोलेगा वो करना, जैसे कि question number 3, practice question number 3. एक Slimpton ने एक IDVI से loan लिया है 1 crore रुपेज का, giving a collateral security of 1 crore 50 lakhs of 10 age, 14% first mortgage debentures. मतलब कि ये debentures हमने security group में उनको दिया है, loan कितने का लिया है? 1 crore का. तो हमने दो तरीका क्या बताया जी, पहले वाले तरीके में उर्वचे, आप क्या करते हैं, कि simply balance sheet के अंदर, जो हमारा balance sheet होता है, उस balance sheet में जो हमारा आपका equity and liability, मतलब जो liability side होता है, उस liability side के अंदर में हम क्या करते हैं, कि हमारे non current liability के अंदर में long term borrings, उसमें दिखाते हैं loan from IDVI, loan कितने का लिया था, हमने loan लिया था one crore का, तो जो loan आपने one crore का लिया था, उसको हम दिखाते हैं, सिर्फ bracket में बता देते हैं, कि भाया, ये आपका जो loan है, वो collectively secured by issue of इतने रुपे का diventures आपका, कराया हमने question class में, दो तिन आपको इसके बारे में, तो आपने क्या क्या बस इसको सिर्फ ये बताना होता है, मतलब कि एक्जाम में आ जाए, कि जड़ा बताओ, accounting treatment क्या होगा जी, diventures issued as collateral security, तो पहला method में क्या बताना, पहले method में, balance sheet के में, balance sheet बनाना extract का, आप class में देख लेना, यह जो question क्या था, balance sheet बनाना extract का, उसमें दिखा देना कि वह या, उसमें जो आपका non-current liability में, long term borrowings से loan आ गया, long term borrowings से, और वो आपका, यह, हमने सिर्फ यह mention करना होता है, कि loan इसे secured आपका है, मैंने बोल भी दिया, under this method, no entries made in the books of accounts for issuing debentures, क्योंकि यह collaterals है, कोई हमने debentures, अभी कोई liability हमारी नहीं बनी है, उसके हम कोई entry pass नहीं करते हैं, यह सिर्फ नोट्स तो अकाउंट में, मतलब इसका, जो long term borrowings का जो नोट्स तो अकाउंट बनेगा, second method में मैंने कहा था मरे बच्चे, हम लोग एक entry pass करते हैं, debentures suspense to debenture account, और अगर मैं उपर वाले कोईशन से लिंक करूँ, तो कितने का 1.5 CR का, जितने का हमने debentures issue के हैं, इस को लेटर लाप का, यह ना being issue of debentures के हैं, इस को लेटर लाप का, उस balance sheet के अंदर में, एक तो हमारा, again, long term borrowings, और यहां पे assets में आपका क्या हो जागा जी, other non current assets, ठीक है ना, और यहां तो cash, और मैं इस का वही चीज़ दिखा देता हूँ, हम लोग क्या करते हैं, इहीं पर बता दो मैं क्या, अब फिर निशे में दिखा दूँगा, हम लोग क्या करते हैं, कि अब यहां पे, इस long term borrowings में, एक तो loan from IDBI आएगा ही आएगा, loan from IDBI, जो भी bank रहा होगा, कितने का, 1CR का, और जो आपका, diventure suspense है, diventure suspense, sorry, diventure, वो यहां पे आपके आजाएंगे, diventure जो हमने इस्यू किया था, 1.5CR का, तो टोटल होगा है 2.5, non current assets में, आपका other non current assets के अंदर में, आपका आजागा यहां पे diventure suspense account, कितने का, 1.5 का, तो एक तरीके इस 1.5 यहां पे, यहां पे कट गया, तो वही लोन रहा गया, और current assets में, जो cash and cash equivalent होता, उसके अंदर में bank, जितना हमने लोन लिया था, यानि कि 1 lakh रुपे जिका माउट, तो एक लाख रुपे यहां रहा गया, एक लाख रुपे यहां रहा गया, 1.5, 1.5 आपसमें कट जाते हैं, क्या में लोग रहें क्लास में बदमाश, तो यह दो तरीका होता है, एक्जाम में अगर पूछ दे कि कौन सा logical है, तो पहला वाला तरीका, एक्जाम में कहा दे कि solve question by both method, तो दोनों से करना है, एक्जाम में कहा दे कि solve question by आपका without opening interest, देवेंचर सस्पेंज, without opening देवेंचर सस्पेंज, तो आपको यह काम करना होगा, कह दे कि with opening देवेंचर सस्पेंज, तो यह काम आपने करना है, है ना, यह को, अब मैंने दिखा दिया, उसी का detail, कि आपका जो notes में, आप डिटेल में कैसे कैसे वाइटम लिखाते हैं कहां चला गए बतमास चलिए इसके बार मेरे बच्चे अब हमारा अगला टॉपिक शुरू होता है लेट्स रिवाइज आपका इश्यो डिवेंचर फॉर कैश अगर कैश के लिश्यो करे तो हमने कही सरे कैसे के अंदर में कही सरे कोशन्स की हैं उन सबका एक अच्छा रिविजन तो एक तो आपका गिव एंट्री इस वोड़ो फॉलिंग कहता है कि इश्यो अफ वन लेक नाइन परसें डिवेंचर एड पार और कहता है कि रिडिवेंबर एड पार इश्यो भी पार पर रिडम्शन पार पर मैंने जान बुचके यहां पर एंट्री इश्यो और रिडम्शन दोनों का दिखा दिया आपके एक्जामें एंट्री अगर इश्यो का पुछे का तो सिभ इश्यो का कीजिए redemption का पूछेगा तो redemption का कीजिए मैंने दोनों करा दिया था regular class में भी इसलिए दोनों करा दिया था इसलिए topic का नाम आपका issue deventures है ठीक है तो issue के time पे क्या entry होगा जी हमने 1 lakh deventures issue की है पार पे तो bank to 9% deventures account मैंने आपको बता है है कि इसको दो पार्ट में भी कर सकते हैं आपका bank account debited to deventure application and enrollment account and deventure application enrollment to deventures capital account deventures account दो पार्ट में भी कर सकते हैं एक भी कर सकते हैं कहीं को दिकत नहीं है redemption के time पे यह कहता है कि redeemable at par तो एक तो हमें क्या करना है जी यह जो 9% deventure इसका payment करना है तो deventures को अटा कि हमने बोला deventure holder और फिर deventure holder to bank account pay कर दिया आपका redemption पे दो entry होगी अगला 1 lakh deventures आपने issue किया है आपका premium पे redeemable at par तो पहले हम issue के time पे सिर्फ issue के बारे में सोचना issue क्या हूँआ premium पे bank account debited 9% deventure to security premium account deventure के आगे में हमेशा face value कितने रुपे का है 1 lakh कभी-कभी यहां पे number दिया रहाएगा तो number interface value और अगर amount तो amount ही हमने 5% premium पे तो premium कितना हो गया 5000 तो आपका 1 plus 5, 15 हमारे पास bank में आ गया पहली entry हमारी complete हो गई redemption के time पे देखो redeemable कहता कि पार पे तो यह जो आपका deventure का amount है न बच्चे सी भी है हमें pay करना 1 lakh हमने deventure को अटा है to deventure older account deventure older to bank account यह हमारी दूसरी entry होगे तिसरी entry issue of deventures कहता है at 10% discount repayable at par issue किशी पहोगा discount पे अगर issue discount पे तो bank count debited discount to deventure account 1 lakh का deventure है 90,000 bank में 3,000 discount होगा 10% की हिसाब से redeemable कहता है कि पार जब redemption की entry करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे 9% deventure liability को अटाएंगे to deventure holder and deventure holder to bank account यह हमारा number C हो गया now come to आपका यहां पे D number अगला issue 1 lakh का 9% deventure पार पे but repayable कहता है कि premium पे issue पार पे पहले आप यहां पे issue की entry कीजे issue की सीप हो रहा है पार पे तो मैं याद दिला दू थोड़ा सा यहां पे अलग से करके हम लोग क्या करते थे issue पार पे तो पहला entry हो गया bank account debited to deventures account deventure account कितने का जी पार पे तो 1 lakh 1 lakh आपका फिर मैं ने बताया था कि जब भी redemption premium पे होगा जब भी redemption premium पे होगा तो मुझे आज ही आप क्या करोगे एक liability को create करोगे issue के time पे ही और वो बोलेंगे हम क्या to premium on redemption premium on redemption हमें हमने commit किया कि 5 पेसन यानि कि 5000 का यहां पे premium पे करेंगे और फेस मैं उससे जब भी ज़्यादा आपको payment करना होता है redemption पे तो हम उसको क्या दिखाते है loss on issue इसको loss on issue के नाम से हम क्या करेंगे debit करेंगे 5000 का मौन यही तो entry मैंने आपको बताया है तो पर बच्छे bank to diventure account आपका पहला और जब भी redemption premium पे होगा तो कसम खालो issue के टाइम पे दूसरी entry क्या हो जाएगी यह तो premium on redemption के liability बढ़ाईए क्योंकि pay करना आपको आज से कुछ सालों के बाद और उसको loss on issue गुरूप में दिखाईए या तो दो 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 entry को कलब कर दो bank account debit bank account debit diventures account credit two diventures account आपका two premium on redemption two premium on redemption and loss on issue तो loss on issue debit debit आपका ऐसे भी कर सकते हैं आपकी मर्जी दो entry करो चाहिए एक entry करो पूरे marks मिलेंगे सर बेहतर क्या है दोनों में से कुछ भी करें पूरे marks मिलेंगे redemption के time पे हम क्या करेंगे जी जो कुछ भी हमने commit किया है pay करने का on redemption जैसे कि एक 9% diventure account और एक दूसरा आपका premium on redemption account इन दोनों को हम क्या करेंगे debit करेंगे two diventure holder account और तिसरी entry में diventure holder to bank account हम payment कर देंगे को doubt इसके इंदर में नई सर तो ये भी काम हमने खतम किया आपको यहां पर आए अगला e-case e-case में हमने क्या देखा यहां पर कि diventures issue हो रहा discount पर repayable कहता है कि premium पर है जल्दी बताइए पहले issue की पहली entry क्या होगी अगर अलग-अलग entry करेंगे तो bank account debited discount on issue to diventure account आपका है ना क्योंकि issue discount पर हुआ है और क्योंकि repayable premium पर है तो एक entry और यहां पर क्या हो जाएगा loss on issue to premium on redemption account हमने कहा है कि आप चाहो तो दो entry अलग कर दो अगर आप इनको इकठा करोगे बच्चे तो जो discount होते वो भी loss ही तो होते हैं तो हम loss and discount दोनों को इकठा करके हम दिखा देंगे वही entry मैंने यहां दिखाया है issue आपने किया 5% discount पर यानि कि bank में आगया 95% amount divention आपके 1 lakh के है premium on redemption आपका 5% यानि कि 5 and total loss कि इतना हो गया तो आपका 10,000 का है ना 5,000 का ही है 5,000 का ही total 10,000 redemption के time की entry आई है जो कुछ भी आपने commit किया है to pay on the redemption यानि कि पूरे 1 lakh 5,000 इन दोनों नाम को आपने debit किया to diventure holder account and diventure holder to bank account यह भी खत्म बोलो हाँ बोलो हाँ यह सब किया है बदवाशों अगला case हमारे पास है issue आपका premium के redeemable at premium मैंने हमेशा बताया कि पहले आप issue की entry कर दो redemption क्या और मत देखो तो issue premium पे ना यानि कि bank account debited कितने 1 lakh 5,000 two आपका diventure account 1 lakh रुपेज और issue premium पे हुआ है यानि कि two security premium account कितना 5,000 रुपेज तो यह entry आपका हो गया issue का और जब भी redemption premium पे होगा तो issue के time पे दूसरी entry क्या हो जाएगा to premium on redemption premium on redemption and उपर में loss on issue account यही बताया है ना बचे loss on issue account यह premium और इसमें confuse मत होना यह security premium है और यह premium on redemption है अगर entry क्लब करोगे तो अलग-अलग आएगा bank में जितना पैसा receive किया यानि कि one lakh five thousand deventures कितने का है जी one lakh रुपिज का two security premium कितना आपका five thousand वो हो गया और premium on redemption आपका यह और आपका loss कितना हो गया five thousand का यह amount यह यहाँ चला गया again redemption के time पे जो कुछ भी आपने pay किया था आपका commit किया था payment करने का उनको debit किजिए to deventure order and deventure order to bank account तो दिजादा entries हमने कई questions किये वे आप समने किया होगा कोई बहुत बड़ा chapter नहीं simple chapter है वो मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया आईए इसके बाद हमारा अगला यहाँ पे revision है बच्चे revision of accounting for interest on deventure interest on deventure का TDS concept के साथ तो आपने regular class नो जो पढ़ा था उसको तो आप study करी लेंगे एक question मैंने यहाँ पे और उठाया है मैं उसको भी revise करा देता हूँ ठीक है न company issued 12% deventures of the face value of 10 lakhs at 10% discount on 1st 1st 2022 यहाँ देखना interest का payment हमेशा face value पे होगा चाहे issue par पे हो premium पे और discount पे फरागने पड़ता जो deventure का face value होता अच्छे हम उसी पे interest निकालते है ना तो company ने 12% deventures यहाँ पे issue किया है 10 lakhs का 10% discount पे 1st was 2022 को deventure interest after deducting tax at source मतब TDS कट रहा है 10% वाज़ पेबल on 30 June and 31st December को every year यह date आपका है तो अगर मैं आपको यहाँ पे याद कराओं कि हम लोग उने class में पहले जब भी date आता ना तो हम diagram बनाते हैं आपका deventures कब issue है 1st was 22 को यह issue आपका हुआ है interest pay करने का date कहता है कि 30 June है and 31st December है है ना तो इस question में एक तो 30 June 22 और यह आपका यहाँ पे होएगा कहता है कि all the deventures were redeemed after expiry of 5 years at premium 5% बहुत सालों के बाद pass entries कहता है for the accounting of 2022 हमें सिर्फ 2022 के entry pass करना है ठीक है ना तो 2022 का entry करने का मदब रचे कि एक तो 22-23 नहीं बोलना है यानि कि year ending 31st December को हो रहा है और इसी के entry pass करना है अगर 22-23 कहता है तो यह रेंडिंग 31st March को होता है आपको बताया है मैंने अदवेश 31st December को तो एक तो issue के entry हो जाएगी और दो आपका यहाँ पे entry हो जाएगा interest का और साल के इंड में जो खर्चे उसको profit loss में transfer करने का क्योंकि पूरे 22 के entry पूछे आप से तो हम क्या करेंगे यह देखिया आप पहले आपने डिवेंचेस इशू करने का entry किया यह देखिया आप ओहो यह फिर क्यों हो जा रहा ऐसे बार बार पता नहीं ऐसे क्यों हो जा रहा है यह बदमास यह तो हम लोग कर चुके हैं सब रिवेजन आप तो चाहो तो पांच सेकेंड दस सेकेंड के लिए मस्टी करना तो कर लो ना आप मैं तो सुबह से आज आपका recording कर रहा हूँ सुबह से recording चल दिए और मैं आपका revision को बहतर करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा हूँ इन notes को बनाने बच्चे 8 से 10 सीन लग जाते है आप सोचते हों कि या recording तो फटावट कर लो कौन से वड़ी बात है सर इतना delay क्यों करते है क्योंकि मेहनत होता है ताकि एक एक topic मेरे बच्चे ठीक से revise करे आपको कैसे समझाऊ या आप क्यों समझने के त्यार हो खेर आएए मैं अपना काम करूँगा आप अपना काम करो चाहे ना करो ठीक है ना तो यह लेजे मैं कहां चला गया कहां चला गया बदमाश यह रहा यह रहा यह रहा तो हमने कहा करना कि एक तो issue के entry किया आपने 10 lakhs के debentures issue के 10% debentures पे redeemable premium पे है तो loss on issue के entry आ जाएगी यह आ गया bank count debited और यहां पे मैंने जो लिखा हुआ है discount नहीं लिख सकते हैं यहां पे loss on issue debentures आपका आ जाएगा to debentures to premium redemption debentures आपका ठीक ने यह entry बन गया 30 जून को हमें क्या करना interest 6 मेहने का interest आपका debentures के 10 lakhs पे interest निकाला जाएगा तो 10 lakhs का 2% and 6 months का कितना हो गया 60,000 expense हमारा हो गया 60,000 60 में हमें debentures holder को 54,000 pay करना है और 6,000 का हमें TDS card के अपने पास रखा है यह हमें government को pay करना है है ना मेरा expense कितना 60 60 में इतना debentures holder को दे देंगे यह government को दे देंगे जो government को देंगे वो TDS के नाम से आपने कार्ट दिया अगली entry में क्या करो 36 को आप 36 एक तो आपका यह हो गया अच्छा फिर आपने क्या क्या अब साल के end में साल के end में आपने साल के end में क्यों यहां तो एक entry में ने छोड़ दिया यहां पर एक entry और हो जागा वो entry क्या होगा बच्छे कि यह जो है ना आपका debenture holder और TDS to bank count तो 30 जून को ही हम यह मानेंगे यह payable था ना अच्छा लिखा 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 ठीक है यह date गलत ही हमने यह 36 2022 को ही यह date सही कर लो आप notes में हमने क्या करना बच्छे कि अब हमें यहां पर pay करना है आपका इनको तो इनको पे किया इनको हटा दिया debit है ना debit कर दिया यह भी pay किया debit कर दिया and two bank count चलागे हमारे पार 60,000 फिर उसके बाद यहां पे 31st 12 2022 साल के इन्ड में फिर से वही 6 मैने का interest ठीक है और उसके बाद हमने क्या किया जी यहां पे pay कर दिया आपका और जितना भी interest बना कितना 60 plus 6120 वो हमने profit loss में साल के इन्ड में ट्रांसर कर दिया सब इस दिनके entry हो रही है और जो discount या loss on issue है वो भी हम क्या करेंगे profit loss में साल के इन्ड में ट्रांसर कर देंगे कितना हमें loss हुआ था यह आपका था ना loss कितने का था loss on issue आपका 150 था यह देखो आपके institute के study material में वो कहता है कि यह जो 150 है ना क्योंकि redemption पांच साल के बाद होगा पांच साल के बाद तो यह आपका हर एक साल 30,000 30,000 उपेज आप ट्रांसर करो तो इसलिए उन्होंने क्या किया आपने क्लास में पढ़ाया है कि discount को हम क्या कर रहे है वन फिप उसका right of कर रहे है लेकिन ध्यान से सुनना ध्यान से सुनना सारे बच्चे ऐसे अभी आपका institute का study material में ये provision जो है वो गलत है अच्छली आज के time पे में बच्चे discount on issue of deventures को balance sheet में दिखाना है कोई भी ऐसे expense को जैसे पहले होता है कि preliminary expenses discount on issue ये सब हम दिखाया करते थे profit loss में balance sheet में अब वो allowed नहीं है अब क्या है कि जिस साल में आपका expense होएगा उस साल के profit loss में दिखा देना है तो आप ए काम करना even exam में भी ये entry आपको 30,000 से नहीं करना ये पूरा 150 जो loss on issue हुआ है न उस पूरे 150 से entry pass कीजिए 150 institute के study mat में गलत है पूरे 150 से मतलब कि अगर ऐसा कोशन फुल फ्रेज आ जा जागा कि बैजा 2022 के entry करो तो आपने का करना है कि जो भी loss या discount और issue होगा न पूरा का पूरा उस साल में राइट अफ कर दाना क्योंकि आपको पता है मैंने बताया भी है कि बैल शिट में आप ऐसे नाम दिखाना अलाओड नहीं है तो फिर हम कैसे क्या करेंगे सब राइट अफ करेंगे यही पर आपका है ना सर इंस्टूट से गलत होगे तो गलत नहीं होगे उनने गलते की एक्शली पता नहीं क्योंने अपडेट किया है तो यह सारी बाते मैंने क्या कि अबर बच्चे यहां पे खतम किया और इशू अप डिवेंचर्स के इंदर में जितने सारे टॉपिक्स होते है जो भी हम लोग ने प्रॉपर क्लास पढ़ा है उन सबको मैंने कराया फिर से जाते जाते आपको कि हिदाया देता हूँ कि इतना इसको रिवाइज करने के बाद आपको सिब एक ही काम करना होता है कि क्लास में जो आपने नोट्स बनाए है ना इस चैप्टर के पढ़ते समये मुझ से चाहे किसी और फेकल्टी से चाहिब सेल्प स्टेडी करते समय उन सारे नोट्स में जितने सारे कोशन्स आपने सौल की अब उसको देख लेना है बिलिब करो चैप्टर दस से पंदर मिनट में रिवाइज हो जाएगा आप भूलेंगे नहीं क्योंकि आप सब कुछ यहाँ पे जनरली होता क्या ना रिविजन के टाइम पे यहाँ लगता है कि ब्लैंक हो गया है तो ब्लैंक ना हो इसलिए सब चीज़ दिया जा रहा है पूरे आप अपने सीलेबस को मैक्सम 18 टू 19 आर्स में मेरे मेरतन सब रिवाइज कर सकते हैं पूरे सीलेबस को एक्जाम दो ना क्यों नी पास होगे हलो बच्चियों कैसे आप क्या है चल आपके इस्जू आफ डिवेंचर समारक खतम हो गया और अब हम लोग आ चुके हैं अपने रिडंप्शन आफ डिवेंचर के पास एंड मेरे बचे रिडंप्शन आफ डिवेंचर को रिविजन कराते समय मेरे पास बहुत सारी दूविधा है इसलिए दूविधा है कि आपका इंस्टिट्यूट का स्टडी मेट्रियल अभी तक कंप्लेटली आउटडेटेड है इस चेप्टर को लेकर खास कर आज भी वो 25 परसेंट वाला जो रिविजन है वो पढ़ाया करते है जो कि आज वो अप्लिकेबल है नहीं वो आपका 2014 रूल पहले था 2019 रूल आ चुका है और क्योंकि इंस्टिटूट कहता कि कोई भी अमेंडमेंट अगर 6 सब मैंने पहले तक आई है तहम उसको अप्लाई करेंगे इसलिए मरे बचे इस रिविजन लेक्टर को रिकॉर्ड करते समय जो एक्शुली मैं आपको पढ़ना है उसको ध्यान में रखते हैं मैंने यहाँ पर रिविजन लेक्टर से बनाया है आप मेरे यही प्रोविजन अप्लाई करना मेरे बचे यही प्रोविजन अप्लाई करना है एक्शुली मेरा चैलेंज कहला कि इंस्टिटूट के स्टडी मेट्रियल के अंदर में जो चीजे मतलब की आ सकती हैं कुछ ऐसे हैं फंड जैसे की सिंकिंग फंड का प्रोविजन आपका है, इंस्टोरिन्स पॉलिसी मेथड का प्रोविजन है, जो कि एक्चुल रियल लाइफ में आप अप्लाय नहीं होता, बट क्योंकि वो मेथड से मुझे सिखाना है, मैंने रेगुलर क्लास्टेज में आप प्रोविजन करते समय, जो यहां पर बाते बता रहा हूं, उसी को ध्यान में रखते वे आपको आगे चलना है, एक्जाम में जो कोशन सॉल करना है, तो इसी के मताबी करना है, अधवाइज आपके मार्क्स नहीं मिलेंगा आपको, ठीक है ना, सुने ध्यान से, ठियोरी के चैप्टर में क्या क्या इंपोर्डेंट है, मेथड्स ओफ रिडंप्शन ओफ डिवेंचर्स, डिवेंचर्स को रिडीम करने के हमारे कौन-कौन से मेथड्स हैं, तो मुरे बचे यह तो लंसम, लंसम का मतलब क्या होता है, कि एकठ्था अमाउंट ओन डेट ओफ पिशूर पहले उनको बता दिया है, कि दो-दो लाख रुपे का हम डिवेंचर्स हरेक साल डिडीम करेंगे, तो हम लॉट्स का ड्रॉय यानि की लॉट्री निकालते हैं, जिनका नाम आ जाता है, हम उनका नाम को क्या करते हैं, उनको पैसा डिडीम कर देते हैं, इस इस इको हम लोग क्या करते हैं, कि ओपन मार्केट में डिवेंचर्स को पर्षेज करके कैंसल करते हैं, हमने बहुत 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 ब हटके आपका डालते हैं तो एक्जाम में उसके आने के चांप से ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो बच्छे हो सकता है कि आपके एकजाम में रोल अवर का मिनिंग आ जाए चाहाँ वो फिल्न दी बिलेंक luc में चाहाए आपका one mark में चाहा वो two marks कोशन अप CornSTE में बन सकता है तो और rollover का मतलब कहते है कि जो existing आपका debenture है, उसको किसी और नए debenture में convert कर देना, debentures को debenture में ही, rollover means the issue of new debentures in place of old one, old के बदने में नए debentures issue करना, rollover must be with the written consent of the debenture holder, if he does not give written consent, his claim must be settled in cash, अगर वो written आपके साथ consent नहीं देता, सहमेती नहीं देता, तो payment आपको cash में उसका करना पड़ेगा, also, whenever the debenture liability is rolled over company, must obtain a fresh credit rating, fresh trust must be executed at the time of rollover, all fresh security must be created in respect of rolled over debentures, यहां तक बाते बतानी होगी, roll over पे question number mark में भी बन सकता है, mcq में भी बन सकता है, कि इसका meaning क्या होगा, two marks में भी बन सकता है, तो आपको इतनी बाते ध्यान रखनी होगी, कोई doubt इस किंदर में नहीं सर, तो एक्जाम में अगर हमारे आता है, हम तब C.A. वाले बच्चे को पढ़ाते हैं ना, तो चारी मेथड़ वहाँ पे, C.A. में क्या है, पांच मेथड़ बता है, तो पांचों को ध्यान रखना होगा, जब थियोरी का आजागा, तो आपको पांचों लिखना होगा, और यह एक लाइन अपके ज़्यादा इंपोर्टेंट है, Sources of Redemption of Deventures, Redemption of Deventures के Sources क्या है, अगेन यहाँ पर देखा जाए, तो हमारे इंस्टिटूट ने तीन चीज लिखा है, Actually Sources दो ही होते है, Capital and Profit, लेकिन उन्हें तीसरा भी लिखा है, By Conversion या By Rollover, तो हमें इसको भी लिखना होगा, ठीक न, आप यह मत सोचना कि, हमने तो, मतलब कि अगर कोई बच्चा C.A. वाली क्लास पड़ा है, तो फिर परिशानी होगी, आपको completely अपने इंस्टिटूट पे फोकस होना होता है, हाँ, उन्होंने बदमाशी किया इस में आउट ओफ कैपिल, आउट ओफ प्रोफिट बाइक कर्वरजन, अबलिक रोलबर, कोई भी, एक्जामें अगर M.C.Q के रुप में मान लो बन गया, तो आपका तीन ये बताएगा, चोथा कुछ और बताएगा, तो उसमें टिकमा करते रहा, अगर एकसेप पुछेगा, कि मतलब इनके सिवाए कौन सा एक है, जो सोरसेज नहीं है, तो तीन ठिक जो था, कुछ भी बोलेगा, उसमें टिकमा करतेंगे, कोई डाउट इसके इंदर में नहीं से, इसके बाद मेरे बच्चे, अब हम लोग आते हैं यहाँ पे क्या, थर्ड का आपका रिविजन करने क लिए, यह जो थियोरिज अब जो यहाँ पे है, वो बहुत इंपोर्टन्ट है, और इसके बारे में हमें क्या करना है, प्रॉपर्ट तरीके समझना है, मैं एक काम करता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको मैं बहुत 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 तरीके से समझा हूँ, और इस टी पड़ना है कुछ अल प्रोविजट बिंप अपको प्रोपर तरिकेस से just हो us पर्विजट की बात है तो टी-श्ट सेंज करके आ रहा हूँ नया जो डिशेट होगा उसमें सारी नई बात यह जो आपको इंस्टिट्यूट के एक-एक स्टेप को मतलब कुछलना है, वो कुछ भी सोचेगा बदवाशी करने का, हमारे पास जवाब हमेशा त्यार हैगा, तो आईए, शुरू करते बचे, इसके आगे का आपका एच पर रूल 18-1 of Companies Share Capital and Diventures Rule 2014 के बारे में क्या बोलता है, नए ड्रेस में, नए ड्रेस में, रूल 18-1 of Companies Share Capital and Diventures Rule 2014 क्या बोलता है, तो उन्होंने बताया है कि अगर कोई कमपनी Diventures इशू करती है, तो Diventures को इशू करने के टाइम पे, कौन-कौन सी compliance को उनको complete करना होगा, कौन-कौन सी चीज़े माननी पड़ेगी, क्या-क्या उसके इंदर में ह होना चाहिए, तो उन्होंने मरें बचे इस बात को 4 A, B, C, D, चार पार्ट में उन्होंने आपको बताया है, A, B, C, D, Rule 18-1 के आपके 4, मतलब की A, B, C, D, चार उन्होंने पार्ट बताया है, और 4 पार्ट में अपने सारी बाते बताई है, नमबर A, नमबर A पे आए, क्या बोला गया जी, कि जो डिवेंचर्स इशू किया जाएगा, उसका मैक्समूम पिरियड कैनोट एक्सी टेनियर्स, दस साल से ज्यादा के आप डिवेंचर्स इशू नहीं कर सकते हैं, हाँ, उन्होंने एक्सेप्शन में कुछ ऐसी कमपनिज बताई हैं, जो डिवेंचर्स त पिरियड के लिए इशू कर सकते हैं, बट इवें वो डैट पिरियड कैनोट एक्सीड थर्टी येर्स, तो एक तो पहले एक्जाम में कोशन कोई पुछ दे, स्ट्रेट फरवार्ड कि या डिवेंचर्स कितने साल के लिए टूदे मैक्सम इशू हो सकता है, तो तो तेनियर फिर आजाए, exception to 10 years बताओ कि कौन-कौन से ऐसी कंपनी हैं, जिनको 10 years से ज़्यादा पिरेड अलावड है, तो मेरे बचे कुछ ऐसी कंपनी हैं, जिनको 10 ने 30 years तक के दिवेंचर्स इशू करने के अलावड है, और वो कौन-कौन से हैं जी, यह जो कंपनी डिवेंचर्स इशू करेंगे, यह जो कंपनी डिवेंचर्स इशू करेंगे, तो दिवेंचर्स मस्ट भी सेक्योड, वो डिवेंचर्स सेक्योड होने चाहिए, सेक्योड किस्पे, on the asset of the company, जो कंपनी के एसेट है, उनकी सेक्योटी आपको देना होगा, ऐसा B-point में कहता है, और सिर्फ कंपनी के ही एसेट है, एसेट का मतलब होता है कि जिसमें आपकी होल्डिंग 20 से 50 परसंट के बीच में होती है, तो अगर B-point कहता है, फिर से A-point क्या बोलता है, 10 years, to the maximum 30 कुछ के लिए बता दिया है मैंने, B-point कहता है कि आप जब डिवेंचर्स इशू करेंगे, they must be secured on the asset of the company, subsidiary, holding or the associate, उनके asset पर आपको secure करना होगा, वो आपको B-point कहता है, C-point कहता है कि आप जब डिवेंचर्स इशू करोगे, तो prospectus डिवेंचर्स का इशू करने के पहले, आपको डिवेंचर ट्रस्टी अपॉइंट करना पड़ेगा, जो डिवेंचर होल्डर के interest का take care करेंगे, क्या अपॉइंट त्यार करना पड़ेगा, जो डिवेंचर ट्रस्टी के नाम से जाना जाएगा, एक दिवेंचर्स इशू करना पड़ेगा, जिस एगरिमेंट पर हम बताएंगे कि ट्रस्टी क्या क्या करेंगे, और हम उनको उनके जो attention है, उनका जो दिक्कत है, उसको कैसे sort out करेंगे, ठीक यह appoint कब किये जाएंगे, shall appoint a deventure trustee before the issue of prospectus आपका, पहला appoint खतम, and फिर दुसरा start होता है, will execute deventure trustee to protect the interest of deventure, not later than 60 days from the date of allotment of deventure सापका, यहां पर दो बाते बताएंगे, प्रोस्पेक्टर्स इशू करने के पहले आपको deventure trustee को appoint करना, और deventures को allot करने के 60 days के अंदर में आपको उनके साथ deventure trustee को त्यार करना, ठीक न, यह point number C हो गया, और D में मैंने बच्चे कहा गया कि यह जो आप deventure trustee को, deventures के लिए जो security दोगे, वो security movable property भी हो सकता है, immovable भी हो सकता है, तो वो D point में आपका आगया, यह 18, 1 के अंदर में A, B, C, D, 4 clauses है, और इसी sequence में आपको answer लिखना होगा, A के अंदर में 10 years, to the maximum 30, कुछ के लिए आपका, B में क्या लिखना होगा जी, B में कि आपका, that must be secured on the company's assets, या फिर company का subsidiary, company का कोई holding या कोई associate है, उसका, C में deventure trustee appoint करना पड़ेगा, कब जी, prospectus issue करने के पहले for issue of deventures, और deventures के allotment के 60 days के अंदर म आपको क्या करना होगा, उनसे एक deed त्यार करना होगा, deventure trustee जिसको बोलते है, to protect the interest of deventure holder, और D point में क्या बोला गया है, कि जो भी security आप इनको देंगे, company का, maybe mobile property और the immobile property आपका, है ना, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, ये बहुत important है, आपके exam में, मेरा मानना है कि 4 to six months marks के अंदर में, ये theory आप से पूछ सकता है, और आपको बिल्कुल त्यार रहना पड़ेगा, ठीक ना, 18-1 के बारे में, exam में कह देगा, write a short notes on rule 18-1 of companies share capital deventures will 2014, तो आपकी बाते देखने पड़ेंगे, ठीक ना, या फिर what are those things which should be kept in mind while issuing deventures by the company, तो आपको ये पूरे rule के स आपको सारी बाते बताने पड़ेंगे, कोई doubt इसके अंदर में नहीं से, अब आज ही जड़ा आपका, ये fourth point के लिखाटा दीजे, यहाँ पर आईए, अगला है मेरे बच्चे, आपका rule 18-7 of company share capital and deventures amendment rule 2019, वो 2014 rule था, ये amendment 2019 rule है आपका, तो 18-17 में कहा गया है कि, जब भी अपनी deventures को issue करती है, तो पर बच्चे safety को ensure करने के लिए कि deventures को redeem करने के लिए आपको enough पैसा है, आपको DRR, deventures redemption reserve बनाना पड़ता है, और कुछ पैसा उनके लिए आपको invest करके भी एकना होता है, जिसका नाम देते है, deventure redemption investment account, division class है, सारी बाते मैं recall करा रहा हूं, तो यह 18.7 में कहा गया, as per the rule 18.7 of the company share capital and deventure amendment rule 2019, the company shall comply with the requirement with regard to DRR and investment given as below आपका, वो क्या जी, DRR हम create करेंगे, out of profit available for dividend, ध्यान से, यहां पर यह कहते हैं कि out of profit available for dividend आपका, तो जो भी profit company के पास dividend के लिए अविलेबल होता है, बताओ कौन से होता है, free reserves, उसमें से या तो आप DRR बना लीजिए, या फिर limit, आपको क्या करना होगा, एक तो यह बताया गया है, और एक limit दिया गया है, कि DRR और DRR कितना बनना चाहिए, उस limit को मेरे बचे जो इस rule के अंदर में दिया हुआ है, 18.7 के अंदर में, वो मैंने इस diagram से आपको यहां प बनाएगा, तो पहले मुझे बताओ, DRR कौन बनाएगा, तो हम कहते है कि कोई भी company नहीं बनाएगी, सारे type के company को मेरे बचे यहां पर exempt कर दिया गया है, except एक company को छोड़के, जो other unlisted company के अंदर में आएंगे, यह देखे आप यहां पर, सारे को, सभी को क्या है, यह बोलता ह की, for other financial institutions कहता है, as applicable to listed NBFC, और जो आपका listed NBFC है, उनका भी क्या बताता है, आपको यहां पर निल है, यह मतलब की, ऐसा करने को, cut मैंने क्या हूँ है, जहां जहां दिखो, इसका मतलब की यह निल बोलना चाहता हूँ, मैं निल बोलना चाहता हूँ, ठीक है न, तो हमने कहा कि DRR exam में किसी का भी आजाए, सब के लिए कहनी ले, सिर्फ other unlisted company कहेगा, तो 10% of value of diventures outstanding, जितने diventures आपके पास होंगे, उसका 10% का आपको DRR बनाना पड़ेगा, और कहां से बनाएंगे, free reserve से, है न, तो वो आपका निकल के आया, और अगर हम देखे, DRR का provision, DRR का मेरे जितने भी लिस्टेट है ना, उन सब को करकर रखना है, लिस्टेट को, 15%, यह 10% था, यहां 15% है, जितने भी लिस्टेट होंगे, सब के साथ कितना 15%, यानि कि आप यहां देखो, जो diventures issued by all India financial institutions जो आपके है, regulator by RBI banking उनके लिए क्या है, निल है आपका, उनके लिए निल है, फ़र अधर कहता है कि या एज अपलिकेबल तू लिस्टेट एन भी एपसी, तो लिस्टेट के ले कितना 15 ना, तो इनका भी कितना हो गया, 15 आपका हो गया, यह जितने भी लिस्टेट वाले है, उन सब के साथ क्या हो रहा है, 15% इनको छोड़के आपका, और जो अनलिस्ट है, उन में से देखो, अनलिस्टेट एन भी एपसी का नहीं है, अनलिस्टेट एच एपसी का भी नहीं है, हाउसिंग फ्रांस कंपनी शोट में सो कहते हैं, और यह जो अधर अनलिस्टेट होगा, उसका भी कितना होगा, 15% ठीक ना, तो यह रेट मैंने आपको दिये वे हम और एक लास में बहुत सारे कोशन किया, इसको याद रखेंगा, फिर से, डियरार सिब अधर अनलिस्टेट कंपनी को उपर में है, अधर अनलिस्टेट कंपनी को उपर में, और जो डियराई है, वो AI, FI को छोड़के, इनको छोड़के, जितने भी बैंकिंग कंपनी फिप्टीन परसेंट, तो ये रेट आपको याद रहाँ चाहिए, मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है कि एक्जाम में यही पूछ रे कि बताओ, एटिन सेवन के मताबिक, जो क्रिएशन ऑफ डियरार और डियराई के जो रेट से, वो क्या है कंपनी के लिए, तो आपको फि कि हमारी एंट्री हो जा रही है, क्योंकि वो कहा गया था कि आउट ओफ प्रोफिट एवलेबल फॉर डिविडेंट आपका, उससे, तो प्रोफिट लॉस एकाउंट हो जाए, जेनल रिजर हो जाए, डिविडेंट इकॉलेशन फंड हो जाए, किसी भी रिजर से जो प्रोफिट लॉस एकाउंट बनाते हो ना, प्रोफिट लॉस एकाउंट, तो जितने भी कोशन होने सॉल्व किया है, सी प्रोफिट लॉस को यूज करते हुए, तो मुझे जब एक्जाम में अगर थियोरी गुरुप में आ जाए, तो जहानक ना, यहां पर इसी भी जो बनेगा, वो क्या बनेगा, फ्री जर से, जितने फ्री के नाम वहाँ पर बतायाते हैं, सब यहां पर कवर किये जाएंगे, कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सब, तो यह हमारे पास एंट्री हो गया, और जितने भी आपके लिस्टेड कंपनिज हैं, जितने भी चाहिए वो अपका अधर फॉनेशंट आपके हो जाएं, चाहिए यह हो जाएं, और चाहिए अधर अनलिस्टेड हो जाएं, इन सब को 15% मरबina पाचे इंवेस्मेंट करना होगा, तो इंवेस्मेंट करने के एंट्री क्या होगा, इंवेस्मेंट आपका बर जाएगा, date of redemption है, date of redemption, तो बड़े बचे इसके पहले जो आपका 31st March आएगा, इसके पहले का 31st March, 31st March 2022, sorry 2023, इसके पहले जो आएगा, तो इस समय तक जिसको भी DRR बना रहा है, मतलब कि other unlisted, वो क्या करेंगे, यहां तक अपना DRR बना ले, वो कभी भी बना सकते हैं, कभी भी, इस date को या इसके पहले वो कभी भी बना सकते हैं, कहीं कोई restriction नहीं है, आपकी मर्जी आपका, exam में date बताएगा, तो उस date को बनाएगे, ना तो हम कभी भी बनाने की entry कर सकते हैं, और बचे जो date of redemption है, उसके पहले का जो 30th April होगा, यानि कि 30th April 2023, इसके पहले जिनको भी DRR बनाना है, व पाइज भी तो आपको समझ में आ जागा, कोई doubt नहीं सरी, यह हमने आपने मिसल बताया हुआ है, तो आई रहा, अब हम आगे बढ़ते हैं, यहां पे आगे बढ़ते हैं, मैंने इन बातों को समझाने के लिए कुछ कोशन्स भी आपके लिए रखे हुए हैं, यह देखिए रिविजन कोशन नमबर बन, कहता है कि A limited यह क्या है जी, हमेशा एक्जाम में ध्यान देखना कि यह किस टाइप की कमपनी है, कोशन हमेशा बताएगा, अधर अनलिस्टेड कमपनी है, याद किजिए अधर अनलिस्टेड कमपनी में DRIR हमें बनाने की requirement थे कितना जी, आपक क्या हुआ है, हमने कब इशू किया था, फर्स जिनवरी, यह रहा हमारा डाइग्राम, है ना यह डाइग्राम रहा, फर्स जिनवरी कहता है कि 2021 को हमने डिवेंचर से यहां पे इशू किये हैं, और कहता है कि यह रिडिमेवर है 10% प्रिमियम पे on 31st March 2023, 31st March 2023 को this is date of redemption, तो मन यहां तक D.R.R. को बना के आप complete कर लो, और इसका जो पहले का 30th April होगा, 30th April 2022, उस समय तक आपका D.R.R. बन के तियार हो जाएं चाहिए, इसके पहले के किसी भी date को बना सकते हो, कोई रोकने वाला नहीं है, कोई marks काटने वाला नहीं है, तो हम लोगों ने क्या क्या बच् यहां पे date of redemption पर क्या था, यहां पे था ना, तो मैं यहां तक कावी wait नहीं किया, जिस साल में diventures issue हुआ ना, जिस साल में diventures issue हुआ, उसके end में जो 31st March पढ़ा ना, 31st March 21, मैंने कहा किया, इसी दिन आपका D.R.R. का और इसी दिन D.R.I. का compliance पूरा कर दिया, यह तो last date है यह last date है, हम इसके पहले कभी भी कर सकते हैं, तो आपका institute का जो study material है, और मैंने जो class में कराया है, दोनों में same बात आपको मैंने बताइए, कि देखो जी, अगर date आपको ना बताया कि D.R.R. का बनाया गया, तो जिस साल में diventures issue हुए होंगे ना, उस साल के end में जो आपका 31st March आया होगा, जिसी नहीं profit loss account बनाते हैं, उसी दिने entry complete कर लेना, है ना, तो हमने क्या किया, 31st March को यहाँ पे D.R.R. बना लिया, वो कितना जी, आपका diventures का amount का 10%, यानि कि 5 lakhs का, और 31st March को हमने क्या किया, D.R.R. बना लिया, 15% का जो हमें requirement है, यह last date था, इसके पहले सकते हैं, तो हमने बना लिया, इसके बाद मैंने बच्चे, आब हम क्या करेंगे जी, तो diventures को due करना for redemption, diventure account, liability खतम होगया, premium pay करना तो debit किया, and to diventure holder account, गलती से ओड के वहाँ चला गया है, actually यहाँ पे amount है, तो 55 lakhs का amount, यह काम पूरा, इसके बाद हमने diventure holder को pay कर दिया ठीक है न बच्चे, और अब ध्यानक ना, जैसे ही diventures आपके redeem हो गए, जैसे ही diventures redeem हो गए, तो जितने diventures आपके redeem हुए है, उनके उपर बना हुआ जो DRR था बच्चे, अब उसकी requirement नहीं रह जाती है, तो पताए उस DRR को हम कहां transfer करते हैं, general reserve में, करते हैं न, तो क्यों general reserve में, और हमारा जो DRR था, उसको भी हम क्या करेंगे, sale कर देंगे, कोशन बोले तो भी, ना बोले तो भी, क्योंकि अब जैसे diventures redeem हो जाते हैं, इन दोनों की हमारे requirement खतम हो जाती है, ठीक है, सर ऐसा क्यों होता है, क्या उस सब detail में हमने class पढ़ावा है, उत्ता detail में क्यो कहता है कि sold at 20% profit, तो आपका 750 का 9 lakhs में बिग गया, यहीं ना, तो हमने क्या किया, जी बैंक में आ गया 9 lakhs रुपेज, DRR चला गया 750 का, जो फायदा वो, that transfer to profit law से का, है ना, तो हमने ये काम पूरा किया, और जो हमारा DRR था, हमने बच्चे, उसको हमने क्या क्या, जिलन जि profit loss to premium on redemption account, इतनी entry आपको करने पड़ जाएगी, सब कुछ जानते हो, सब कुछ सेम है, एक ही बात आपको ध्यान रखना है, वो बात क्या ध्यान रखना है, कि जब भी डिवेंचर्स redeem होंगे मेरे बच्चे, जब भी डिवेंचर्स redeem होंगे, आपको क्या करना है, कि वो जो ए डिवेंचर्स redeem हो रहें उनके उपर में, क्योंकि यहां पर सारे डिवेंचर्स redeem हो गए, तो सारे DRR को हटा दिया, सारे DRR को हटा दिया, अगर मान लो, यह redemption partial होता, जैसे कि यह, question number two, installment पर redeem करते हैं, अगें हम देखेंगे यहां पर, कि यह आपका a limited का है, other unlisted company, तो other unlisted को जोड़ा बताईए कि DRR हमारा कितना बनता है, 10%, DRR हमारा कितना बनता है, जी 15%, बनता ना बचे, तो a limited जो other unlisted company है, had issued 12%, डिवेंचर सो 50 लैक्स रुपे, on first January 2021, इस दिन पर issue किया था, तो यह हमने क्या किया, यह लहा हमारे पास diagram, बहतरे हिन होता है, काम करना exam में, अगर हम diagram से काम कर ले, जब भी date बहुत सारे हो, तो diagram पर काम कर लेना, first January 2021 को कहता है, कि हमने issue किया है, अब कहता है, इसका date of redemption, कहता है कि out of this, हमने issue कितने किया था, 50 लैक्स का, out of this, 10 लैक्स दिवेंचर से were redeemable at a premium 10% on 31st March 2023, 31st March 2023 को मेरे बचे, सारे नहीं, सिर 10 लैक्स के diventures redeem हो रहे हैं, मतलब इसका क्या, one by five, यानि कि 20% diventures को आप redeem कर लो, ठीक है, बोलता है, बताओ, क्या करोगे, अगर investments आपका 15% loss पे भी का है तो, वो कहता है कि profit भी का, तो profit भी का, तो profit भी कहता है, loss तो loss पे कुछ ना बोले, तो माले ना, जितने में, परशेज किया था उतने में बेचा आपने, ठीक है ना, तो आए शुरू करते है, diventures issue किया, first January को पूरे amount से, diventures हमने दे दिया, हम DRR भी क्या करेंगे, जी सब पे बना लेंगे, कितने आप यहाँ पे redeem कर रहो, कितने redeem नहीं कर रहो, हमें कोई मतलब नहीं है, question बताएगा तो ठीक, otherwise क्या कर जान से, वो 10%, 15% का स्टार्टिंग में ही बना लो, सब पे बना लो, सब पे, तो हमने कहा कि हमरे बच्चे, यहाँ पे आपका DRR बना लिया, और यहाँ पे DRR हमने कर लिया, यहाँ पे DRR हमने कर लिया, है ना, DRR कितना, 15%, कुछ गलत लिग दिया, शाद हमने, आपका, diventures issue तो 50,000,000 के ना, तो 50,000,000 का 10%, यानि कि हो गया, 5,000,000, 5,000,000 का आपका DRR हो गया, और DRR जो होगा, वो आपका 150,000,000, 15% यानि कि 750 का माउंट होगा, सही कर लिजी आप इसको, यह 750,000,000 का हमने क्या क्या, DRR बना लिया, now, 31st March को हमने जो diventures redeem कि हैं, वो क्या, सिफ 10,000,000 के diventure redeem कि हैं, 10% premium पे, तो diventure debit, premium debit, and two diventure holder account, आपका यह हो गया, इसके बाद मरे बचे, आब हम diventure holder को pay कर देंगे, तो diventure holder को payment करने के entry हो गई, now, जो हमें ध्यान एकना है, क्योंकि सारे diventure redeem नहीं हुए, इसका 20%, है ना, इसका 20% diventure redeem हुए, तो 20% अगर diventure redeem होगा, तो आपको क्या करना, 20% amount ही, जो आपका DIRR था, उसका आपको क्या करना है, कि जिन लेजर में transfer करना है, सिर्फ 20%, यानि कि 1 lakh रुपेज का amount, proportionately amount आपका, और हमारा जो investment था ना, बचे, यह सारे investment नहीं भीकेंगे, इसका 20% से भीकेगा, यानि कितना जी, 1 lakh 50,000 का आपका, 1 lakh 50,000 का, 4 हमने कितने बेचा है, कहता कि 15% लोस पे, तो आप बताए कितने का बच गया, 1 lakh 15,000 का, 85% पे बिग गया, यानि कि 1 lakh 27,500 का, जो लोस होता हम प्रोफिट लोस एडियस कर देते हैं, और उन्हीं एंटरिज को मेरे बचे, हम लोग फिर क्या करते हैं, यहां पे किया, यह अगर प्रीमियम पर होगा, तो उसको में क्या करना होगा, प्रोफिट लोस से राइट अफ करना होगा, ठीक है ना, तो हमने क्या देखा, कुछ बताए तो ठीक, अदर वाइज दियरा, दियराई हम सारे स्टार्टिंग मी बना लेते हैं, लेकिन जितने के डिवेंचिस रि के इंट्री कर देते हैं, एक और कोशन मैंने आपके इंस्टिटूट के स्टडी मेटरिल से निकाला हुआ है, और मैंने अकाउंट बना दिये, कभी-कभी एक्जाम में बोल देता कि अकाउंट बनाओ, तो वो भी कोशन मैं आपको यहाँ पर दिखा दू, रिविजन कोशन में आ गया, जिसमें के तेन और फिप्टिन परसेंट है, यह बैलन्स कब है, थर्टी फर्स डिसमबर टू थाउजन पॉंटी को, यह लिजे, हमेशा एक्जाम में पहले आप क्या करेंगे, डाइगराम बनाओंगे, यह थर्टी फर्स डिसमबर टू थाउजन तॉंटी को आपको बैलन्स बता रहा है, क्या क्या जी, डिवेंचर्स आपके है, टेन थाउजन इन्टू हंडेड, यहां पे आपके पास सिक्स परसेंट डिवेंचर है, आप भी लिखो ना मेरे साथ यहां पे, थोड़ा रिविजन हो जाएगा, यह तेन लेक्स के आपके पास यहां पे डिवेंचर है, डिवेंचर है, डिवेंचर मेरे बच्छे कहता है कि सिक्स्टी थाउजन का, यहां पे आपका जो डिवेंचर है, वो कहता है कि सिक्स्टी थाउजन का माउंट पुड़ा हुआ है, डिवेंचर कितने का है, सिक्स्टी का, इनिवेस्मेंट इन डिपोजि ठीक है receivable on 31st December हर एक साल के 31st December को हम क्या करते हैं interest receive कर लेते हैं यानि कि यहां तक का interest हमारे पास receive हो चुका होगा bank balance कहता है कि यहां पर हमारे पास कितने रुपए का बताया हुआ bank balance यहां पर कहता है कि हमारे पास 9 lakhs का amount पढ़ा हुआ है 9 लेक्स का माउंट बैंक पढ़ा हुआ है इंट्रेस्ट ओं डिवेंचर हैड बिन पेड अप्टू 31 दिसंबर का इंट्रेस्ट हम पे कर चुके हैं हमें कहता कि 28 फरवरी 2021 28 फरवरी कहता कि 2021 को इंवेंचर को हमने बेच दिया और डिवेंचर से पेड आफ एट 101 यहां पे हमने क्या किया डिवेंचर को रिडीम करने की बात कर रहा है और एड रेट ओफ 101 यहां की एक रुपे प्रिमियम पे बोलता कि बताओ लेजर अकाउंट कौन कौन से बनेंगे एकजाम में अगर ही कोशना आएगा मेरे बचे लेजर अकाउंट कौन से बनने कोशन बताएगा नाम बताएगा मैंने क्या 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 सारे लेजर अकाउंट यहां बना दिया है रिविजन के तौर पे कि कोई भी कुछ पूछेगा तो आप उसका जवाब दे देंगे ठीक ह हो रहे हैं यानि कि हमें इस बात को इंशोर करना होगा इस तेन लेक्स पे हमारे पास पूरे पैसे डियरा डियराई में होने चाहिए यह देखिया आप सुनिये पताओ तेन लेक्स का टेन पसंट कितना होता है वन लेक डियरार हमें तेन पसंट चाहिए ने बचे रिडंश ताउज़न और बनाने की एंट्री करनी होगी और पर बचे टेल लेक्स का 15% क्या होता है और 1,50,000 आप देखो 150 का ओलरी आपके पास इंवेस्मेंट है हमें इंवेस्मेंट करने के दुबारा एंट्री नहीं करनी है अगर ये इंवेस्मेंट 150 से कम का होता कम का तो जितना कम ह अने के बाद करीडिम हो रहा है तो हम लोग ना क्योंकि यहां डेट का कोई चक्क달 अब रहा नहीं हमें जिसी दिन का बैल्स बता रहा है उस दिन अपने कम प्लाइंट नहीं किया है तो वही काम करेंगे ये देखिया आप यहां पे मैंने आपको यहां पर अपान के हो गया 1st January का हमने आज ही यानि कि 1st January को क्या करना है 40,000 हमने profit loss से निकाल कर हमारा DRR कितना हो गया जी 1 lakh रुपीज का amount और जैसे ही हमारे डिवेंचर्स रिडीम हो गए पूरी कानी मैं यहां करा रहा हूं ठीक ना अब आजए यह DRI account में DRI हमारे पास देखिए आपका अलड़ी पहले से 150 बना हुआ है तो हमें कुछ नहीं करना DRI हमारे पास अलड़ी क्या है जी 150 का amount यहां दिख रहा है 28 फरवरी को हमने क्या क्या होगा दिवेंचर्स को रिड़म करके इसको हमने बेच दिया होगा और विका भी है कहता है कि एड़ पार कही था नहीं एड़ पार पे विका है तो 150 का समा हमने 150 बेच दिया 28 फरवरी को यह account भी खतम हो गया आपका यह भी खतम हो गया ठीक ना अब आज यह दिवेंचर्स एकाउंट डिवेंचर्स में हमारे पास amount कितना है 10 लैक्स तो हमने पहले कहा opening balance 10 लैक्स 28 फरवरी को यह पैसा कहा ट्रांसर कर दिया जाएगा डिवेंचर्स होल्डर अकाउंट में जहां पे हम payment करने की entry करते हैं, तो अब इसके बाद है भी account आपका खतम हो गया अब आजे ही दिवेंचर होल्डर अकाउंट में दिवेंचर होल्डर अकाउंट में दिवेंचर होल्डर अकाउंट में हम लोग क्या करते हैं जी हमने कहा कि भाई डिवेंचर ही आ गया प्रीमियम ऑन रिडम्शन हमें 10% पे करना है तो आपका प्रिमिम कितना था, 10% ने था, 1% था, 101 रुपए है न, 101 कहने कि 1%, 100 का 1%, तो वो 10,000 का माउंट चला गया, कहां चला गया वो, यह 10,000 का माउंट, और यह पैसा हमने क्या क्या पे कर दिया, यह भी अकाउंट हमारा खतम हो गया, डिवेंचर होल्डर भी खतम हो गया, इसके बा पे करेंगे, हमने कहा कि यहां तक का तो इंट्रेस पे हो चुका न, इस समय का आपको पे करना पड़ेगा, तो इस समय कितना हो गया, दो महिने का, तो दो महिने का कितना हो जागा जी, 10,000 रुपिश पे, जड़ा बताएए जल्दे से, कि आपका 6% and 2 महिने का, कितना माउं यहां पे पे हुआ, यानि कि आपने क्या क्या, इंट्रेस और डिवेंचर में टू बैंक टेन थाउजन, और जितना भी एक्स्पेंस होता है, सब एंड में हम कहां टाउन सो करते हैं, प्रोफिट लॉस अकाउंट में यह भी खतम होगा, मैं रिपीट कर रहा हूं बार-बार, मिरे बचें, एक्जाम में कौन से अकाउंट बनाने हैं, कौन से उनका नाम लिखा रहेगा, उनका नाम लिखा रहेगा, मैंने सारे अकाउंट आपको दिखा दिये, जो भी बोलेगा आप उसको बना लेना, फिर जैसे प्रिमियम और इडंपशन है, तो हमारा क्या था? प् interest receive क्या होगा तो वो कितना अगें आपका कहता है कि यहां तक का तो interest सब कुछ हो चुका है इस दो मेने का हमने investment यहां पे चाहना बचे तो हमारा जो DRI है उस पीस दो मेने का हमें interest मिलेगा चेकिजे 150,000 पे आपका 4% की हिसाब से जहां प invest किया था 4% रेट था तो 150,000 पे 4% की हिसाब से आपका कितना बनता amount जी कितने मने का दो मेने का तो यह निकल के आगया 1000 का amount 1000 तो आपने क्या क्या मरे बचे 1000 का amount यानि कि यह आपने यहां पे complete किया यह देखिए 1000 का amount मिला और उसको भी हमने क्या क्या profit loss में टांसर कर दिया हना इस सब आपका क्या हुआ profit loss में ऐसे यह जो interest जो हम कमाते हैं DRI पे आपका जो DRI को बेचने पर जो घाटे फैदे होते हैं दो तरीके से treatment होता है एक treatment होता है कि इसको profit loss में टांसर कर दो एक होता है कि भी है DRIR में add कर दो DRIR में लेकिन आपका institute पने साबसाब लिखा अपने study material में कि हम इसको profit loss में transfer करें वाले exemption पे काम करेंगे तो आप वही काम कर रहे हैं यहाँ पे वो भी काम कतम हो गया और फिर मर बचे अब last में क्या होगा exam में आप सब बोल दिया कि बनाओ bank account तो इन दो मेहने में जो भी bank में वो उसको करो जैसे bank का opening balance था DRIR बेच के आपका 150 आ गया interest कमाया DRIR पे 1000 इसमें से हमने debenture holder को इतना pay किया है 10,10,000 है ना 10,10,000 पे किया यह हमारा interest on debenture रहा होगा interest on debenture है है ना जब debentures को आप redeem करोगे और debentures पे आप ने यहां तक का interest pay किया होगा तो उनको भी तो दो मेहने का pay करना होगा 10,00 पे 6% एंदो मेहने का बताईए 10,00 पे 6% एंदो मेहने का interest आ गया तें thousand का माउंट तो वो ten thousand हमने क्या क्या है यहां पे पे क्या interest on diventure है और जो बच गया by balance fee डी तो यह accounts जो मेरे में बताया है मेरे बच्चे exam में जो भी account पुछेगा मेरा मनना है कि वो ज़्यादा ज़्यादा यह account पुछेदेगा diventure account, dira account, dira account, bank account यह सब अकाउंट जर्ली पूछते नहीं है लेकि पूछ दिये तो वो भी आप बना जाएंगे इस बात को आपको विश्वास रखना चाहिए ठीक है ना तो यह हमने बता दिया और आप प्लीज यह तो revision class है यही कोशन अपना एक बर रखा है revision कराने के लिए कि देखो COC limited नाम तो सुना ही होगा एक unlisted company है तो dira 10% dira 15% यह balance कहता है कि first for 2020 को है यह लेजिए मैं आपको सारी बाते समझा जेता हूं first for 2020 यहाँ पे कहता है कि आपके पास 12% diventures है और कितने रुपे के 20 lakhs रुपिज के 20 lakhs रुपिज के यहाँ पे कहता है कि आपका dira जो पहले से बना हुआ है वो 50,000 का amount है dira जो हमने बना के रखा वो पहले से वो कहता है यहाँ पे आपका 58,000 का amount है 58,000 का date of redemption and conversion अच्छा diventures में 40% convertible है equity shares में वो कहता है कि 31st, 31st March 2022 का date अपका है prepare diventure account, dira account, dira account for two years वो आप बना लेंगे मैं बस entry समझाओंगा आपको और कुछ भी नहीं ठीक ना तो आप का करना यह तो आपका एक साल यहाँ पे खतम हो जाएगा यहाँ पे 31st March 2021 को और दूसरा साल यहाँ पे खतम हो जाएगा उसी का account पूछ रहा है सुनी मेरी बात, सारे diventures redeem हो रहे हैं यहाँ पे यह आपका date of redemption है, redemption plus conversion मैंने आपको बताया हुआ है कि DRR बनाने का जो आपका condition है DRR बनाने का जो provision है मेरे बच्चे वो DRR बनाने का provision सिर्फ और सिर्फ किसकी उपर में है जी जिनका हमें payment करना है cash में अगर कोई diventures आपका convertible है किसी और security में तो उस पे DRR बनाने का या DRR बनाने का कोई भी provision applicable नहीं है फिर से सुनिए, DRR और DRR हम किसकी उपर में बनाएंगे जिनका payment हमें cash में करना है है ना बच्चे, जिनको हमें किसी और security में convert कर देना है उस पे DRR और DRR का provision applicable नहीं होता तो बताए हम क्या करेंगे कि हमें total DRR कितना requirement है 20 lakhs का 40% हटा दो है ना तो आपका 60% 20 lakhs का 60% हो गया 12 lakhs and 12 lakhs का 10% होता 120 तो 120 में 50 यहां पहना हमें 70,000 और यहां पे DRR बनाने का entry करना पड़ेगा 70,000 और बनाने का और हमारे पास इस 12 lakhs का 15% हमें DRR होना चाहिए यानि कि कितना 180,000 का amount आपका 180 में हमारे पास DRR में already पहले से कितना 58 तो बताइए 180 में अगर आपका 58 है और कितना करना पड़ेगा 1 lakhs and 22,000 122 मतलब जो convertible part है इस पे आपको DRR और DRR की requirement नहीं है हमें उन्हीं के against बनाना होता है जिसका payment हमें cash में करना है ठीक न तो यह हमारे पास निकल किया गया अब तो मेरे बचे कुछ है नहीं आप इसके entry कर सकते हैं और आप इसका कर जाएंगे यह कोशन यह जो DRR बनाने का DRR बनाने का या तो entry यहीं पास कर लो या फिर आप entry यहां पे पास कर लो आपकी मर्जी है ठीक है ना क्योंकि हम profit loss से निकालेंगे यहां पे तो बेटर होगा कि यहां पे entry को इंजाम दे दीजी तो DRR का भी यहीं कर देना DRR का भी यहीं कर देना और फिर कोशन को आगे proceed कर लेना बच जागा यह कोशन आपका यह सर्द तो प्लीज आप इस बात को ध्यान देखेंगे हम लोगे उने क्लास में कोशन किया हुआ है रिविजन करा रहा हूँ यह कोशन सॉल्ट अलड़ी आपके पास होगा आप उसका पेज प्लट लेंगे सारी बाते समझ में आ जागी चली मैं आगे बढ़ता हूँ आप कोशन को बनाई ही दू क्या चलो मेरे साथ ही प्रैक्टिस कर लो क्या जाता है हमें बड़ कुछ है नहीं बदमाश हो देखो न डिवेंचर एकाउंट आपको बनाना है फटा फट कीज़े मैं पूरा फ़ॉमेट को तो नहीं करने वाला डिवेंचर आपका फटा फटाउजन टूजन टूटि को कहता है बाई बैल्स बीडी कितने का है हमारे पास जी टूटी लैक्स रुपिज का टूटी लैक्स रुपिज का ठीक न तो आपने क्या क्या 31st March 21 को ये टू बैल्स बीडी रह गया आपका टूटी लैक्स रुपिज का कोछ चेंज हुआ नहीं अगले साल फटपो टूटी वन को बाई बैल्स बीडी यही टूटी लैक्स और आपने का करना है कि 31st March 22 तू जो date of redemption है उस दिन क्या बोलेंगे तू डिवेंचर holder account 20 lakhs खतम होगे आपको यहाँ पे मैं DRR account भी बनाके आपको दिखा दू DRR account आपका DRR में क्या बोलेंगे जी first for 2020 को buy balance BD पहले से कितना बता रहा है 50,000 का amount 50,000 इस साल के end में यानि कि 31st March 21 को हम लोग इसमें क्या करेंगे जी कितना add करेंगे 70 और तो buy profit loss account 70,000 आप add कीजे और फिर मेरे बच्चे 31st March 2022 को redemption के बाद हमने इसको कहां transfer कर दिया होगा जेनल लिजर account में 120,120 खतम DRR account बनाएए फटाफ़र, DRR account बनाएए सब तो आप जानते हो बदमाशों, टू बैल्स बिडी पे कोशन में कितना बता रहा है, 58,000 का amount आपका, आपने और investment किया two bank account, DRR two bank कितने का किया आपने यहां पर सब तो लिखावा आपने, यह कितना आपका है, 122, है ना बच्चे, 122 का amount आपका, तो 122 का, हमने यहां पर investment किया, और फिर हमने क्या कर दिया जी, buy bank account बेच दिया हमने, 180 में और काम खतम हो गया, जो account बोलना हमने यहां पर बना दिया, it's very simple, you know now everything, यहना कुछ भी दिक्कत नहीं है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा topic था, redemption of adventures on conversion, kita' जो होता है, अगर आपका conversion के थू होता है, तो हमने क्या बोला है, जो आपका convertible amount होगा, convertible amount, convertible amount जो होगा, amount payable on redemption, जो भी amount pay करना है, on redemption, उसके उपर आपका होगा, हमने regular class में एक diagram बताया था, before on maturity before maturity का अब कोई logic बनता नहीं है क्योंकि अब वो होता नहीं मिरे बचे on जो भी आपने date decide किया ना पहले से आपका उसी के मताबिक diventures आपके redeem होंगे तो हमेशा जो होगा वो convertible amount क्या होगा amount payable on redemption जितना amount हमने redemption पे pay करने का commitment किया था उतने amount का ही हमें क्या करना होगा हमें नए security issue करने होंगे तो मालो जैसे कि आपके 2 lakhs रुपिज के आपके diventures है रुपिज 2 lakhs के और कहते हैं कि ये redeemable थे at 10% discount मालो 10% discount पर redeem होने थे तो कितना हमें pay करना था इनको 2 lakhs में 10% हटा दो 1 lakh 80,000 का amount pay करना था जो भी नए security issue करेंगे हम 180 का करेंगे अगर premium पर redeem करना था मालो 10% तो 2 lakhs plus 20 2 lakh 20,000 का हम यहाँ पर payment करने की बात करेंगे तो in short हमने ये तो जितने सारे इसके question की उसको practice कर जाएंगे और जो भी amount हमें pay करना है on redemption उतने amount का हमें क्या करना होगा यहाँ पर deventures को redeem करना होगा by conversion तो security देना पड़ेगा अब इनका जो भी payment करना है अगर हमने मालो equity shares issue किया equity shares और issue किया अगर par pay par pay तो अभी सो क्या उसके par value से divide करेंगे अगर issue क्या premium पर तो मालो premium मिला कि आपका 12 रुपेज है तो 12 से divide करेंगे जितना आया उतना हम issue कर देंगे यह सो बाते अब बताने कोई मतलब नहीं बनता you know now very well now come to इसके बाद मेरे बच्चे अगला आपका यहाँ पर अच्छा मैंने यहाँ पर कोशन तो रखा ही हुआ है अभी और एक कोशन है फिफ्ट कोशन इसको भी देख लेते हैं क्या है है ना जिसमें कि हमने करनवर्जन के भी कोशन को कराए हुए बहुत अच्छी बात है आईए जड़ा सूनेंगे मेरे बात देखिए हैं पर महिंदरा लिम्टेड अगेन कहता कि अनलिस्ट अधर कंपनी है यानि कि 10 परसंट 15 परसंट इवला प्रोजन आपका लगेगा गेव नोटिस ओफिस इंटेंशन तो रिडिम इट्स आउटसेंटिंग फोर लैक रुपेज रुपेज है रुपेज फोर लैक डिवेंचर हैट 102 परसंट यानि कि 2 परसंट प्रीमियम पे ओफर दो होल्डर दो फॉलिंग ऑप्शन तो अप्लाई दो रिडंप्शन मनी या तो आप क्या करो जी ऑप्शन दिया 5 परसंट क्यूमलेटिव प्रिफरेंशेस 20 वाला 22.5 के हिसाब से ले लो आप मतलब कि डिवेंचर्स को प्रिफरेंशेस में कनवर्ट करने की बात कर रहे है या फिर हमसे ले लो 5 परसंट नए डिवेंचर्स 96 के हिसाब से यानि की डिसकाउन पे आप हमसे ले लो या फिर चाहो तो आप हमसे कैश ले लो तीन ऑप्षण दी है जिनके पास 171,000 के डिवेंचर्स थे उन्होंने ऑप्षण A को सिलेक किया जिनके पास for 144 के डिवेंचर्स थे उन्होंने ऑप्षण B को और remaining ने क्या-क्या option C यानि के cash को लिया मेरे प्यारे बच्चों आप जानते हैं कि total debentures कितने है 4,001 debentures 100 रुपेज का face value है ना 102 का मतलब हो गया ठीक है 4,000 जो total आपके debentures है 4,000 इसमें से option A को किसे लिया है जी option A को कहता है कि holder of 1,71,000 यानि कि 1710 है ना एक debentures 100 रुपेज यह हमेशा face value भी बताता है तो 1710 जो है वो option A को select कर रहे है option B जो बोलते हैं कि हमें debentures चाहिए वो कितने है 1,44,000 यानि कि 1440 debentures आपका और जो बाकी होगे वो option C तो बाकी कितना होगे जल्दी बताएए 4000 में से अगर मैं 1710 को हटा देता हूँ 1440 को हटा देता हूँ तो मिरे बचे यह 850 आ गया 850 इनहीं का payment सिर्फ cash में किया जा रहा है तो जिनका payment cash में होगा उनीक अगेंस DRR और DRI को हमें बनाना होगा मिरे बचे यह देखे minimum DRR required 850 debentures पे उसका face value कितना 100 और उसका 10% यानि कि आपका 85,000 और minimum DRR हमें कितना बनाना होगा again यह 850 into 100 यानि कि 85,000 का 15% आपका तेन ना करके यहां 15 है तो कितना 2750 का amount आये हम शुरू करते हैं इसी के मताबिक आपका यहां पे entry pass करना चेक करेंगे मरे साथ पहले तो हमने किया कि सारे debentures को redeem करना ना तो debenture को हटाया 4 lakhs debenture को आपका premium pay करना है हमने कितना 2% 102 का मतलब कि 100% आपका debenture plus 2% premium तो वो हमने 8,002 debenture holder रखाऊ इसके बाद मैंने बच्चे अब हम लोगों ने क्या क्या कि जो preferences demand कर रहे हम उनको preferences दे दिए अब ध्यान दो यह कितने थे 1710 तो हमें इनको कितना pay करना 1710 into 102 यह जो 4 lakh 8,000 है यह कितना जी 4,000 debentures into आपका 102 इस rate से pay करना है तो इसमें से 1710 into 102 यह हमने क्या क्या debenture holder को debit किया और इनको हमने क्या दिया preference shares है ना हमने preference shares दिया है 20 वाले 22.5 की हिसाब से तो पर बच्चे इतना payment करने के लिए हमें कितने preference shares issue करने है तो हम लोग ने क्या क्या 174,420 को हमने यहाँ पे 22.50 से हमने divide किया अब generally क्या होता ना कि जब हम redemption of preference shares को पढ़के आते तो यहाँ बोलती है यार face value से divide नहीं किया जागा अरे बदमाश वहाँ पे section 55 का compliance था है यहाँ पे हमें payment करना है तो इतना अगर payment करना है और एक हमारे preference shares की value इतने रुपे लगाए गई है हम क्या करेंगे उसी से divide करेंगे बताए कितना निकल क्या गया 174,420 sorry 174,420 divided by 22.5 यह आगे मैंने बचे 7752 इतने हमें क्या करना होगा preference shares उनको देने पड़ेंगे तो हमने वही काम किया यह जो amount है आपका यह 7752 में लिक्त भी दिया यह देखो आपका यह आगया 7752 multiplied by 20 face value capital के आगे में and 7752 into 2.50 यह आपका क्या हुआ premium के आगे में तो हमने preference shares दे दिया जिन्नोंने option B को select किया यानि कि हमसे diventure मांगा है वह diventure मांग रहा है 5% 96% पर मतलब 4% discount पर तो यह तो हमने क्या क्या यह कितने थे जी 1440 तो हम लोगों ने क्या क्या मतलब बच्चे यहाँ पे 1440 1440 को हमें payment करना है तो हमने यहाँ पे 1440 into 102 जिस rate से हमें redemption मतलब इसमें सी amount निकल ला है डिविड किया और 2-5% diventure and diventure issue किया गया discount पर तो discount निशू premium पिशू होगा तो premium credit में discount तो यह यह कितना निकल के आ जागा अगेन वही काम जितना हमें payment करना है उसको divide किया 96 के हिसाब से हमने बताया हुआ है कि जब भी diventures यानि कि interest bearing security आपको ना बताया कि एक कितने का है तो hundred का मानते है ना बताया तो बताया तो वही लेंगे और जो dividend bearing security होता है equity preference साब का ना बताया तो हम 10 का लेते हैं बताया तो वही जैसे आपे 20 का बता दिया था प्रफेंशन से तो 20 मान लेंगे अब इसके बाद मेरे बच्चे जो option C के पास आगए option C के पास उनके लिए हमने पहले D.R.R. बनाया हमने D.R.R. बनाया क्योंकि ये legal compliance साब का है फिर हमने उनको payment किया और payment करते हैं D.R.R. को डिजर में और फिर हमने investment को बेज दिया ये entry हमारी complete हो गए इसा पढ़ा है ना हमने ये sir तो हम लोगों ने क्या-क्या conversion में का revision कर लिया मेरे बच्चे हमने सारा D.R.R. ड.R.I. आपका 18.1 rule 18.7 rule आपके सब कुछ हमने पढ़ लिया है आप जल्दी से आउना अब इसके बाद एक आपका redemption था open market operation क्या हमने सिखा था open market operation में हमने सिखा open market operation में कि market में जाके जो needy लोग है हम उनसे negotiate करते है जो deventure holder हमारे कभी deventures purchase किये थे उनको बेचना है तो हम उनसे negotiate करते है और जितना फायदा में हम उससे खरीद सकते हैं उसको खरीद लेते हैं है ने बचे उनहीं बातों को एक बार revision कराने के लिए concept building revision question आपका balance sheet हमने एक्स का लिया पूराने format में क्योंकि concept समझाना था share capital है 20% deventure है profit loss account है bank आपका यह एक्स रिम्टे purchased its own 20% deventures 5 lakhs का 4.5,420 from the open market and deventures were cancelled immediately immediately हमने cancel कर दिया बोलता कि बताओ entries क्या करेंगे बचे आप देखो यहां पे जब हमें यहां पे cancel करना होगा हाँ जी कहा गया वो question यहां पे यहां पे जब हमें इस question को करना होगा तो हमने क्या आपको बताया था याद कीजिए कि यहां पे जैसे कि 20% दिवेंचर दो थे एक्स लिम्टेड ने परचेज किया और अपने 20% दिवेंचर को उन्होंने क्या किया यहां पर परचेज किया 5 लेक्स रुपिज़ पे 5 लेक्स का 420 में तो पर बच्चे हम लोग क्या करते थे ओपन मार्केट में डिवेंचर 5 लेक्स से कैंसील हो गया बोलो हां और हमने बैंक से कितना पे किया 420 का माउंट और हमें प्रॉफिट कितने का हो गया 80,000 का यह प्रॉफिट ओन कैंसलेशन आपका निकल के आगया यही तो हमने सिखा था आपका प्रॉफिट ओन कैंसलेशन आपका निकल का है मैंने आपको बताया था कि यही एंट्री एक्जाम में करना है बट यह एच्छली दो एंट्री का कॉम्बिनेशन है मैंने समझाते हुँ बताया था कि देखो जी जब हम ओपन मार्केट में 420 में कुछ समान परचेज करते हैं तो एक्चली उस टाइम पे एंट्री होता है इन्वेस्मेंट इन ओन डिवेंचर टू बैंक एकाउंट पहली एंट्री और दूसरा अब फिर हम क्या करते हैं कि इस डिवेंचर को अपने डिवेंचर को जो 5 लैक्स के थे उससे हम 420 की इन्वेस्मेंट को कैंसल कर देते हैं तो डिवेंचर 5 लैक का चला गया इन्वेस्मेंट 420 का चला गया और 80,000 का फायदा हो गया लेकिन जब भी डिवेंचर को हमने अभी परचेज किया और हमने cancel कर दिया, तो फिर बचे ये दो entry ना करके हम एक entry दिखाते हैं, इसका club entry, club entry का मतलब क्या हो गया, कि investment आपका debit और credit cancel हो गया, ये cancel हो गया, तो ultimately क्या रहे गया, आपका 20% diventure account debited, two bank account and two आपका profit on cancellation, ये entry आपके निकल के आती है, कोई doubt इसके अंदर में नहीं से, तो फिर हमने, और हाँ, वो जो DRR, DRI का जो provision होगा, वो तो आपको करना ही करना है, company के rule के मताबिक, जिस तरी की साब करते हैं, एक आपका आए, अगला question, revision question number two, ये हमने क्या देखा, कि first April 2021 को COC bank, अब ये bank है, आपको पताए कि अगर bank होगा, तो bank में मेरे बच्चे, DRR, DRI हम provision क्या था, आप शायद भूल गए, ये देखिया आप, जितने भी bank होते हैं, उनके उपर में, DRR, DRI के उपर में, आपको क्या provision बताए गया था, banking company जितने सारे होंगे, न तो कोई DRR होगा, नहीं कोई DRI होगा, तो हम नहीं maintain करेंगे, हमेशा एक्जाम बताएगा, आपको चिंता नहीं करना है, आपको वह स्टेबल याद अखना है, और उसी की साब से आपको provision बनाना है, open market operation पर भी बनेगा, एक और जिस तरह की company होएंगे, अब यहाँ पर हमने क्या क्या कि आपको यहाँ पर दिया है जी, यह देखिया आप यहाँ पर, कि 1st April 2021 को, C.O.C. Bank had 50,000 उसी का, सैब इनकशनली आपको हमने क्या होगा, मेरे प्यारे बच्छों, याद किजए हम लोगोंने, मैंने आपको बताया हुआ है, कि जब भी आपको कोशन कई सारे डेट का आएगा फर्सली प्रिपेर रोड डाइग्राम जो आपको मैंने क्लास में बताया था यह रहा वो डाइग्राम इस डाइग्राम पे आपको कहता है 1st April 2021 इस डेट पे कमपनी के पास कहता है कि 50,000 12% डिवेंचर से यहां पे 50,000 कहता है कि 12% डिवेंचर से इस डेट पे आपका ठीक ना और वो 100 इश आपका तो 50,000 इन 200 यानि कि 50,000 रुपिश टोटल हो गया रुपिश 50,000 यह हमारे पास यहां पे पड़े वे हैं ठीक ना कमपनी ने क्या क्या कि यहां आपका दो दिन पे 1st August यहां and 31st December यहां कहीं यह रहा आपका 1st August और यहां रहा आपका 31st December इन दो दिन पे क्या क्या अपने डिवेंचर से मारकेट से परचेज की हैं 6,000 यह हमेशा face value होता है यहां कि 6,000 यहां पे उन्होंने 6,000 दिवेंचर से को परचेज कर लिया at the rate of किस rate से जी 94 और कहता है कि X interest X का मतलब क्या होता excluding interest बताया ना मैंने अभी दुवारा बता दूँगा कि मतलब कि जिन से हमने परचेज किया उन से 94 रुपीज हमने पे किया excluding interest मतलब कि यह पे करूँगा प्लस interest पे करूँगा और यहां पे हमने क्या किया जी 4000 4000 जो डिवेंचर से यहां पे परचेज किये हैं वो कहता है कि at the rate of रुपीज आपका 95 होगा 95 और यह कहता है कि आपका यहां पे कम interest होगा कम interest अब ध्यान दो कोशन में कहता है कि interest का जो date है वो 31st March and 30th September यानि कि मेरे बचे एक तो आपका यह 30th September यह कहता है कि interest date है यानि कि company ने इस दिन पर interest में करना है and 31st March आपका 31st March भी कहता है कि company का interest date है interest date आपका ठीक न तो एक्जाम में पहले क्या करना है आपको diagram पर ready कर लेना है diagram बिना ready किये हुए अगर आगे बढ़ते हैं तो फिर आपको दिक्कत आएगी मेरे बचे अब मुझे किसी भी चीज़ की requirement नहीं है मैं easily आप अपना यहां पर आ सकता हूँ यह लेजे मैंने आपको solution बताना शुरू किया पहला आपका working है 1st August का इस दिन का तो जब भी X interest quotation होगा तो हमने क्या बोला था हमने आपको बताया था X interest का मतलब होता है कि company क्या करेगी company जब अपने diventures को market से purchase करेगी तो मालो company ने आप से purchase किया तो यह तो आपको 6,000 के हिसाब से 6,000 के हिसाब से 94 रुपीज का amount आपको पे करेगी और इसके साथ-साथ वो आपको interest भी अलग से पे करेगी sir interest क्यों पे करेगी क्योंकि मिरे बचे company का इस दिन तक diventures आपके पास था इतने समय तक का company का diventures आपके पास था तो no doubt कि last time जो company ने interest दिया होगा ना 31st मार्च को उस समय से लेकर यहां तक का यानि कि April में June जुलाई अगस्नी एक अगस्नी चार मेने इन 4 months का आप से जब company diventures पर change करेगी तो एक दो diventures के बदले में आपको पैसा पे करेगी और प्लस इस 4 months का interest पे करेगी है ना तो वही चीज मैंने यहां पे आपको बताया है याद किजिए हमने कितने प्यारे प्यारे question class में किये वे हैं एक तो amount paid for diventures diventures के लिए हमने कितना पे किया 60,000 into 94 इसके साथ interest on diventures 6,000,000 पे 12% and 4 months का जो भी दिखाया 4 months एपरिल से लेकर आपका जुलाई तक का एपरिल में जुन जुलाई जुलाई जा अगस नहीं क्योंकि एक अगस के तो प्रचेज ही कर लिया तो total amount जो pay किया गया including interest कितना हो 588 अब company जब यहां पे आप से diventures purchase करेगी और आएगी उन diventures को लेकर तो क्या entry पास करेगी यह entry उसका बनेगा यह entry बनेगा क्या मने बचे पहला entry यहां पे आपने क्या क्या पहला entry क्या क्या investment in on diventure अच्छा मैंने शायद यहाँ पर गलती से बोल दिया था कि आप एक ही entry करना यहाँ पर एक ही entry सायद बोला था उब एक entry करो चाहिए दो entry करो मैं prefer क्रता हूँ दो entry करना यहाँ दो entry तो आप भी दो entry करले नगदिकत नहीं अच्छा मैंने क्लास में गोई समझाया आपको ध्यान सड़ गया था अब हम लोग क्या करेंगे जी पहली एंट्री हमने बताया इन्वेस्मेंट किया इन्वेस्मेंट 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 पोटल पेमेंट कर दिया हमने 588 अगली एंट्री में क्योंकि हमने इमेड़ेटल इसको कैंसिल कर दिया है तो अब हम क्या करेंगे अपने भुक से 6 लैक्स के डिवेंचर की लियाबिटी को हटा देंगे यह जो इन्वेस्मेंट इन ओन डिवेंचर था 464 उसको भी हम हटा दे दखा रहा हूं और मैंने आपको थोड़ा भी मौका नहीं छोड़ा कि आप कुछ भूलेंगे यह देखिए मैंने बता भी दिया note 1 x interest quotation का मतलब क्या होता है quoted price में interest नहीं मिला हुआ मतलब वो interest अलग से निकाला जाएगा and investment जो होगा बच्छे इन ओन डिवेंचर investment यह हमेश इसका entry हमेशा अलग से दिखा तो हमारा expense है expense group में जाएगा इसके बाद मरे बच्छे आभी यहां पर company ने क्या क्या होगा interest पे क्या होगा interest पे करने की entry आप अलड़ी जानते मैं आपको नहीं बताऊंगा company ने क्या क्या होगा जी कि 50 lakhs में से जो 6 lakhs के debenture cancel हो गया है तो कि इतना बजगे आपका 44 lakhs 44 lakhs पे यहां पे company ने interest पे क्या होगा और entry हो जाता है interest on debenture account debited to आपका debenture holder है या फिर सिरे कर दो to bank account हम लोग क्या करेंगे 50 lakhs उसकी requirement है नहीं अगर होता तो ठीक है 50 lakhs में 6 lakhs को अपने हटा दिया क्योंकि 6 lakhs पे सिर 4 मिने का interest पे करना था और बाकी पर मेरे बच्चे जो भी rate of interest होगा हम क्या करेंगे उस पे पूरे six months का company interest पे करेंगी बाकी लोगों को इस period का आपका तो जो भी बनेगा हम उसकी entry यहां पे कर लेंगे अगर पुछता तो बढ़ क्योंकि entry से बोला purchase और cancellation का किजे इसलिए वो entry मैं नहीं कर रहा है account पे करेंगी और इस three months का interest पे करेंगी और जब भी quotation कह दे कम interest है इसका मतलब क्या कि जो price 95 rupees का बता रहा है उसमें interest भी मिला हुआ है तो मेरे बच्चों अगर ऐसा हो दा तो हम क्या करते हैं अगेर हमें क्या करना होगा इस price को department divide करना होगा कितना पैसा diventure का है कितना पैसा interest का क्योंकि जो पैसा diventure के लिए पे किया है हम उसी से investment की recording करते हैं तो इसलिए हम लोगों ने क्या क्या यहां पे आपका देखे जड़ा यहां पे देखे हम लोग आ गए यहां पर working notes number two के पास आपका number two के पास interest on diventure अच्छा ये तो वो 30 लो एंट्री दिखा भी दिया म मैंने ऐसे नहीं था अब थार्टी सिप्टेंबर को देखो एंट्री जो इंट्रेस था नो वो दिखा भी दिया हमने अब आई 31 दिसम्बर को total amount paid including interest कितना कम interest था ना इसलिए including interest है आपका 380 हमने इसमें से interest on diventure जो 3 months का उसको निकालके निकाला कि amount paid for diventure कितना है क्योंकि म to bank account और फिर क्योंकि diventure cancel हो गया है तो diventure को डेविट किया investment को हटा दिया और जो फायदा हुआ profit on cancellation आपका अगेन हमने क्या किया आप 31st March को interest बे करना तो पर बचिए 44 lakhs में से यहां जो 44 बच्चा था उससे 4 lakhs और इडिम हो गया तो यहां पर कितना बच गया 40 lakhs उस 40 lakhs पे आप क्या करेंगे interest पे करने के entry कर देंगे तो वही 40 lakhs पे मैंने क्या क्या प्र इंटरेस निकाल के 6 months का उसकी entry दिखा दी और जितना भी interest हमने पे किया जितना इंटरेस पे किया देख लो आप जितने भी interest हमने पे किया है वो सब इकठा करके आप साल के end में profit loss में transfer कर रजआ अगर पूरे साल की entry पूछता है तो हमने एक interest पे किया यहांपर 24,000 सारे interest दिख करू ना जो हमने interest पे किया 24,000. और हमने interest कितना पे किया है जी एक तो 24 हो गया यहां देखिया यहां भी हमने 264 तूत सिक्ष्ट पे किया फिर और आगे देखिए आप यहां पर यहां कितना interest पे किया 12,000 एड कीजिए और फिर हमने यहां पे interest कितना पे किया interest 2,40,000 तो यह total interest आगे है मैंने बच्चे 5,40,000 आपने क्या करना है कि इस entry को 5,40,000 से आपने कर देना है 5,40 5,40,000 और हमारा entry complete हो गया और वो जो profit on cancellation था न profit on cancellation को साल के end में हम profit loss में transfer करते हैं अगर company index को follow करती है तो बताया मैंने आपको और अगर वो आपका notified AS को follow करती है तो capitaliser में आपका transfer कर देंगे अगर वो एक साल के entry पूरा पुछता है तो end में आप profit on cancellation to profit loss अबली क्या करना capitaliser करके दिखा देना है ना वो समझ जाएगा कि index वाल है ये और जो आपका notified AS वाल है ऐसे institute पता नहीं क्यों इसकी entry वो नहीं करता है बोलता है क्यों बलचा confused होएगा कहां transfer करूं कहां नहीं करूं तो आप ये entry ऐसे दिख अगर डिवेंजर्स और इंस्टॉल्मेंट और थ्रू ओपन मार्केट ट्रांसवर डियारा टू जनलिजर्व एंड एसलाई डियारा प्रोपोर्शनेटली जितने के डिवेंजर्स रिडिम हुए उसी के प्रोपोर्शनम ट्रांसवर करेंगे ये भी मैं आपको बता चुका हूँ ठीक है न और ये हमारा चेप्टर आपका खतम हो गया एवरिटिंग इज ओवर नाव आपका है ना एक चीज़ और वो अकाउंटिंग फॉर इंट्रेस्ट ओन डिवेंचर वाला मतलब कि अगर मालों कि कमपनी ने ओपन मार्केट ओपरेशन से इंवेस्टम पर चेज किया लेकिन उसी टाइम पर मरबचे उसको फार के नहीं फेका तो याद किजिए अगर फार के नहीं फेका तो हमारी एक एंट्री और यहां पर बन जाती थी हम लोग क्या करते थे जी कि इंट्रेस्ट ओन ओन डिवेंचर जो कमपनी को मिलेगा इंट्रेस्ट ओन ओन डिवेंचर है ना मतलब मैं इसी में दिखा दू क्या आयसे आपके पास जो नोट्स आपने मनाया होगा उसे प्रॉपर रिवेजिन कर लेंगे आप मैं आपको यहां पर दिखा दू कि अगर यह जो 6,000 डिवेंचर्स थे थोड़ा क्लीन कर लो याद किजे मैं आपको बता दू कि अगर मालो यह जो 6,000 डिवेंचर्स थे मेरे बच्चे यहां पर हमने परशेज किया बट कैंसिल नहीं किया तो फिर हमने क्या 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 परशेज करने के इंट्री क्या क्या था यहां पर जी इन्वेस्मेंट इन ओन डिवेंचर interest on debenture to bank account क्या था न बचे investment in on debenture जितना हमने pay किया 6,294 हो गया interest 4 months का जो होगा वो यहाँ चला जागा in two bank account यह किया था अब हम यहाँ पे अगर वो debenture जो हमने purchase किया है बट अभी cancel नहीं किया है तो हम cancel वाली entry दूसरी entry यहाँ पास नहीं करते थे उस case में यहाँ पे जब आप interest निकालोगे तो आप क्या करोगे interest on debenture account debited to bank account हो जाएगा जो हमें बाहर वालों को pay करना है और जो हमारे पास रह जाएगा वो interest on investment in on debenture आप अपना register उपन करके देख ले न यह सारे चीज़े आपने already किया हुगा फिर हम क्या करेंगे क्योंकि यह cancel नहीं हुए तो पूरे 50 lakhs पे interest निकाला जाएगा 50 lakhs पे interest निकाला जाएगा उस 50 lakhs को दो पार्ट में डिवाइड करके जो debentures public के पास है उस पे अलग और जो हमारे पास है और डिवेंचर उस पे अलग जो हमारे पास है वो 6 lakhs का है और public के पास कितना रहा होगा जी 44 lakhs का तो 44 lakhs पे याद कीजिए 12% और कितना 6 months का क्योंकि जो public के पास है बच्छी वो तो पूरे 6 months का आप से interest लेंगे और जो हमारे पास है उसका 12% और कितने महिने का तो company के पास हो कितने महिने रहा दो महिने 4 months का interest तो आलेड़ी हम यहाँ दिखा चुके है ना बच्छे तो हम 2 months का और interest वो हमारे पास रह जाएगा यानि कि 2 by 12 आपका है न 2 months का 2 by 12 तो यह कितना हो जाएगा 44 lakhs into 12% और आपका 6 months का यह आगया 264 जो पहले आया था और यह हमारे पास कितना हो जाएगा 6 lakhs रुपिज का 12% और 2 by 12 यानि कि यह आज़ जाएगा आपका 12,000 तो उस किस में आप क्या करोगे 2 bank जो बाहर वाले को तो 264 पे करेंगे 12,000 हमारे पास से रह जाएगा और दोनों मिला कि 2 lakhs 76,000 यहां दिखाए जाएगा यह तब होगा अगर हमने डिवेंचर्स को परचेज किया बट उस दिन कैंसिल नहीं किया हम एंट तक अप लेके जाएंगे इंटरेस डेट तक तो उसकी भी एंटरी निकाले जाती है यह भी आपने बहुत प्यारे तरीके से कोशन से इसके किये है आई थिंग कमसगा आट दर्स कोशन हम लोगों ने किया हुआ है हाँ जी बच्चो तो नया प्रोविजन जो की हमारा इंस्टिटूट अपने स्टडी मिट्रेल में अपडेट नहीं किया है उनको कम्पलिटली इंकॉर्परेट करते वे हम लोगों ने क्या क्या पूरे थियूरी को स्टडी किया हमने ओपन मार्केट ओपरेशन जो पहले हमने बहुत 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 तरीके से पढ़ा हुआ है उसको भी हमने यहाँ पर रिवाइज किया कनवर्जन मेथट को रिवाइज किया और हाँ हमने आपको बताया कि कनवर्जन मेथट के अंदर में अब जो आपका ओन डेट और बिफॉर डेट ऑफ पेजुर्टी का कॉनसिप्ट नहीं हो सकता ठीक ना तो क्योंकि अब वो चीज़े आपका फिजिबल नहीं होती नए लोग के मताबिक तो यह सारी बाते हमने रिवाइज कर ली अब जो मैंने ड्रेस चेंज किया अगेन और जो इस ड्रेस में ब्लू टीशट में जो आपको दिख रहा हूं मैं अब जो बाते करूंगा वो बाते जो हमारे इंस्टिट्यूट के स्टडी मिट्रियल में अलग से है और वो हमें पढ़ना ही पढ़ना है और हमने क्लास में पढ़ा भी है जो मेरे पेड़ स्ट्रेंट से हमने क्लास में सब कुछ आपको पढ़ाया है मुझे ऐसे मत देखो हमने सब कुछ पढ़ाया है लेकिन मेरे बचे मैंने दो तरीके का ड्रेस इसलिए लिया क्योंकि पुराना जो ड्रेस था अभी जो पहला वाला ड्रेस उसमें हमने क्या क्या सारी बाते सीखी नियू जो आपका एक्ट है उसके मताबिक जो ही जो हमें एक्जाम में अपलाय करना है कोशन आ जाएगा तो अब हम कुछ और बाते करने वाले हैं जो हमारे इंस्टिटूट के स्टडी में डिफरेंट मेथेड्स हैं जिनके बार में हमें जानना है और हमें पता होना चाहिए तो सुने अब ध्यान से मेरी बात आपका एक तो रिडंप्शन आप डिवेंचर बाई कन्वर्जन से मैं आपको बता दू कि अगर मालो एक्जाम में है ना एक्जाम में मालो आपका कहता कि इन एक्जाम इन एक्जाम अगर कोशन कह दे कि if if डिवेंचर्स डिवेंचर्स आर इशूड आर इशूड आर इशूड ऐट दिसकाउंट आर इशूड आज दिसकाउंट and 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 before अगर कह देता हो खुद मैं बच्छे before date of redemption before date of redemption अगर कोशन खुद कहता है कि and before date of redemption Company decided to convert debentures into equity shares, preference shares, चाहे कोई और debenture कह दे, फरक नहीं पड़ता और कहता कि the convertible amount, the convertible amount, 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 will be, will be dash, कितना होगा, है ना, अगर मालो ऐसा चीज आ जाए, कि debentures issue किया गया है, कहता है कि यहां discount पे, क्योंकि dispute समारा discount पे था, क्योंकि हम लोगों ने यह भी सीखा है मिरे बचे, institute के study material के मताबिक, कि अगर conversion before date of maturity हो जाता है, और issue अगर discount पे हुआ है, तो convertible amount क्या होगा, net proceeds received, net proceeds, proceeds received, जितना हमने receive किया था, at the time of issue, at the time of issue आपका, at the time of issue, है ना, तो या देखना, उस case मिरे बचे, अगर यह MCQ में बन जा है, fill in the blanks बन जा है, कुछ भी, और वो question खुद कहता है कि, आपका conversion जो हो रहा, before date of maturity आपका हो before date of maturity, तो इस बात को मान लेना कि institute ने पुराने provision के मताबिक आपसे question पुछा है, पुराने provision के मताबिक, और फिर आपको यहां पे net proceeds receive, at the time of issue, जो हम लोगों ने regular class पे पढ़ा भी है, मैंने आपको समझाया है भी है, वही टिकमा करके आपको आना है, repeat कर रहा हूँ, exam में ऐ इसमें आप तिकमा करके आजाएंगे, तो मैं एक बार आपको दिखा दो, हम लोगों ने, क्योंकि मुझे आप चलना है, कुछ और बाते करने के लिए हमने क्या-क्या देख लिया, तो मेरे बच्चे, हमने यहां पे देखा simply, कि यह तो चीज हमने पढ़ी लिया, यहां पे जो आपका, यह यह आपको ज्यादा important है, हमने देखा, methods of redemption हमने देख लिया, rollover का मतलब समझ लिया, sources हमने दिखा दिया, हमारे इंस्टूट ने तीन दिये हैं, 18-1 rule, यह share capital and dividend rule 2014 है बच्चे, यह 2014 यह exactly अभी apply हो रहा है, इसमें कोछ change नहीं हुआ है, ठीक ना, उसके है, क्या क्या कि 2014 ही पढ़ा रहा है, वो बदमाशी कर रहे हैं, जबकि 19 आ चुका है, तो 19 के मताबिक मैंने आपको सारी बाते सिखा दी, यहाँ पे एक ही बात ध्यान अकना है, कि DRR कोन बनाएगा, सिर्फ other unlisted company, other unlisted company 10% of value of outstanding diventure क्या करता है, यहाँ पे आपको बनाता है DRR इसकी इसवाए कोई भी company का question आ जाए, DRR की कोई requirement नहीं है, listed कोई भी बोल दे, no DRR है, यह अगर other unlisted company कहेगा, तो DRR बनेगा, अदर बज़ किसी के साथ नहीं बनेगा, DRR जो बनेगा मेरे बच्चे, वो क्या होगा जी, हम देखेंगे यहाँ पे कहता है कि आपका other, यहाँ इस इसवाई AIFI है, या फिर banking company, वहाँ तो कुछ नहीं है, वो old वाले में भी नहीं था, लेकिन आप देखेंगे यहाँ पे कि जो बाकी है, उन सब को यहाँ पे 15% का, जो listed है, जो listed है, उनका 15%, आपका other unlisted का 15%, बाकी जो unlisted यह दोन है, वो आपका, जहाँ cross मतलब के निल है यह बात हमें ध्यान रखने होगी, यह सारी बाते मैंने आपको समझा दिया है, इन सारे questions को मेरे बचे, इन सारे जो revision questions है, इनको आपने क्या करना है, practice कर लेना है, believe करो, आप मानो इस बात को, कि इसको हाँद से practice कर लेना है, क्योंकि जो नया जो आपका DRR और DRI का जो provision है, हम लोगों ने enough questions पर किये वे, है ना, मैंने सब कुछ आपको बताया हुआ है, now, come to the, यहाँ, यहाँ, redemption of dementia मैंने आपको बता दिया, exception group में यह बाकी हम जानती है, यह question भी हम लोगे class कहीं है, जो हमने किया, open market बताई चुका हूँ, इस से जुड़ावा DRR, DRR, सब कुछ हमन समझाएं दिया, nothing more, और अब मेरे बच्चे हम आजाते हैं यहाँ पर अपना sinking fund method, actually, real life में अब sinking fund method का कोई application रहा नहीं, लेकिन क्योंकि institute के study material में है, इसलिए मेरे बच्चे हमने अपने regular class में भी इसको पढ़ाया है, और हम यहाँ उसका revision भी करेंगे, ठीक ना, तो दोनों चीज यहाँ पर समझ माना चाहिए, आएए, सुने मेरे साथ, sinking fund method क्या था, मैं आपको याद दिलाओ, sinking fund method में मैंने आपको क्या बताया था, फटाफट हम revision कर रहे हैं, sinking fund method में मेरे बच्चे है, जो हमारे पास क्या होता है, कि मानलो यह आपका zero, यानि कि आज का दिन है, ज this is date of redemption, फटाफट हम revision कर रहे हैं, this is date of redemption, यहाँ पर हमने क्या क्या, दिवेंचर्स को redeem किया, तो पर बच्चे होता क्या है, कि इस दिन पे हम issue की entry पास करते हैं, issue की entry, sinking fund method में मैंने आपको बताया था, कि company अगर अपने आपको safe करना चाहती है, जितने पैसे दिवेंचर्स क निकाल रहे है, मतलब कि जो profit से appropriation हो रहा है, उसके नाम के पैसे को हम invest भी कर रहे हैं, और जब डिवेंचर्स को redeem करने का date आता है, investment को बेज कर cash हमारे पास आ जाता है, डिवेंचर्स redeem हो जाते हैं, DRR की को requirement होती नहीं, तो फिर हम उसको क्या करते हैं, जिनले जिन में transfer कर देते हैं, तो याद किजिए हमने इसके लिए क्या क्या था, issue के entry यहाँ पे होगी, साल के end में आप क्या करेंगे, profit and loss appropriation account, generally मैं कभी-कभी sinking fund में transfer करते हैं, तो पैसा कहा जाएगा, sinking fund में, ठीक ना, उसके बाद क्या करते हैं, क्योंकि आपका institute आज भी profit and loss appropriation account ही लिखता ह है, तो हम उसी को follow करेंगे, हमने क्या किया, यह profit and loss appropriation account से पैसा कहा जाएगा, sinking fund में, ठीक ना, उसके बाद क्या करते हैं, कि sinking fund का पैसा जो हमारे पास cash में पढ़ा हुआ है, उस cash को, यानि कि bank के पैसे को हम क्या करते हैं, invest कर देते हैं, हम invest कर देते हैं, यानि कि sinking fund investment हो जा profit loss appropriation account से निकालते हैं, वो भी कहा जाता है, sinking fund में, और फिर यह जितना पैसा sinking fund में आपका आया, यह सारा पैसा जो cash करूप में, हम उसको क्या करते हैं, invest कर देते हैं, और नाम क्या देते हैं, sinking fund investment account, अगर कोई बच्चा, मुझ से नहीं पढ़ा हुआ, और अगर आपने यह of provisions नहीं सीखें मेरे बच्चे, तो मेरा YouTube पे sinking fund method को proper तरीके समझाने का एक lecture मने रखा हुआ है, उसको देख लेंगे, बहुत बेहतर तरीके से concept clear हो जागा, उसके बाद आप यहाँ चाहें तो revise कर लें, हमने यहाँ पर investment कर दिया, अब जो date of redemption होगा, बच्चे, वहाँ पर क कमाएंगे, उस interest को कहां transfer करते हैं, sinking fund में, फिर हम लोग क्या करते हैं, जी कि profit loss appropriation account से पैसा निकालते हैं, यह भी पैसा कहा जाता, sinking fund में, और फिर यह जो पैसा है, अब हम invest नहीं करते हैं, क्योंकि now this is date of redemption, हम लोग क्या करते हैं, कि मेरे बच्चे, जो पहले से हमारे पास investment है, उस investment को हम यहाँ पे sold कर देते हैं, बेश देते हैं, और उस पैसे से हम diventures को क्या करते हैं, redeem कर देते हैं, diventures redeem हो जाते हैं, diventures को redeem हो जाने के बाद, हमारे पास जो आपका DRR में पैसा है, वो क्या करते हैं, जी अब उसके requirement नहीं है, at the end, जो भी balancing figure होता है, हम उसको general जर्में transfer कर देते हैं, यह सारी बाते मैंने आपको पढ़ाई विये, कितने सारे questions मैंने class में आपको कराए हैं, पर बचे, again, इसी का proper revision कराने के लिए, मैंने सोचा कि यहाँ पे आऊं, और एक बाह बताऊं, एक्जाम में हो सकता है कि आपके पास theory आ जाए, write a short notes on sinking fund method, तो इन ही बातों को आपको यहाँ पर बताना है, आपको कहना है, under this method, amount is invested in first class security with secured and fixed return, accumulation of interest becomes compounded resulting to produce the amount required to redeem the debentures on due date, this method providing for funds is also called debentures redemption fund, याद कीजे, हमने कहा था, sinking fund का दुसा नाम debentures redemption fund होता है, तो meaning same आपका, ठीक ना, entries क्या होगा जी, entries आप इसको देख लेंगे, इन ही entries को proper तरीके से समझाने के जो बताया है मैंने, मैंने क्या क्या बचे, एक question रखा हो यहाँ पे, जो हम लोगों ने class में किया हुआ है, और उसी को यहाँ पे division के रुप में, ताकि सारी बाते clear हो जाए, सुनो ना, ध्यान स यह क्या बोलता आपका, प्रकाश Enterprises Limited issued 10 lakhs रुपेश, 10% diventures on 1st November 2021, 10 lakh रुपे के diventures आपने इशू की हैं, these were to be redeemed on 31st December 2023, कितने साल के बाद, आपका यहाँ पे 3 years के बाद, है ना, 1st November इसे, 21 इसे, 21 का एं, 22 का एं, 23 का एं, 3 साल के बाद, For this purpose, company established a sinking fund, investments were expected to earn 5% interest per annum, जो sinking fund का पैसा जहां हम invest करेंगे, तो मुझे 5% per annum का आपका यहाँ पर उस पर interest कमाएंगे, Sinking fund table shows that, याद किजे हमने इस पर दो case बताया था, पहले इसको समझ दो, उसके बाद, दूसरा case, करते हैं, interest कमाते हैं, उसको भी invest करते हैं, तो वो तीन साल में कितना आपका एक रुपे बन जाएगा, तो पर बच्छे, 3 years के बाद, हमें total पैसा कितना चाहिए, How much money we need after 3 years, तो हमें debentures जो redeem करना है न, वो 10 lakhs के add power पे, जितना भी पैसा चाहिए, हम लोग क्या करते हैं, उस 10 lakhs रुपेज को, यह जो आपका table दिया हुआ है, 0.317208 से हम multiply करते हैं, और वो हमारा हर एक साल का installment आ जाता है, जो हर एक साल हमें profit low से निकालना होता है, तो 10 lakhs into 0.317208, यह आगया, 3 lakhs 17208 रुपेज का मौट, हैना यह पैसा क्या होगा जी, यह annual installment है, जो हम profit loss appropriation account से निकालके हम आपका sinking fund में transfer करते हैं, वो कहता आगे सुनना, on that date, the investments were sold, sorry, आगे यहाँ था, on 31st December 2023, जो date of आपका redemption है, बैंक में कहता है कि 4 lakh 20,000 है, before receipt of interest on sinking fund, on that date कहता है कि investments were sold for आपका 6.56, interest is payable annually, calculate the interest to the nearest of rupee, investments are made in multiple of rupees 100, मतलब कि जो यह पैसा हम invest करेंगे, वो 100 के multiple investment होगा, जैसे कि इतना profit low से तो यह निकालेंगे, बड़ जब आरी investment करने के होगी, तो last का figure जो होगा, वो 100, 200, 300, 400 ही हो सकता है, तो 208 यानि कि 200 का investment करेंगे, है ना, यह तो हमने सिखा हुआ है, बोलता है बताओ, account कैसे बनेगा, मेरे प्यारे बच्चों, याद किजिए, मैंने जब class में यह कोशन आपको कराया था, तो पहले कहा था कि भया, सबसे best चीज क्या होगा, कि पहले आप एक diagram मनाईए, कभी भी किसी भी chapter में, जिसमें कई सारे date होते हैं, कई सारे date की accounting होती है, तो हमने क्या क्या कोशन के मताबिक 1st January revision कर रहे हैं, फड़ा बड़ा यह, क्या था जी, 2021, यह हमने यहाँ पर, यह issue का आपका date था, issue का, तो बताओ, year ending का हो रहा है, कोशन देके लग रहा है कि year ending 31st December को हो रहा है, तो 1st, 2nd and 3rd आपका, तो पहला साल 31st December, December आपका 21 का हो गया, दूसरा 31st December 22 का हो गया, और तिसरा आपका 31st December 23 का हो गया, तीन साल यहाँ पर, हमें यहाँ पर issue की entry करनी है, issue की entry, सारी बात लिख रहा हूँ, एक साल गुजरने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर profit and loss appropriation account से, पैसा बताईए कहा ट्रांस्वर होगा, sinking fund account में, sinking fund account में, इसके बाद मरे बच्चे, आज ही sinking fund का पैसा जो cash, यानि कि bank में पढ़ा हुआ, उस पैसे को हमने क्या क्या होगा, invest कर दिया होगा, और investment का नाम क्या दिया होगा, sinking fund investment, मैंने बड़े प्यारे तरीके से आपको समझाया है, कि हम fund को invest नहीं करते हैं, fund के नाम का जो पैसा होता ना, उस पैसे को हम invest करते हैं, तो हमारा cash या bank कम हो जाता है, investment बढ़ जाता है, मैंने आपको बताया हुआ है, आज हमें interest नहीं मिलेगा, क्योंकि आज ही हमने investment किया है, अगले साल में बच्चे हम क्या करेंगे, यहां पे interest रिसीव करते हैं, interest रिसीव करते हैं, और interest जो हमने रिसीव किया, उसको कहां transfer करते हैं, sinking fund में, हैना sinking fund का पैसा कही invest किया है, उसमें कुछ भी कमाएंगे, कोई भी घाटा फायदा होगा, sinking fund bears that amount आपका, sinking fund में इतराबसर करते हैं, फिर हम क्या करेंगे, profit and loss appropriation account से second installment जो हमने निकाला था, यह amount आपका, यह rounding up मत करना, installment इतने का है, investment करते हमें, rounding up करते हैं, वो पैसा sinking fund में आता है, और फिर मिरे बच्चे, जितना पैसा sinking fund में अगला पड़ा, हम उसको क्या करेंगे, invest करेंगे, और हमारा इसे sinking fund investment आपका बढ़ जाएगा, third year आए, this is date of redemption, यह वो दिन है जब हमें redeem करना है, हम again ही आपे क्या करते हैं जी, interest कमाते हैं, और वो interest कहां transfer करते हैं, sinking fund में, हम आज भी profit loss, appropriation account से पैसा निकालते हैं, कहां transfer करते हैं, sinking fund में, आज क्योंकि date of redemption है, हम invest नहीं करेंगे, हमारे पास जो पहले से investment है, यह हमने invest किया था, यह हमने invest किया था, यह total का जो balance लिकरा होगा, उस investment को हम क्या करेंगे, यहां पर, sold कर देते हैं, हम बेच देते हैं, और investment को बेचने के बाद, फिर क्या होगा, diventures को redeem कर देते हैं, मेरे बच्चे, फिर छोटी छोटी बाते जो आएंगी, वो हम करते हैं, चले जाते हैं, यह सारी बाते मैंने आपको सिखाईएं, देखो ना, वही काम यहां पर करूँगा, चलिए, शुरू करते हैं, पहले एक एक करके, मैं सभी एक साथ सिखाऊंगा, और अच्छा होगा, अगर आप सच्छू जो प्यारे बच्चे हैं, तो एक कोशन, एक टॉपिक का, जो अच्छा लगता है, जहां पर फॉर्मेट बहांद बैटना चाहिए, उसकी प्रैक्टिस कर लेने चाहिए, मेरे सबसे यह कोशन आपको कर लेना चाहिए, इसके बाद जो रेगुलर क्लासेज में, आपने मेरे साथ कोशन पढ़े हैं, बस उनको प्रट लेना, कि हाँ, यह मुझे आता है, मुझे आता है, मुझे आता है, बात हो जाएगी, मुझे से क्या मतलब किसी से भी पढ़ावा आपने, आईए, पहले हमने कहा किया, टिवेंजे सीश उक्यावस एपसर, जेन्वरी को, टिवेंजे स्कावावाह ऑग झाए, लावावलिटी है, लावीटी बढ़ना क्या होता भाचिए, क्रेडिट और घटना डेइबिट होता है, सिंगिंफंड भी क्या है, रिजजरों, यह हमारा income है, income बढ़ना क्या होगा, आपका credit, और घटना आपका debit आपका होता है, ठीक ना, तो this is the role, और एक एक आपका और भी account में ने बना दिया है, जो एक जाम में पुछता है, bank count, तो bank आपका assets है, debit balance, बढ़ना debit, घटना credit आपका होता है, आउना, अब शुरू करते हैं एक एक बात, ध्यान देजें, यहाँ पर, पहले हम कहा करेंगे, diventures issue किये, issue करने से हमारा क्या हुआ, diventures बढ़ गया, और जब diventures बढ़ गया, तो हमने कहा, buy bank 10 lakhs रुपीज का amount, 1st January को date wise में ने entry किया हुए, ठीक न, इसके बाद मेरे बचे साल का end चला, चलते चलते सा का end आया, profit loss appropriation account से पैसा कहा जाएगा, sinking fund में, हमने sinking fund को देखो, यहाँ पर बढ़ाया, by profit loss appropriation account से आपका, 317208 जो हमने installment निका रहा था, इसके बाद आज क्या होगा, sinking fund का पैसा, जो bank में पढ़ा होगा, उस पैसे को हम क्या करेंगे, invest कर देंगे, और जब invest करोगे, तो आ आपका investment बढ़ेगा बचे, और हमने क्या क्या यहाँ पर investment को बढ़ा दिया, यह दखो, investment में क्या बोला, 2 bank, 3,17,200, क्योंकि कोशन ने कहा था, investments आपका multiple of hundred में होना चाहिए, एक्जाम में कुछ भी कह सकता हो, कह सकता है, multiple of ten में होना चाहिए, अगर कहता है, multiple of ten में, तो फ पीशी आपका, ठीक ना इस बात को ध्यान रखेंगे, अगर वो कहता है, multiple of hundred में, तो आपका fifty या उससे ज्यादा का figure last में होगा, तो आगे hundred में चले जाएंगा, तो बच पीशी चले जाती, सब जानते हो आप, और कुछ ना बता है, तो exact amount का हम investment करते हैं, तो हमने क्या क्य आज हमने investment कैमर बचे, और investment करने से हमारा investment बढ़ गया, two bank count, three like seventeen thousand का, पहला साल खतम हो चुका है, पहले साल को हमने close किया, तो डिवेंचर में आपका आगया क्या, यहाँ पे two balance CD, first year देखो आपस, first year यहाँ भी आगे मत देखना, two balance CD करके हमने खतम कर दिया, sinking fund में जो हमने profit close से निकाला था, वो हमारा क्या हो गया, two balance CD होके खतम हो गया, पहले साल में, और हमारा investment जो three seventeen का हुआ था, buy balance CD करके हमने close कर दिया, पहले साल खतम, now, अगले साल में, पहले इस तीन का दिखा देता हूँ, फिर बाकी account को मैं अलग सा दिखा दूँगा, तीन में होते हैं, अगले साल आने के लिए, पहले इन तीनों का ओपनिंग बैलनस लेकर आते हैं, तो डिवेंचर स्लावलिटी है, ओपनिंग बैलनस यहां चला गया, भाई बैलनस बीड़ी, ठीक है न, हमारे पास sinking fund में, इसका जो बैलनस था, वो ओपनिंग बैलनस करूप में आ गया, और ह अगले साल हमने फिर से इंट्रेस रिसीव किया, इंट्रेस रिसीव कैया होगा, तो एंट्री बनाओगा, bank account debit to interest account, है न, वो interest account में एंट्री होगा, bank account debit to interest account, लिखा दू में क्या साथ साथ में, यह लिजे, interest अगर पुछ दिया, तो पहले साल तो कोई interest की कहानी हुई नहीं दूसरे साल में क्या बूल दिया, buy bank, यानि कि जो interest receive किया, ये interest हम किस पे receive करते है, interest receive करते है, जितना investments हमारे पास पड़ा हुआ है, इस साल के starting में, जितना investment हमारे पास है, बताए, पहले साल के end में आपके पास investment कितना था, ये देखो, 3,17,200 का, तो पहले जो हमारा second year में no doubt कि पूरे साल का, क्योंकि एक साल की बाद उठी है, तो 3,17,200 का 5% निकाला, अपने 15,860 का amount interest मिल गया, ये interest जो हमने receive कि हमेरे बचे, ये हम कहां transfer करते है, sinking fund में, जैसे ही हमारे पास interest आया, हमने sinking fund में transfer कर दिया, इसका balancing figure नहीं रहेगा, यहां बोला sinking fund, और sinking fund में क्या ब हमें entry करना है, second year में, एक तो interest का पैसा sinking fund में गया, हमने वो entry यहां पे आपको दिखा दी, हमने वो entry यहां पे दिखा दी, कोई वे entry उपर नीची हो सकता है, ये amount ठीक है आपका, फिर हमने क्या क्या profit loss appropriation account से पैसा sinking fund में transfer किया, ये भी हमारे पास आ गया, और फिर हम क्या कर करने के लिए, आपको चेक करना है कि total पैसा हमारे पास कितना investment करने के लिए, तो मने बचे एक तो लिखो ना, 3,17,208, एक तो यह amount आपका, प्लस 15,860, ये total बचे 3,33,068 का amount, और क्योंकि हमें investment 100 के multiple में करना है, तो जब आप 100 के multiple में change करोगे, 3,33,100 का amount निकल के आ 3,33,100 का हमने investment किया, और अगर investment करोगे तो आपका investment बढ़ेगा, हमने investment में कह दिया, 2 bank 3,33,100 का amount, कोई doubt इसके अंदर में, नहीं सर्थ, और हमारा ये साल भी खतम हो गया, ये साल भी मेरे बचे हमारा खतम हो गया, अगर साल खतम हो गया, हमने again debenture को यहाँ पर 2 balance से डिकर क close कर दिया, जो sinking fund investment हमारा है, इन तीनों को इकठा करके इतना हमारा balance हो गया, और हमारा investment भी इसको add करके closing balance हो गया, दो साल हमारे खतम हो जुके है, चाहे हो accounting 4 साल का बोले, 5 साल का, 10 साल का, यही entry बार बार रिपीट होता है, सिब amount change हो जाएगा, interest receive करने का, और investment करने का, बा साल के end में, साल के end में, अगे पिछले साल तक का जो investment था, उसमें हम interest कमाएंगे, तो देखो interest तीसरे साल में कितना मिलेगा, मैं रिपीट कर रहा हूं, तीसरे साल में interest कितना मिलेगा, तो हमने का कि बाया, जिस साल का आप interest निकालते हो ना, आप चेकरो, उस साल के starting में था, इतना, थार्ड यर का अगर आप निकालो, तो थार्ड यर के starting में, आपका investment कितना ये, ये amount क्या है, पहले और दूसरे साल के investment मिला के, तो आपको तीसरे साल का ये जो interest होगा, 6,50,300, यानि कि आज तक जितना हमने investment करके रखा हुआ है, उस पे 5%, आप जो निकालो के त ये देखिए, आपका तीसरे साल में, एक तो आपका आगया जी, by interest on sinking fund, ये amount आगया, by profit loss application काउंट से installment जो हमें करना था, वो भी कर लिया हमने, अब हमारे पास क्या हुआ, कि अब हमें आज investment नहीं करना मेरे बच्चे, आज investment नहीं करना, आज हमें अगर investment कुछ हमारे पास ह है, तो उसको बेचना होगा, क्योंकि we need the money now, to invest that money, वो जो हमने परातना 10%, 15% वाला, वो minimum requirement है, DRR आपका 10%, DRR आपका 15%, minimum requirement, जब वो sinking fund method कह देता है, तो हम minimum requirement साटके, company अपने आपको पूरा safe करना चाहती है, और 100%, 100% पर काम करना चाहती है, हम लोग वहीं काम कर रहे हैं, ठी तीसरे साल में, तीसरे साल में अब हम last में investment को बेचेंगे, हमारे पास जो investment हो बिग गया, investment कितने बिग गया, investment कहता है कि बिग गया आपका 6,56,000 में, तो सुनों न, यह जो आपका investment था, 6,50,300 का, buy bank, 6,56 में बिग गया, और अगर आपका investment बिग ने पे जो फायदा घाटा होता है, जल्दी बता, हम वो भी कहां transfer करते हैं, sinking fund में, है ना, sinking fund में वो transfer होता है, तो हमने क्या क्या, वो भी जो आपका फायदा हुआ, वो sinking fund में transfer कर दिया, 50-6 balancing figure, ये profit on sales से निकल के आ गया, मैं देता हूँ यहाँ पे, actually balancing figure है, ताके डिविजन में आपको दिकत नहों है ना और ऐसे हमने सीखा हुआ है कि बैया अगर फंड का पैसा कहीं इन्वेस किया हुआ है उस पर जो भी फाइदा घाता होगा डैट विल भी ट्रांसफर तो सिंकिंग तो हमने sinking fund में transfer कर दिया 57 hundred यह जो 57 hundred की entry है उसको हम क्या किये यहां पर लेकर आ गए sinking fund account में sinking fund में आगे 57 hundred यह ठीक ना अब क्या है मेरे बच्चे हम लोग क्या क्या कर चुके है जल्दी से देखे डाइग्राम में हम लोग आपका interest sinking fund में जा चुका profit से पैसा जा चुका investment को हमने बेच दिया अब हमें deventures में two bank कर दो खदम कर दो यहीं पर या फिर चाहो तो deventures ली तो deventure holder account फिर deventure holder का account ओपन करो और वहां पर redeem करने के entry करो आपकी मज़ी है जनली हम लोगों क्लास में क्या किया था याद कीजे कि अगर पार्प पर redeem होना है तो directly two bank करतो और अगर redemption premium पर होना है तो deventure holder account खोलो यह भी amount transfer करो वहां पर premium redemption को लेकर आप फिर उसको redeem करने के entry करो अरे revision कर लेना बदमाशो जो क्लास में मेरे साथ quotients आपने solve किये हैं अरे इन books में कितने सारे quotients मैंने कराए है redemption of dimension में कमस्कुम 40-50 questions आप लोगों ने किये हैं आप भूल गए शायद तो आपको कुछ नहीं करना इस revision class को देखने के बाद ना जो भी class में आपने questions किया है, notes निकालना, notes जो मेरे साथ class में आपने solve किया है, बस ऐसे रिवाइज कर लो, अच्छा यह मुझे आता है, अब भूलने कोई मतलब नहीं बनता, ऐसे तो कोई chance ही नहीं कोई topic आपने भूला होगा, क्योंकि full revision करा दिया, in case कुछ भूल गया है, तो वीडियो में देख लो ना, unlimited view है, बदमाश exam तक मैं आपके पास हूँ, क्या दिकत है, चलिए, तो हमने क्या क्या, deventures को redeem कर दिया, एक बार जब deventures redeem होगया मेरे बच्छे, अब हमें क्या करना है, हमारा जो sinking fund investment आप बिक गया, खतम होगया, deventures redeem होगया, now we do not need the name of sinking fund in our accounts, हमें उसकी requirement नहीं है, तो उस case में क्या करता है, कि sinking fund में हमारे पास जो पैसा था आपका, ये देखिए, पहले से sinking fund में कितना amount था, आपका ये, आपका profit लों से तिसरा installment, interest जो कमाया और ये जो amount आगया, ये total amount है, इस total amount में हमने कहा था, कि अगर कोई आपका investment को बेचने पर कोई फायदा आपको दिख रहा है, sinking fund का पैसा जो हमने कहीं invest किया था, उसको sale किया, sale करने से कोई फायदा हो गया, अगर फायदा, तो उस फायदे को पहले क्या करना, आप transfer कर देना, capital reserve account में, ये यही 57 hundred की entry है, उसके बाद जो भी इस account में बच जा है, जो भी जितना भ पुड़ा आता, बड़ हमें फरक नहीं पड़ता, यहाँ पर जो भी amount बच जाएगा, सब कहां चला जाएगा, जलने जले काउंट में, तो हमारा diventure भी खतम हो गया, sinking fund भी खतम हो गया, investment भी खतम हो गया, और हमारा interest की entry भी खतम हो गया, interest की entry, मैंने आपको बताया है, वो कभी नहीं चाएगा कि bank की सारी entry करकर दिखाओ, क्योंकि business में तीन सालों में, bank में एक दो entry नहीं होता, लाखों entry होता है, goods बीक रहे हैं, यह हो रहा हो रहा, बहुत सारी बात है, जो question आपको नहीं बताता, ना बता सकता है, है ना 10 number के question में, maximum इसका question 10 number का आएगा, इस सकतो, इस question में भी आपको जो bank balance बता रहा है, on 31 December 2023 का, यह आपका balance बता रहा 420, हमें सिब यह ध्यान से देखना होता है, कि उसमें कौन-कौन सी entry हो चुकी है, तो कहता है कि भी यह, इस 420 में, before आपका receipt of interest, मतलब कि, तीसरे साल का, सारे नहीं, तीसरे साल का, जो interest मिलना था वो अभी interest का पैसा इस bank में भी added नहीं है, तो ठीक है, लो ना, हमने क्या किया जी, तीसरे साल में जितनी entry आएगा बचे, उस entry को हम यहां पर लेकर आते हैं, bank में, यह हमारा bank रहा, bank, तीसरे साल में, क्या करेंगे, वो हमारे पास पहले से, यहां पे 420 का balance बता रहा है, interest तो third year का आया था, यह देखो, आपका buy bank, 32, 515, वो आपका यहां पे interest आ गया, और जो हमने investment सेल किया था, 656 में, वो हमारे पास आ गया, sinking fund investment, इसमें से हमने आज इतना पैसा डिवेंचर वाले को pay कर दिया, buy venture, जो बच गया buy balance CD आपका, यह खतम हो गया बात, यह खतम हो गय हमरे बच्चे, इसी को हम क्या बोलते है, sinking fund method, तो यह दखना, sinking fund method का मतलब एक तो होता है वह यह, जैसे हमने उपर में जो provision पढ़ा ना, वो 10%, 15% करता है, इस तो minimum requirement, और जब भी कोशन में sinking fund, यह डिवेंचर redemption fund की बात नहीं करता, तो minimum जो criteria जो उपर की बाते बता है, उसी कोशन आ जाए, तो यह मत कहना क्यार, यह तो हमने पढ़ा ही नहीं है, जो भी बच्चे C.A. वाली क्लास से सी पढ़ा है, C.A. वाले बच्चों में टॉपिक नहीं है, और क्योंकि आपके पास मेरी क्लास exclusive C.A. में की जाती है, तो मेरे pay difference है, तो आपको पता है, यह सब ची था, या फिर क्या, सब कुछ करके जाना है, करा रहा होना है, यह क्या दिकत है, तो आप इस बात को ध्यान लखेंगे, मैं आपको आगे बढ़ू, उसके पहले बता दो, याद कीजे, कि एक हमने बताया था कि सिंकिंग फंड में जब भी एक्जामे कोशन्स आते हैं, तो सि सिंकिंग फंड में मैंने कहा था, कि दो तरीके का गेम चलता है, यहां पर ध्यान लखेंगे, कि कभी कभी क्या करेगा, कि यह जो एनूटी वैलू है, यह जो आपका एनूटी वैलू है, यह आपका यहां पर पैसे में दिया है, पैसे में, पैसे में, तो क्या करते हैं, कि म माफ कुछिएगu डिवेंचर डिवेंचर को रिडिम करने के लिए हमें एंड में टोटल कितना पैसा चाहिए पहले वह पता करना अगर एडंप्शन पर पह रहा है तो पार वैलू यानने की 10 लेक्स अगर रिडंप्शन पर्मियम पह रहा है end में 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 बच्चे वो पता करते हैं और फिर इसको हम क्या करते है .31720 जो भी दिया रहा गया annuity value मुझसे multiply करते हैं हमारा installment निकल कर जाता है मैंने ये भी बताया है कि कभी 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 में में बच्चे ये जो आपका table है ये पैसे बना होके रूपी में होता है जैसे कह देगा 2.86325 कुछ भी आप चेकरना क्या ये रूपीज में है पोइंट के पहले कोई value दे रहा है अगर value तो रूपीज में आपका हो गया और जब भी ये annuity value रूपीज में होगा तो installment को पता करने के लिए ये जो 10,50,000 का amount है इसको हम क्या करेंगे इससे divide करते है divide करते है ये भी मैंने आपको बताया और इसके भी question के हमने practice की है तो अगर वो पैसे में दिया रहाएगा विल multiply अगर वो रूपीज में value दिया रहाएगा विल divide to get that installment which we have to take from the profit loss appropriation account को doubt इसके अंदर में नहीं सर तो ये बात बहुत ध्यान रखेंगे अधर बाइस दिक्कत होगी मेरे बचे और हाँ जब भी redemption premium पे होता है तो उस case में जो premium on redemption है वो भी हम क्या करते है कि साल जब redemption होगा तो sinking fund में पता नहीं क्यों हैंग हो रहा है ये जो sinking fund है उसमें हम क्या करते है जहां पे आपका two premium on redemption हो उसको वहां पर राइटर्फ करते है कुछ दिक्कत आ रही है ये बार बार यहां पे चाहता है कि आपको ललचाने के लिए कि ये देखे बच्चे तो उनको थोड़ा लगे क्यार हमें भी यहां पहुचना है एक लगन होती है ना कि मतलब हमें भी यहां पहुचना है तो मैं तो चाहूँगा भी आप यहां पहुचे यहां नहीं पहुचना है यह तो हम लोग है जब कल को CMA आप qualified कर लोगे तो यहां पर आप चाह Eliseant जुड़ा है आगे growth के, but anyway, तो हमने आपको बता दिया मेरे बच्चे कि जब भी redemption अगर आपका premium पे होता है, तो उस case में हम क्या करते हैं, कि sinking fund में, debit में, premium on redemption को भी हम वहाँ पे debit करते हैं, यह रहा हमारा, corporate market and then आपका यहाँ पे thinking fund, यहाँ पर मेरे बच्चे हमने क्या किया, कि आपका यहाँ पे, यहाँ पे two premium on redemption भी आपका राइट अप हो, क्योंकि हमने जो fund create किया ना, including premium on redemption का किया हुआ है, तो वो भी हम क्या करें यहाँ पर राइट अप करते हैं, यह बाते मैंने बता दी हैं, और इसके उपर में जो entries मैं यहाँ पे करा रहूँ ना, एक्जाम में बोले कि यहाँ एंटरी बताओ, तो अकाउंट तो आपको पहले बनाना पड़ेगा, क्योंकि बिना अकाउंट को बनाए बगर, आप entry को interpret नहीं कर पाओगे, मालों एक्जाम आ गया कि make entries आपका, तो भ भी profit loss application से पैसा निकाला, और फिर हमने invest कर दिया, अगले साल या उसके बाद में आपका profit loss से पैसा, sorry, हमने कहा कि जी interest कमाया, और interest भी कहां चला गया, आपका sinking fund में, फिर profit loss से पैसा निकाला, इसको आप देख लेंगे, मुझे पता है, आप समझ जाएंगे, इतना question practice करने क बाद, we do not need to go through all these topics, आइए हम लोग बढ़ते हैं, अपने नए चेप्टर के पास, और अगले चेप्टर का हम लोग रिविजन करते हैं, हलो बच्चों, कैसे हैं आप, मैं CACMA संतोष कुमार, मैंने और मेरे टीम ने डिसाइड किया, कि जो quality education मैं और मेरे टीम एक particular area में provide कर रहे हैं, उसको पूरे देश में क्यों ने फैला जाए, at the reasonable cost, under the brand name of COC Education Private Limited, मेरे बच्चों, इस success को हमने पाया, commerce के students कि किसी भी course के हो, हमारे courses से benefit ले रहे हैं या ले चुके हैं, हमें जो दूसरों से अलग करता है, हो है हमारा daily doubt session, हमारा जो academic instructor team है, आपके continuous आपके growth पे वो नजर बनाए रखता है, और आपको continuous basis पे motivate करना आपको study के लिए, मेरे बच्चों, कुछ reviews पूरे all over India से हैं, मैं चाहता हूं कि आप से असदो भीलोंगो, चाहता है हमारा जोच से अपके लिए, क्लास इंचरा करो, अपको महसुसि ने उगए और बनाए यह कुछ रहूं कि आपको संदो ने बनाए बनाए चल्विट, बनाए लिए अन। इसरों कि आपको ने ने क्लिए में कुछिए पूरेश एंटेश की लि अब ही हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें थैंक यू थैंक यू बच्छो आज का अब हमारा अगला जो चेप्टर है वह हमारा इंसोरेंस कंपनी अकाउंट्स ओफ इंसोरेंस कंपनी ये तो चेप्टर पता नहीं क्यों बहुत सारे बच्चे आप मेंसे बहुत ज़्यादा परशान होते हैं बट मुझे विश्वास से कि जिन बचों ने क्लासरी प्रोपर्ट तरीके से मेरी स्टड़ी की हैं उनको सबसे ज़्यादा मज़ा इसी चेप्टर में आया होगा और फटा-फट मैंने पच्चे शुरू करते हैं रिविजन क्या-क्या आपके एक्जाम में इसका थियोरी बन सकता है क्या-क्या प्रेकल कॉंसिप जो हमने स्टड़ी क्या हुआ है और वनमार्क्स कोशन में क्या-क्या कवर्ड होगा सारी बात स्टड़ी करेंगे सुनी द्यान से इन्शूरंस कंपनी का बिजनेस को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं लाइफ एशूरंस और जेनल इन्शूरंस इसलिए कर रहा हूँ ऐसे तो लिखा जाता है लाइफ इन्शूरंस बट मैंने आपको बताया हुआ है कि देखो इन्शूरंस बिजनेस होता है उनको फर्दर हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं फायर मरीन और आपका मिसलिनियस ऐसे थियोरी के लिए आपके इन्स्टिटूट ने इसको चार पार्ट में डिवाइड किया है हम अभी आगे आएंगे फिरहाल प्रैक्टिकल कॉंसिप करनें मेरे बच्चे वो तीोरी में कहते है कि फायर मरीन आपका फॉर्जरी और फिर आपका कहते है कि मिसलियस बट ऐन्यूवे फिलाल तीन को लेकर चलते हैं इसके बार हम आते हैं पहले जेनल इंशूरेंस जो आपके बिजनेसे जहें उनके बारे में इसका नोट्स पूर आता है या आ सकता है वो है एक तो claim को निकालने पे कोशन दूसरा premium income निकालने पे commission निकालने पे या फिर आपको final account जो general insurance business मेरे बच्चे इनका है form B form A आपका किसका है life insurance वालों का and form B के अंदर में format किसका दिया गया है आपका general insurance company का इस सब याद रखने वाली बात है वन वन मार्क से कोशने के लिए important है general insurance company तीन account बनाती है revenue account profit loss account balance sheet तो इन सब का form कैसे form B तो पहले से हैं B फिर डैश आरे आरे फर revenue account आपका B डैश आरे इनका हो गया profit loss account का क्या है form B डैश पील मतलब form B का नाम पहले होगा और पील इसको short में हम बोलेंगे आपका अगर इसका पुछे तो balance sheet का B डैश बीए साब का ठीक है ना यहां पे general में B है और अगर हम life follow की बात करें जो आगे देखेंगे तो जहां पे B हैं वहां पर क्या जाएगा सिर्फ आपका A उनमें भी तीन अकाउंट बनते हैं है ना फाना फाना फानेशनल स्टेट्मेंट के अंदर में यहां पर form B वहां पर form A बाकी आगे कर ठीक ना कम टू पहले आपका computation of claim का revision कर लें claim claim को निकालने के लिए हमने क्या पढ़ा है बच्चे claim को निकालने के लिए पहले हमें देखना है कि यहां पे एक तो business दो तरीके से आता है direct और दूसरा हमरे पास आता है indirect direct का मतलब कि खुद जो हम कस्मर को अपने सा जोड़ रहे हैं और business कलेक कर रहे हैं उसमें जो हमें claim पे करना पड़ेगा जितना भी claim पे किया हमने वो लेना है बच्चे जितना पे किया डिवरिंग दियर आइबी एनर या फिर claim जो outstanding end में है वो भी add कीजे इस साल का खर्च आइबी एनर का फूर्फों बताइए हमने क्या बताया था intimated but not recognized का मतलब क्या बताया था कि claim intimate तो हो गया है कि देखो जी इस आपको पे करना है बट अभी तक company ने उसका survey पूरा नहीं किया अभी recognized नहीं हुआ है बट क्योंकि इस साल ही admit किया गया है आई बेनर हुआ है तो इस साल के खर्च मानेंगे तो जितना पे क्या वो लेजिए आई बेनर या फिर आउस्ट्रेडिंग एंड पर उसको add करेंगे आई बेनर या फिर claim जो आउस्ट्रेडिंग एड़ बिगिनिंग या निकि पिछले साल का जो उसको मैनस कर देंगे ब्रैकेट में मैनस फिर जो नेट ओधने इसमें भी आई बेनर या फिर आउस्ट्रेडिंग इंड में उसको फ्लस करेंगे जो मैंस करेंगे और जो आमाउंट आएका बाहर जाएगा ध्यान करना इन दोनों को फ्लस कर रहें इसको ओपनिंग वाले को मैंस कर तो बाहर लिख रहे हैं इंडिनेरेक बिजन सीड़ का मतलब मैंने क्या बता है बिजनेस किसी को देना किसी को ट्रांसवर करना अगर अपना बिजनेस किसी को हमने दिया होगा तो हमने प्रीमियम उसे शेर किया होगा no doubt कि claim का कुछ पाट हमने उससे collect किया होगा जब हमें pay करना है तो कुछ उससे लिया होगा तो जितना claim आपने receive किया during year वो लिखिये यहां पे जितना end में अभी receivable है उसको add कीजिए और जो starting में claim आपका receivable था यह जो पिछले साल का उसको minus कीजिए यह जो amount आएगा बच्चे बाहर जाएगा बट ध्यान अकना है इन दोनों को तो plus करना हो यह आपका bracket में है यह minus किया जा रहा है क्योंकि net claim आपने कितना pay किया यह pay किया यह pay किया बट उसमें से इतना receive किया हम उसको उसमें क्या करेंगे मैनस कर देंगे इसके बाद आपके पास क्या देहां देना है इसके बाद आपको कोशन में देखना है कि हमारे पास कोई कोशन कहता जी कि आपका यहाँ पे सर्वेयर फी से कोई लीगल एक्संई एटे टो आपका क्लीम नहीं कर्णा हम लोगोंने बहुत सारे कोशन किये भी है इन सब को एड़ करो यही आपका क्लेम निकल कि आ जाएगा क्लियर ना यह मैंने आपको फॉर्मिट के अंदर बता दिया इसके बाद मैंने बचे एक चीज और ध्यान लगा कि यह जो चीजे है वो आपका रियल लाइफ में तीन कॉलम्स बनते हैं है ना तीन कॉलम्स है और तीसरा आपका मिसलिनियस तो तीनों का अलग अलग हम कलेम निकालते हैं इस बात को मैंने यहां पिलिक दिया कि सेपरेट क्लेम इज कैलिक फॉर फायर मरीड हैं यहां मों बहुत अच्छा च्चास की प्रैक्टिस की एक लास में और मेरे बाकिन जो बच्चे लो देख वो अपने क्लास में आपने ठीचर से प्रैक्टिस किया होगा इसी को समझाने के लिए मैंने एक कोशन लिया जी कि जड़ा बताओ जेनल इंशुरेंस कंपनी आपका कितना क्लेम अपने खर्च के रुप में दिखाएगे रिवेन नी अकाउंट में तो मुझे ये एक कोशन आ अपना पर तो क्या करेंगे डरेक्ट में जितना क्लेम पें गए करेंगे SHOW प्लस करेंगे तो इंडरेक्ट से निकल के आ ये झाटने करेंगा ये अमाउंट हम लिखेंगे आपका यहां पर इसको आट करेंगे और जो क्लेम आपने रिसीव किया जितना receive किया प्लस एंड में जो आपका receivable है उसको एड कीजिए ओपनिंग वाले को मैनस कीजिए जो नेट अमाउट आएगा इन दोनों में सम क्या करेंगा उसको मैनस कर देंगे और इसके बाद देखो कोशन बता रहा है जिसमें 35 कहता है कि सर्वेयर फी है और 45 कहता लिगा जो सेटलमेंट ऑफ क्लेम से जुड़ा हुआ है तो टूलेग 30,000 नहीं जो क्लेम से जुड़े खर्चे 35 प्लस 45 35 प्लस 45 इन सब को एड करेंगे यही आपका टोटल क्लेम हो जागा क्यों नहीं मतलब इसमें क्या टाइमर करना है हमने कितने प्रैक्विस की होंगे एक रिविजन चलना ताकि फटाफट आपको दिमांग में याद आजाए अगला टॉपिक मेरे बचे कंप्यूटेशन आपका प्रीमियूम क्लेम निकल गया प्रीमियूम की बात करते हैं प्रीमियूम में क्या करेंगा अगे अब करते हैं यहां तो स nur three column दे दिए वहाँ भी तीनकल जितने भी आपके जितने टाइपके जनरल इंशोरेंस के ओ बट प्रीमियम क्या होता है इंकम होता है तो यहां पर इंकम हमें कम मिलेगा जो बिजनेस हमारे पास आएगा या तो डारेक्ली आपके पास बिजनेस आए डारेक्ट बिजनेस आपके पास आए चाहे इंडारेक्ट बिजनेस आए जब भी बिजनेस आएगा तो प्रीमियम क् अपना माउंट लिख देंगे इसमें जितना इसमें इसमें तीनों को ज्याने करा है इन दोनों को प्लस कर रहे हैं इसको ब्रैकेट में मैनस कर रहे हैं फिर इंडरेक्ट बिजनेस आया उससे जितना प्रीमियम रिसीब किया जितना रिसीवेवल है एंड में ओपनिंग माला म लिखेंगे जितना आपका आउटसेंग यानि कि पेवल है एंड में उसको एड़ कीजिए ओपनिंग वाला क्योंकि पिछले साल का है और इस पर पे क्या होगा इस पर मिलावत उसको मैनस करेंगे amount बाहर जाएगा समझने वाली बात है कि इनको इनको एड़ कर रहा है जो pay क्या लेकि जो हमने यहां पर जो receive क्या उसको add कर रहें बच्चे जो pay क्या उसको Uhh क्या करेंगे मैनस करेंगे तब निकल कर आयगा तो नेट आमन्ट है नहीं हमारे पास नेट आमन्ट निकलकर आए इसके बाद किजे अब हम लोग क्या करेंगे यहां पर हमें बनाना है नेट प्रुविज्ट के बाद हम क्या करते है फॉर एक्सपर रिस्क्रिजर बनाते है आपका यह अनेक्सपाइड रिस्क रिजर का प्रोजन मतलब कि जो प्रीमियम इसमें से जितना अमाउंट इस साल आप इंकम नहीं मानना चाहते हैं तो वह एंड में कितना बराएंगे जी मैं बच्छे हमने इसका नाम दिया इसका नाम दिया क्या ए इस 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 अमाउंट का 50% फायर कि फायर में 50 याद करने का मैंने तरीका क्लास में कैसे बताया था याद कीजिए कि आग में बच सकता हूं लेकिन समूदर में चल जाओ तो बचने के चांसे नहीं होते हैं इसलिए आग में कम परसेंटेज है समूदर यानि कि मरीन का ज्यादा रिट आपका 100% करेंगे कोई एडिशनल रिस्क रिजर का भी आपका प्रोविजन बन सकता है यह कितना बनेगा यह इसी पर बनेगा बट रेट क्या होगा वह कोशन आपको बताएगा अगर अगर यह बोलेगा बनाने के लिए तो नहीं तो फिर कोई बात नी तो एंड में में बच्चे एंड में जो प् काउंट में यानि की इंकम जो इस पर माना जाएगा इस अमाउंट को जानने के लिए आपको यह रेट आपको याद लखना पड़ेगा फायर में फिप्टी मरीन में हंडेड और फिर आपका मिसलिनस में फिप्टी बाकी दो कोई दिकत है नहीं हम लोगों ने बहुत प्या दिये ना और अगर कमिशन पे करेंगे तो उसका एक्सपेंस है सेम चीज़ यहां पर जब भी बिजनस कोई हमें देगा तो कमिशन पे करना होगा जितना आपने पे किया वो लीजिए एंड में जितना पेबल है एड कीजिए ओपनिंग वाला मैनस कीजिए तीनों का अगर हमने बिजनस किसी को दिया है तो उस केस में क्या होता है कि अगर हम बिजनस सीड यानि किसी को देंगे तो जितना कमिशन हमने पे किया था उसमें से कुछ इसम वापस ले लेते हैं तो कमिशन जितना रिसीब क्या एंड में जितना रिसीवेबल है ओपनिंग वाला मै इन दोनों को एड़् करके हैं इसको यहां पर मैनिस कर रहे हैं फिर आपका यहां पर आ रहा है कमिशन ट्रांसफर to revenue account क्लेम हम ने कर लिया प्रेमियम कर लिया कमिशन कर लिया ठीक है ना इसके बाद मैंने आपको यहां पे note भी दे दिया है कि एग्जाम में पूछने क्यार यह commission जो है to the maximum कितना allowed है तो याद एकना insurance company जो agent को commission पे कर सकती है वो to the maximum 15% of the premium आपका जो premium उस साल का होगा उसका 15% से ज्यादा commission पे करना allowed नहीं है यह यह rate आपको याद दखना पड़ेगा फिर हम आगे अब financial statement of general insurance company अभी हम सभी बात किसा करने है general का फिर हम आएंगे life वाले का तो general insurance company के financial statement में यह देखिए आपका financial statement भी fire का marine का missliness का अलग-अलग बनता है पर बच्छे schedule आपको याद अखना पड़ेगा premium earned का schedule one यह premium earned कैसे निकाला जागा अभी हमने देखा उपर मे देखा ना उपर में तीनों का अलग-अलग आपका तो वो आपका चला जाएगा one schedule के अंदर में schedule number exam में आ सकता है income from investment income from investment interest dividend मतलब investment पे जो हमने income कमाया interest dividend range जो कमाया वो आएगा जहाने करना यह gross है मतलब अगर कोई tax कटा हुआ amount होगा तो उसको add करने के बाद दिखाएंग को बेचने पर लॉस भी हुआ है तो भी वो यहीं पर आएगा मतलब investment पर जो profit loss हो रहा है या उस पर जो कमा रहे हो या उनके revaluation पर भी जो घाटा फायदा होगा वो भी आपका यहीं पर आएगा allocated हमने क्यों बताया है जी हमने कहा था कि exam में information दो तरीके से आ सकता है या तो यह जो income from investment की यह जो चीज़े है वो बताएगा fire का कितना marine का कितना मिस्लिनियस का कितना है तो जब वो allocated यानि कि सबका अलग अलग बताएगा तब तो फिर आपको revenue account में यानि कि from BRA में लिखना है अमरे बच्चे revenue account में आपको यहां mention करना है अगर यहीं नाम आपका un allocated होग मतलब आपको नहीं बता रहा है कि यह fire का है कि marine का है कि आपका मिस्लिनियस का है तो un allocated कहां चला जाएगा profit loss account में यह देखो आपका profit loss account में फिर से हमारा आगया वह चीज़ आपको यहां पर income from investment कहां चला गया income from investment यह लिखा हमने un allocated यादारी बात आपको allocated होगा तो उपर ज सिवाई भी कोई income है कोई आपका अलग से कुछ चोटा मोटा कोई commission receive का मतलब receive कर लिया कुछ transfer receive कर लिया कोई scrap आपने बेचा है उससे कोई income आगया कुछ भी चोटा मोटा वह यहां पर आएगा बढ़ ध्यान करना without any schedule other income again allocated क्योंकि यह नाम मेरे बच्ची सारे नाम फिर वह नहां पर निकल के आगया नाओ फिर आप यह तो हमारा revenue हो गया मतलब total income हो गया अब expense पर आ गये हमने जितना claim पे किया sir claim paid कैसे निकलेगा अभी दिखाया तो आपका claim paid commission कैसे निकलेगा वह भी उपर दिखाया थैं मैंने commission आपका और claim commission कुछ और के बाकि जितने भी खर्च इसके खर्चे इसके खर्चे इसके खर्चे विशेग गजाम में अलग-लग बताएगा आपको आप चिंता नहीं करना कि फाईर में कितना operating इस वह मरेन पर कितना हुआ मिस लिए पर कितना हो सब आपको बताएगा और यह तो आपने अलग-अलग ही निकाला हुआ है तुम र तो करेंगे यहां मेने जगह तोड़ा गलत कर दिया बठ नई हैCha आप का आजाएगा ऐट्रेट double response मतलब यह थोड़ा और ऐसे यह को आपका हो जाएगा है नब हमारा आजाएगा cooperative profit operation profit मतलब एमैनस भी यहापका हो गया एब और यह उगया दो आप तीरों का अपना अपना यहां पर क्या निकल किया जाएगा ओपरेटिंग प्रॉफिट इस तरह सही कर लेंगे है न ओपरेटिंग प्रॉफिट अगर केटस्ट्रोफ रिजर में कहेगा अगर इफ स्पेसिफाइड अगर कोशन कहेगा तो वह आपने क्या करना फिर यहीं पर ट्रांस्वर करना तो अगर का है तो तो क्रेंगे स्राइब ही करते हैं तो अगर ज हैकंगर नहीं बोले हैं फिर कुछ भी नहीं गरेंगे आप चछी अगर कुछ नधे सब्सक्राइब profit जो आएगा वही आपका निशी चला जाएगा ये amount जो आपका निकल के आता है ज़रा बताओ हम कहां transfer करते हैं sir we transfer that amount to now profit loss account revenue account से बागे हम profit loss account में from b-pl आपका इसमें क्या करेंगे बच्चे ये देखिए amount transfer from revenue account fire का amount लिखा हम इसके बाद फिर से अब आगया आपका क्या यहाँ पर आगया income from investment यहाँ पर income from investment में अगेर interest dividend rate आपके पास आ गया profit वही आपका income लेकिन इस पर unallocated मतलब यह नहीं बताएगा कि fire का है कि marine का है कि mislinious का है तो फिर क्या करेंगा हम यहाँ पर record कर देंगे अधर income कुछ और भी है unallocated तो उसको भी हम यहाँ पर रिकॉर्ड कर लेंगे यह total आपका निकल क्या गया इसके बाद expenses other than mention in revenue account मतलब फिर से क्या unallocated जैसे कि director sally हो गया कोई और भी common expense बता रहा जिसका वो नहीं बता रहा कि fire में कितना है marine में कितना इकठा बता देगा तो उसको क्या करेंगे यहाँ पर करेंगे और फिर यह आपका निकल के आजाएगा total amount अब आएगा बच्छे profit before tax मतलब यह जो आपका तीनों का मिला के revenue हुआ और इन खर्चों को मैनस करके जो amount निकल के आएगा उसको मैनस करके हम net निका लेंगे profit before tax फिर tax का प्रोविजिन आपको मैनस करना है या तो बोलेगा प्रोविजिन फर टेक्स या कहेगा टेक्स जो भी आपका तो मैनस करके आजाएगा profit after tax आपका अब वो profit after tax का अब हम क्या करेंगे आपका स्टार्ट होगा appropriation वो interim dividend कुछ पे किया हमने या dividend कुछ पे किया रिजर में transfer हुआ अधर कुछ रिजर में transfer हुआ वो जो भी बलेगा करके बाकी amount आपके balance sheet में चला जाका ये बड़ा से बड़ा कोशन हुआ इतने बड़े कोशन आने के chance सच कम है बट आया तब भी को अधिकत नहीं ना कुछ सवाल के जबाब सरक बाब बताओ अगर मान लो exam में धान से सुनेंगे मेरे बच्चे सारे बच्चे सारे बच्चे अगर exam में मान लो सिब उसने कह दिया बनाओ fire revenue account अगर exam में आ गया बनाओ fire revenue account तो sir फिर तो आपका और कह दिया interest dividend rent तो जब एक ही का बनाना है तो interest dividend rent में क्या मानू एलोकेटेड या फिर अनलोकेटेड क्योंकि जब एक ही का बोल देगा बनाने के लिए तो fire का marine का और मिसलिन इसका अलगला नहीं बताएगा वो तो बता देगा इतना आपका है अब मैं क्या करूं तो मेरे प्यारे वच करता हूं कि अगर एक ही बोलता किसी बनाओ fire account fire revenue account और आपको यह खर्चे बता दे और नहीं बता रहा है कि वह allocated है कि un allocated है मतलब अलग अब तो बताएगा नहीं क्योंकि एक ही इन्फरमिशन दिया रहा है गा तो हम उसको allocated मानते हुए revenue account में दिखा देंगे अगर कोई बच्चा इसके बजाए profit loss में दिखाता है तो भी गलत नहीं होगा बट आपका institute के study material के मताविक हो बोलते कि हम यही मान लेंगे तो वही काम कर लेना कोई दिखा थोड़ी है मगवान थोड़ी है जो सही होगा वही काम करेंगे ठीक है यह हमारे पास हो गया बच्चे यह preparation कर लिया इसके बाद आपको balance sheet में ज्यादा कुछ नहीं यह नाम और इसका schedule आपको याद अखना पड़ेगा है ना हम capital 5 हो गया, reserve surplus 6 हो जाएगा, borrowings जितने भी होंगे 7 में चला जाएगा, फिर asset side में investment उनका 8 हो गया, loans 9 हो गया, fix rates आपका 10 हो गया, cash bank 11 हो गया, advance other assets 12 हो गया, current liability यहाँ पे 13, यहाँ यहाँ पे minus में, ध्याने करना यह borrowing समेशना आपका long term की बाद करते हैं, अब यहाँ current liability उपन ने नीचे दिखाते हैं इनके अंदर में, और वो minus करते हैं क्योंकि वो यहाँ का item नीचे दिखाया जा रहा है, provisions जो है 14 में वो भी minus हो रहाँ आपका, mislainious एक्स में कुछ अगर है तो 15 में plus में जाएगा, यह दोनों से टेली कर जाएगा, exam member बचे, इसके लिए बस यह न आरे नाम आपको एजिटेश दिये रहेंगे, शेडूल के आगे बस अमाउट आपको लिखना होगा, ठीक है ना, यह हमारा था, फिर आपका कर्णिजेंट लाविटी नीचे में नोट्स में आता, कौन-कौन से में आपको बताया, आप देख लेंगे इस चीज़ को, अब से यह कोशन नमर्ट टू देख लो आप, फटा-फटा, हम लोग बात करेंगे, मैं कोशन सौल में करूंगा, सब क्लास में किये हुए, आप लोगों ने पहले से, पहला शेडूल किसका था, जी हमारा, पहला शेडूल किसका था, बताये, सर्फ फर्स शेडूल था, आपका प्रीमियम का, ठीक है, सेकेंड किसका था, क्लेम का, थार्ड किसका था, आपका कमिशन का, फोर्द किसका था, ओपरेटिंग एक्समेंस, मैं रेवेन्यू अकाउंट की बात कर रहा हूं, यह रेवेन्यू अकाउंट था आपका, रेवेन्यू अकाउंट, रेवेन्यू अका नेट प्रीमियम जो रिसीब किया उप प्रीमियम यानि कि आपका वन में चला जाएगा है ना क्लेम आपका टू में चला गया यह सा वन में फायर का मरीन का दोनों का अलग अलग मतलब कोई आपने बिजनिस आपने किसी को दिया है तो नो राट की यह कमिशन आपने रिसीब किया होगा हमने बच्चे फायर वाले में इतना रिसीब हुआ है और commission कहता है कि आपने जो pay किया है commission जो pay किया है वो कहता है fire का इतना marine के तो तो चा करेंगे यह paid है यह आपका received है net कर लेंगे commission निकालते है समय अब देखो expenses of management fire का अलग बता रहा है marine का लग तो यह operating expense में दोनों का अलग लग लग यह revenue में चला जाएगा allocated है depreciation on assets आपको इकठा बता रहा है यह नहीं बता रहा कि आपका fire का कि marine का तो profit loss में डाल देंगे tension थोड़े है जो खर्चे allocated नहीं है वो सब कहां चले जाएगे हमारे profit loss में जो allocated है उपर चले जाएगे loss on relation of investment यह भी नहीं बता रहा किसका तो नीचे डाल देंगे आपका audit भी नहीं बता रहा है तो नीचे जाल देंगे profit loss में डारेक्टर स्विशन भी profit loss में चला जाएगा interest and dividend on investment अब यह जो interest dividend यो आपने receive किया है यह नहीं बता रहा कि fire का कि marine का है कोई बात नहीं फिर हम profit loss में लिख देंगे अगर दोनों का बताता तो फिर में revenue में लिखता है मेरे बच्चे नहीं तो फिर क्या हम profit loss में दिखा है को दिकत हो रही है reserve for unexpired risk reserve आपका fire का marine का यह हम लोग क्या करेंगे जो इनका यह premium income निकलता मेरे बच्चे premium income तो यह opening आपका है यादा ना closing का हम लोग add करते है closing का less करते है opening का हम लोग add करते है तो opening वाला यह add होगा fire का fire में marine का यह आपका unexpired risk का हो गया ठीक है additional reserve का amount आपका दिया हुआ opening का वो भी ठीक है हम add कर देंगे और हम लोग end का minus करते हैं end का कितना fire में 50 और 100% आपका उसमे marine में miscellaneous जो आपका यह क्या बोलते है additional reserve होगा उसका percentage क्या होगा कोशन बताएगा ना बताएगा तो कोई बात नहीं claim जो outstanding है आपका fire का marine का आपका opening में claim निकालने में यूज हो जाएगा premium outstanding opening में premium निकालने में यूज हो जाएगा claim outstanding end में claim में आपका add हो जाएगा अब यहां देखो वो बोलना शुरू किया out of the above fire claim इतना वाज recovered यह claim recovered हो गया तो आपका income को रुप में उसको minus कर देंगे reserve for unexpired risk is to be maintained 50 lowest commercial rate बता दिया कि fire में 50 और 100% बनाना है आपका marine में ना बोलता तो भी मैं करता additional reserve का मैंने का था rate हमेशा बताएगा देखो कह रहा है कि 20% आपको maintain करना है interest accrued on investment interest में एड हो जाएगा बोलता बना revenue profit loss आप इसको बना लेंगे मुझे विश्वास है यह कोई बड़ी बात नहीं है ठीक है न तो मिरे बच्छे यह आपका था अभी आपका general insurance का ओहो वो था general का अब जो topic हमारा शुरू हो रहा है accounting treatment of general नहीं अब तो होगा आपका life insurance ना life सिर्फ बहुत fast चलो काहेगा बदमाश काहेगा fast अरे यह सब हम लोगों ने पढ़ा हुआ है आप सब ने पढ़ा हुआ है यह हमारा marathon है हमनों revision कर रहे हैं फटा फटा कि दिमाव में बैठ जाए और यह यह सब आपकी बदमाशी है आप खुद भी revision कर सकते थे लेकिन नहीं किसर आप से revision करना है इसलिए करार हो बाकि को रिजन नहीं है सब क्लास में हमने कितने मस्त तरीके सिनको खतम किया थिंक 10 12 15 गंटे 20 50 100 500 200 गंटे मैंने आपके साथ डिवोड के इस चेप्टर के अंदर में आये life insurance company का अगर हम करें premium income निकालना तो premium हम सिखेंगे जी कैसे निकलेगा यहाँ पे commission निकालना commission आपको सेम निकलता है claim आपको सेम निकलता है एक नया word आ रहा है benefit paid valuation balance sheet के concept को हम सिखेंगे accounting for investment एक आपके पास सिखा जाएगा distribution of surplus आएगा of final account of life insurance company धानकरा मैंने बताया था पहले ही form A है form A में इनका revenue account ARA हो जाएगा A-RA profit loss A- पे लिए नाम याद एखना है one marks में आ सकता है और A-BA साब का आईए शुरू करते है detail revision premium income के बारे में premium अब यहां तो एक ही business है तो फिर यहां पर fire क्यों लिखो मैं गलती सा आ गया बचे यह fire नहीं है एक ही business है आपका life वहां पे तीन पार्ट थे यहां तो एक ही है life का आपका तो यहां भी काम होई premium income में क्या करेंगे जी यहां तक तो बिलकुल same है आप चे indirect business accept किया उसमें जो premium receive किया end में जो receivable है opening वाला minus कीजिए amount चला गया business sit किया तो premium हमने pay किया होगा जितना pay किया यह और जो आपका opening वाला minus किया net amount यहां सब minus कर देंगे क्योंकि premium यह receive किया यह pay किया net amount आ गया अपका यह इसके बाद दो चेंज क्या होगा मैंने जब life insurance business की बात उठती है तो premium तो वैसे निकालेंगे जैसे आपने निकाला है मतलब मैं यहां पर कर भी देता हूं कि यह हमारा उपर से plus minus करके amount आपका निकल के आ गया इसके बाद आपको और add करना पड़ता है कोशन में बताएगा consideration for annuity annuity का मतलब क्या होता है premium तो claim के लिए pay क्या हमने annuity का मतलब मैंने आपको बताया है आप याद किजिए कि जब भी insurance company लोगों से lump sum amount आज ले लेती है premium क्या होता जी हम इन्वल लेते हैं लेकिन lump sum amount आज ले लेते हैं और कहते हैं जब आपकी एक age हो जाएगी ना तो हम आपको क्या करेंगे आपको हम कुछ payment करते रहेंगे जब तक कि आपकी मौत ना हो जाए तो premium हर एक साल हम कुछ आपको याद होगा कि यह आपका जवान लोग होते यह बुड़े लोग होते उन से लिया जाता है तो आप दोगे उसके लिए जो आपने लिया वह भी आपका income ही तो premium income ही कहा जाएगा कुछ pension आप अपने कुछ customer को दे रहे हो उसके लिए कोई चार्ज कर रहे हो भी आपका premium ही होगा सिंगल premium रिनीवल प्रीमिम सिंगल प्रीमिम कहा था कि एक ही बार में सारा पैसा पे करते हैं सारा प्रीमिम वो कहता भई है मिर पास time नहीं है सारा प्रीमिंट एक ही बार ले लो तो अगर कुछ ऐसा नाम बोलेगा वो भी हम add करेंग मिरे बचे यहां तक तो बिलकुल वही है जो हमारा general वाला था उसके बाद तीन्चा नाम यहां पर और add हो जाएंगे annuity के लिए pension के लिए आपको जो consideration annuity पे क्या वो नहीं वो तो claim में चला जाएगा इनके बदले में जो हमने consideration लिया है हम वो भी इसमें add करेंगे single premium, renewable premium यह मिलके total आपका होगा ज़रूरी नहीं है कि एक्जाम में यह सारे नाम हो जो भी नाम कोशन में बोलेगा उसको add करके हम total premium नकाल लेगे बात करें life insurance का ठीक है ना इसके बाद आएए claim paid आपका claim paid claim कैसे नका लेंगा जी यह same way जैसे कि आपने general insurance का नकाला था याद है ना claim पे क्या indirect business पे क्या जो business feed क्या उसमें receive क्या net amount निकाला survey fee यह सब खर्चे सेम चीज उसी तरह के सब यहाँ भी claim निकालेंगे लेकि मेरे बच्छी में ने बताया कि हम पे claim हमारा motive नहीं हमारा motive है benefit paid निकालना तो जितना claim आपका निकल काया एक तो वो लिखेंगे और फिर य यह annuity pension या bonus या surrender जो आपने pay किया होगा उसको भी add कर देंगे यह देखो annuity के लिए आपने consideration लिया था ना तो डिव डेट पर हमने क्या pay किया होगा वो भी हम क्या करेंगे यहां पर add कर देंगे हमने pension के लिए जो पैसा लिया था तो हमने premium कहा था ना अगर हमें pension pay करना तो वो भी हमने क्या करना इसमें add कर देना है और हाँ अगर हमने किसी से यह business एदे इन students कराया होगा तो यह जो चीजे हमने receive क्या होगा उसको minus कर देंगे net amount जो होगा वही क्या बोलेंगे जी total आपका benefit paid आपका याद आरी बच्चो अरे sir यह तो हम सब पढ़ चुके हैं हम समय थियोरी में थोड़ा मास्टरी करा दूंगा पहले आओ तो यह समझ दो कमिशन कैसे निकलेगा ठीक वैसे जैसे जेरल का निकला था हम नहीं बताएंगे अब आ जाते हैं distribution of surplus चोथा पॉंट था ना यहां पे यह देखिए हमें क्या-क्या पढ़ना था जी हमें पढ़न distribution surplus में क्या होगा यहां पे यह आपको मैंने क्लास में कराया हम उसको समझेंगे पहले हम सुन लेजी आप हमने क्या बताया था जी कि जितना भी life insurance company का revenue यानिकी income होगा income मतलब जैसे premium जो कमाया उसमें से मरे बचे expenses जितने हुए है benefit पे क्या commission पे क्या जो भी कुछ पे क्या उसको minus करेंगे इसके बाद भी liability minus करते है एज़ पर actuary याद है ना मैंने क्या बताया था मैं एक बाद शॉर्ट में थोड़ा सा बता दो जो बचे मेरे नहीं है मुझसे मतलब paid classes के नहीं है और शायद वो यह topic ठीक से नहीं पड़े होंगे जनरली ऐसा होता है तो मैं आपको बता दू बच दिंग स्मेंस हुआ मालो छे लाख रुपे का तो कितना बच गा चार लाख रुपे क्योंकि life insurance company में रिस्क जादा होता है और जिनोंने premium इस वार पे किया हो सकता कि कलकून का डेथ हो जाए और कुछ extra amount हमें पे करना पड़े इसलिए insurance company क्या करते है एक्षुरी से इस बात क पता करती है कि भी यह बताओ इसमें से कितना पैसा और और claim पे करने के नौबत आ सकती है उसको बोलते है liability as per actually तो मालो actually कहता है कि देखो जी डेर लाख रुपे जो है ना अभी शायर हो सकता है कि आपको अभी और पे करना पड़ सके कल को claim बनता है तो तो इसको भी minus करके म बन गया आपका surplus और इसी surplus को हम लोग क्या करते हैं जब हम distribute करते हैं तो इस surplus का 5% किसको जाता shareholders को 95% policy holder को यह हमेशा याद रखेंगे यह rate fixed है कि insurance company का motive आपका profit earn करना नहीं है इसलिए जो भी surplus होगा उसका 5% ही हम लोग कहते कि हम shareholders को देंगे और जो 95% है वो किसको मिलेगा जी policy holder को मैंने अभी इसको और यहां पर liberate करूंगा ना यह जो 95% अगेर हमें जो policy holder को दे देना है वो किस फॉर्म में देंगे तीन फॉर्म होता बचे in the form of bonus या तो bonus in cash bonus in reduction of premium या फिर रिवर्जनरी bonus क्या हमने मतलब सिखा यह भी कोशने के एक नंबर के बंद है bonus in cash हम पे पे करते हैं यह साल तो खतम हो गया bonus in reduction of premium जो आपका होता है यह next premium में address हो जाता हम पे नहीं करते हैं बोलते हैं अगली बार जो premium होगा उसमें address कर लो और रिवर्जनरी bonus मेरे बच्चे हम लोग अगले साल नहीं at the time of maturity और फिर policy जब policy आपका matured होगा तो उस time पे हम कुछ extra amount पे कर देंगे तो उसको बोलते है रिवर्जनरी bonus यह भी एक्जाम में अगर पुछने के जिरा बताओ कौन सा किसमें कौन सा bonus आपका जो policy holder के लिए वो ज्यादा amount मिलता है है आपने सीखा हो इसके बारे में ठीक है तो याद अगना कोशन क्या क्या बना जी distribution surplus के अंदर में shareholders को surplus का कितना percentage मिलता है 5% मिलता है policy holder कितना मिलता है 95% मिलता है यह 95% जो policy holder को हमें देना कैसे देना एक तो bonus in cash तो यह पे लिन next year के जगह पे ना एक्ज preparation of valuation balance sheet वो यह भी कह सकता है तो meaning same है balance sheet यह meaning आपका same है exam में next year का option आ जाए या फिर at the time of preparation of valuation balance sheet दोनों में से जो भी होगा उसमें टिकमा करेंगे आपके institute ने अपने study material में यह नाम लिखा हुआ है तो कोई बात ने यह भी ठीक है आप्शन में जो दोनों option में नहीं आएगा कोई एक ही आएगा जो आएगा उसमें टिकमा कर देंगे ओफ ओफ थीक है मैं ठग गया continuous आपको record करना बहुत टफ होता है मेरे लिए but anyway मैं हार नहीं मानूंगा जब तक कि मैं आपको revision ना करा दूँ अब आए प्रिप्रिश्ण फानेंशल स्टेप्रेंट ओफ लाइफ इंसरोन्स कंपनी इसका form क्या बचे form आपका A है देखो ARA, APL और ABS मैंने पहले आपको बताया था जेनल वालों को क्या था form B था BRA, BPL और BAS आपक पहला आपके शडलू premium earned उनका भी था यहां भी interest on investment अच्छा आपको याद है आपने पढ़ा है या फिर आप कहीं सभी पढ़े होंगे कि जो revenue account यहां बनता है life insurance वालों का उसको हम बोलते हैं policy holder account और इनका जो बचे profit loss account बनता है उसको हम क्या बोलते है shareholder's account उनको हम क्या बो shareholder's account इसका वो reason मैंने बताया हुआ है कि मैंने बचे यहां पे क्या होगा यहां पे क्या होगा कि premium earned हो गया interest from investment यह कौन सी investment की बात कर रहे हैं वो investment जो हमने policy holder click किया है मैंने बताया हुआ है कि life insurance company में जो companies होते हैं मैं बचे जो business में companies होते हैं उनको investment को दो पार्ट में करना ह होता है एक investment जो उन्होंने policy holder के लिए किया है और एक investment जो shareholder's के लिए किया है तो policy holder से जुड़े वे जितने भी investment है उन पे जो income होगा वो आपका यहां पे आगा नो डाउट कि यहां भी same चीज़ है growth बट यहां पर allocated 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 की बात नहीं है यहां पर बात क्या है यहां पर बात क a student again यहां भी growth आएगा profit वही सब सारे चीज़े वही है other income सब कुछी सी के यह निकल गया commission यहां पर two हो गया अब change आगया यह ध्यानक ना आपको जना मुझे बता वहां हमारा schedule two किसका था benefit paid का देख रहे हैं आप यह देखे आप यहां पर यहां देखे कहां चला गया अबदमास यह two किसका था claim का थार्ड था commission का यहां पर उल्टा हो गया two हो गया commission का और claim बन गया benefit paid तो three का हो गया यह देखे आप यहां पर शेडूल नंबर तो एक्जाम में पूछी देगा आपको त्यार रखना पड़ेगा mcq के लिए भी one marks कोशन के लिए भी तो यहां पर टू मेरे बच्चे आगया आपका क्या यहां देखेंगे change two आगया commission वहां क्या था claim तो claim इसका विलकुल शेडूल बेनिफिट पेड आपका फोर्ट में आ गया बेनिफिट पेड आदा ने कैसे निकाला था हमने यह सर तो अब हमारे पास क्या है कि आपका जो कमिशन है वह आपका two operating expenses provision for tax again कौन सा टैक्स जो policy holder के नाम पे कटा है उसको लिखा हमने benefit पेड आपका फोर्ट चला गय change in the valuation of liability in respect of life policy यह क्या था जी आपका वैलुवर liability है वैलुवर liability closing minus opening यहाद आपको ना जो closing आपका जितना वैलुवर कहता है कि बहुत शायद आपको claim पे करना पड़ सकता हो लेंगे opening को minus करेंगे net amount आप यहाँ लिखेंगे यह आपको आ गया अब आएगा surplus याफी deficit क्या करेंगा हम लोग A मतलब इसमें से यह जो इनका जो टोटल निकल के आया उसमें से B यानि की यह और C यानि की आपका यह तो इसमें से इनको minus करेंगे तो हमारा amount निकल के आजागा आपका यह ठीक है ना अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे ज जो जनली बोलता नहीं अगर हुआ तो ठीक है बाकि 95% क्या हो जागा यह रह जागा इसमें policy holder के क्योंकि policy holder account है जो हम आगे उनको bonus in cash, bonus in reduction of premium या फिर रिवर्जनरी bonus को रुप में हम उनको pay करते हैं यह जो 5% का amount है अब आपका बच्चे यह क्या होगा जी यहां से निकल के कहा जाएगा आपका यहां पे यह अब profit loss account में यह अब आया profit loss account में तो जो 5% का amount है amount transfer from policy holder एक तो वो लिखा जागा यहां पे वो 5% फिर आया income from investment अब यह कौन सा investment है जो हमने shareholders के नाम पे किया है उनको हमने क्या क्या है यहां पर इक अठा किया कोई और भी income जो shareholders के नाम पे ह होगा है ना कोई expenses जो आपका उपर में नहीं लिखा वो यहां आजाएगा जनले कुछ बचता नहीं सब वहीं चले जाते हैं तो फिर भी हमने अगर कई एक्जाम में कहा दे कि भिया expenses to be recorded in shareholder's account तो फिर आप उसको यहां लिख देंगे plus minus करके आपने यहां पे निकाला profit before tax provision of tax shareholders के नाम से आपका मैनस किया तो profit after tax निकल के आगया और फिर उसका एप्रपरिशनम शुरू करेंगे यह आपको ध्यान करना है इस तो में बहुत अच्छे कोशन के प्रैक्टिस की है मैं बारवर कहता हूं कि जितने कोशन्स क्लास में कियो more than enough है उसके सिवाए कोई जो मे बहुत लंबे सर हैं उनकी recording होनी है तो मुझे एक दुस्रे studio माना पड़ा तो anyway आई जड़ा मैंने यहां पर आपको शुरू करना था notes to form ARA and appeal ARA और appeal को लेके आपको क्या क्या चीज़े आपको ध्यान में रखना अपने one marks कोशन के लिए एक तो premium income जो आपने receive किया from business in and outside India separately इंडिया में जो business हो रहा है और इंडिया से बाहर जो हो रहा है उसको आपको दोनों का अलग-अलग premium आपको दिखाना है यह हमें requirement री-insurance premium जो आपने receive किया है वो हमेशा gross amount दिखाया जाएगा मतलब यह नहीं कि जो premium हमें प्रीमियम हमें pay करना है और जो हमें commission receive करना है या वाइस्य वर्षा उसका net कर दे अलावड नहीं मेरे बच्चे premium हमेशा अलग होगा और आपका जो insurance commission होगा हमेशा दिखाया जाएगा सबसी important बार third point है आपके exam के लिए one mark से question के लिए कहते कि insurance company में कोई भी expense या income जो कि वन परसेंट ऑफ टोटल प्रीमियम टोटल प्रीमियम का वन परसेंट निकाला जाएगा less insurance मतब नेट जो premium हो आपका आएगा नेट प्रीमियम उसका one percent चे करो और five lakhs चे करो जो भी आपका higher amount होगा उसको आपको separately show करना है जैसे आपको लगता क्यार कोई item को मैं club कर लूँ मेरे बच्चे allowed नहीं हो कहते कि आपके net premium income जीतना है माल लो कि आपका 200 करोड रुपे का ह 200 करोड का एक परसेंट आप निका लिए तो आपका कितना होगा यह टू करोड रुपेज का टू करोड और five lakhs इन दोनों में सा higher क्या होगा टू करोड रुपेज तो टू करोड या उससे बड़े amount का जो figure होगा आपको उसको separately disclose करना है वो आप किसी item के साथ club नहीं कर सकते ह अच्छा important है one marks question के लिए एक बात और जो interest income from investment था ना जिसमें rent इस सब आता है तो income from rent कौन सा लिया जाएगा सिर्फ जो realized है notional यानि कि estimated कोई rent को हम consider नहीं करेंगे यह मतलब हो सकता कि one mark से पुछ दे इसलिए इन points को मैंने यहाँ पर रख दिया एक question मैंने बचे हम लोगों ने class में basic रूप में इसको किया हुआ है मैं चाहता हूँ कि एक बात दुबारा करा दूँ कि premium income two lakhs है interest dividend rent कहता कि policy holder के नाम पर 40,000 interest dividend rent आपका shareholders का 35 operating कहता कि 70 commission 28 benefit paid आपका 80 opening balance of value or liability 26 और closing कहता कि आपका 29 आपको revenue account and profit loss मनाना है of life insurance company का तो पर बचे मैंने इस question का देखो अपने mobile में यहाँ पर screenshot ले लिया है अगर आपको दिख रहा होगा तो मैं इस screenshot को ध्यान में रखते हुए मतलब इस question को ध्यान में रखते हुए मैंना इसको पता कहां feel करूंगा मैं इसको इसी में feel करूंगा जो मैंने आपको यहां पर समझाया था आपको समझ में आ कि actually format क्या हो रहा आपका तो पहले हम आते हैं फॉर्म एर यानि कि पोलिसी होल्डर एकाउंट में सुनिए यह कहता है कि प्रीमियम इंकम आभी इंकर लोग प्रीमियम कहां जाएगा शेडल वन यहां पे तो आपका माउंट कहता है कि टू लैक्स रुपीज का माउंट है यह तो क्या करना बदमास यह आपका टू लैक्स रुपीज का माउंट आपका हो गया तू लैक्स रुपीज का माउंट फिर कहता है इंट्रेस डिवडेंट रेंट पोलिसी होल्डर हमेशा बताएगा यह पोलिसी होल्डर का ही तो अकाउंट आपका है तो इंट्रेस डिवडे शेरोल्डर उसको छोड़ दो हम पहले रेविन्यू अकाउंट की बात करेंगे ओपरेटिंग एक्सवर्स मेरे बचे 70,000 यह देखो आपका शेडूल 3 यहां पर चला गया आपका 70,000 का माउंट आपका फिर कहता है कि कमिशन 28 कमिशन शेडूल 2 आपका यहां पर 28,000 का माउंट यहां पर चला गया फिर कहता कि benefit paid आपका 80,000 यहां दखना एक्जाम में सारे नाम लिखना जुरूरत नहीं है आपको एक्जाम में उन्ही नाम को लिखना मेरे बच्चे जो आपके लिए relevant होगा बाकि आप टाइम में बाद नहीं करेंगे है ना ऐसे हैं आपको time की कमी होने वाले एक्जाम में तो बहुत त्यार रहे नम प्रोपर्ट तरीके से फिर कहता है आपका ओपनिंग बैल सो वैलुवर लैपलिटी एन क्लोजिंग बैल सब्यों लैपलिटी यह देखिए चेंज इन वैलिशन लैपलिटी आपका यह क्या था वैलिवर कि जो आपने इस वार इनकम कमाया उसमें से जो इस वार आप नहीं मानेंगे तो हम हमेशा क्या लेते हैं क्लोजिंग मैनस ओपनिंग बताइए क्लोजिंग कितना बता रहा आपका 29,000 यानि कि आउट ओ प्रीमियम अर्ड यह अमाउंट इस वार इनकम नहीं मानना लेकिन पिछले साल से 26,000 आ रह है और तो कोई इंकम है नहीं तो यहां देखा जिसे अधर इंकम नहीं है तुम एक्जाम में थोड़े लिखेंगे जो आपको रिक्वार्मेंट से वही लिखेंगे जी यह आपका आ गया टू लैक फॉर्टी थाउजन का माउंट आपका टू फॉर्टी एक्सपिंसिज बत सर्पलस कितना निकल के आ रहा है तू लैक फॉर्टी थाउजन मेंसे अपको टू लैक फॉर्टी थाजन मेंसे मैंस करदेना है कितना जी 240 में से एक आपका 98,000 और एक आपका 83,000 तो मेरे बच्चे ये 59,000 का amount निकल के आ गया 59,000 का 59,000 के amount को amount को आपने क्या करना है ये हमारा surplus हो गया हमें इसका distribution करना मेरे बच्चे तो 5% तो जाएगा बताएए इसका 5% कितना आ गया यह आ गया 2950 यह amount आ रहा है 2950 का किसी भी रिजर्में ट्रांस्वर करने के बात नहीं करना छोड़ दो बाकि जो 95% है तो जो बताओ 95% कितना हो जाएगा तो 59,000 का अगर मैं 95% निकालता हूँ तो 56,000 एंड आपका 50 रुपेज यह निकल के आ गया यह हम बोनस को रुप में हम policy holder को देते हैं हमें उसे कोई मतलब नहीं है यह 2950 का जो amount है मैंने बच्चे यह आपका यह ARA से जाएगा अब आपका APL के अंदर में यहनि कि statement profit loss account amount transfer from policy holder account तो बताए कितना निकल कया था यह आ गया था 56050 का amount आपका ठीक न इसके बाद इसके बाद और चेके जे क्या निकल के आ रहा है तो हमारे पास आप दोखो income from investment कुछ आपका shareholders के नाम पे है क्या यह 35,000 यह यह आपका हो गया 35,000 का amount आपका 35,000 shareholder का policy holder उपर चला गया कोई और income है नई सर तो total जो amount आ गया कितना हो गया आपका 80 91,050 का amount आपका 91,050 कोई expenses बता रहा क्या other नई सर तो यह आपका nil amount हो गया आपका nil यह निकल के आगया 91,050 का amount इसके बाद चेकरो क्या कोई tax के बारे में कुछ बता रहा है नई सर होता तो मैं यहाँ पर provision बनाता यह तो फिर कुछ भी नहीं आपका तो profit after tax भी 91,050 निकल के आगया इसका appropriation जो shareholders को हमें dividend पे करना है कुछ भी नहीं बता रहा है डिजर में यहीं पर आपका यहीं अमाम चला जागा balance sheet के अंदर में यहीं तो करना बच्चे तो मुझे बता ऐसे questions को मेरे प्यारे बच्चे यानि कि आप क्यों नहीं कर पाएंगे को लोजिक बनता है क्या यह मैंने आपको बता दिया इसका भी balance sheet का questions exam में आपके लिए relevant नहीं होता है क्योंकि balance sheet में थोड़ा typical questions हो जाते हैं जो आपके लिए relevant नहीं है एक concept और आपका valuation balance sheet मैं बच्चे valuation balance sheet का जो actually पहले ही होता था अब नहीं बनता बट आपके syllabus में मैं करा देता हूँ कि आप क्या करते हो जड़ा बता हो याद करो हमने क्या पढ़ा हुआ है valuation balance sheet के अंदर में आपको यहां पर लिखा जाता है कि आपका life assurance fund मतलब जो profit हमें distribute करना है यह profit जो होता बच्चे before considering liability as per actuary उसको भी ना तो यह 1900 का amount आपका हो गया 1900 में हमें liability जो आपका liability है as per actuary वो कितना amount निकल के आगया आपको यहां पर 1500 तो इसका मतलब कि हमारे पास यहां पर जो surplus निकल ख्या गया surplus amount आपका हो कितना हो गया यह minus यह यानि कि 400 का amount आपका 400 का ठीक है ना याद किजिए जब हम distribution of surplus करते हैं distribution of surplus आपका जब हम करते हैं तो यह 400 का amount लेते हैं बच्चे 400 का जो interim bonus already आप दे चुके हो मतलब इस profit को निकालते समय interim bonus क्योंकि policy holder को हमने इस बार ही दे दिया होगा वो सब कुछ यहां पर minus हो चुका है policy holder और shareholder तो total surplus हम लोग पहले निकालते हैं that is 650 और फिर इसको हम distribute करते हैं बच्चे policy holder के भीच में policy holder और दूसरा आपका यहां पर shareholder है यह percentage कितना होता है 95% और यहां पर कितना आपका 5% तो बताइए 650 का 650 का 95% कितना हो जाता है यह आगया 617.5 इनका बन जाएगा और आपका 650 का 5% कितना हो गया 32% में बार बार याद दिलानों कि हम लोग revision कर रहे हैं यह अलड़ी आपने पढ़ा होगा कहीं दिमाग से slip हो गया गा उसको रिवाइज कर और कुछ भी नहीं अब आउट ओफ इतना हम आपको 250 दे चुके हैं मैनस कर देंगे 250 बाकी जो अमाउट होगा अब हमें policy holder को देना है और यह पैसा में shareholders को देना है यह आपका valuation balance sheet का concept होता है इस पर भी हम लोगों ने कई सारे question किये हैं वह आप अपने notes में आप देख लेंगे और काम पूरा करेंगे ठीक है अब मेरे बच्चे मैं आपको लेकर आता हूँ आपके mcq one more question and theory question के जो relevant बात है और भी चितना सिखा उसके सिवा है सबसे अच्छे च्छी बात है सुनते चलेंगे आप एक तो policy is a contract entered into between the insurance company insurance company जिसको हम यहाँ पर कहते है इंशूरर एक्जाम में बोल सकता है कि जला बताओ insurance company को हम क्या बोलते है insurer बोलते है या फिर insured बोलते है तो insurance company जो insurance मतलब जो business ले रहा है जो insurance करके देता है वो insurer होता है मेरे बच्चे और जो client होता है जो customer होता है मेरे आपके जैसे लोग होते हैं वो आपके यहाँ पर insured होते हैं मतलब जिसका life insured होता है तो insurer और insured word आपको पता होना चाहिए पोलिसीज हमारे पास यहाँ पे टाइप सो पोलिसीज देखो मैंने स्टार्टिंग में कहा था अब यहाँ पे फाइर पोलिसी हमें पता है जिसमें फाइर मरीन यानि की पानी से आपका जो रिस्क होता उसको आपके एका बर्गलरी इंशुरेंस मतलब कि लॉस ओफ थेफ्ट आर कवर्ड तो हो सकता है कि एक्जाम में आ जाए कि लॉस ओफ थेफ्ट आर कवर्ड अंडर और चार आप्शन रहे जी फाइर मरीन बर्गलरी और मिसलिनियस तो आपको यहाँ पर टिकमा करना है अगर यह नहीं आप्शन में है यह और यह है तो फिर मिसलिनियस पर टिकमा करना है याद रहेगी बाद यह सर्थ मिसलिनियस इंशोरंस पलिसी में अब क्या बच गया बाकी के सारे अपका एक्सिदेन्क है फैलिटि इंपलोई का दिदा है कोई लॉस ओफिट पॉलिसी आपका है फायर में इस पड़ा था ना गूरूपर में इंशुरंस क्लेम आपका एकसेडेंट देथ इंप्लॉई सभी आपका मिसलेनीस में कबड होंगी लाइफ इन्शुरंस पॉलिसी का भी दो फॉर्म होता है एक होता इंडॉमेंट एक आपका whole life policy इंडोमेंट policy के अंदर में क्या होता है जी कि आप insurance company को बोलते हो कि देखो जी मैं आपको premium pay करूँगा और अगर मेरा age इतने साल का हो जाता है वो depend करता है कि आपने क्या agreement किया है जिनले लोग 60 years के बाद का ये करते हैं इंडोमेंट policy के देखो जी मैं हर एक साल आपको premium pay करूँगा 60 years का अगर मैं हो गया और मैं जिन्दा रहा तो आप मुझे इतना payment करोगे अगर मालो 60 years के पहले ही मर गया तो फिर आप मेरे जो family है उसको आप इतना payment करोगे इसको बोलते हैं इंडोमेंट policy मिरे बचले आज के टाइम पर ना जनरे लो क्या बोलते हैं इंडोमेंट policy ले लो क्योंकि मरने के बाद कौन क्या होगा किसका कौन सोचता है इसके बारे में तो लोग इंडोमेंट policy लेते हैं कि अगर मैं जिन्दा रह गया इसका benefit मिलता है this is called whole life policy sir लो light गई आगे सर कौन सा policy लेना ठीक रहेगा तो मेरे बच्चे मैं आपको बता दूँ कि यहां पे depend करता है कि आप कौन सा स्लेक करते हो यहां दखना जो endowment policy होता है इसका premium हमेशा ज्यादा रहेगा as compared to आपका whole life policy से क्योंकि यहां पे श्योटी दो चीज़ का मर गए तब भी नहीं मरे तब भी आपका तो insurance company यहां पे heavy premium charge करती इसके मुकाबले वह आपको सोचना है कि कौन सा policy लेना चाहते हो लिग भी दिया premium in whole life policy would be less as compared to endowment policy आपका ठीक ना यह सारी बाते वनमार्क कोशन के लिए आपके लिए relevant है principle of insurance theory के लिए इंपोर्टेंट है वनमार्क कोशन के लिए इंपोर्टेंट है आप इस बात को दिहान रखेंगे सुनिये दिहान से इंशोरेंस के क्या क्या principles से सिधान क्या है principle of indemnity indemnity का मतलब क्या होता है जी कि भरपाई करना अगर मेरा कोई loss हो गया तो उसकी भरपाई करना देसे को आपका principle of indemnity यहां पर जो इंशोर है मेरे बच्चे मतलब इंशोरेंस company उसको बोलते है indemnifier indemnifier और जो इंशोर्ड है उसको बोलते है indemnified इस सब important point है एक एक नमबर कोशन के लिए यह contract of indemnity है only those who suffered loss are compensated to the extent actual loss of suffered by them जो गारी का हमने इंशोरेंस कराया तो गारी का accident होगा तभी तो के लिए मिलेगा इससे थोड़े में मिल जाएगा risk को insured करके आप profit नहीं कमा सकते यह नहीं कि भया मेरी गारी पांच लाकी है अब यह काम करो मुझे छे लाक रुपे पे कर दो या फिर मतला ऐसा नहीं हो सकता है आपके loss को compensate करने की बात की जारी है insurable interest यह भी बड़ा important है अगर मैं चाहता हूँ कि मैं किसी का insurance करा हूँ अपना चाहे किसी का भी तो मैं उसी के भिहाब पे insurance करा सकता हूँ जिसमें मेरा interest है for example मैं अपनी wife का insurance करा सकता हूँ मैं अपने बच्चो करा सकता हूँ अपने momie papa करा सकता हूँ क्योंकि उन्हें मेरा interest है मुझे उन से लगा हूँ है उनका मेरे से जुड़ा हूँ है मैं किसी third person जिसको मैं नहीं जाटता उसके against मैं insurance नहीं करा सकता सर ऐसा क्यों है दोको इसके बहुत रिजन से एक रिजन में बताता हूं कि अगर मालों कि एक कोई भिखारी ए रोड पे अब मैंने उसके अगेंट्स प्रीमियम पे करके पांच सो करोड रुपे का इंसुरूर्ण्स करा दिया कल उसको मार दिया तो मुझे पांच सो करोड मिल interest all and sundry all and sundry cannot enter into the contracts of insurance if a person has insurable interest then only he can he or she can insured the life of other in the absence of such interest the contract will amount to wagering contract visiting contract ठीक समझकर ना contract will be amount to wagering contract मतलब कि उसको हम आपका valid नहीं मानेंगे ठीक ना तो एक तो principle of insurance में principle of indemnity आ गया insurable interest आ गया principle of unmarine final यह क्या है कि इसका मतलब होता है it means contract of utmost good faith in a contract of insurance there is an implied condition की आपने एक-एक material fact जो है आपके life को लेके या जिसका आप insurance करा रहे हो उसको अपने disclose किया है पर चिया देखना insurance के अंदर में हम यह मानते हैं कि जब आप के इस वह insurance करा होगे जैसे मालो life का ही करा रहे हो तो अगर आपको कोई बिमारी है कोई stress है कोई कि दिकत है तो वह आप उसको disclose करोगे अगर आपने disclose नहीं किया और बाद में पता चला वह happening होने के बाद तो फिर claim आपको नहीं मिलता तो यहां पर एजंप्शन है कि प्रिंस्पल अप मरें तो यह तीन जो है वह तो सही है चौथा जो होगा वह गलत होगा लाइफ और नॉन लाइफ इंशूरंस में क्या डिफ्रेंस से जाए यह भी आपके लिए बन सकता है थियोरी का कोशन मरें बच्चे लाइफ का नोट भी इंशूर्ड इट का ओनली बी एशूर्ड बट बाक को समझेंगे देखो जारा क्या बता रहा है और लाइफ का आपका जो फानेंशल स्टेट्मेंट है वह आपका फॉर्म एक अंदर में है जिनल वालों का फॉर्म बी के अंदर में ऐसे बहुत सारे डिफ्रेंस हैं जो आप यहां पर बना सकते हैं तो हीमन लाइफ का नोट ब हम प्रीमियम पे करते हैं लेकिन जो आपका दूसरा वाला होता है वह आपका शॉर्टरम कोंट्रेक्ट होता है क्योंकि जनली वह एक साल के लिए होता है लाइफ इन्शूरंस को हम एस्षूरंस भी कहते हैं बट उनको हम इन्शूरंस ही कहते हैं डिटर्मिशन ओप्रॉफ समय कुछ आपको प्लडडर ना मेरे बत्चे एक तो ऑड़िट जो होता है इन्सोरन्स कंपने का वह एज्फर कंपनी हे 2013 होता है पुश सकता लिस आफ जी इन्सोरन्स कंप्र का आर्डी काौन गवन करता तो कंपनी तूर ठूर टू था सीम कह हुः प regression सीज इन विच शैल वी मेंटेंड इन रिस्पेक्ट ओब एवरी मतलब हरी चीज आप उसका रिकॉर्ड मेंटेंड करेंगे स्टाट्ट्री बुक्स जो आपको मेंटेंड करना पड़ेगा इन्सूर्ण्स कम्पनी को मरे बचे यह तो है रेजिस्टर पॉलसी कौन-कौन सी पॉलसी आपने लिवी है नेम एडरेस ऑपॉलसी होल्डर देट वेन पॉलसी वाज अफेक्टेड रिकॉर्ड अभी तक क्या-क्या है तो स्टाट्टी बुक में एक तो है रेजिस्टर पॉल आपके कौन कौन से एजेंट है जो आपके विहाब पे आपकी कंपनी के लिए काम कर रहे हैं इन सब का यह तीन तो स्टैट्ट्री बुक्स के अंदर में कवर्ड होंगी इनका डेटेल आप पढ़ जाएंगे मुझे पता है कोई बड़ी बात नहीं है इसके बाद मेरे बचे इसके यह स्टैट्ट्री रिकॉर्ड के बाद कुछ और भी बुक्स है जो आपको मेंटिन करना पड़ता है कुछ न अनुटी का मतलब की आप मुझे एक लंसम अमाउंट अभी पे कर दो मैं आपको एक आफ्टर अटेनिंगे सब्सक्राइज मैं आपको कुछ अमाउंट अनुवली अमंतली आपको पे करते रहूंगा है ना तो अनुटी रेफर्स तो फिक्स अनुवल इंस्टॉल्मेंट मे वो लंसम इकठा माउंट जमा कर देता है पेड़ पोलसी का मतलब क्या होता है जी अब पोलसी ओल्डर हुएज डिफिकल्टी इन पेइंग दे प्रीमियम में बी अलाओड अन ऑप्शन तो गेट दे पोलसी पेड़ पाद जितना आपने प्रीमियम पे किया उसी को फुली पेड़ प्रीमियम और वह उसके समें की पोलसी का जो वैलू ने बच्चे वह भी प्रोपोर्शनेटली कम कर दिया जाएगा जैसे की आपका पेड़ वैलू अगर हमें निकालना तो क्या करेंगे जितनी पोलसी की स्टार्टिंग में वैलू थी समेश्योड इस अब ध्यान था और हम लोगों ने अभी तक क्या किया कि छे ही प्रीमियम पे किया आउट ओफ आपका मालो दस तो पेड़ वैलू कितना हो जाएगा आपका यह बारे लाख रुपे यह निकि बारे लाख रुपे कहीं पोलिसी माना जागा एक और यह आपको पेमेंट कर दिया जाएगा वही या तो यह बोलगा है फिर नेक्स्ट इयर में बोनस इन रिड़क्शन और प्रीमियम आपको पता है इंटरिम बोनस जो इस साल का बोनस इस साल ही पे कर देते हैं बिट्विन टू वेलोशन बैलन शीट आपका ठीक ना यह आपका निकल क्या है रिवर्जनरी बोनस मैं वह ने दो कंपनी से इंशोड कराया है तो उसको बोलते हैं डवल इंशोरेंस वें दे सेमरेस्क एंड सेम सब्यक्ट मैटर इज इंशोरेंड वित मोर दैन वन इंशोरेंस नाम आपको या दखना पड़ेगा सीडिंग कंपनी का मतलब होता है जिसको बिजनिस सीड करते जि यह हमारा रहा आपका नमबर टू और यह हमने क्या किया बच्चे एंड यह हमने क्या समाप्ट हमने समाप्ट किया किसको जी समाप्ट किया आपका इंशोरेंस कंपनी को इंशोरेंस कंपनी को झाल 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 आपने स्टेडी क्या हुआ है और आप यहां पर मेरे साथ रिविजन के लिए बैठे वे तो कॉंसेप्ट हम बहुत जादा फोकस नहीं करेंगे क्योंकि आपने सिखा होगा मुझसे चाहिए अपनी फेकल्टी से हम लोग उसका क्विक रिविजन करेंगे और साथ इसाथ जो वन मार के कोशन बन सकते हैं एम सी क्यू बन सकता हम उनकी त्यारी करेंगे ठीक ना तो सुनी जड़ा पहला टोपिक हमारा बैंकिंग कंपनी में इंट्रेस इंकम रिकोगनिशन औन लोन्स एडवांसेज बैंक ने जो लोन एडवांसेज दिया बच्छे उस और इसको शॉट में इन पीए भी कहते हैं परफॉर्मिंग एसेट्स यानि कि जिस पे बैंक रेगुलर इंस्टॉल्मेंट रिसीव कर रहा है बिना किसी डिफॉल्ट के या फिर अगर डिफॉल्ट नाइंटी डेज तक का भी हुआ है नब्बे दिन मतला अविदा कस्मर न नब्बे दिन तक में का डिफॉल्ट क्या पेमिंट करने में तो भी हम उसको एक नॉर्मल रिस्क मानते हैं और परफॉर्मिंग एसेट्स के अंदर कबर होता है परफॉर्मिंग एसेट्स पे इंकम का रिकोगनिशन हम एक्रूल बेसिस पे करते हैं लेकिन जो नॉन इस इंकम की बात कर रहे हैं एक शॉर्ट सा मैंने एक एग्जांपल भी रखा हूँ है जैसे कि इंट्रेस्ट और लोन्स एडवांसेट ऑफ एक कमरिशल बैंक बता रहा है रूपेजी इन लेक्स परफॉर्मिंग एसेट्स नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स तीन तरगी का लोन है टर्म लोन कैश क्रेट बिल्स परचेज और डिसकाउंटेड तो परफॉर्मिंग एसेट्स पे अगर हम देखे कि कौन सा इंकम मानू तो परफॉर्मिंग में क्या होता बचे इंट्रेस अर्ण यानि कि एक्रूल बैसिस पे इन तीनों को एड़ कर देंगे जो नॉन पर इंट्रेस्ट अर्ण यानि कि एक्रूल बैसिस एन पीपे जो रिसीप्ट होता है उसको इनकम मानते ठीक न अगला टोपिक जो हमारे पास है अगला टोपिक आपका रिवेट ओन बिल्सकाउंटेड यह रिवेट ओन बिल्सकाउंटेड क्यों जड़ा बताइए हमने इसको बोलते हैं रिवेट ओन बिल्सकाउंटेड इसको कही नाम से आपने क्लास पराओगा रिवेट ओन बिल्सकाउंटेड कहते हैं प्रोविजन फोर प्रोविजन फोर अन एक्सपाइड अन एक्सपाइड डिसकाउंट भी इसको कहते हैं तो आप परशान नहीं होना एक प्रोविजन मेट फॉर अनएंड इंकम डिस्काउंट जो हमने कसमर से कमाया लेकिन उस डिस्काउंट का वो पार्ट जो हम करण्ट येर में इंकम नहीं मान सकते हैं ना विकॉज ऑफ आपका एक्रूवल कॉंसेप्ट वह आपका क्या होता है यहां पे प्रोविजन फॉर अन मैं आपको याद दिला दूं कि हम लोगोंने क्या किया था हम लोगोंने क्या किया था क्लास के इंदर में तो एक मैंने शौर्ट रिविजन आपके लिए रखा हुआ यहां पे कोशन के रूप में जैसे यह एक टाइम पिरेड आपका है यह टाइम पिरेड जो 1st April 2021 से आप भी करना कुछ चेंज करूंगा तो और जो भी आपको मैं लिखवाता हूँ ना आप चाहो तो इस पर लिखते चलो इसी नोट्स को पर में आपको फायदा मिलेगा रिविजन के टाइम पर एंड मेरे बच्चे 31st मार्च 2022 है इस कोशन में मान लिजए आपका इस टाइम पिडिट कहता है कि स्टार्टिंग में रिवेट ओन बिल डिसकाउंट यह वो अमाउंट है जो पिछले साल हम लोगों onesnay discount कमाया होगा बड़ पिछले साल हमने income नहीं माना होगा उसको इस वार हम income आनेंगे तो हम क्या करेंगे बताईए हम लोग क्या करेंगे इस rebate on bill discount को इस वार income में convert कर देंगे एंट्री क्या होता था या interest and discount earned, दोनों में से कोई भी नाम ठीक है, क्योंकि हमारे SPL में heading का नाम होता है, interest and discount, तो कोई दिकत नहीं है, कितना amount हमारा हो जाएगा जी, 4000 and 4000 का amount आपका, इसकी entry है, जो discount हमने current year में receive किया, मुझे बताओ, उसकी entry क्या होते थी, तो हम लोग करते थे, एक तो मैं पूरी entry समधा दे रहा हूँ, याद कीजे, bills purchased and discounted, जितना bill हम लोगों ने customer से purchase किया है, उसको हम बोलते थे, bills purchased and discounted, इसमें से discount का amount काड़ कर, बाकी पैसा customer के account में हम जमा कर देते थे, कि customer आपको जमन है, वो निकाल लेना, और bank ने जो discount कमाया, हम उसको बोलते थे, यहाँ पे to discount earned account discount earned account, याद है आपको यह हम लोग काम क्या करते थे, तुबर बच्चे, question में फिलाल क्योंकि है, रिविजन कर रहे है, सारे cases कराने मुश्किल है, जितना discount आपने customer से receive क्याना, सिव में वह बात बता रहा हूँ कि 5 lakhs रुपीज का amount, हो सकता है कि 60 lakhs रुपीज का bill रहा होगा 60 में 5 lakhs bank ने discount का लिया और 55 lakhs customer को दे दिया, ठीके न, यह entry बना होगा, साल के end में हम लोग क्या करेंगे, जी साल के end में, तो साल के end में आप कहता कि जितना discount earned किया, उसमें 30,000 इस बार का income नहीं है, क्योंकि वो unexpired है, उसका period आपका अगले साल का है, तो अगले साल में आ नहां पर कम कर देंगे, बताओ कितने से कम कर देंगे, अपका 30,000 रुपीज से, और फिर यह हम कहां transfer करेंगे, to rebate on bill discount, to rebate on bill discount कह सकते हैं, एक नाम और दिया था, unexpired discount कह सकते हैं, meaning same है मरे बच्चे, आप examen confused नहीं हो जाना, कुछ भी कहाँगा, विल गेट the same meaning, अब इसक account earned, वो amount हम कहां transfer क्या करते थे, अपने profit loss account में, अभी format का भी revision करा दूँगा, अब चिंता नहीं किजे, बहुत अच्छी तरीके से, फटा फटा माते हैं, यह amount कितना बनेगा बच्चे हो जड़ा बताइए, तो 4000 का यह discount earned, प्लस 5 lakhs का यह discount earned, और इसमें से कहता है कि 30,000 इस इक्जाम में हो सकता है कि आप से पूछ दे कि, show the treatment of rebate on bill discount in financial statement, possibility है कि पूछ देगा आपको, तो परशान थोड़ा ही होना है, आप मुझे बताइए, कि यह जो आपका rebate on bill discount है, हम इसका क्या treatment करेंगे, तो मुने बच्चे treatment हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है, पहला treatment, कि ज भी हमने discount earned किया, जितना भी हमने income कमाया, उसमें से क्या करेंगे, इसको minus कर देंगे, मैं इसको debit करने के मतलब क्या, हमने इसको minus कर दिया, मतलब इस साल जो discount का income हुआ, उसमें सिब 30,000 minus कर देंगे, और यह जो rebate on bill discount हो, वो कहा जाएगा, balance sheet के अंदर में, किसी को याद है क जाएगा, कि balance sheet के किस heading में जाएगा, यह sir, reserves, sorry, क्या था, provisions and contingency, जितने भी आप provisions बनाते हैं, सब उसी में जाते है, schedule कौन सा था, आप भूल गया, मुझे याद है, बचिंता नहीं करना, आगे उसका revision कराऊँगा, वो schedule 5 हुआ करता था बच्चे, तो यह आपका एक treatment क्या ह हुआ, मैं आपको बता दू, एक treatment, यह देखे, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, कि आखर exam में आ जाए, तो profit loss में क्या करेंगे, profit loss में क्या करेंगे, तो मैंने कहा कि देखो जी, profit loss में, यह आपका पहला, deduct from interest and discount received during the year, है न, deduct कर दो आप, यही तो काम किया, हमने वहाँ से deduct कर दिया, और balance sheet में क्या करेंगे, author, sorry, मैंने research and consistency बोल दिया था, balance sheet में क्या करेंगे, author liability and provisions, schedule 5 के अंदर में क्या करेंगे, इसको दिखाएंगे, अरे किया है, हम लोगों ने, कितने मस तरीके से class में practice किया है, या मेरे बाकी बच्चे जो मुझसे नहीं पढ़े हैं, वो उन अगली बार मानेंगे, जो अगली बार जाएगा, वो balance sheet में जाएगा ही जाएगा, तो other liability and provisions schedule 5 के अंदर दिखाया जाएगा, बहुत important है, treatment भी, या पूछ सकता है, one mark में, या MCQ में, कि जड़ा बताओ, रिवेट on bill discounted balance sheet के किस heading के अंदर जाता है, या किस schedule के अंदर जाता है, तो schedule 5 याद रखेंगे, and other liability and provisions आपको, ठीक न, ये बात याद रखेंगे, एक और भी तरीका हमारा institute कहता है मेरे बच्चे, वो पता है क्या बोलता है, जो दुसरा तरीका बताओंगा न, वो बस theoretically या पास मत करो, ये entry pass मत करो, end में, तो फिर आप income कितना दिखाओंगे, 4 प्लस 5, income जो है न, profit loss में वो कितना दिखा दो, 5,4,000, income आप कितना दिखा देजिए, 5,4,000, और उसके बाद न, साल के end में, profit loss account से, profit loss account से, एक provision बना दो, provision, provision for unexpired discount, provision for unexpired discount कह दे, या, रिवेट on bill discount, meaning से में, मैं पहले बता चुका हूँ, कितने का जी, 30,000 का, तो इसका भी तो meaning सेमी हुआ, मेरे बच्चे, आप क्या करो, जो, profit loss में, या तो 474 दिखाओ, या फिर दूसरा तरीका, कि profit loss में, 5,4,000 का income दिखाओ, और 30,000 का आप expense दिखाओ, तो ultimately वही amount आजागा, 474, ये भी तरीका आपको ध्यान में रखना है, एक्जाम में हो सकता है, कि अगर आप से पूछ दिए, तो आपको पता होना चाहिए, तो ये देखिया आप यहां पे, मैंने इन ही बातों को यहां पर लिखा हुआ है, कि एक तो यह बात, दूसरा, show under the provisions and contingency, हमारे SBL में एक heading होता है, provisions and contingencies, तो provisions and contingencies के अंदर में क्या करेंगे, हम उसको provision को दिखा देंगे, मतलब या तो इस income सही मैनस कर दो, या provision, मैं इसको दिखा हूँ क्या, ये देखो, आपका format भी मैंने रखा हुआ है, मैं तो चाहता हूँ कि एक-एक point का मैं अपने बच्चता कि एक्जाम को में कुछ आ जाए और मेरे बच्चे ना कर पाएं, और ये मतलब कि याद अखना, ये revision जो करा रहे है, एक्जाम से दस दिन, पैंदर दिन पहले भी अगर आप इसको एक बार स्टड़ी कर लेंगे, तो आपको मतलब फटा पट सारी चीज़े SPL होगा, कहां लिखा है, मैंने, यहां नीचे होगा, जो हमारा statement of profit loss, यानि कि जो profit loss बनेगा मेरे बच्चे, उस profit loss account में हम लोग क्या करेंगे, कहां चला गया बदमाशी, यह रहा, यह देखिए, आपका, हमने दो तरीका बता, या तो जो आपका interest earned है, मतलब ये interest and discount है आप फिर इसके अंदर में total income दिखाई है, और यहां जो provisions and contingency है, इसके अंदर में क्या करो, rebate on bill discounted, आपकी मर्जी है, यह दोनों treatment आपको यहां पर पता होना चाहिए, और इसी बात का हमने क्या किया उपर में आपके साथ discussion किया हुआ है, कोई doubt इसके अंदर में नई से, अब द इनत किया इसको ready करने के पहले ताकि मेरे बच्चों कोई concept छूटे नहीं, यह देखिया आप यहां पर, मैं आपको बता हूँ, यह अमने आपको discuss कर दिया था, अब हमारा अगला concept यहां पर है, अगला concept कि यह जो आपका unexpired discount है, cases for computation of unexpired discount, यानि कि यह जो आपका unexpired discount का amount है, कहां चला गया, मतलब यह 30,000 का, इसको निकालने के लिए examiner कोशन में कैसा कैसा game खेल सकता है, तो पर बच्चे, इसको खेलने के लिए, या तो यह discount का amount, unexpired amount, आपको already कोशन में दिया रहेगा, जैसे यहां पर दिया था कि भया, 30,000 आपका है, तो आप भगवान का शुक्रिया आदा करना, thank God की भगवान, हमें competition से आपने बचा द हैंगे, मतलब दो नमबर का होगा, तीन नमबर का होगा, जब यह निकालना होगा, तो मैंने क्लास में आपको दिखाए, आप दस कोशन की हैं, जहां पर इसके कोशन में टेंटें मार्क्स में भी आए हुए, पढ़ा है, पढ़ा हम लोगे ना, एक पर smile तो पास को रहें कि हां सर, हमने सब पढ़ा हुआ है, बदमार्क्स, तो उस केस में आपको फिर अच्छे मार्क्स मिलेंगे, बट एनिवे, अगर ये आपका है, तो थैंग गोड, लेकिन दूसरा केस, इसको निकालने के लिए, एक्जाम में क्या करेगा, एवरेज मन्स देदेगा, ओल बिल का मतलब ये जो आपका कहता है कि बैया, जितने भी बिल है न, वो आपका जो बिल परशेज किया गया है, वो कह देगा कि बिल्स आपका जो परशेज है, जो परशेज किया गया है, वो कह देगा कि बैया, 60 लैक्स रुपिज का है, है न, ये आपको देदेगा, और कह देगा, average month for unexpired period मतलब unexpired period मतलब कि ये period जो period आपका अगले साल में जाएगा उसका वो average period बता देंगा, वो कहेगा कि भी या अवरेज जो period है, बिल का नहीं unexpired, मतलब जो अगले साल जाएगा unexpired, जो अगले साल जाएगा वो कहता है कि मान लो आपका two months है कुछ भी बोल सकता है हम लोगों ने कई तरह के questions किये वें सारे case को पर बें और कहता है कि rate of discount भी दे देगा वो कहता है कि जो rate of discount है rate of discount वो कह दिया मानलो कि आपका 10% है तो आपको unexpired discount निकालना निकाल सकते हैं कैसे निकालेंगे यह 60 lakhs रुपेज का amount इसके बाद मेरे बचे rate of discount कितना बता रहा है 10% पर एनम यह पर एनम लिखा रहेगा आप चिंता नहीं करना और कितने महिने आगे जा रहा है जी two months two by 12 तो ऐसे करके भी यह amount आप पता कर लेंगे यह हमारा दूसरा केस है तीसरे वाले केस में amount of bill bill unexpired मतलब कि वो यह total bill बताने के बज़ाए इस period में कितने सारे बिल आगे जाएंगे कितने बिल अभी आगे जाएंगा उसका amount बता देगा मालो कहता है कि 20 lakhs का bill है जो bill अगले साल जाएगा वो सिर 20 बाकी बिल इस साली खतम हो जाए जाएगा मालो वह 10% है तो हमने 10% लेलिया आपका और कहता है कि आपका जो एवरेज मन्स है अनेक्सपाइड का तू मन्स तो मालो टू बाइट वापका हो गया तो जितना भी होगा हम उसकी हिसाब से उसको निकालेंगे इस वाले केस में सारा बिल आगे जाएगा और इस व जा ये जो पांच लाग रुपे का आपने जो डिस्काउंट पूरे साल में कमा खाता हो ये पांच लाख रुपे का जो डिस्काउंट है ओनेन एवरेज ये कह दया कि फाइड हेगा कि अमाउंट आप डिस्काउंट यनिकि rude आए राएगा और एवरेज मन्स ओअनुम क् मैं इसलिए बार-बार आपको समझारों मेरे बच्चे हो सकता है कि एक्जाम में वन मार्क में ही आ जाए कि भीया इतने कबिल था ये चीजे जरा बताओ कि रिवेट ओन बिल्ड इसकाउंट का माउंट कितना होगा आप निकाल सकते हैं एंट्री काएगा तो भी आपको कमपुटेशन करना होगा कुछ भी कह दे मेरे बच्चों को मेरे बच्चे इतने स्ट्रॉंग हो जाएंगा ना कि कोशन को फटा फट सॉल्व करेंगे है ना तो इस बात को ध्याना करेंगे सारे केसेज पे मैंने कम से कम आट हजार दस जर बी जहां देना होता बच्चे कि यह जो आपका कम्पुटेशन ओफ डिव डेट ओफ बिल्स फॉर कम्पुटेशन ओफ अनेक्सपाइड एक कोशन हम लोगों ने किया था एक क्या दो तिन कोशन किये थे जहां पे बिल्स जो थे ना एक दो तीन चार पांच है कई सारे बिल थे और हर एक बिल का अलग अलग आपको डेट बता रहा था याद है आपको पर बच्चे यह आपका है यह कब चलेगा इफ details of if details of if details of separate bills separate my bills are given bills are given मतलब एक possibility आपके एक्साइम में है कि बिल क्या होगा जी शेपरेट सेपरेट होंगे बच्छे मतलब वह पांचे बिल आपको बता देगा बिल का में आपको पिरेड़ बतादेका कि बिड़ेट निकालना होगा और डिूडः निकालमे के बात फिर आपको अनकम डिसकाउंट निकालना होगा याद और बाते से भी यहां पर बताऊंगा कि अगर कई सारे फैल आपको दिया हुआ है 1 2 3 456 कई सारे बिल और सारे बिल का अलग-अलग का अमांआंट और अलग-अलग कहता है यह फूर मांस加ब रही टू मन्स का विल है यह five months का यह 60 days का यह 50 days का ऐसे कोशन ने दिया तो में क्या-क्या ध्यान देना होगा वैसी कोशन में पहले आपको निकालना होता है due date of all the bills सारे विल कम क्या निकालते due date due date निकालते समय क्या ध्यान रखेंगे कि एक तो जब भी due date निकालेंगा जैसे मालो कि यह जो बिल आपका एक जनवरी का है एक जनवरी का और कहता है कि 20 days का आपका बिल है तो यह इसका due date निकालने के लिए जो date of bill drawn है हम उसको exclude करते हैं यह सारी बाते वर्मार कोशन में भी cover होंगे mcq में भी cover होंगे और no doubt की बड़े कोशन में solve करने के लिए तो important है ही मेरे बच्चे हमेशा जब भी ऐसा कहेगा तो बिल में आपको 3 days का grace period को add करके ही due date निकालना है जब तक कि वो bill आपका on demand ना हो जाए है ना तो उस case में मतलब बाकि हमेशा आपका 3 days का grace period एड़ करते हैं हमेशा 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 करना होगा कोशन में कि कहीं वो जो 3 days का add करके जो date आ रहा है कहीं वो आपका national holiday तो नहीं है कही गेस्ट holiday तो नहीं है कही अगर ऐसा होगा क्य मैं भूल गया प्रिपोर्ण करते से बदमाश अगर plant holiday पर हमारा 3 days add करके date पढ़ना तो हम एक दिन प्रिपोर्ण करते हैं और अगर sudden holiday होता है तो हम next normal day जो कोशन बताएगा उस दिन को मानते वे due date हम कोशन को आगे solve करते हैं तो पहले तो आपको सारे bill का क्या निकालना फिर उसके बाद हर एक bill का अलग अलग आपको निकालना होगा unexpired period मतलब जैसे कि आपका bill जो है due date जो आया आपका मानलो की bill 1 का due date जब आपने निकाला तो आ गया 28th April निकल के आ गया मानलो आपका तो अगले step में हम लो क्या करते थे unexpired period निकालते थे unexpired period वो कैसे निकाल का end होगा मालो 31st मार्च तो 31st मार्च के बाद ये कितने दिन है हम उसको निकालते जिसको बोलते है unexpired period हम उसको बोलते क्या बच्छे unexpired period आपका याद है ना कि पहले हम बिल का क्या निकाले due date और क्योंकि रिवेट ओन बेल डिसकाउंट 31 मार्च के बाद के पिरेट का न एक एक रिवाद करेंगे को एक एक अप्रिल से शुरूबात करेंगे 28 गवाद तो 28 बिल मतलब शुरू कब सोगा नेक्स विरक का फॉस्ट दे से और एंड कब होगा जब आपका डिव डेट आएगा उतने पिरेट का हम निकालते हैं तो यह आपको क्या करेंगे वही बता it is taken from first day of the next year to the date of due date of every bill फिर तीसरे में क्या करेंगे जी जब हमारा unexpired period निकल गया तो अब हम हम हरे का अलग-अलग क्या करेंगे discount निकालते थे separately उन सारे amount को हम add करते थे और फिर हम entry pass करते थे साल के end में entry क्या बनता था वही discount earned to rebate on bill discount account account यह आपको ध्यान रखना है यह हमारा second point का आपका revision वह अच्छी questions बन सकते हैं मजह की मजह की बात यह कि जब question mcq में आता है ना जब mcq में वन मार्क में आता या theory में question आता है तो प्रचे हमने सब कुछ पढ़े हुए वही वह क्या करेंगा practical के concept को भी theory में convert कर देगा theory के भी अभी अलग से मैंने रखे वे मतला ऐसी possibility होती है तो be ready for everything आप इतने strong हो जाओ आज की कुछ भी पूछे को दिकत ना हो third concept है creation of provision for doubtful dates डेटर्स पर प्रोविजन बनाना अब यहां पे तो मैं कैसे बता हूँ बट एक बार फिर से आई जड़ा फटा फट रिविजन डेटर्स पे provision for doubtful dates को बनाने के लिए हम लोग assets को मेरे बच्चे हम classify करते हैं कितने पार्ट में चार पार्ट में बैंक जो है have to classify then advances into four category पहला क्या होता standard assets हम standard किसको बोलते था जी मतलब कि performing assets अरे वह interest income जो हमने रिक अगनाइज किया था उसके लिए जो पी ए एन पी ए किया था था ना तो पी ए को यहां पर क्या बोलते है standard assets तो पी ही हमारा standard assets है अब मतलब क्या जिसमें कोई default नहीं है यह default है भी तो normal risk तक ही है normal risk कितने को बोलते है up to 90 days अगर किसी से default अभी 90 दिन तक कही है तो हम उसको बोलते है क्या आपका standard और NPA को हम तीन पार्ट में divide करते हैं अब यहां पे एक तो substandard doubtful loss assets यह भी example के लिए बढ़ा ही important है कि यह जो classification होता है वो एक PA और NPA में है PA पी ना बोलके standard assets बोलेंगे जो इसका definition है वही मैंने नीचे दिया भी है मैं भी बता रहा हूँ जो इसका definition होता था वही आपका standard का होगा और जो हमारे NPA होते थे non-performing assets मेरे बचे इसी कुम तीन पार्ट में divide कर रहे है सब standard doubtful and loss ठी प्रविजने के लिए मैंने कुछ लाइन अगर नहीं पढ़ाना तो यह भी आपको पढ़ जा रहा है क्योंकि इन नोट्स के अंदर में एक एक लाइन मेरे बचे आपको बहुत ही important है और बिलीब कीजिए अगर इस marathon का एक एक नोट्स आपने पढ़ लिया ऐसे मैं 99% चीज doubtful and loss assets आपका standard के अंदर में क्या होता है कि assets which do not disclose any problem मतलब कोई risk नहीं है कोई दिकत नहीं है अराम से सबी लोग आपको payment कर रहे हैं या फिर which does not carry normal risk या दखना एक्जाम में पूछ दे कि बैंक के लिए normal risk कितने period का कहा जाता है तो up to 90 range up to 90 दिन तक का default अगर किसी customer ने किया तो हम बानते हैं कि normal है कुछ हो सकता है बाद मों payment करना शुरूर कर देगा ठीक ना तो standard का मतलब यह normal list का मतलब क्या होता है जी कि default is up to 90 बड़ा ही important है आपके एक मार्क से कोशने के लिए 90 दिन का period आपका फिर आपका आता है कि अगर 90 days के default को आप exceed करते हो तो फिर क्या में डिवाइड करना है तो अब आई जड़ा सब स्टेंडर्ड नबबे दिन से अगर exceed करेगा तो हम क्या बोलेंगा सब स्टेंडर्ड इसमें कोई भी कर्च कितने समय तूद मैक्सम रह सता है तो 12 months from the date of classifying NPA जब उसको NPA class 90 दिन के बाद आपको NPA में डाल दिये तो NPA में इस कटेगरी में आप कितने समय रह सकते हैं तूद मैक्सम बारा महिने हैं सिर्फ बारा महिने के बाद क्या होगा फिर आप बन जाएंगे doubtful assets अगर default अगर हम देखें मतलब यहां starting से तो पंदरा महिने का हो गया पंदरा कैसे तीन महिने का default आप यहां थें बारा महिने का default यहां तो पंदरा महिने के बाद यहां पर आ जाएंगे और जिस दिन आपको सब standard classify कर दिया गया था मतलब 90 दिन के बाद उस दिन से count करें तो इसके 12 महिने के बाद आब आ जाएंगे doubtful assets के अंदर में इसमें हम कितने समय रह सकते हैं exam में कोशन के लिए तो हम बोलेंगे maximum period कुछ भी नहीं है कोई भी प्रिस्क्राइब नहीं कि कितने समय चार साल जब तक बैंक को लगता है कि या इसको हमें रखना है doubtful में रखेगा या तब तक जब तक कि वह loss assets की category बिना चला जाए loss अगला category आपका loss assets की category में जाने के लिए क्या चाहिए जी यह भी आपको या दखना होगा या तो बैंक जो बैंक के वो कहता है भी या अप पैसा नहीं मिल पाएगा या बैंक का जो internal auditor है या फिर external है या फिर जो RBA inspector है इन में से कोई भी कह दे कि या आप डेक्लियर कर दो क कि आपका assets loss है तो loss assets की category में डालना पड़ेगा क्या loss assets की category में आने का मतलब assets lost हो गया है क्या वो badds हो गया है नहीं बच्चे badds हम तब तक नहीं बोलेंगे जब तक हम उसको अपने loans advances यानि की डेटर्स की category से हटा नहीं देते हैं loss assets का मतलब होता है कि now chances to receive the amount from that particular person is almost नील आपका तभी हम provision बना रहे हैं ये बात ध्यान लखेंगे बचे गलतिया करते हैं तो तभी हम provision बनाने के मतलब की हमें लगता कि हम पैसा नहीं मिलेगा लेकिन exactly नहीं मिलेगा तब तो फिर वो loans advance system हटा के badds बोल देते हैं उसको ठीक ना इस बात को द्यान लखेंगे small and micro enterprises होते हैं जिसको में शौट में क्या बोलते हैं SME small and micro enterprises SME इनको दीवे लोन पर रेट क्या है अधर commercial real estate पे कितना हो जाएगा जी वन परसेंट हाउसिंग ये एक नया रेट है इसको ध्यान लखेंगे housing loan extended at lesser rate सर ये क्या है आपने दिखा होगा प्रधान मंत्री housing scheme के अंदर में या फिर एक जो आपका हमारे देश में कई सारे government scheme निकालते रहती है कि अगर इतने से कम house का अगर घर है इतने से कम room का अगर घर है तो आप उनसे इतना ही रेट लेजिए concessional rate पे interest charge करना तो मुझे बैंक देखता है यार concessional rate पे जिसको हम दे रहे है वह मतलब एक weaker section है पैसा डूबने के चांसे जो वहां पे है तो इसलिए मुझे ऐसे लोगों पे rate government ने कितना प्रिस्क्राइब किया हुआ है 2% यानि कि housing loan अगर किसी बैंक ने दिया हुआ है lesser rate पे normal rate पे तो 2% है restructured loan पे कितना 5% सब class पढ़ा हुआ हम लोगों ने आप ऐसे मत देखो restructured loan का मतलब क्या होता कि कोई company का restructuring करने के लिए उसको revive करने के लिए loan कुछ दिया तो उस पे rate कितना 5% और other पे कितना 0.4% मुझे कोई आप में से बताए मुझे आप में से बताए क कि अगर एक्जाम में कोशन नहीं बताता कि कि किस rate से आपको apply करना है जी किस category में है तुम क्या करेंगे other loan का rate लगाएंगे मतलब provision बनाते से में 0.4% एक और मज़े की बाद जो बच्चे जलने जनरी गलती करते हैं वो ढूंडते हैं कि यार यह जो standard sets है यह जो rate है वो किस पे secured पे कि unsecured पे तो मेरे प्यारे बच्चो मैंने आपको बताया हुआ है कि यह rates जितने भी है अगर आप इस category के अंदर हो अगर आप इस category के अंदर हो standard में तो चाहे वो loan secured है चाहे अन सेक्योड है सबके लिए same rate है same rate है same rate है है ना इस बात को दिहान रखेंगे यह जो NP हो कि अब दो अलग अलग rate आएंगे क्या वो आपका secured है कि unsecured है देखो ना यहां पर अगर वो secured loan है तो rate कितना है 15% सर याद रखना पड़ेगा पदमाश सब क्लास में ने याद करा हुआ हुआ है मस्त तरीके से आपको 15% secured loan पे और unsecured rate कितना है 25% एक चीज और आप यह ध्य नखेंगे हमने इसे क्लास में किया हुआ है फिर भी सुन लिजिए unsecured infrastructure loan where some safeguard is available जैसे इसक्रो अकाउंट होता है तो अगर ऐसा है तो उस case में rate कितना होगा 20 unsecured पे secured पे तो 15% ही है unsecured जिसके अगेंस इसक्रो अकाउंट है तो आहां पे 20% बाकी बेकितना 25% मेरी बात समझ 5% 123 में कितना 40% more than 3 में कितना 100% सर बहुत फास चल दो बदमाश अगर मेरे सामने आप रहोगे तो मैं आपकी जिववा जो है जिववा जिसे बोला कि आपने सर फास चल दो मैं उसको निकाल लेता कसम से बोलना जूट नहीं बोलना अरे यह सारे topics class में आपने already पहले से पढ करके वह थोड़े लगाने वाला बारा 14 गंटे में पूरे मुझे महरसन आपको देना है तो यह बात आप ध्यान रखेंगे तो डाउट फूल में हमने क्या वोला सेक्योड हो तो 25-40-100 अंसेक्योड पे 100% आपका लो सेट्स पे क्या टेंशन करना वह सेक्योड हो चैंसेक्य पे कितना जी 100% का बनाएंगे प्रोविजन आपको डाउट नई सरह हम और आगे बढ़ते हैं बताओ कितने जल्दी समय गुजरते जा रहा है मुझे समय यह मैंने कोशन भी डाल दिया मेरे प्यारे बच्चों के लिए ताकि आपका रिविजन हो जाए यह देखिए आप य नहीं बताता कि लोन सेक्योर्ड है कि अनसेक्योर्ड है तो मेरे बच्चों आपको लोन को सेक्योर्ड मानते वे रेट को अप्लाई करना है मतलब जितने भी सेक्योर्ड वाले रेट है वह यह अप्लाई करना होगा याद रहेगी बात आपको यह सर तो सेक्योर डिट लगे है तो ठीक है जी 800 आपको सेक्योर हो गया 200 अंसेक्योर हो गया उसकी सबस्रेट लगाएंगे किया अपने कोशन किया आई थोड़ा थोड़ा बरिशब करने के लिए मैंने यहां पे क्या अब एक कोशन आ गया कैलकुल प्रोविजन आपका यह सेक्योर है इस उनको बताना जयी इस पहल जाएगा पॉइंट 4 पर सेंट आपका सबस्तने पें कि इयुक्त पर नहीं पॉइंड कर देंगे इसका 15 संट करेंगे 15 पर सेंट के क्लास में दिया हुआ doubtful category में आपका है कहता है कि one two three तो up to one year ये चला कि rate कितना हो जागा 25% one two three years में ये दोनों cover हो जाएंगे one two three years में rate कितना चला जागा 40% और more than three years में कितना चला जागा जी हमारा यहां पे 100% more than three में loss में कितना चला जागा 100% इन सबको add करेंगे उतने का ही provision बनेगा को डाउट नहीं सर्थ इसमें हमारे exam में जो और भी question बन सकते हैं theory में या mcq में उसके लिए में बता है treatment in financial statement इस provision का क्या treatment करूंगा तो मेरे बच्छे profit loss account में provisions and contingency का जो heading होता है उसमें हम इसको दिखाएंगे प्रोविजन ही तो है और balance sheet में जो आपका other liability and provisions schedule 5 है उसके अंदर में इसको दिखाएंगे बोलो नहां सर आपने इसका schedule क्यों ने लिखा क्योंकि आप बदमाश हो आपको मैंने रटाया हुआ है कि provisions and contingency जो आपके पास होते है SPL के अंदर में without any schedule जातूंगे कोई schedule नंबर नहीं था उसमें चारी तो schedule थे 1, 2, 3, 4 सुरी 13, 14, 15, 16 आपका तो इस बात को आप दिखाएंगे कोई doubt नहीं मैंने लिख दिया यह देखो अरे यह देखो मैंने लिखा है कि if not mention we always assume loans are secured and accordingly provisions are to be made up मैं इतना मेहनत किया क्यों नहीं लिखा मैंने इस बात को देहान दखेंगे फिर मने बचे एक case आपने पड़ा हुआ है provisioning in case of advances covered by guarantee of DIC जिसे अच्छा जो बचे मेरे paid classes में नहीं है मने बचे बैंकिंग का एक class पहला class भी मेरा already YouTube पे है आप उससे पढ़कर बहुत हट तक starting मने topic का अच्छा knowledge ले सकते हैं कि बिल्कुल आपने नहीं पड़ा है तो फिर anyway अम यहां पे आते हैं focus करते हैं अपने revision पे provisioning in case of advances covered by guarantee of DICGC cover and ECGC cover DICGC और ECGC का full form आपको याद दखना होगा अपने MC को लिए deposit insurance and credit guarantee corporation और ECGC यानिकी export credit guarantee corporation जब मैं छोटा बच्चा था आपके जैसा दिखता था तो मेरे exam में DICGC cover क्योंकि बहुत पहले सारा इसका full form पूछा हुआ है तो आप इस बात को दिहान दखेंगे क्या पुणा था जी इसके अंदर में यह जो भी इस cover जितना भी amount government ने इसके अंदर में आपको guarantee दिया है कि अगर आपका पैसा डूबेगा तो मैं पे कर दूँगा हम उस पे कोई भी provision नहीं बनाते कोई भी ने निल इस बात को ठीक से समझाने के लिए मैंने एक खास एक कोशन अपने booklet का आपके पास रखा हुआ है याद कीजिए मेरे साथ बताओ जल्दी से कि आप कैसे सॉल्व करते थे जी अगर हमें दिया इसी जी सी कबर की बात कर दे तो तो सिवी बेंग निमटेट अरे स्यूशी का बैंक भी यह बहुत सारी शखाएं हैं मैं कैसे varsa इंडिया में नहीं है इंडिया सारी बाहर है सारी बाहर मेंने खोला हुआ हुआ है तो सी बैंक लिंटेट ने किप सी इसी जी कबर आपका 40% है सेक्योर्टी आपके पास 10 लाख रुपे की है और जो सेक्योर्टी की रियलाजेबल वैलु कहता है कि 12 लाख रुपे है तो याद किजिए मैंने क्या बताया था कि प्रोविजन को बनाते समय पहले आपने जो सेक्योर्टी लिया इसके वियाप पे उसका कौन सी वैलु हम मैनस करेंगे रियलाजेबल वैलु आपका 10 लाख से जादा हो चाहे कम हो फरक नहीं पड़ता जो वैलु ये होगा बच्चे वो मैनस करेंगे अग्यों तो जितने कि सेक्योर्टी हैं वहीं मालनेंगे कि उसका रियलाजेबल वैलू आपका है तो यह तो आपका हो गया इसको क्या बोलते हैं आपका सेक्योड लोन आपका कितना बच गया थ debates अज़रादीं इस 38 lakhs में जड़ा देखो आपके पास export कहना तो इसी जी सी कबर आपका है इसी जी सी कबर मुझे बताए कितने का मिला हुआ आपका है ये कहता है कि 40% 40% किसका निकालूँगा 40% हमेशा आपका 38 का डिकलेगा है न 38 lakhs का अगर कोई बच्चा कुछ और पड़ा हुआ है तो गलत पड़ा हुआ है बिलकुल यही काम करना मेरे बच्चे 15 lakh 20,000 का माउंट आपका यही आरवे नोर्स हैं जो हमें फॉलो करना पड़ रहा है तो मुझे बताओ अब हमारे पास जो बैल्स बच्चे कितना हो गया जी अगर मैं 38 lakhs में से इसको हटा दूँ तो वे अगेटिंग 22 lakh 80,000 का माउंट आपका यह हमारा क्या हो गया अन सेक्योड अब यह जो 50 lakhs का आपने जो लोन दिया है बैंक का एसेट साने बच्चे हमें इस पर प्रोविजन बनाना है प्रोविजन तो पहले यह जानना होगा कि एसेट कौन सी कटेगरी में है कहता है कि प्रिएड ओफ डिफॉल्ट 17 मंस का है 17 मह तो normal risk में cover हो गया यह आपका उसमें PA था इसके बाद का अगला 12 महने जो है 12 मंत वो चला गया NPA के अंदर में तो NPA और NPA में क्या आपका यह contar यहительно चांड़ और ये था आपका substandard तो कितना हो गया 15 months total कितने period का default है 17 months का तो 2 महिना और जो बच गया आपका 2 months जो और बच गया मैंने बच्चे वो कहां रहेगा तो आपका standard, substandard फिर क्या होता है doubtful doubtful में याद केजिए मैंने 3 category दिया था up to 1, 1, 2, 3, more than 3 तो कहां जाएगा, क्योंकि 2 में नहीं है तो up to, up to आपका 1 year है, मुझे बचा up to 1 year में हमारे पास rate क्या था तो मेरे बच्चे up to 1 year में secured and unsecured secured and unsecured जो बचाओ secured पर rate क्या था unsecured पर rate क्या था, यहां देखिए आप इस table को secured और unsecured पे, तो up to 1 year आपका चला गया, यहां पे इसमें, up to 1 year यह है न, secured पे आपका 25% है और unsecured पे 100% secured पे 25% है unsecured पे 100% तो मेरे बच्चे यह रहा secured का amount इस secured पे हम कितना बनाएंगे 25% और यह रहा आपका unsecured, इस पे कितना बनाएंगे 100% इस पे जो हमारे पास cover मिलता है, हम cover पे कितना बनाते हैं, इस पे कोई provision नी बनता, government हमें RBA मना करता है, क्योंकि government ने खुद गरेंट दिया है, पैसे मिलेगा है, मिलेगा, इसके बाद जो amount निकल के आएगा, यह प्लस यह, इन दोनों को करके हम क्या करते हैं, provision बनाते हैं, अरे पढ़ा हैं, हमने ना, को continuous बोलना हूं, continuous बोलना हूं, बिना ब्रेक के और बिलीव नहीं करोगे, इस marathon को record करने के time पे, मैंने पूरी कोशिच किये कि एक एक topic आपका revision करा थोड़ा सब भी लेता हूं, और इसी लिए कराया, आएए, anyway, तो हमने क्या क्या यहां पे, और देखो, हमने note भी लिख दिया आपके लिए, एक्जाम में आगर कोशना आजाए, no provision required on amount of loan covered by ECGC, DICGC cover account, ठीक है न, यह काम खतम हो गया, अगला topic आपका शुदू होता है, collection of bills of exchange, जोनेंगे, यह बड़ा ही important है, यह थियोरी के लिए भी और practically भी आपके लिए बड़ा important है, मुझे बिल for exchange topic को पढ़ते हुए, आपने पढ़ा होगा कि, यह, यह क्या जी, एक facility है, जो bank अपने customer को देता है, कि यह आप bill हमारे पास रख दो, हम जा, जैसे हम check collect करते हैं, आपका, उसी ने रखा है, आपके बिहाब पे पैसा collect करने के लिए, वो bank का क्या है, मिरे बचे ना, assets से ने लाव लेटी है, कुछ भी नहीं है, तो जितना भी bill for collection bank के पास होता है, या दिखना, exam में पूछ दे, कि यह bill for collection bank, अपने financial statement में क्या treat करता है, तो कहना है, भया, यह balance sheet में, हमने पढ़ा हुआ है, बैंक के पास दो उपा है, या तो इसका कोई record ही maintain ना करे, इसका कोई भी record maintain ना करे बचे, जितना bill है, उसको footnote में दिखा दे, लेकिन RBA norms के मताविक हो कहते है, कि इसका account maintain करना पड़ेगा, और account maintain करने में उनने क्या suggest किया है, कि bill for collection assets account भी खोलो, औ bill for collection liability account भी खोलो, यह देखो ना मैंने एक example यहां भी रखा हुआ है, इस बात को समझाने करे, ऐसे classroom लोगो ने किया हुआ है, फटा फटा एक बार छोटा सा revision कर लें यहाँ पे, कि first for 2021 को X bank limited सर यहां पे COC क्यों ने लिखा आपने, चलो COC कर दो, क्यों हम X की बात करें, COC क at two lakhs bill for collection, कहता है कि बैया, बैंक के पास दो लाग का bill था for collection आपका, तो हम क्या करेंगे, यह देखिए, हम लोगों ने क्या सीखा है, एक तो आप account open करेंगे यहां पे, bill for collection, bill for collection, bracket में assets account, assets account, फटा फट, आप भी लिखते रहो ना ता कि आपका हाथ भी बैठे, और आपको याद आजा है, जो आपने ठीक से पड़ा हुआ है, और bill for collection, आप account open करते हैं, यहां पे liability का, दोनों account हम लोग open करते हैं, जब कोई bill आपके पास से collection के लिए, तो इसका लिखते है, two balance bd, दो लाग, वो आपका assets भी है, और दो लाग रुपे आपका liability भी है, फिर कहता कि current year म आपके पास 8,40,000 का और भी लाया, तो आप assets को उपर हादो 840 से, liability को उपर हादो 840 से, और यहां पर हम क्या बोलते हैं, to bill, bill send for collection, जो भी account खोला होगा, collection, assets में हम किसका नाम लिखते हैं, liability का, और liability में हम क्या बोलते हैं, bill for collection किसका, assets का, मतलब क्योंकि यह, यह कोई, उनक assets liability नहीं है, लेकिन अगर आपको records maintain करना है, तो दोनों की entry आपस में ऐसे करो कि, आपस में हर एक entry करते चले चले जाए, record भी maintain हो गया, और आपका काम भी पूरा हो गया, आपके balance sheet में कोई impact भी नहीं डालेगा, फिर कहता है कि, आपका it receive bill for, आपका 840 का, उसने यह तो कर द collect करेंगे, बिल गया तो आपके account में जमा कर देंगे, नहीं मिला तो कोई बात नहीं, इसमें तो entry करेंगे, जी कम करने का, बिल कहता है कि, आपका इतने का collect हो गया, तो ठीक है, 550 यहां भी entry आएगी, और 550 यहां भी entry आएगी, इसमें हमेशा क्या लिखा जागा, bill for collection liability, यहा बच गया, वो इसका balance हो गया, और Bible CD जितना बच गया, इसका balance हो गया, आपस वे दोनों कट जाते हैं, इसलिए balance sheet में नहीं आता, footnote में लिखना होता है, कि bank hedge this much of the bill for collection from the customer, that's it, ठीक है ना, और इसके बारे मेरे बच्चे, exam में अगर आजाए, कि जना बता हो, इसका method of accounting क्य हम कोई भी कुछ भी नहीं करेंगे, ना हम bill for collection assets, ना liability, हम कोई maintain नहीं करेंगे, हम लोग क्या करेंगे जी, जब आपका पैसा collect हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे, आपके account को बढ़ा देंगे, है ना, बचे, bank ने क्या क्या, बिल लेके गया, और पैसा collect हो गया, तो bank cash बढ़ होगा ना, तो cash को debit कर देंगे, और customer account create कर देंगे, मतलब bank के पास cash आया, उतना पैसा customer को हमें देना होगा, क्योंका पैसा है, बस, bill for collection जो pending at the end of year है, वो आपका footnote में सिर्फ दिखाया जागा, पहला method, दूसरे method में हम bill for collection assets, liability, दोनों account open करेंगे, है ना, यह आपका किया, उसके बाद आपका entry जैसे बता है, उसी तरीके से करते चलेंगे जी, है ना, डेविड क्रेट साइड में, बैंशिट में यहां पर भी क्या करते हैं, it is cancelled और bill for collection क्या होगा, बस footnote में, दोनों में footnote में दिखाया हैं, क्योंकि आप उसमें cancel हो जाते हैं, यह बात आप धिया करता है, आपके बिहाब पर कोई acceptance देता है, या आपको endorse करता है, आपको रिप्रेजेन करता है, तो बैंक का यह बनता है contingent liability, क्योंकि आपके बिहाब पर जब भी कोई बैंक ने guarantee है कुछ दिया हुआ है, तो primary liability आपके उपर होती ही payment करने की, अगर आप payment नहीं करते हैं, तो यह इसके लिए हमारे एक्जाम में कोशन क्या बन सकता है, जोना समझते हैं यहाँ पर, acceptance endorsement guarantee, एक तो बैंक के लिए यह क्या है जी, contingent liability है, पहली बात, यह बैंक का क्या है, बच्छे, contingent liability आपका है, एक point आपको यह ध्यान रखना है, यह balance sheet के कौन से schedule में जाता है, schedule 12, और schedule 12 में हम इसको क्या करते है, footnote में, क्योंकि contingent liability footnote में आता है, तो उसमें हम क्या करते है, इसको दिखाते हैं बच्छे, हैना, जब तक कि वो evoke यह नहीं की, आपके उपर में liability बनने ही जाता है, बैंक उपर में liability कब बनेगा, जब वो customer जिसके ब्याप में हमने guarantee दिया हम लोगों ने इसके बारे में सब कुछ बड़े detail में पढ़ा हुआ है, मैं यह जो लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर उसको मैं एक आपको example के थूरू याद दिला दू कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था, मिरे बच्छे, इसका भी हमने accounting सिखा हुआ है, इसका हम accounting कैसे करते है जी, तो इसके accounting में मिरे बच्छे, जो आपका acceptance endorsement guarantee होता है, इसकी accounting में थोड़ा या पर छोटा कर दो, याद किजिए, फटा-फटा एक बार इसका भी revision कर लेते हैं, हमने क्या पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा हुआ है कि यह acceptance endorsement guarantee, ऐसे तो कोई liability नहीं है, बट फिर भी हमें RBI ने suggest किया है कि इसका account maintain करो, account कैसे बनाते हैं, यह आपका acceptance endorsement and guarantee, यह account, क्योंकि यह liability है, एक्जाम में बोल सकता है, कि जड़ा बता है, इसका balance कौन सा दिखेगा, तो अगर आप account बना रहे हैं, तो obvious बात है, credit balance दिखेगा, क्योंकि हर एक liability credit balance होता है, even though यह जो account बनता है, यह आपका proper accounts के अंदर नहीं है, यह footnote में जाएगा, इसका detail कि कितना guarantee है, मैं लिखा वह यहाँ यहाँ पे आपका, ठीक है, तो साल के starting में कहता है, कि 14,50,000 का amount है, हम यहाँ लिखते हैं, 14,50,000 का amount, लिखते हैं यहाँ पे, यह सर, during the year, कहता है कि acceptance endorsement guarantee इतना और दिया गया तो 44,00,000 को और बढ़ा देंगे, क्योंकि इसमें कोई दुसरा नाम हम यूज नहीं कर सकते हैं, तो क्या लिखते हैं, by constituents of acceptance, endorsement and guarantee, यही नाम लिखा जाता है आपका, जब जब यह liability बढ़ेगी, तो हम credit करेंगे, और घटे का तो क्या करेंगे, डेविड करेंगे, जैसे कहत है कि bank ने honored कर दिया, to the extent of 25 lakhs, तो यह 25 lakhs के entry यहां पर आ जाएगी, और again क्या लिखेंगे, to constituents of acceptance endorsement guarantee, client ने pay कर दिया, तो वो 10 lakhs के entry भी यहीं पर, कैसे भी liability कम होगा, तो यहां पर आएगा, और client fail to pay, and 1 lakh रुपे, and bank had to pay, वो भी आपका यहीं पर आएगा, है ना, मैंने आ client paid कौन सा है अपका, यह देखो, आपका client ने pay इतना कर दिया, अगर client ने आना का ने किया, तो bank उसके account से pay करता हूँ, कौन सा यह 25 lakhs के entry, और अगर पैसे bank में भी ना हो, तो bank को खुद पे करना पड़ेगा, और जब bank को खुद पे करना होगा, तो क्या बोलेगे question में, bank had to pay, had to pay आपका, यह third stage का बहुता है आपका, तो यह इनका account बोलते बनाने के लिए तो भी कर सकते हैं, exam में आ जाए कि बच्चे, जड़ा बताओ, यह balance sheet में या financial statement में क्या treatment होता है, तो आप क्या बताएंगे, यह बस footnote के अंदर में आता है, किस schedule के अंदर में, condigent liability schedule 12 के पर बच्चे, आज के टाइम पे, exam में, जो आपको rate apply करना है, CRR का, वो rate आपका है 4%, of the total deposits, हैना, जो CRR का, CRR with RBI जो आपको बनाना है, वो कितना जी 4%, यह किस section में, तो 42 1A, यह याद रखेंगे आप, यह भी वो सतना के exam में आ जाए, कि CRR को बनाने का जो rate है, वो section 42 1A के RBI at 1934, यह 4% का जो CRR में amount आपका होना चाहिए, cash ratio के रूप में, यह हमेशा आपको कब maintain करना है, कब check किया जाएगा, last Friday of second preceding fortnight, तो धानक ना, इसका मतलब मैंने क्या बता है, कि अगर आजाए कि CRR बनाने का जो amount है, यह कब check करते हैं, तो fortnightly चेक करते है, fortnightly याने कि 15 म महिने में आपका एक बार चेक किया जाता है, कि आपने इसको maintain किया किने किया, किस दिन को चेक किया जाएगा, किस दिन को देखेंगे, तो जो second Friday आएगा, मतलब fortnightly में उस 15 दिन में, जो last Friday आएगा, उस दिन चेक करते है, तो इसा बात आपको ध्यान दखना है, है ना, हमन को ने किया हुआ है, as CRR with RBI, as per section 42 1A of RBI at 1934, sorry, act याद रखना पड़ेगा, yes बचे, तभी में करा रहा हूँ आपको, on the last Friday of second preceding fortnight as specified by RBI, यह तो हुआ, आपका CRR, SLR का जो rate अभी है, वह आपको याद रखना पड़ेगा, 18%, यह frequently change होते रहते हैं, बट फियाल आपके exam के ल statutory liquidated reserve in the form of liquid assets, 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 यह भी आपके लिए important है, as per section 42 of RBI at 1934, 42 and 42 1A, इस बात को ध्यान रखेंगे, दो आपको यहाँ दिया, CRR किसमें है, 42 1A के अंदर में, और आपका SLR जो है, वह section 42 के अंदर बताता, of RBI at 1934, of RBI at 1934, CRR का rate कितना 4%, SLR कितना 10%, अगर कोई बच्चा यह जब आपका record हुआ, उसके 4-6 मेने के बाद, यह अगर वीडियो देख रहे हैं, तो आप अपने institute के study material में, या फिर आप Google के search कर लेना, कि आपका rate क्या चलना, CRR, SLR का, उस ही के मताबिक आप काम करेंगे, ठीके ना, बाकि सारे प्रोजन्स आपके से में, अब यहां पर हमारे पास निकल क्या आता है, कि यह जो total deposits था, 4% of total, 18% of total, यह total में क्या क्या कबर होगा जी, तो saving deposits, जितना पैसा bank के, bank में saving deposits में है, fixed deposit या recurring deposits, current deposits में आपको सिर्फ credit balance लेना है, कि हमने कोशन क्लास में क्या हुआ है, जहां David और credit दोनों balance होता है, तो हम David ने लेते बच्चे, credit क्यों, credit का मतलब की पैसा bank के पास आपने जमा किया है, कुछ बच्चे क्या करते है, debit और credit को net कर देते हैं, वो भी गलत है, आपको क्या करना है, सिर्फ credit balance, तो इनके आगे सब आपने credit क्यों ने लिखा, क्योंकि बदमाश, bank के पास हमेशा इनका credit balance ही होता है, तो इस सबका credit होता है, इनका दोनों सकता है, इसने मने credit लिख दिया, margin held against letter of credit, यानि कि LCA guarantee, इसके जो पैसा bank ने आपसे रखवाया है, ये भी bank के पास जमा है, आउट्सेडिंग टेलिग्राफ ट्रांसवर, mail ट्रांसवर, कोई टेलिग्राफ ट्रांसवर करना ह है, उसके गनसी पैसा, bank ने रखा हुआ आपका, वो भी इसमें, मतलब सारे deposit आजाएंगे, demand draft या cash certificate जो bank issue करता है, उसके भी आभी पैसा, उसने आप से रखवाया है, तो जितने भी पैसे bank के पास customer के होंगे, उन सब का total किया जाएगा, इन सब को total करके जो amount आएगा, वही यह सब याद अखना बच्चे, आप यह नहीं कहना है, कि सर आपने division नहीं कराया था, maximum बच्चे इन सब को नहीं पड़ते हैं, maximum बच्चे, और वह काम खराब करके आते हैं, तो आपको ध्यान दखना होगा, हो सकता है, पुछने की जड़ा बताओ, कि following are the following are included in total deposits except one, और चा कोशन में दिया रहेंगे, इन में से जो भी नाम दिया रहेंगा, जरूरी नहीं कि सारे नाम होंगे, जो भी नाम होगा, उसको एड़ कर देंगे, फिर आता है, meaning of आपका liquid assets, है ना, यह था ना, आपका कि, जो यह तो 4% हो गया, जी, 4% या फिर 18% हम total deposits बनाते हो, बता दिय यह 18% का amount, SLR के रूप में आपके पास liquid assets में होगा, liquid assets मतलब, bank को इतना अपने liquidity को maintain करना पड़ेगा, अब वो liquid assets का मतलब क्या होता है, यह भी आपके लिए बड़ा ही important है, यह देखे, meaning of liquid assets में, जो या तो cash के रूप में आपके पास है, या फिर readily, यानि कि जब चाहेंग cash with other bank, gold, money at call, money at short notice, marketable securities, यह क्या हो राबत माश, marketable securities, government security, unincumbered security, इन में से कोई भी नाम कर सकता है, अगर इस सारे नाम कोई करता है, करके हम कहते हैं के bank का liquid assets है, यहा देखना, cash with other bank, sorry, कला दिखा है मैंने, cash with other bank नहीं, cash with RVI, जो पैसा आपने RVI के पास रखा हुआ है, वो यहाँ पे liquid assets में covered नहीं होता, कौन सा, वो आपका 4% वाला, अभी CRR के नाम पे जो cash अपने रखा हो बचे, वो इसमें covered नहीं होता, accounting, अब आया अगला topic आपका, accounting for interest on doubtful dates आपका, धानकना, यह provision for doubtful dates नहीं है, interest on doubtful dates, जैसे bank ने, बेंक ने क्या किया है, कि 10 लाख रुपे किसी को curse दिया है, और उस 10 लाख पे bank का और बेंक रुपे किसी को curse दिया हुआ है, उससे interest एक साल का मालो एक साल कितना हो गया जी एक लाख बीस जार रुपे यह एक लाख बीस जार का interest लेना है अब परशानी सुनो यह जिसको बैंक ने कर्श दिया है न यह बंदा अब हो गया है doubtful मतलब पता नहीं यह पैसा पे करेगा कि नहीं करेगा इसकी स्थिति खराब हो गई है तो जिस आदमी को बैंक ने कर्श दिया है अगर वो कर्श doubtful हो गया तो क्या उस पे जो इंट्रेस्ट है क्या मैं उसको टैमली इंकम मान लू क्या बैंक की पुछता आप से क्या मैं इंकम मान लू और उस टैक्स पे करूं तो मिन बच्छे यहां पर आर्वियाई नॉम्स कहता है कि नहीं जी आर्विया कहता है कि देखो जी जो doubtful dates है उस पे जो इंट्रेस्ट इंकम है आप उसको अभी इंकम मत मानो जब तक तब तक नहीं मानो जब तक कि आप उसको receive नहीं कर लेते हो मतलब देखो मैं क्या करूंगा यहां पर जब ओंट्रेस्ट इंट पैसा कस्मर से लेना है तो अगर आपको पैसा कस्मर से लेना है तो कस्मर आपका क्या बन गया डेटर बन गया है ना बचे मतलब करज उसका और जाएगा तो बैंक यहां पर क्या करता है कि कस्टमर अकाउट को बढ़ा देगा मुझे बता best of customer account पहले से आपके पास कितना थ था टेन लैक्स और कितना बढ़ जाएगा 120 यह तो अकाउंट इपैले से था ना तो कस्मर को हम 120 से और बढ़ा देंगे मतलब कि हमारा जो कस्टमर है कस्टमर है हम कहेंगे भी या पहले से आपका जो बिडिता तेन लैक्स रुपीज का माउंट था यह 120 भी क्या करेंगे जी हम आपका इसमें एड़ कर देंगे यह भी हम पैसा आप से लेंगे ठीक है ना तो कस्मर लेकिन बैंक इसको यह इंटरेस्ट कहने के बज़ां कहते कि आप इसको इंटरेस्सस्पेंस अकाउंट के रुक में दिखाईये मतलब आप अपना इंकम मत मानो अगर मैं इंटरेस्पर लिख दोंगा तब तो पैंक का इंकम हो गया अब вर इंट्रेस अगर जबर सीट करा इडला डिट्र दिड के लिट्रेटर थी अजब आपका प्रोविजिंस त्रीके इतना है कि अभी दिखांग उसके बारे आप ये Deema कर दो अगर ये पैसा रिसीव हो गया इफ रिसीव अगर मैं ये पैसा रिसीव कर लेता हूं मतलब वो जो डाउटफुल बंदा था उसने पैसा पे कर दिया तब हम लोग क्या करेंगे ये जो इंट्रेस सस्पेंस नाम है इंट्रेस सस्पेंस नाम है इस नाम को हटा के हम अप इंट्रेस्ट की बात करें यह पैसा में उसकी बेंट्री कर लेंगे बट अगर यह इंट्रेस्ट सब्सक्राइब पैसा में इंकम में कनवर्ड कर लेंगे और एंड में साल के फिर क्या होगा जी अब तो यह नाम ख़तम हो गया नहीं बच्चे यह इंट्रेस्ट कहां चला जा Actual Cypher basis पर तो आप अगर doubtful हो तो हम अप पे इनकम अभी मांनेंगे नहीं कम मांनेंगे ज़ब आध पैसा receive हो जाएना को क्या करेंगे इंट्रे के नम को कम कर देगा जब पैसा रिसीव हो गया तो बैंक के पास कैश आ गया और कस्टमर कस्टमर लिखा हमने 120 का मौ यह इंट्री पास हो जाएगी बात सुन्मारी यह चीज आपका इन्हीं बातों को आपका अच्छा में थोड़ा सा और इसको संधा देता हूं एक लेर आप लगाएगा रिक्छिंस मैं उस्टम्मार का मतलब कस्टमर मौ अगर नाम पता है तो कस्टमर अगर को बढ़ कैने तो फिल्ग अपर आपे आपका इंट्रेस चlles सब्सक्राइब नोट इंट्रेश सब्सक्राइब शुड बी शोन इन लावरेटरी साइड बेल शीट एक्जाम में आ सकता है लावरेटरी साइड में दिखाएंगे बच्छे कहां पर आपका प्रोविजिंस अंक अंडिजिंसी के अंदर में शेडूल 5 ठीक है इन नेक्स्ट सब्सक्राइब इंट्रेश सब्सक्राइब इंट्रेश सब्सक्राइब इंट्रेश सब्सक्राइब इंट्रेश सब्सक्राइब जितना पैसा इसमें से मिल गया उतना इंट्रेश में चला जाएगा और जो नहीं मिला वो कस्मर एकाउंट को कैंसल कर देंगे मतलब जो कस्म आपने डेबिट कहता हूँ क्रेइट अपका हो जाएगा अभी कोशन से बताता हूँ मैं इसको छोड़ो मैंने एक एक जामपल आपके लिए रखा हूँ है वहां समझाता हूँ मैं आपका है ना फिफ्ट एक्जामपल जा चेक करेंगे आप यहां पर फिफ्ट यह मैं पूरा से बुक्स सी बैंक फिर से सी बैंक है एजों एकत्तिस मार्च यू फाइंड एट लोन लेजर लोन लेजर ऑफ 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 एन अन सेक्यूर मार्चेंट बैलन्स अव टूलेक्स हुछ फानांशल करनिशन इस रिपोर्टर अज बैड अन डाउट फुल मेरे पास कहत पाल भी थो या मर्चेंट लोन जोभी आपका लॉन न बना देता हूं में आपका बैक का एसेट से बैंक अगर लोन दिया तो बची तो बैंक का क्या एसेट से यह थृत स्माइच टूँटाउजन टूटीवन को कहता है कि लोन कितने का था टू लएक्स तो यहाँ पे टू बैलेंस बीडी यह टू लेक्स का लोन पहले से यहां पर पड़ा हुआ है कि इंट्रेस ओन दे सेम अकाउंट अमाउंटे टू टूंटी थाउजन दिरिंग दियर मतलब इस साल में थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजन टूंटीवन में 20 जार का इंट्रेस डियो हो गया है तो जड़ा बताओ कि 31st मार्च टू थाउजन टूंटीवन को हमने एंट्रेस यहां पर पास किया होगा loan to interest suspense, तो loan में क्या जागा यहां पे, to interest suspense account, suspense account, हमने उसको income नहीं माना होगा मरे बच्चे, उस साल हमने उसको income नहीं माना होगा, हम income कम मानते जब पैसा receive हो जाता है, तो ये entry करके हमने छोड़ दिया होगा, अब आ गया next year, आप इसको close कर दो, ये साल खतम हो गया, तो हमने इस साल के एंड में Bible CD, loan का total amount कितना हो गया, 220,000, 220 का amount है ना, तो इस साल का जो balance sheet बनेगा, loan तो 220 दिखेगा, और income दिखाने के बजाए, balance sheet के liability side में क्या देखेगा, interest क्लियर आपको, अब आई जड़ा देखे, 21-22 में यहां पर क्या entry होने वाली है, 21-22 में नेक्सियर में, मैं blue लेता हूं, black लेता हूं, पर बच्छे कहता है question में कि आप देखें, यहां पर during 21-22, bank accepts 75% of the total debt, due up to 31st March, मतलब 75% मिला, and 25% आपका जो है, वो हो गया, bad debts, थोड़ा सा धान देना, entry यहां पर कैसे किया जागा, आपको सारी बाते समझ में आएंगी, मुझे मता, merchant से, यानि कि loan का पैसा total आपने कितना कलेक करना था, यहां पर 220 है, है ना बच्चे, तो धान दना अब entry कैसे करूँगा, एक तो पहले आप यहां पर two loan account, अगर आपने merchant का account खोला होता, merchant तो two merchant होता, loan तो two loan account, कोई दिकत नहीं है, आप क्या करो कि जो total amount लेना है ना, two lakh twenty thousand, इसका twenty five percent आपका डूब गया, पहले उसको हटाओ, तुम क्या करेंगे, जी two twenty का, अगर मैं twenty five percent निकालो, तो fifty five thousand हमारे डूब गया, fifty five thousand, पर बच्चे, इस fifty five में डो चीज़ है, एक तो कर्ज का, यानि कि principal का amount है, और एक आपका interest suspense का amount है, interest suspense का है न, यानि कि अगर twenty five percent डूबा, तो इसका भी डूबा और इसका भी डूबा, क्योंकि अब हमें interest suspense के नाम को भी हटाना है, तो पता मैं क्या करूँगा, कि देखो ये fifty five thousand जो अब हमें नहीं मिलेगा, उसको कैसे अटाओंगा, एक तो पहले आपने जो interest suspense account आपने open किया था, उसमें से interest suspense अब हटा दो, twenty five percent से क्योंकि अब कभी income नहीं बनेगा, यानि कि ये twenty thousand का twenty five percent, कितना आ गया, ये आ गया five thousand का amount आपका, five thousand हुआ न, बोलो हाँ, कि अगर twenty thousand में हमें जो नहीं मिलेगा, वो कितना नहीं मिलेगा, जी five कैसे नहीं कलका है, मिलिक देता हूँ यहाँ पे, ये twenty thousand का twenty five percent, ठीक है, यानि कि interest suspense जो था न, out of fifty five उसको हमने cancel कर दिया, अब वो income हमारा नहीं होगा, और जो principal amount है न, उसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे bad debts के नाम से show कर देंगे, यानि कि bad debts आपका कितना हो जागा, तो आप धान दिजे two lakhs का twenty five percent, यानि कि fifty thousand का amount, ये entry आपको पास करना है, मतलब धानक न, हम लोग normally क्या करते हैं, हम बोलते है bad debts to loan account, fifty five जितना पैसा डूब गया, लेकिन यहाँ पे मेरे पच्छे क्योंकि interest suspense account आपने खोल के एक ऐसा amount रखावा जो अभी तक हमने income नहीं माना है, तो या तो आप कभी नहीं मनेगा income हो, या फिर income convert हो जाएगा, जो amount of कभी income नहीं होगा, क्योंकि वो डूब गया, अब उसकों cancel कर देंगे, interest suspense debit हो जाएगा, है ना, bad debts आपका debit हो जाएगा, to loan account, और फिर इसके बाद क्या करेंगे जी, अब जो पैसा हमें मिल गया, आप उसकी entry कीजिए, जब बैंक के book में सारी entry हो रही है, ध्यान करना, बैंक जब आपसे पैसा collect कर लिया, तो बैंक अपना cash बढ़ा देगा, and to, क्या करेगा जी, loan account, to loan account, या merchant, जो भी नाम आपने लिखा होगा, कितना? 75% मिल गया, तो 75, मतलब कि 220 में आपने क्या-क्या 55 हटा दिया, तो मरे बच्छे 220 का, 220 का 75% जो आपको मिल गया, आप उसकी entry पास कीजिए, जब बताओ, 220 का 75% कितना होगा, 1,65,000, है ना, बैंक ने क्या-क्या, 1,65,000 का amount यहां पर collect कर लिया, इसमें को doubt नहीं सरह, अब इसके बाद क्या करेंगे, यह पैसा मिल गया, यह पैसा डूब गया, now, normal entry, जितना interest suspense से आप income में convert करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, interest suspense जो create में है, आप उसको debit कीजिए, interest suspense, अकाउंट आपका debit हो जाएगा, and to interest account, and to, आपने क्या बोला, interest account, कितना amount हो जाएगा जी, तो मरे बच्चे, यह entry जो आपका होगा, वो कितने से, आपका वो कितना, यह देखो आप, out of 20,000, 5,000 तो cancel कर दिया, तो बाकी 15,000, है न, 75% मिल गया न, तो 20,000 का 75%, यानि कि यह income में convert हो गया, कोई doubt नहीं सरब, और अगली entry में, यह जो interest का amount आपका है, यह जो interest का amount है, यह interest account आपका debited, कहां चला जाएगा, हमारे profit and loss account में, to profit and loss account, तो to profit and loss account में, हमने क्या क्या, यह 15,000 और 15,000 का income, हमने यहाँ पर transfer कर दिया, ठीक न, तो कोई दिकत नहीं होगा, यह entry पिछले साल के end में हो गया, इस साल में, जो भी date बताएगा, हम लोग क्या करेंगे, जो bad debts हो गया, उसकी entry पास कर देंगे, जो पैसा मिल गया, हम उसकी इंट्री पास कर देंगे, इंट्रे सस्पेंस जो 20,000 था, 5000 कैंसिल हो गया, बाकि 15 को में इंकम में कर दिया, और इंकम कहां चला गया, profit loss account में, हमारा काम खतम हो गया, तो यह धानक न, पता नहीं मुझे क्यों लग रहा, यह इस पार का important question बन सकता है, एक्जाम में, तो इस इंट्रे सस्पेंस अकाउंट डेबिटेट, जो इंकम बन गया, उसको में इंट्रेस में आपका convert कर देंगे जी, और जो इंकम नहीं बना, जो इंकम नहीं बना, यहां पर to loan account ना करके, हम लोग यहां पर ठीक है, to loan account भी ठीक है, है न, इंट्रे सस्पेंस to loan account, cancel करने वाला तो हमने क्या क्या, इंट्रेस, जब यह आपका इंसॉल्वेंट हो जाएगा, तो इंट्रेस सस्पेंस तो पूरा खतम हो जाएगा, जितना amount income में convert हो जाएगा, वो to interest में चला गया, जो convert नहीं वा, वो आपने cancel कर दिया, है न, loan, मतलब कि इस समय हमने entry क्या था, आपका loan to interest अब क्या हो जागा, interest to loan, interest to loan account, वही entry part में आपको यहां दिखाया जा रहा है, तो यह बाते आपके ध्यान में बैठ जानी चाहिए, मेरे फ्यारे बच्चों, ध्यान दखना, अब हम लोग आते हैं, यह तो practically जो बाते थी अभी और कुछ आएगा, आप कुछ पॉइंट्स म लेंगे, इसको बहुत अच्छी तरीके साब स्टडी कर लेंगे, meaning of banking, banking का मतलब क्या होता है, प्रचे, bank जो है, पहले तो समझना है, यह regulate होता है, banking regulation act 1949, यह नाम आपको यहां दखना पड़ेगा, हमारे देश में जितना भी banking के works है, banking sector के, they all are regulated by banking regulation act 1949, banking का definition आपको under section 5b of banking regulation act 1949, SEDEC का मतलब क्या ही है, तो section 5b, कैसे बहुते है, subsection b of section 5, to section 5b of banking regulation act 1949 में कहते है, कि जो भी यह, थियोरी के रुप में भी आ सकते है, मैं बार बार कह रहा हूं, इसलिए पूरा को धान होना चाहिए, जिनका काम accepting deposits of money from public for the purpose of lending or investing, these deposits are repayable on demand or otherwise, on demand मतलब करूँ तब, अगर period के लिए आपने पैसा जमा किया है, तो उतने period के बाद आपका, जितने भी banks हमारे देश में हैं, उनको आज के टाइम पे mainly हमने क्या किया है, कि दो पार्ट में डिवाइड किया है, जितने भी commercial bank होते हैं, एक है आपका scheduled commercial bank, दूसरा scheduled cooperative bank, अब धाने ना, जो scheduled commercial bank आपके है, schedule commercial bank, इनको again five types में डिवाइड करते हैं, पांच बार्ट में, यह सब बहुत important है, one mark, mcq, सब कुछ आपका, types of bank में, दो तरीके के bank है, schedule commercial bank, schedule cooperative bank, जो schedule commercial bank है, उनको भी five parts में डिवाइड किया गया है, बच्चे, अगर आप देखे यहां पे, तो पहला part कहता है, nationalized bank, जैसे कि state bank of India हो गया, bank of baroda हो गया, यह सब इसके इंदर में covered होगे, development bank, नवाड हो गया, एक जिनका काम किसी particular sector के development के लिए create किया गया, उसको बोलते है, development bank सापका, regional rule bank, जो कि गाओं में operate होते हैं, जैसे gramin banks आपके हो गये, foreign bank, जिनका, जिनका, आपका incorporation इंडिया से बाहर हुआ बट इंडिया मों business कर रहे है, वो सब foreign bank के category में जाएंगे, and private sector bank, यानि कि जैसे ICC bank हो गया, HDFC हो गया, बंधन bank, बहुत सारे bank आ गया है, वह पांच category में हो सकता है, exam में क्या करें, बोले की जड़ा, बता हो जी, कि आपका ICC bank कौन से type of आपका schedule commercial bank है, तो private sector bank में आपका ज bank है, तो यह बात है, आपको ध्यान रखना है, schedule commercial bank को पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है, जो schedule cooperative banks होते हैं, उनको अगें दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, schedule state cooperative bank, और schedule आपका urban cooperative bank, यह गाओं के लिए operate करते हैं, और यह state level बे उपरेड करते हैं, यह बात ध्य चीजे जो हमारे लिए important है, थियोरी में, यह सब मैंने यहाँ पे no down किया हुआ, अच्छी तरीके से मैंने, यह आपको पढ़ जाना है, मैंने बच्चे, मैंने class में भी cover किया हुआ है, बट इस बात को समझेंगे, schedule bank in India constitute those bank which have been included in the second schedule of reserve bank of India Act 1934, यह भी बड़ा ही important है, जितन commercial bank चाहे schedule cooperative bank, इन सब को कहा include क्या गया है, second schedule of reserve bank of India, यानि कि RBA Act 1934 के अंदर में, याद रहेगी बात, और एक चीजिए यह date आपको याद अखरा पड़ेगा, after May 97, आज की ताइम पे no कोई भी commercial आपका non-schedule bank नहीं मेरे बच्चे, commercial non-schedule bank, मतलब कि यह जो है ना, यह category वा हो चुके है, कोई non-schedule bank नहीं है, हाँ, जो cooperative banks है, उन में अभी कुछ non-schedule है, कहता है कि आप यहाँ चे करेंगे, however, there are small two, there are small two tiny non-schedule urban cooperative banks है, है ना, याद रखना, urban cooperative bank के अंदर कुछ non-schedule है, बाकि कहीं पर भी आप non-schedule bank नहीं रहे है, सभी, date क्या, May 97 के बाद, जितने भी scheduled bank है हमारे देश के अंदर में, उनको दो condition fulfill करना है, इनका जो paid of capital and reserve होगा in aggregate, वो किसी भी समय में 5 lakhs कम नहीं हो, याद खना, जितने भी scheduled bank है, चाहे cooperative वाले, चाहे आपके दूसरे वाले, commercial bank वाले, उनका किसी भी time, उनका paid of capital, आपका plus reserve का amount 5 lakhs कम नहीं होना चा investors के interest को affect करेंगा, मतलब जैसे अभी access bank, क्या नहीं है, yes bank में हुआ था, एक आपका कॉन सा bank है, जो महराश में मैं बोल गया, cooperative bank था, उसमें हुआ था कि पैसा डूबा ना कुछ लोगों का, तो investors का ऐसा कोई भी activity में आपको involved नहीं होना है, एक चीज और, RBI को मेरे बच्च इसको बोलते है, bankers bank या bank of last resort मेरे बच्चे RBI को कहा जाता है, क्योंकि जो भी सारे activity हम bank से करते हैं, commercial bank से करते हैं, वही commercial bank आपका RBI से करता है, अगर commercial bank को पैसे के requirement है, RBI इसलेगा, commercial bank के पास surplus पैसा है, वो RBI के पास जमा करेगा, कोई बता सकता है क्या, कि अगर commercial bank के पास surplus पैसा है, तो वो RBI के पास कौन से account में जमा करता है, कोई किसी को पता है, हमने class में पढ़ा था, दो तरीके का account, RBI के पास open करते हो, एक आपका current account, एक non current account, वो जो 4% आपको CRR का पैसा जो RBI के पास जखना होता है, वो current account में होता है, और उसके बाद भी कोई surplus पैसा अगर commercial bank के पास है, तो RBI के non current account में जमा करते हैं, ये आप जानते हैं, मैंने बताया हुआ है, तो वही आपका कहता है, RBI जो है, as the central bank, is the bank of last resort, when other commercial banks are in trouble, RBI उनको help करता है, the services provided by RBI to schedule a commercial bank, include the foreign, क्या क्या वही बात, उनका purchase, sale, read, ये सब आपके question theory को रुप में बन सकते हैं, 2-3 number में, इसलिए मैंने cover किया है, है ना, मैंने उपर लिख दिया कि one mark के question, mcq, या फिर जो theory की question आ सकते हैं, उनके अंदर में क्या क्या हो सकता है, तो RBI कमर्शल बैंक को क्या schedule देता है, क्या help करता है, जो क्या benefit देता है, जो हमें मिलता है, आप जो commercial bank के पास आपका बिल्स अप exchange है, प्रोमेर्स नोट है, वो आपका RBI से discount कराता है, foreign exchange हमारे पास है, तो हम commercial bank के पास जमा करते हैं, और commercial bank RBA के पास जमा करता है तो purchase sale आपका foreign exchange का purchase sale rate discounting of foreign exchange discounting करना making of loans advances to schedule bank RBA उनको loan भी देता है maintenance of accounts of schedule bank in banking department and issue department remittance of money between different branch of schedule bank through the offices branches और agency of reserve bank free of cost at nominal charge ये सारे काम आपका perform करता RBA for the आपके commercial banks ठीके ना schedule bank के लिए कोई doubt नहीं सरा reserve fund, statutory reserve fund section 17 ये आपको ध्यान लखना इसमें एक छोटा सा change आ है, statutory reserve fund का मेरे बच्चे rate 20% अभी के time पे है every banking company incorporated in India is required to create a reserve fund and to transfer at least 20% at least मतलब कम से कम इससे ज़्यादा transfer करो कोई दिकत नहीं है, at least exam में हो सकते है, at least at most, maximum क्या तो हम बोलेंगे at least 20% of its profit to reserve fund में ये जो आपका reserve fund में transfer करने की बात कर रहा है reserve fund में या statutory reserve fund में ये आपका section कौन सा है मेरे बच्चे section 17 ये section 17 के अंदर में आपका mention किया गया है है न, every banking company incorporated in India is required to create a reserve fund और transfer कितना, at least 20% of its profit to reserve fund at least 20% profit of the year as per profit loss ये जो 20% आपका जो profit होगा ये कौन सा profit होगा वो profit जो section 29 के मुताबिक निकलता है, section 29 के मुताबिक कौन सा profit निकलता है वही तो हमने पूरे chapter में पढ़ा हुआ है SPL जो बनता है बच्चे को section 29 के अंदर ही बनता है इनका जो profit loss account है थोड़ा सब भी discussion आगी करेंगे वही कह रहा है कि ये जो 17 आपका जो प्राइकल कोशन किया भी है section 29 के मुताबिक जो profit निकल काया गा उसी का 20% आपको transfer करना है reserve fund में statutory reserve fund कह दे जब जब फंड section 17 आपके लिए important है ये जो आपका reserve fund में आपका transfer करना है इसके बाद एक पॉइंट और यहां पर थियोरी के लिए आपके लिए important है अगर उसमें से कुछ भी पैसा वो विड्रो करते हैं for any purpose किसी भी परपरस क्लिमें बचे तो आरबी आई को पहले उनको इंटिमेट करना पड़ेगा within 21 days देखे ना अगर विड्रो करता है इत हैस तो रिपोर्ट दा आरबी आई the region for such a profession within 21 days अगर आपने किसी भी region से अगर आपने किसी भी region से क्या क्या पैसा अगर आपने इस reserve fund से विड्रो किया है तो आपको RBI को reserve bank of India को inform करना होगा 21 days में यह जितनी सारी बाते बता रहा हूँ आपको दिमाँ में बैठा लेना है section 17 आपका हो गया जी reserve fund बनाने की बात आपका 21 दिन के आपको 20% का at least provision बनाना पड़ेगा इस reserve से पैसा अगर आप withdraw करते for any purpose तो withdrawal के 21 days के अंदर में उसका region आपको RBI को बताना होगा कि क्यों आपने किया हुआ है ठीक है ना यह तो हो गया हमारा section 17 now restriction to payment of dividend आपका यह section 15 यह भी आपको याद रखना होगा section 15 अगर bank dividend पे करना चाहता है अगर bank dividend पे करना चाहता है तो उसके उपर में क्या restriction है मेरे पाच यह कोई restriction नहीं है profit है तो आप पे करो ना लेकिन कहा गया कि देखो जी अगर आपके पास कोई ऐसा पेसेज कुछ पड़े वे तो पहले उसको राइट अफ करना पड़ेगा उसके बाद ही मतलब बिफोर पेंग एनी डिविडेंट अब banking company has to write off write off completely all its capitalized expenses जिसमें कि प्रिलिवने एक्समेंस हो गया organization को set up करने के expense हो गया शेयर को selling करने के time पे जो आपने commission पे किया जिसको अंडराइटिंग commission बोलते है ब्रोक्रेज हो गया अगर कोई lossage आपने incurred किया किसी tangible assets को बेचने पे तो इन सब lossage को write off करने के बाद ही आप banking company डिविडेंट पे कर सकती है हां कुछ हालवर बैंकिंग कंपनी में पे डिविडेंट और इस शेर्स विदाउट राइटिंग ऑफ क्या जी depreciation on in the value of investment in the approved security कोई approved security में आपने investment क्या है उस पे depreciation को चार्ज किये बगार भी आप इसको पे कर सकते हैं यह आपका है कि इसके बीना भी कर सकते हो यह तो करना ही पड़ेगा यह तो करना ही पड़ेगा restriction as to payment की section के अंदर में तो section 15 रिजर में transfer करने माला कौन से section था आपका 17 कितना percent at least transfer करना पड़ेगा रिजर में हर एक साल 20 परसेंट आपका कितने दिन के अंदर में हमें intimate करना पड़ेगा RBI को अगर पैसा उसमें से निकालते हैं तो विदिन 21 देज आपका है ना तो depreciation जो value in investment अपरूब security depreciation in the value of investment shares debentures bonds कहीं भी अगर आपने इन जगाव पे भी अगर investment किया तो इस पे भी बिना depreciation चार्ज किये वागर आप पे कर सकते हैं दो बैडर्स इन एनी केस वेर एडिक्वेट प्रोविजन फॉर सच देट्स है बिन अगर बैडर्स कुछ हुआ है तो बिना बैडर्स को राइट ऑफ किये वह आप डिविडिन पे कर सकते बशरते कि आपने उस पे प्रोविजन बना कर रखा है तो एक तरीके से बैंकिंग का जो रेगोलेशन है वो बैंकिंग रेगोलेशन एक 949 के अन्दर में पहली बात दूसरा बैंकिंग का जो डिफिनिश्ट इन वह सिक्षिन फाइए वी और बांकि Bцо Normal में 2 इन कर से उडू false persistence और में बताओ कौनалась बैक िजिनले लूर्य एरिया में आकर रुरर अगन से उनका डेवलापमेंट करते हैं वार पर प्रो नहीं के ना इनका है जो सब्सक्राइके गर चैनले शिप्रक्रश काम कर तेन पड़ेटी करने हैं कि जो सेड़्ियू कमर्शिल अपैस्ने स्टेट लेवल पे और अर्बन लेवल पे आपका फिर धानकना जितने भी शेडूल बैंक है उपर के सारे आरवी आई के किस शेडूल में उनको मेंशन किया गया है सेकेंड शेडूल ऑफ आरव एक सब्सक्राइब कोई भी नॉन शेडूल कमर्शिल बैंक नहीं है पट हाँ कॉपरेटिव बैंक कुछ है जो की टाइने या फिर स्मॉल लेवल पे काम करते हैं अपका ठीक है अर्बन एर्याज में ठीक है बैंक का बैंक का जला बताओ कि पेड़ाव कैपिल रिजर्व कभी भी कि कितने से डाउन नहीं होना चाहिए फाइब लैक से दोनों ही कठा करके पांच लाग से कम आपको नहीं होना चाहिए किसको बैंकर्स ओफ लास्ट कहते हैं तो और बैंकर्स बैंक दोनों में से कोई भी नाम आपका सकता है ठीक ना क्या-क्या एक्टिविटीज में अर्ण पिटिविटीज में नहीं किसी पैसा निकाल ओगे आपको को इस दिन में को इंटिमीट करना होगा आपने डिट्रो कि आपने क्या argument करने मैं section 15 को restriction क्या है कि जितने भी आपका formation के टाइम पे खर्चे हैं आपका जितने भी क्या बोलते हैं पिडले में खर्चे होते हैं जितने भी आपका setup खर्चे होते हैं कोई fix assets पे loss हुआ है वो उन सबको write up करने के बाद ही आप डियूडन पे कर सकते हैं है ना exception में नीचे का one two three point आपका ठीक है ठीक है इसके बाद मैंने बचे restriction on acquisition of shares in other company क्या bank जो है किसी और company में shares acquire कर सकते हैं कहते हैं कि नहीं आप किसी और company के shares को directly आप acquire नहीं कर सकते हैं जबतों कि वो company जिसके shares को आप acquire कर रहे हो वो भी banking sector में involved हो या फिर आप अपने business को और expand करना चाहते हो और आप उस company को invest कर रहे हो उस company में पैसा invest कर रहे हो जो आपके banking sector से जुड़ा हुआ है वहीं possible out है मेरे बच्चे restriction on acquisition में कहता है कि a banking company cannot form any subsidiary या ना किसी का share square करने का मतलब क्या उनको अपना subsidiary बनाना except for one or more यानि कि in massive कर सकतो बाखी कहीं नहीं क्या-क्या the undertaking of any business permissible for banking company to undertake अगर आप उस company मे shares purchase कर रहे हो आप security purchase कर रहे हो जिसको banking काम करना allowed है तो उसमें इसे प्ले सकते हो मतलब banking का काम से banking में आपका expansion हो सकता है carrying a business of banking exclusively outside India with previous permission in writing of the reserve bank अगर कोई bank इंडिया से बाहर operate हो रहा है इंडिया से बाहर और उसके shares purchase करना चाहते हो allowed है आप देखरो मतलब banking company को कहा गया है कि अगर आप अपन किसी company का security में पैसा invest कर रहे हो तो आप मतलब ownership अगर लेना चाहते हो किसी company में तो वही company में जा सकते हो जो banking company के business में involved है है ना आद देखा जा तो यह तो आपका यह हो गया दुसरा undertaking of such other business considered to be conductive to the spread of banking in India और otherwise मतलब जो bank हमारे इंडिया में spread होने वाले मतलब again कोई नया bank खुलने वाला है हमारे इंडिया में तो उसमें भी मतलब bank की आप से bank वाले company में ही पैसा लगा सकतो दूसरा कहीं पे भी नहीं को doubt इसके अंदर में नहीं से restriction on loans advances पच्छे section 20 के अंदर में of banking regulation act 1949 यह बात कहा गया है कि देखो क्या topic हमारा है loans advances बैंक अपना जो security है अपने shares जो है अपने shares हो गए है अपने security इसके उन shares को security देकर कोई loan नहीं ले सकता मतलब bank अपना shares अपने company का shares किसी को security देखके loan उठाए यह allowed नहीं है ऐसा restriction डाला गया है section 20 के अंदर में तो कहता है कि अब banking company shall not grant any loans advances on the security of its own share पहली बात यहीं नहीं कहते हैं कि अगर मालो कोई कि ऐसा company जहां पर उसके उस बैंक के डारेक्टर्स आपका वहां जुड़े में कहते हैं कि एनी फिर्म जिसमें की डारेक्टर्स जो है एज पार्टनर मेनेजर इंप्लॉई यह गरेंडर क्रूप में काम कर रहे हैं आप वहां भी loan नहीं दे सकते देखते हो कितने धानली हो band नहीं हो देखते हैं तो उसको loan नहीं को São कुई मानता है तब लॉडव हो जाता है कोई आपका ऐसा फम जिसमें के डिरेक्टर्स पार्टनर मेंजर का रूप में तो भी प्लिनिए सकते हैंगर किसी komparamoo कोई कंप्णी का कोई NBC Il तो वहां भी नहीं देश इनको पर जाएंगे बच्चे बड़े ध्यान से हैंना इसके बाद आपका है प्रोहिबिशन ऑफ चार्ज और अन पेड़ कैपिल एन फ्लोटिंग चार्ज ओन दैसेट्स याद एखना सेक्शन 14 यह सारे सेक्शन का लिस्ट बना लेंगा आपको याद होना चाहिए सेक्शन 14 क के अंदर कहा गया है कि अगर किसी कंपनी को मैं कर्च दे रहा हूं और उस कंपनी का अभी कुछ अनकॉल्ड कैपिल है मतलब केंपनी कहते हैं कि अगर मालो मैंने आपका पैमेंट नहीं किया तो मैं अपने शेर से वह पैसा मंगा कि आपको पे कर दोंगी इस सेक्योर्टी पर आप लोड नहीं दे सकते अलावड नहीं मरें बच्छे तो यह आपका सेक्शन 14 कहता है कि अनपेड जो अनपेड जो कैपिल है जो अभी तक पैसा आया नहीं है या फिर आपका यहां पे कोई भी एसेट्स पे फ्लोटिंग चार्ज मतलब फ्लोटिंग चार्ज के कि यह कौन-कौन से अकाउंट्स बनाने है इन सब को पढ़ लेंगे कि यह आपको पता है कि सेक्शन 49 में सेक्शन 29 का फॉर्म ए मेर बच्चे बैल शीट बनता है और फॉर्म बी में आपका बनता है प्रोफित लोस एकाउंट इस सब बाते हमने सिखा हुआ इस बात को पढ जाएंगे बैल शीट एन प्रोफित लोस एकाउंट साइंड बाई मेनेजर या प्रिंसपल ओफिसर एंड बाई एट लिस्ट त्री डिरेक्टर्स और ओल डिरेक्टर्स इव देरा नोट मोर देन त्री डार्कर्स इन ए कंपनी यह भी बात ध्यान रखेंग आप अगर कोई बैंकिंग फिस इंडिया इंक्रॉप्रेटेड और यह इंडिया तो और अदिटेटर्स इसको अब पर जाएंगे इस पर नहीं आपको एक चीज बता दू आपके वरन मार्कस दोशन बन सकता है कि आज के टाइम पे जितने भी बैंक समर्ण बच्चे वह सीवेस सिस्टम के अंदर में अपना अकाउंटिंग करते हैं कोर बैंकिंग सॉलुशन यह याद रखेंगा आपको बैंकिंग सॉलुशन जो को दिया हुआ है continuous check क्या होता है control accounts क्या होते हैं इन सब को देख लेंगे sleep या voucher system आपका sleep को voucher भी कहते हैं इस बात को दिखाना कि सो पढ़ जाएंगा बहुत simple शब्दों मैंने आपको दिया हुआ है यह accounting है जो वर्ट्स आप हमेशा बैंक में यूज करते हैं पे इन अकाउंट्स कौन-कौन से maintain करते हैं जेनल लेजर में आपका चार अकाउंट मेंटेन होता है control account of all personal ledgers profit loss account assets account contract इन सब को यह balance sheet को बनाने में help करते हैं जेनल लेजर जो अकाउंट्स होते देफ फेसिलिटेट्स इंप्रफिशन बैलन provisions of banking revolution कुछ और भी important बात है आपका कुछ और भी यहां पर important बात यह भी sections आपके दिवां में बैठ जाएंगे important section 8 trading bank trading नहीं कर सकता मतलब goods का purchase sale करना इनको allowed नहीं है मिरे बच्चे हैना वह आपका buying selling of goods sale में allowed नहीं है section 8 के मताबिक आपका of banking regulation act 1949 disposal of non banking assets non banking assets मतलब वो किसे भी email property को on नहीं कर सकता bank किसे building को furniture को purchase नहीं कर सकता जब तकि वो अपने business के यूज ना करे मतलब bank अगर चाहे क्यार मैं कोई property में पैसे invest कर दूँ allowed नहीं है bank चाहता कि कोई में property purchase कर आपना office या branch खोड़ने के लिए वो allowed है आपका है ना वहीं आपका section 9 के अंदर में बताएगे आपका unclaimed deposits section 26 जितने भी आपके banks है is required to submit a return return in the prescribed form and manner कि कि इतने आर वे को उनको रिपोर्ट करना होगा at the end of each calendar year all accounts in India which could not be operated for 10 years for 10 years यह 10 years का फिगर आपके लिए बड़ा important है उसको हम अनिक्लम डिपोजिस कहते हैं और this report to be submitted submitted within 30 days after the close of calendar year 30 दीन के अंदर में आपको submit करना section 26 के मुताविक 26 के मुताविक इसके बाद आपका आ गया format of balance sheet बहुत अच्छी तरीके समने प्रैक्टिस किया है मैंने उपर भी पताया है दुबारा बता दू section 29 और banking regulation 1949 में आपको यहां पर बताया गया है form A जो है वो balance sheet का है form B आपका profit loss का इसके heading capital यह सब details में पढ़ावा बचे इसका detail मैंने ज्यादा यह सब मैंने दिया भी हुआ हम लोगोंने बहुत अच्छा discussion भी क्या हुआ है इसमें जाओंगा तो बहुत टैम लगेगा यह बात आपने बहुत अची तरीके से अलड़ी कई सारे question करके मैंने सब प्रैक्टि इस कन्डिजन सी विदाओ इनी शेडूल आता है अ में बी को मैंनस क्या तो प्रोफिट हो गया पिछले साल का profit loss को प्लस मैंस क्या तो टोटल आ प्रॉपरिशन स्टैटूटरी रिज़़वर्में ट्रांसवर करना अधर रिज़वर्मेंट में को कुछ देना है ट्रांसव तरीके से एंड किया रिविजन चलना है मैं बार-बार कह रहा हूं रिविजन चलना है यह एक स्पेक्ट कर रहा हूं कि आप ने सब कुछ पढ़ा होगा जो चीज मैं नहीं भी पढ़ा आप प्लीज एक बार उसको थोरोली पढ़ जाएंगे क्योंकि मैंने बच्छी जितने पर आपके वन मार्क सी कोशन में सी क्यू थियोरी बनेंगे जब प्रैक्ल कोंसे बनेंगे सब इनसे ही बनेंगे इनके सब कुछ नहीं बनता चलिए इसको अम एंड करते हैं और जल्दी से एंटर करते हैं अपने अगले चप्टर के अंदर में यहीं पर बाइबाइब इस अब्रेक्राइब करते हैं अज़ पना करते हैं यहीं बनेंगे प्रीव और जार्ट से आपके टे जले रेक्राइब करते हैं यहीं पर ढाहते हैं झाल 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 हां जी बच्चों आएए अपने इंडेस का अब रिवीजन में हम एंट्री करते हैं दिसीजन लास्ट टॉपिक ऑफ राप रिवीजन हमने चार इंडेस को इस मरेतर में कवर किया है वन टू सेवन एंटेन लेकिन रिवीजन में बढ़ने के पहले बहुत ध्यान से मेरी बात सुनेंगे इंडेस वन में हमारे एक्जाम में कोशन जो आ सकते हो कैसे कैसे क्या क्या बात हो सकती है यह दिल करता मरें बचे प्रजेंटेशन फञेंशल स्टेट्मेंट यह दखना इंडेस वन यह बहुत जादा जो आपका इंडेस है यह देल विथ एलिमेंट्स ओफ फञेंशल स्टेट्मेंट स्टेट्मेंट स्ट्रक्शर और कंटेंट विशिज एड्रेस बाई डिविजन टू और शेडूल थ्री और कंपनी यह 2013 समझने वाली बात है डिविजन टू बचे अकाउंटिंग यानि कि एस के मुताबिक जो आप अपना बैलन शीट प्रोफिट लोस बनाते हो एस के मुताबिक वो डिविजन वन के अंदर कवर होता है डिविजन वन के अंदर में भी आ सकता है जी mcq के अंदर में और section B के अंदर में आ जाए कि आपको बताना है कि यह जो इंडेस वन है इसके मुताबिक जो फानाशल स्टेटमेंट है वो किसके मुताबिक इसको एड्रेस करता है तो डिविजन टू और शेडूल थी और कंपनी है डिविजन वन किसके लिए है डिविजन वन जो आपका है बच्चे वो आपका एज़ पर एस जो बनाते हो अपना बैलन शेट और डिविजन टू यानिकी इंडेस के मुताबिक यानिकी इंडेस वन के मुताबिक ठीक है तो मैंने नोट देवे दिया कि फानाशल स्टेटमेंट फॉर् और डिविजन टू किसका आपका इंडेस का ठीक है एक बात और रहा दखना इंडेस आर स्टैंडर प्रिस्क्राइब अंडर सेक्शन 133 ओफ कंप्लीट सेट ऑफ फानेंशल स्टेटमेंट में कौन-कौन से नाम है मतलब कि जो सेट ऑफ फानेंशल स्टेटमेंट आपका स्टेटमेंट और नोट सापका नाम कम टू यहां पर हमारा प्रिजेंटेशन ओफ फानेंशल स्टेटमेंट तो आगे बढ़ता हो मिरे बच्चे यह राप फिर आपका बैलन शीट का फॉर्मेट ना डिविजन टू अब शेडूल थी ओफ कंपनी यह तू थाउजिन तो प जैसे कि हमारा एस में था तो मैंने यहां पर मेंशन कर दिया कि यह तो यह पार्ट वन है यह बातें हमें याद रखनी होगी आरे आप एमसी क्यू की त्यारी कर रहे हो आप अगर चोटे-चोटे कोशन की त्यारी कर रहे हो तो बहुत रिलिवेंट पॉन्ट से तो आपको जानना है और यह आपको पता होना चाहिए कि डिविजन टू अब शेडूल 3 अब कंपने 2013 का पार्ट वन में आपका बैल सीट का फॉर्मेट दिया हुआ है दो साल का मिनिमम मेरे बच्चे यहां पर प्रिजिंटेशन होता है एक आपका करंट एर एक प्रिवेस यर का और उ जानते हैं की प्रॉपर्टी प्लांट उक्वेट में कौन-कौन से नाम होते हैं कुछ नाम जो आपको एक्जाम में जो शायद आपको हो सकता है कि वन मार्क पूछदे मरे बच्चे तो आपको याद खना होगा है इवन आपका जैसे मशीन ओ गया बिलडिंग ओगया aip आएगा जी हमारे पास मेरे बची जो hai उसके अन्दर में आएगा। मैं ऐसे दोती नाम दे रहा हूं जो टीपिकल जो जरेवली आप याद नहीं रखते हैं जो आप बोल जाते एक या बाकी जानते है फिर कि आ कोई पड़ार रही हो और अभी इंकले उसको में यहां लिखते हैं investment property investment property का मतलब कि अगर आपने land बे building में या फिर land and building है ना अगर यहां पर आपने invest किया हुआ है to earn rental income या फिर for capital appreciation तो वो हम क्या करते हैं यहां पर आपका दिखाते हैं goodwill आपका और other intangible assets ध्यान कि यह goodwill को अलग दिखाते हैं other intangible assets को अंदर दिखाते हैं intangible assets अगर मालू मेरे बच्चे कोई under development है अभी development fish पे मतलब incomplete है तो उसको अलग से दिखाएंगे और जो biological plant होते है other than bearer plant biological plant का मतलब क्या हो गए जितने भी livings animal हो जाते हैं livings animal livings animal आपके हो गए या फिर जितने भी आपके plants हो जाते हैं उस सब यहां पे cover किये जाएंगे लेकिन कौन से plant को हमने अटा दी यहां से bearer plant को क्योंकि bearer plant मेरे बच्चे पी-पी के अंदर जाता है bearer plant का मतलब हमने क्या सिकh है जी वो plant जिसपे कि आपका फल लगे होते हैं जिनका फल हम आपके उस plant को हम यूज नहीं करते हैं हम उसके फल को यूज करते हैं ठीक है तो यह bearer plant अगर होगा तो पी-पी में cover किया जाएगा biological plant other than bearer plant चाहिए living animal so चाहिए other कोई और प्लांट हो सब कुछ आपका यहां पे cover किया जाएगा ठीक है एक्जाम में आपका one mark का question बन सकता है वो पूछ दे की जड़ा बताओ जी bearer plant comes under wish head या wish sub head बोल दे आपका कौन से sub head में cover होता है और चार option दिया रहा है मेरे बचे एक आपका ये और दूसरा मतलब चार कोई भी दे दे तो याद रखना bearer plant होगा तो इसमें हम टिकमा करेंगे और अगर मालों कि सिप कहा दे plant सिप कहा दे plant bearer नहीं करता तो फिर आपको biological plant के अंदर में आपको क्या करना टि कि उसके बदले में या तो cash या कोई cash equivalent है ना हम उसमें receive करेंगे financial effects का मतलब हमने क्या सिक है जी कि वो assets जो या तो जिसके एक ऐसा contract जिसके बदले में या तो हम cash या cash equivalent receive करते उसको बोलते आपका financial effects जैसे कि investment है अब ये investment ये investment फरा के मरे बच्चे अगर आपने investment कि है जी property मे अब आपने investment किना land वे building में तो land building में अगर आपने investment कि तो वहां पे हमने किसी से contract नहीं किया है जिसे अम land building लिए है कि ठीक है जी हम बाद में आपको land building ते दे ढेंगे और आप एमेंगे पैसा दे देना, ऐसा नहीं है मेरे p gewesen इसलों यहां पर जाएगा, लेकिन अगर आप पर आपने इन्वेस्मेंट किया है शेयर में इन्वेस्मेंट किया है इन्वेस्मेंट में इन्वेस्मेंट में इन्वेस्मेंट किया है तो यहां पर कैश यह कैश एक्ष एक्ष एक्वेल्ट हमें रिसीव करने का यहां पर क्या होता है जी हमारे पस कॉंट्रेक्ट होता है अ contractual right to receive cash और other another financial effects मतलब कि अगर हमने आप से contract किया है कि वह या इसके बदले में जो हम जो investment कर रहे हैं उसके बदले में cash या कोई और financial effects हम आप से receive करेंगे contractual right हमारे पास तो उसको financial effects कहते हैं और financial liability का मतलब क्या होता है जी यह contractual obligation है क्या to deliver या exchange cash और other financial effects यानि कि इस liability का payment करने के लिए हम cash या जो हमारे financial effects होता हम उसमें आपका payment करेंगे जब भी कोई ऐसा contract किया मेरे बच्चे तो आपका financial liability होगा यह contractual obligation है यह contractual right है खेर आए मैं यहां पर आपको लेकर आउं सर आप बहुत fast चल रहो नहीं यह सब हमारा revision हो रहा है financial effects में क्या हुआ investment हमारे पास आ गया यह कौन सा investment हो गया इसको छोड़कर मतलब property में छोड़के जो बाकी investment है हमने shares में invest किया है debentures में किया है bond में किया है ऐसे कहीं भी अगर आपने कोई investment किया है तो हम क्या बोलेंगे जी वो financial assets में आपका आएगा trade receivable पर बच्छे दो नाम आपके आ जाते है बिल्स receivable और आपका data और data में अगर कोई provision है तो मुसको यहीं पर मैनस करते हुए दिखाते है loan का मतलब क्या हमने बताया जी loan अगर मानलो आपने दिया है किसको जी loan आपने दिया है to to यहाँ पर आपने दिया है चाहे कोई employees को employees को आपने loan दिया है चाहे कोई आपने customers को loan दिया हुआ है customer को loan डिया हुआ है। चाहे आपने loan किसी को किसी supplier को दिया हुआ है किसी को भी, किसी को भी, मेरे बच्छे अगर आपने loan दिया हुआ है, तो आपका यहाँ पर जाएगा, ध्यान तरिया अगना, यह हम non current assets की बात कर रहे है है, तो इसका मतलब कि यह जो भी लोन आपने दिया हुआ है वो लॉंग टर्म के लिए आपका होना चाहिए लॉंग टर्म के लिए आपका इसके बाद कोई और भी अगर मानलो कोई फानेशिल एसेट्स बच गया कोई और भी तो वह हमारा क्या होगा जी अदर्स में चला जाएग जैसे कि जाणा बताओ यहां पर क्या बताया थाजी जैसे कि मानलो कोई आपका सेक्योरिटी डिपोजिट्स ध्यान से सुने आप अगर आपने कोई electricity connection लिया हुआ है और उसमें आपने क्या क्या है security deposits आपने पे किया है तो हमरा क्या होता है वो फानेनशल एच्ट से क्यों कि फिर्पूजित जब हम वो connection को हटा देते हैं तो उस security deposits का पैसा हमें वार्पस लेने का हमरे पास right होता है है न हम पैसा वापस आपस लेते हैं तो यहां पर क्या है कि security deposits देखो security deposit no doubt कि आपने जहां पर दिया है वो जेनरली लंबे समय के लिए आपका होता है लंबे समय के लिए क्योंकि telephone का connection हो गया electricity का connection हो गया ऐसे कोई भी connection अगर आप लेते हैं तो वो आपका कई वर्षयों तक आप लेके चलते हैं क्या हो इन्वेस्मेंट है क्या नई सर टेडर स्वेबल है क्या नई सर तो फिर क्या अधर्स में जाएगा मैंने आपको class में बहुत बेहतर तरीके से कौन से हैट में कौन से आइटम जाएगे इनको classify करने का भी तरीका मैंने बताया हुआ है तो इसका जो नेट होगा ना क्योंकि जब एसेट बढ़ा होगा तो यहां पर आपका आएगा और इसके सिवाए अगर कोई और भी करेंट एसेट्स तो फिर हम यहां पर रिकॉड करते हैं अब कौन सा बचेगा जदा बताओ कुछ अगर आपको याद है तो यहां पर और कौन हमने मालों कोई एडवांसेज हमने दिये है एडवांसेज एडवांसेज फोर फोर क्या जी परशेजिंग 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 आपका पी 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 प्रोपर्टी प्लांट एक्विपमेंट के आइटम मतलब की कोई मशीन के लिए फनीचर के लिए किस से क्लास में पढ़ी हुई है तो यह बात ध्यानक ना एक्जाम में मिर बच्चे 100% की शोटी है कि एक कोशन यहां से बनेगा एक नाम दे देगा पुछे का बताओ की से इंदर में जाएगा तो आपको त्यार आना पड़ेगा उसी तरीके से मिर बच्चे यह तो हमारे पास आपका एक साल से ज्यादा प्रेट के लिए होने चाहिए तभी नौन करेंट में आपका कवर होंगे अधरवाज कहां जाएगा करेंट एसे क्या है इन्वेंट्री जो हमारे पास पड़ा हुआ है उस पे हमने अभी तक किसी से कोई कोंट्रेक नहीं किया कि इसके बदले में हमें कैश या फानेशल इसेट्स चाहिए है ना बचे हमरे वास कोई ऐसा कॉंट्रेक्ट है नहीं जब वह बिकेगा तम ना इसलिए करेंट इसेट्स में इन्वेंट्री को अलग किया गया है फिर फानेशल इसेट्स में अगेन शुरू होता है इन्वेस्मेंट यह कौन सा कुण सा ता यह कौन सा है यह ट्रेडर र्यस्वेवब्ल कौन से है वह जो एक साल से जादा प्रियड में आपका रिश्यव्ल होगा जो एक साल से कम के अंदर में रिस प्रियोब्ल होगar उस कौम एहां लिखें हैं भ보다 स तो बच्पन से जो काम करते हैं यानिक हम मानते व laying को हम क्या करेंगे यहां पर आपका दिखाएंगे current effects के अंदर में आपका financial effects cash and cash equivalent आप जानते हैं cash cash equivalent वही जो index seven आपको बताता है index seven यानि कि cash statement क्या बताता है वो आप जानते हैं मैं यहां पर आपको बारा बता दूगा हमने पढ़ा भी हुआ है फिर में बच्छे bank balance other than आपका three यानि कि जो cash and cash equivalent के बाद कुछ और भी बच जाएगा वो आपका यहां पर जाएगा ठीक है ना अब देखो ना मैंने आपको बताय हुआ है कि cash and cash equivalent का मतलब होता है जो या तो cash में होगा या easily convertable into cash है जैसे cash हो गया bank में कोई पैसा पढ़ा हुआ है without any restriction जैसे कि मान लो आपके पास क्या है जी कि कोई आपका marketable securities पढ़ा हुआ है marketable securities का मतलब कि जो तीन महिने के अंदर में cash में convert हो सकता है readily convert हो सकता है जो आपके पास चेक-in hand पढ़ा हुआ है चेक-in transit पढ़ा हुआ हुआ है उस सब bank ड्राफ पढ़ा हुआ हुआ है सब क्या होता है cash and cash equivalent उनके सिवाए कुछ अगर मान लो बचे आप जब चाहेंगे तब जैसे कि हमें unclaimed dividend का या फिर dividend का जो amount हमने bank में अलग से रखा हुआ है जैसे कि हमने कोई आपका guarantee किसी को दिया हुआ है और उस guarantee के लिए हमने कुछ पैसा bank में अलग से जमा करके रखा हुआ है तो अगर simply exam में कहता bank या cash तब तो आप यहां पर लिख देना cash and cash equivalent में लेकिन कह दे कि bank में पैसा held as margin money या bank में पैसा held for guarantee या given as guarantee to somebody else या फिर earn marked against आपका dividend payable मतलब की dividend payable के नाम का पैसा हमने रखा हुआ है जब ऐसी बाते कर देगा तो bank balance अगेन हमने loan किसी को दिया हुआ है यह दोखो यहां भी जो था ना आपका loan to employee customer suppliers loan यहां भी है loan यहां भी है और विस बात है कि एक साल से ज्यादा प्रेट के लिए तो यहां पर एक साल के लिए कम होगा तो फिर आपका यहां पर चला जाएगा ठीक ना अदर्स यहां पर क्या होगा जी कोई भी अभी देख लेंगे अभी दोती नाम कोई भी अगर current assets मतलब कि कम प्रेट के लिए आपने कोई यहां पर रखा हुआ है तो वह आपका चला जाएगा टैक्स पेवल मतलब कि जितना टैक्स पेवल है आपका जितना टैक्स पे करने का आपने एस्टिमेट लगाया है अगर उससे ज्यादा एड़वानस टैक्स पे कर चुके है तो current not a contractual obligation, tax payment करना बताओ, हमने क्या बताया था, it's a legal obligation, ये law में है, आपका कि हाँ जी हमें tax देना है, आप उनसे government से contract करो या ना करो, फ़रक नहीं पड़ता, आपको tax pay करना ही करना होगा, इसलिए मरें बच्चे कि income tax payable never comes under the category of financial instruments, ठीक है ना, वो हमेश्या क्या होगा, अलग से show किया जागा, देखो आपका C, अब financial assets में आने वाले 1 to 6 points है, उसके बाद C, and then other current assets, कुछ और भी हो गया, जरा बताओ ना, कुछ नाम आपका, जो covered होगा यहां पे, तो हमने क्या बताओ, जैसे कि आपका prepared expenses हो गया, है ना, कोई आपका prepared expenses हो गया, वो सब हमारे क्या होंगे, यहां पर record की जाएंगे, prepared expenses आपका, आप कोई भी नाम को सोच सकते हो, आपने क्या करना है, एक्जाम में जब भी कोई नाम आएगा, तो आपको मैंने सोचने का तरीका class में बताए हो, मेरे बच्चे, आप उसी के हिसाब से सोचेंगे, ठीक ना, अभी हमने वो revision कर रहा है, तो आप मेरी बात को समझेंगे, फिर non-current assets held for sale as per index 105, कोई अगर non-current assets है, जिसको अब आप use नहीं कर रहो, आपने sale करने के लिए उसको अलग से रख दिया है, तो हम उसको क्या करते हैं, अलग से दिखाते हैं, यह हमारे एक अलग heading के रूप में जाता आपका, जो index 105, जब वो पढ़ेंगे, तो हम उसके बारे में देखे हैं, अभी फिलाल यहां पर हम आते हैं, फिर इसके बाद हमारा liability share शुरू होता है, liability में equity share capital आप जानते हैं, other equity, यानि कि reserve surplus का यहां पर दूसरा नाम है, आप याद दखना हमने पढ़ा हुआ है, कि equity share capital में में बच्चे एक तो आपका equity आएगा, equity, और साथ ही साथ क्या आएंगे जी, वो चीजें जो कि equity के nature के होते हैं, equity के nature का मतलब क्या, अगर कोई preference shares है, preference shares जो की iridiemable है, जिनको हम redeem नहीं कर सकते हैं, तो जो भी लोग जिनको हम redeem नहीं कर सकते हैं, बच्चे जो iridiemable है, वो equity के nature है, मतलब एक तरीके सा मालिक है, हम उनको यहां लिखेंगे, लेकिन कहा दे के redeemable preference shares redeemable तो फिर वो यहाँ पर नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पर सिर्फ वही लोग जाएगे जो true honor दिखते हैं company के आपका तो equity share capital बोल देगा वो कहा देगा irredeemable preference shares कहा देगा या कोई भी security चाहे वो preference shares हो चाहे डिवेंचर सो कुछ भी अगर वो convertable into equity shares है अगर वो future में आके equity shares में convert हो जाएगा तो वो भी आपका क्या होगा equity के अंदर ही जाएगा है ना बचे मैंने पढ़ावा यह सब आप जानते हैं तो वो आपका equity में other equity में क्या होगा जी जितने भी आपके reserve surplus होते हैं तो all come under यहां पे other equity में हमें जो ध्यान रखना ना exam के लिए कि अगर profit loss का debit balance कह दे यानि कि loss वो भी यहीं पे आपका जाएगा employees stock option outstanding या employees stock option plan यह सब चीज़े हमने रखावा reserve के रुप में employee को कल को जो हम मालिक उनको बनाएंगे उनको देने के लिए तो क्योंकि मेरे बच्चे पैसा यह सब मालिक के लिए होता है वो सब आपके other equity में जाएंगे ठीक है ना आई देखते हैं liability side में now we are starting पहले non current liability non current liability में कहा बच्चे पहले तो financial liability financial liability में एक्तिया दखना कि यह जितनी सारी चीज़े है ना यहां पर सभी क्या है आपके long term वाली है long term आपको एक्जाम में बिल्कुल चिंता नहीं करना हमेशा जहां पर आपको confusion हो सकता है कि वह long term है कि short term है जैसे कि एक ही नाम वहां पर जैसे मैं आपको दिखाऊ हूं कि बॉर्विंग यहां भी है और बॉर्विंग यहां भी है तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है वह सकता है जहां पे confusion नहीं हो सकता है जहां पर confusion नहीं हो सकता है वहां पर कोई बात नहीं है तो अगर हम कहते हैं कि non current liability में financial liability and borrowings तो जितने भी आपके long term आपके borrowings होते हैं, जितने भी आपके long term borrowings, चाहे वो आपका deventures हो जाए, चाहे वो आपका bonds हो जाए, चाहे वो हो जाए redeemable preference shares, याद किजे, मैंने आपको बताया हुआ है, कि जो आपके redeemable preference shares हैं, वो भी मेरे बच्छे आपकी liability होते हैं, हैना वो liability group में treat के जाते हैं, तो जितने भी आपके long term आपके जो borrowings होंगे, चाहे वो redeemable preference shares हो जाए, deventures हो जाए, bonds हो जाए, bank loan हो जाए, mortgage loan हो जाए, secured, unsecured हो जाए, सब आपका यहाँ पे covered होगा, trade paypal मतलब कि अगर creators और bills paypal आपके दो नाम, लेकिन वो तभी आप यहाँ पे non current में लिखना जब question साब साब शब्दों बताए, कि यह paypal after one year आपका है, मतलब कि जो हमने current assets का, non current assets का, current liability का, non current liability का जो definition सीखा है, उसमें जब भी यह non current का definition में आएगा, तभी मेरे यहाँ पे आपको लिखना, अदवाज ने लिखना, ठीक न, तो आपने क्या करना है कि, और अकसर आप जानते हैं कि creators will civil क्या होते हैं, short term होते हैं, तो कुछ ना बताया, तो हमेशा हम short term में लेके चलेंगे, current के अंदर में, अगर वो कहेगा, तभी आपको long term में माना है, इसके सब्सक्राइब कोई और भी अगर financial ability आपका होता है, तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ देखेंगे, यह दो कुछ और के किसरा आपके हाँ जागा, बशर्ति की, एक सल से ज़्यादा प्रेड के लिए हो, कोई भी मेरे बचे आपने provision बनाया है, अगेन यह long term कहोना चाहिए, जैसे की, कोई भी पी एफ का आपने provision बनाया हुआ है, और बताएे, gratitude fund का आपने बनाया हुआ है, ग्रेचुटी fund, यह दो ऐसे नाम हैं जिनके नाम पर जो आपने समय के लिए होता है जेनरली हम उसको यहां पर दिखा देंगे अगर वो एक साल से कम के लिए होगा तो फिर नीशे चला जाएगा वो कोशन बताएगा आपको चिंता नहीं करना जहां पर डिस्पृट्स आपके हो सकते हैं फिर आपका कुछ और भी अगर बन गया नौन करन्ट लाविटी तो फिर यहां चला जाएगा देखेंगे बाद में कुछ बनता है तो ठीक है ना उसके बाद में बचे करन्ट लाविटी आपके पास हो गया financial लाविटी में आपका again borrowing यहां भी borrowing था यहां भी long term है यह कौन साजी short term आपका है short term, आपको heading, surveying याद अखना है क्योंकि MCQ confirmed इससे बनेगा मरे बच्चे, जैसे कि इसमें एक नाम आपका सबसे जो हमेशे याद अखना है, जो हमने क्लास में पड़ा हुआ है, that is bank overdraft, ये नाम आपको ध्यान अखना है, ये हमेशे short term boring होता है cash credit मेरे बच्चे, cash credit आपका हो गया, तो ऐसे नाम या फिर खुद ही कह दे, वो short term loan आपका है, short term loan तो वो सभी कहां चले जाएंगे, आपका यहाँ पे, boring scandal में, again creators or bills available आपको यहाँ चला जाएगा, इनको छोड़के और भी कोई financial ability दिखते हैं, तो आपका third में चला जाएगा, आपको मैंने बहुत बहुत बहुतर तरीके से एक एक आइटम को कैसे चे करना मैंने आपको बताया हुआ, आज भी थोड़ा सा रिवाइज करा दूँग, आप चिंता नहीं करेंगे provisions यहाँ पे कौन होगा, जी short term provision जैसे कि provision for expense, कुछ expense करने के लिए आपने provision बना कर रखा हुआ है उस सब आपके यहाँ जाते हैं, ठीक ना current tax liability, निट यह कब आपका आएगा, जी जब income tax payable आपका बड़ा है और advanced tax जो पे किया वो छोटा है, तो यह आपका यहाँ पर का मरे बच्चे अलग से यह financial liability के अंदर नहीं जाता other current liability कुछ और भी जैसे कि, मैं बात करूँ यहाँ पे earn earned earn earned आपका income, अगर कोई income आपने यहाँ पे receive किया है, advance में तो कहा जाएगा जी आपका other current liability के अंदर में क्योंकि यह मरे बच्चे financial liability नहीं है, अगर हमने advance में आपस कोई income रिसीब किया है, तो उसके बदल मेरे पास क्या contract है service देने का, ना कि पैसा वापस करने का, तो उस case में वो कहां cover किया जागा आपका other current liability के अंदर में, फिर जो liability आपका directly associated with the non current assets help for sale, जो यह non current assets help for sale थे ना, इस से जुड़ावा कोई liability है, जो आपको payable है, तो आपको यहाँ पर दिखाया जागा separately आपका, यह दोनों आपका यहाँ पर tele कर गया, तो हमने क्या करना है कि यादखना balance sheet में जो बाते आपको बताएगी है, यह नाम मेरे बच्चे आपके ध्यान में होना चाहिए, यह नाम आपको दिवांगों होना चाहिए, इसमें अच्छा खासा हम लोगों ने करास में प्रैक्टिस किया, इधिंक पांचे कोशन किये थे, और सबसे मजी की बात है, कि आगे आने वाले हर एक चैप्टर में इसका बैंस शीट पर हमने काम किया हुआ है, तो कोई दिक्रत थोड़े होगा, ना, इसके बाद मैंने इस रिविजन वाज नोटस में मैंने आपको दे भी दिया है, कि मतलब सारे नाम नहीं, सारे नाम यानि कि इन्देस आपका 41, हमने आगे पढ़ा भी हुआ है, यह 41 के मताबिक, मैंने बच्चे, आपका जो अगरी कल्चर के ऊपर जो डिल करता है, वो सारा यहां पर क्या होगा, बायोजिकल एफेट्स चाहिए, लिविंग होगा, एनिमल चाहिए, प्लांट, उस सब इसमें कवर्ड होगा, एक से बीर प्लांट, क्योंकि मैंने बता दिया है, बीर प्लांट हमारे कहां कवर होता है, आपका, अप प्रोपर्टी प्लांट ही के अंदर में, ठीक है न, कोई डाउट इसके अंदर में, नई सर, आगे चलते हैं, आईए अगला आपका है, नॉन करंट फ लोन्स आपके थे, यानि कि एक तो आपका नॉन करंट के अंदर में, नॉन करंट के अंदर में, यह फानेशल एफेट्स में जो लोन है न, इसमें क्या है, इंप्लॉई कस्मर सप्लाइर्स को जो लोन दिया है, तो शॉर्ट में मैंने ऐस से लिख दिया कि उसमें क्या क्या कवर्ड होंगे शायद हो सकता है कि एक नमर कोशन आपका बन जा है तो वह ही मने बताया कि कोई related party को employee को या किसी को भी loan दिया है जो कि एक साल से ज्यादा period में आपका reliable है उसको भी यहाँ पे बोलेंगे ठीक ना तो other non current financial effects other non current financial effects यह इसकी बात कर रहा है other non current financial effects इसको confuse नहीं हो ना मैंने थोड़ा जीब तरीके से लिख दिया है other non current financial rates का मतलब हो गया कि non current यदि की लिगात करूं इसमें और financial rates में बात कर रहा हूं इसमें और इसमें बात कर रहा हूं अधर्स में कहा था security deposits हो गया margin money हो गया वो यहां पर covered होगा तो मेरे बच्चे उन्हीं बातों को मैंने यहां पर आपको दे दिया है थाकि आप proper तरीके से revision कर लें यहां पर यह देखिया आप यहां पर it includes bank deposits for more than two months remaining maturity अगर मालो कि आपका यहां पर bank में कोई पैसा आपने deposits किया हुआ है और वहां पर covered होगा non current portion of financial receivable यहां पर नाम दिये गया है फिर other non current assets other non current assets आपका तो अब अधर किया मैंने कहा था बच्छे कोई capital advance एने के advance payment कुछ किया जी कोई पीपी के अगेंस में तो यहां पर आपको जाएगा cash and cash equivalent में कौन-कौन से नाम आपके आएंगे यह भी question हो सकता है कि आपके लिए one mark का बन जाए यह आपका one mark का question आपका यह पूछ सकता है कि आपका cash cash equivalent में कौन-कौन से नाम आएंगे balance with bank हो गया check draft on hand हो गया cash in hand demand deposits है ना demand deposits मतलब कि वो deposit on demand टोर सकते कभी भी आपका highly liquid investment आपका हो गया term deposits with maturity period of less than three months वो सभी आपका cash and cash गुर्ण में cover होते है ठीक है ना अब bank balance other than cash and cash गुर्ण मैंने बताया था यहां पर क्या होता है जी जो होता है against with bank जैसे कि unfair dividend का कुछ पैसा आपने रखा हुआ है bank balance to the extent held as margin money और security against borrowing guarantee वो सब इसमें cover होते है इसी तरीके से कई सारे नाम है कई सारे नाम है मैंने सब के बारे में बता दिया आप इसको देख लेंगे हमने पढ़ा हुआ चीज़े यहां पे है आपके पूछ सकता है mcq के रूप में मेरे बच्चे वो पूछ सकता है कि जड़ा बताओ कि आपका share application pending allotment become refundable कहां जाएगा तो share application pending allotment become refundable कहां जाएगा other financial ability में इस सब आपने पढ़ा हुआ है बस यह कुछ अच्छे नाम है जो मैंने यहां पे mention कर दिया है यह नाम आपको फट के अंदर में income tax payable कहां जाएगा current tax liability है यह आप जानते है dividend payable हो जाए अंक्लिम्ड हो जाए तो other financial liability आपका और short term के अंदर में आपको जाएगा यह कि current liability के अंदर में अगर proposed dividend कहता है proposed dividend या कह दे आपका declared dividend declared अगर वो कह देए declared या प्रपोज तो मिर बचे दोनों ही नाम जो है ना अब notes to account में जाते है पहले से जानते थे हमने पढ़ा हुआ है है तो इसमें को दिकत दियूने चाहिए इस तरीके से ना आपको एक एक नाम यहां पर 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 तरीके से देख लेना है एक्जाम में किस property, plant equipment, investment property, biological assets में कौन-कौन से नाम आएंगे, कैसे-कैसे, क्या-क्या उसमें covered होगा, तो मैंने उनकरा एक बार यहां पर short में आपको revision मी दे दिया है, कि आप इसको देख के फटा-फट क्या करेंगा, आप उसका revision कर लेंगे, उसी तरीके समर बचे, फिर मैंने liability side में कौन-क से नाम जाएंगे, जो मैंने bold में लिखा है ना, इस पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे देना, मतलब यह नहीं, इसमें तो एक-एक word आपके लिए important है, बट हो सकता है कि इन पे कोई MCQ कुछ ऐसा बना दे आपको यहां पर कि कहां जागा, जी बताओ, तो यह चीज आप द जाएगा, बहुत ज़्यादा चान्स से जाएं, कि जो आपका पहला कोईशन बने, चाहे वो सेक्शन B के अंदर में बने, उसमें आपका पूछे कि यह नाम किस एडिंग के अंदर जाएगा, किस सब एडिंग के अंदर जाएगा, तो आपको ऐसे हम लोग उने class में बहुत जाएगा, कोई income tax reserve हो जाए, income tax reserve, income tax provision नहीं, provision आपका short term provision हो जाएगा, income tax payable कहेगा, तो वो deferred, आपका current tax liability के रूप में आपको जाएगा, लेकिन अगर कहता है कि आपका income tax reserve कहे दे, workman compensation fund reserve कहे दे, share option outstanding account, ESOP account, इस सब कहा जाएगा, other equity में, मने लिख भी दिया, income tax payable आपका current tax liability में जाएगा, तो इन दोनों फरक समझना आप लोग, dividend payable कहे दे, unclipped आपका other financial liability है, proposed कहे दे, या declared dividend कहे दे, मेरे बच्चा हमेशा कहा जाएगा, notes to account के अंदर में, ठीक है न, तो ये सारी चीजे मैंने आपको दी वी है, हम लोगे class में बहुत बेहतर तरीके से analysis करते हैं हमने कुछ भी रटा नहीं है, आप जानते हैं, हमने बहुत अच्छी तरीके से आपको एक तरीका बताया हुआ कि कैसे item का हम classification करते हैं, उसकी साब से काम कर लेंगे, ठीक है न, provision for expenses हमेशा short term provision में होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि expenses कोई करना है, हमने, मानलो कोई छोटे म में दिखाए जाएंगे, call scenario या share for future account हमेशा कहा जाएगा जी, equity में ही आपका plus minus होता है, provident firm, gratitude firm में ने कहा था कि long term provision है, pf payable कह देगा, ये साई payable कह देगा, gratitude payable कह देगा, अगर payable है, तो other financial ability में आपको जाएगा, और other financial ability में कौन सा current या non current, तो current में, क्योंकि जो payable हो ग आपका current, current जो आपके liability है, उसके अंदर में मेरे बच्चे आपका other financial liability के अंदर में इसको cover किया जाएगा, provision for employee आपका long term provision में ने बताया हुआ है, stores, spare parts and loose tools की बारें बात कर दें आपका यहां पे, तो आपके inventories में cover हो जाएगे, tools, equipment, pp में cover हो जाएगा, and so on, यह सारी बात tools arising from activity being carried out during lean period, which is not in normal course of business, ओभी trade receivable के अंदर ही जाता है, कोई भी capital commitment है, contingent liability है, reserve capital है, वो सभी कहा जाएगा, notes to account में, capital commitment का मतलब मैंने क्या बताया है, हमने किसी company के shares में पैसा invest किया है, एक share माल लो 10 रुपे का है, और अभी तक उस company ने आप से 8 रुपीज मांगा है, और 8 रुपे आपने पे कर दिया है, वो 2 रुपे जो company ना भी नहीं मांगा है, वो future में कभी भी आप से मांग सकती है, that is called capital commitment, कोई contract मेरे बचे आपने किसी company का लिया हुआ है, कुछ part complete किया है, कुछ part complete करना बाकि है, तो जो part complete करना है, वो भी आपका capital commitment में cover हो जाएगा, तो ऐ interest accrued on investment होगा, तो आपका current financial assets के अधर में जाएगा, interest accrued on investment, मैं इसको एक बर analysis करके दिखाता हूँ, interest accrued on investment कहा जाएगा, यह देखो आप, कैसे मैंने बताया है ना आपको, interest accrued on investment के बारे में अगर हमें सोचना होगा, तो क्या करेंगे, एक तो interest accrued on investment है मेरे बचे, एक हो नहीं सकता है, क्योंकि accrued यह नहीं कुछ समय प्रिमेंट करना है, तो हम यहाँ पर आगे, क्या वो inventory है नहीं, interest accrued on investment, यानि कि हमें या तो cash इसके बदले मिलेगा, या कोई और financial assets, तो हम कहीं और क्यों देखे हैं, हम financial assets में देखेंगे, now क्या वो investment है, नहीं सर, investment नहीं है, investment मतलब जो हमने investment किया हुआ है, उसमें जो interest accrued है, क्या वो trade receivable है, नहीं, cash and cash equivalent है, नहीं, bank balance है, नहीं, loan है, नहीं, तो फिर कहाँ जाएगा, others के अंदर में, तो financial assets के others के अंदर में हम क्या करेंगे, उसको दिखाएंगे, यह तरीका, मरे बच्चे, जब तक आपको headings, savings के बारे में नहीं पता रहेगा, आप रटेंगे, तो काम खराब होगा, और हम जानते हैं, हमारे सारे बच्चे, यानि कि आप की बात करना हूँ, आपने कुछ भी रटा नहीं है, तो वही चला गया, बच्चे, यहां देखो ना, एक बार, कहां चला गया, जो कोशना आप का, यह, current financial assets में आपका others के अंदर जाएगा, deposits with electricity supply company, again, आपका deposit क्या ना, तो एक तो long term है, non current, non current में क्या जी, others के अंदर में, तो मैं किसी भी language में, किसी भी तरीके से मैं यहां पे लिखू, बट आप समझ ले ना, कि यह आपका non current financial assets के अंदर में, non current financial assets के अंदर के others के अं का, mining rents, intangible assets है, provision हम trade receivule से direct करके दिखाते हैं, premium on redemption of preferent shares or adventures, यह non current liability है, और other financial liability है, other के अंदर में जाएगा, ठीक ना, क्योंकि यह भी commitment है, जो हमें पे करना है जी, बट long term commitment होता है, तो non current में other के अंदर जाएगा, यह बाते बहुत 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 बहुतर तरीके सब जानत हूँ, bank overdraft, financial liability, आपका short term boring के अंदर में cover होगा, जी, capital advances, मैंने बता दिया, कि other non current assets होते है, machine दी कहें, fix its health for sale, अगर headable sale, तो non current assets health for sale के अरुक में, अलग heading के अंदर इसको दिखाया जाता है, ठीक ना, कुछ और भी important point जो आपके exam में बहुत important है, index 1 के अंदर में, जैसे कि departure from complying with the prescription laid down in the standard, क्या index 1 में जो चीजे, index 1 ही नहीं, किसी भी index के अंदर में, जो हमें तरीका prescribe किया गया है, क्या हम उसे departure कर सकते हैं, क्या हम उसे हटके कुछ हम policy बना सकते हैं, क्या हम उसे हटके थोड़ी accounting कर सकते हैं, क्या हमें ये allow किया गया है, क्या हमें ये अलाव किया बन सकता है, क्या departure from complying with prescription laid down in standard allowed है, ये question आपका देखो two marks में आ सकते हैं, तो two marks में at least इतना तो आपको लिखना होगा, आपको लिखना होगा कि मैंने यहाँ पे mention नहीं किया, लेकिन आप यहाँ पे edge per index लिखते हैंगे, यह सब index 1 के अंदर में चलना है, तो edge per index 1 आपको बता departure from prescribed जो index है, उस allowed है, कब अगर हमें लगता है कि अगर हम index को follow करते हैं, तो हमारा financial statement proper तरीके से present नहीं हो पाएगा, वो misleading हो जाएगा, तो अगर ये extremely rare condition, ये बाते आपको लिखनी पढ़ेंगे, कि देखो जी, in extremely rare condition, अगर ऐसा कोशन आता है ना बच्चे, तो हम लोग क्या क चीज लिखा के नहीं लिखा है, इन extremely rare circumstances, the entity may find it appropriate to make a departure from the complying with the prescription laid down in this standard, this may happen in cases where management concludes that complying with a requirement in an index would be misleading and deviation from a particular requirement is required or not prohibited by the regulatory framework, मतलब कि अगर हमें लगता है कि ये जो अगर हम उसे deviate होते हैं, उसको नहीं follow करते हैं, तो हमें किसी ने मना नहीं किया है, exclusively कि नहीं भी आपको इसको follow करना ही करना है, और हमें similar rare condition लगता है कि अगर हम उसको follow करते हैं, तो हमारा accounts misleading हो जाएगा, अगर हम नहीं follow करते हैं, तो true दिखेगा, तो ऐसे situation में कर सकते हो मेरे बच्च मतलब यह disclose करना पड़ेगा, तो जब यह question exam में आता है ना, दो नमबर कराएगा, इतना लिखना enough रहेगा, इससे जादा नहीं चाहिए हमें, और पता हम लोग क्या क्या डूनते हैं आपके answer में, ताकि हम दो नमबर आपको दे दे हैं, हम डूनते हैं कि in extremely rare circumstances बच्चा नही नहीं लिखा है, extremely real आपका, फिर हम देखना चाहते हैं कि क्या यह बच्चा नहीं लिखा है, कि management concludes that complying with a requirement in an index would be misleading, यह चीज उसे लिखा करने लिखा हुआ है, और यह लिखा करने कि deviation from a particular requirement is required or not prohibited by regulatory authority, यह लिखा करने लिखा हुआ है, और चौती बात जो सबसी important है, कि क्या आ इस policy के सिवाए बागी सब कुछ हमने follow किया है, है ना, तो आपका in the above cases, it is required to disclose that the entity has complied with all index except for that particular requirement, तो अगर आपने इतना लिख दिया मेरे बच्चे, हम आपको पूरे marks लेते हैं, तो यह धान करना हो कि लिखने का आपका तरीका, लिखने का तरीका बताना हो कि एक्जाम में आपका तरीका क्या होना चाहिए, ठीक है ना, अभी चिंता नहीं करना, अभी जो numerical वाले index आएंगे, वहाँ पर आपको बताऊंगा कि numerical question को कैसे solve करना है, rough sheet पे आपको कितना लिखना है, answer को आपका online जो submit करना, कैसे करना, वो भी मैं कराऊंगा, आओ तो पहले यहाँ पे, फिर एक going concern exemption based question आपका है, यहाँ पे, जैसे कि मैंने question बना दिया, is there any specific disclosure requirement as per index one for a company in liquidation, यह भी मेरे बचे, आपके exam में दो नमर के question बन सकता है, two marks of question आपका, अरे बदमाज, क्यों हिल जा जाता है, यह भी देखो, आपका कहता है कि two marks of question के लिए important है, क्या कोई disclosure requirement है क्या, अ एक तो आपको अपने, हमने पढ़ा हुआ बचे, कि अगर आप company in liquidation है, तो going concern exemption को follow नहीं करती है, जब going concern exemption को follow नहीं करते हैं, तो आपके जो assets liability है, उनका जो disclosure होता है, at realizable value होता है, होता है न, तो वही बाते answer में, for a company in liquidation, इस सब में हम कहा करेंगे, आपका यहाँ पे, as per, indice one, मैंने लिखना पता नहीं क्यों बूल गया, बट यह आप करेंगे, for a company in liquidation, the fundamental accounting exemption of going concern is apparently not valid, अगर valid नहीं है, the carrying amount of assets liability would reflect at the realizable value, तो हम लोग क्या करते हैं, जब आपकी copy check करते हैं, देखते हैं कि क्या बच्चा इस land को mention किया कि नहीं किया, क्या वो जानता है कि नहीं, कि अगर going concern exemption valid नहीं है, मतलब हमें लगता है कि company आपका बंद हो जाएगी, कितने समय में, यह going concern exemption आपका valid है या नहीं है, हम आखिर कितने समय को देखके पता करते हैं, तो मुरे बच्चे at least 12 months, यह भी exam में आपका MC को को कोशन बन सकता है, कि यह going concern exemption company का valid है कि नहीं है, हम इसक को जज़ करते हैं, तो मेरे बच्चे at least 12 months, अगर लगता है कि at least 12 months में में company बंद हो जाएगी, तो हम बोलते हैं, फिर going concern exemption आपका valid नहीं है, अगर लगता है कि 15-16 मेहने में आपका दो साल में, तीन साल में बंद होगी, तो हम बोलते हैं, भी going concern चलेगा, फिर I'm accounting उसी किसा आप से करते हैं, ठीक है, तो यहां देखेंगा, आप कहता है कि as per index 1, when the entity does not prepare financial statement on a going concern basis, it shall disclose, क्या जी, the fact, कौन सा fact, कि हमने going concern exemption को followed नहीं किया है, the basis on which it is prepared a financial statement, कौन सा बेसे, realizable value आपका, है न, and the reason why the entity is not regarded as going concern, क्यों आखिर going concern, भीना मानते वे आप अपने accounting कर रहे हो, यह ब परवचे, अगर आपको दो नमर के कोशन में मार्क्स लेना है, तो, और हाँ, मैंने note आपको दे दिया है, one mark के कोशन आ सकता है, मतलब section B में, यह MCQ बन सकता है, कि going concern assessment is based on assessment information of कितना, at least two months from date of the end of आपका current financial year, जो आपका, जिसने हम financial statement बना रहे हैं, साल का end, हम उसके देखते तो, फिर हम क्या करते है, accordingly आपका accounting करते है, तो, बार मैंने बड़ा important आपके लिए, ठीक है ना, फिर एक कोशन आपका और बन सकता है, इंडेस one के अंदर में, accrual basis of accounting उपर में, कहता है कि, accrual basis of accounting आपका, कैसे follow होता है, बोलते है कि, बहा, इंडेस one कहता है कि, जितने भी entity, जो भी financial statement में, चीज़े होती है, आपका SPL, आपका balance sheet, आपका equity, आपका notes, आपके cash flow statement होते हैं, उन सब को क्या करेंगे, accrual basis पे ही बनाएंगे, except कि इसको छोल के cash flow statement, क्योंकि cash flow statement कहा कि cash account है, cash का आना जाना आपका, वो तो accrual बन नहीं सकता, ये भी question आपके exam में आ सकत है, while preparing financial statement, the entity shall adopt accrual basis of accounting, except for cash flow statement, cash flow statement आपका, तो ये जो हमने लिखा रहा है, except वाला, ये देखो, मैंने red में कर दिया, अरे, बदमाशी, ठीक से, क्यों नहीं बात करता हूं से, except for cash flow statement आपका, may be ask in fill in the blanks, वो हो सकता कि पूरा का, पूरा sentence दे दे, और आपका accept dash कर दे, तो क्य करेंगा for cash flow statement, क्योंकि there is no any possibility of implying, आपका accrual basis in cash flow statement, ठीक है ना, इसके बाद है, maternity and aggregation, items अगर material होते हैं, तो उनका aggregate करना allowed नहीं है, आपने पढ़ा है, बेरसाथ कि line item जो होते हैं, एक जैसे, जैसे salary to ram, salary to mohn, salary to kitchen, salary to x, z, इन सबको club करके salary में दिखा सकते हैं, salary and wages को मेरे पच्छी club करना allowed नहीं है, salary एक अलग item है, wages अलग item है, हाँ, अगर salary बहुत बड़ा amount है, wages एक nominal amount है, nominal amount आपका, तो they can be clubbed, considering maternity, maternity का मतलब होता है, कोई भी जो important item है, जिसका decision making पे impact पढ़ सकता है, investors का, तो उसको अलग से disclose करेंगे, ऐसा accounting कहता है, एक जैसे item को आप club कर सकते हो, दो different nature के item को आप club नहीं कर सकते हैं, salary और मालो, goods या cash lost by employee, आप दो एक salary पेकर ना, उनके service के लिए होता है, कुछ employee cash लेके बहागे, दोनों, एक साथ तो नहीं है, एक जैसे नहीं है, they are not, आपका, they cannot be aggregated, they cannot be shown by clubbing themselves, उनको क्या करेंगा, हम अलग आपको दिखाएंगे, तो यह सारी बाते आपको बताता है, कि maturity and aggregation के अंदर में, where a line item is not, यह भी टूमार से question पूछ सकते है, तो आपको लिखना पड़ेगा, कि, अगर बोलते कि, write a short notes on maturity and aggregation, एक पर index 1, तो इसा बाते है, where a line item is not in itself, individually material, then it can be aggregated with other items, अगर individually material नहीं है, छोटा item आपका है, तो हम club करके दिखा सकते हैं, ठीक हैं, इस material class of similar items should be presented separately in the financial statement, and the item of this similar nature of function should be also presented separately, आपका, जैसे मेरे बुक में कोशन है, आपके institute के study mat में भी है, आप जानते हैं कि आपके institute का जो study mat है, मैंने 100% उसके कोशन को कबर किया, उसके बाद भी हमने 1000 कोशन नहीं पड़े हैं, जो examiner पूछ सकता है, तो उसी में कोशन आपका है, कि a loss of 8 lakhs on account of embellishment of cash wise suffered by the company and it was debited to salary account discuss, गलत है ये बात जो आपका embellishment, जो चोरी हुआ है मेरे बच्चे, वो आप salary के साथ कैसे club कर सकते हो, their material two marks में कोशन पूछ सकता है, answer आपको कैसे लिखना मैंने आपको यहाप पर दे दिया, आप पढ़ लेंगे, मैं क्यों इतना बता हूँ, उसी तरह के से कोशन है कि a limited as a part of overall cost cutting major announced a voluntary retirement scheme, we are to reduce its number of employee, during the first half year, company paid a compensation of 144 lakhs, to those who availed this scheme, the chief accountant has reflected this payment as a part of regular salary which is paid by the company, is this correct? नहीं, वो एक material item है, बड़ा item है, बड़ा आपका वो line item नहीं दिख रहा है, वो salary wages जैसा चीज नहीं दिख रहा है, VRS payment is totally different from the regular salary which you are paying to the employee, they should be shown separately, they should not be aggregated, यह बाते मैंने आपको यहापे बताई हुए, लिखने का तरीका मैंने दे दिया, पर बच्चे जब लिखने का तरी जो मैंने बताया है, ठीक है ना, फिर आता है कि offsetting, offsetting मतलब क्या जैसे कि मान लो baddits हैं और there is baddits recovered, क्या मैं उसको offset कर सकता हूँ, net कर सकता हूँ, क्या मैं आपका, suppose कि insurance हमने जो pay किया और insurance claim जो हमने receive किया, उसको set up कर सकते हैं, अपनी मर्जी से, नहीं, offsetting अपनी मर्जी स allowed नहीं है, कि item of assets, liability, income expense, are set up against each other, only when such set up is required or permitted by respective index, only when आपका required by or permitted by index, frequency of reporting, आप बताये कि जो reporting होगा, financial statement का वो क्या होगा, at least annually होगा, ये भी आपके लिए अच्छा point है, at least annually है, at least annually है, at least annually, at most annually, only annually, कुछ ऐसा चार्व बना सकता है, तो at least कम से कम तो annually report करना ही करना है, और यहाद एकना, वो जो financial information होगा, वो shall be for a minimum of two periods, बतलब की current year का, previous year का, minimum, minimum क्यों बोला, अभी बताता हूँ मैं आपको, है ना, दो period का तो आपको present करना ही करना है, तो वो आपका निकल के आया, ठीक है ना, इससे, अब आगे बढ़ते ह अपका additional balance sheet का बनाते हैं जी, बताएए, additional balance sheet का बनाते है, अबने बताया हूँ था, additional balance sheet बनता है, मैं बच्चे, जब first time आप index को follow कर रहे है, है पर index 101, है ना, first time, पहले आप AS को follow करते थे, जैसे ही आपने first time index को follow किया, तो आपको बनाना पड़ेगा, डूसरा क्या, आपका accounting policy change हो दाता है, तिसरा आपका कोई आप accounting classification को change करना चाहते हैं, तो यह question आपके two marks में important है, कि additional, when the additional balance sheet is prepared, तो बोलेंगे कि एक तो when first index is applicable, first time, first time जो आप index apply करते हैं, there is a need to apply an accounting policy retrospectively, कोई accounting policy change हूआ है, और retrospectively अगर उसको apply करना है, तो आप करेंगे, to make a retrospectively re-statement of item in the financial statement, in case of prior period errors, or when there is an entry reclassified items in the financial statement, आपका, समझे हो न, अगर पहली बार index को apply कर रहे हो, तब कोई accounting policy retrospectively, मतलब पहले से change कर रहे हो, पहले से, जिसका impact पिछे के कई वर्षों में होगा, तो भी करना पड़ेगा, अगर कोई prior period errors है, कोई गलतिया है मेरे बच्चे, जारने से, आपका जो items उसमें change जा रहे हैं, तो फिर से आपको क्या करना होगा, आपको एक additional balance sheet बनाना पड़ेगा, और entity reclassified item, इसका हमने example आपको बताया था, कि एक car seller है, वो मालो पहले car बेचता था, अब वो क्या करता जी, अपने car को, car के inventory को, वो अब आपका सुबज क हाइर के business पे, मतलब वो भारे के business पे चलाना चाहता है, तो जो car पहले उसका stock हुआ करता था, अब उसका assets हो जाएगा, this is called the reclassification, ऐसे cases में हम क्या करेंगे, आपका additional balance sheet बनेगा, तो under the above circumstances, initial prepared, present और additional balance sheet आपको बनाना पड़ेगा, additional balance sheet का at the beginning of the earliest comparative period आपका, ये बहुत important है, द question number 8 है यहां पे हमारे पास, question number 8 मैंने आपको दिया हुआ है, उसी कोपर बेस्ट आपका, की change in account, जो additional balance sheet को उपर में, की X Limited found a material error in the financial statement of 1819, how would X Limited present its financial statement for the year 21-22, ये भी two marks, question, मैंने ये जो ये जो दिया है, बच्चे कि कि इतने marks की important है, मत समझना कि इतने में ही आएगा, हो सकता कि एक number में आजा हो सकता है, कि इतनी number में आजा है, लेकिन कि two marks में आएगा, तो आपको इतनी बात लिखनी पड़ेंगी, है ना, अच्छा जी, पहले तो अगर 21-22 का आप करते हैं, और कहता है कि, ये current year में बच्चे, ये दुखो मैं बना देता हूँ, ये हमारा कहता है कि 1st 421 से लेकर आपका 31st March 22, ये current year है, इसका पिछला सल क्या हो जागा, 1st 420 से लेकर आपका 31st March 21, तो हम लोग क्या करते हैं कि, जो अगर ये हमारा current year है, तो current year का जो financial statement बनेगा, उसमें एक figure तो आपका 21-22 का है गा, 21-22 का, और इसको compare करने के में बच्चे, 2021 का, तो एक आपका आजागा 2021, और क्योंकि यहां पे आपने गलती 18-19 में की थे, उसको सुधार रहे हो, मतलब इसके पहले का, कोई गलती आपका, prior error कुछ किया है आपने, तो पर बच्चे, ये आपका current year का, जो एक तो यहां का balance sheet दिखाया आपने, ये आपका हो गया, ये balance sheet, तो ये हमारा क्या होगा, जी यहां पे आजाएगा, यानि कि first four, first four 2020 का एक balance sheet आपको दिखाना पड़ेगा, तीन balance sheet यहां पे जाते है, ठीक है न, वही बात मैंने आपको यहां पे बता दी है, ये देखे आपका, एक तो first four 2020 का, ये वाला additional के रुप में, और दो balance sheet तो आ end of reporting period, हमने क्या समझाया था, याद कीजे, हमने कहा था बच्चे कि ये हमारा current year है, ये current year है, और 31st March मानलो 2022, हमने क्या किया बच्चे, यहां पे कोई, हमने कोई loan लिया था, जी bank से, loan लिया था, बैंक से, और loan मानलो कि आपका 200CR का था, और loan का हमने default कर दिया, ऐसे तो loan payable आपका आज से 10 साल के बाद, 10 साल के बाद पे करना था, तब तक बस interest भी करो, लेकिन loan पे हमने क्या क्या default कर दिया, default होते ही, by agreement loan क्या हो गया, payable हो गया, on demand, on demand, तो जब वो 10 years के बाद पे करना था, that was your non-current liability, लेकिन अगर वो default के चलते, on-demand payable हो गया, तो क्या बन गया, आपका वो बन गया current liability, लेकिन कहा गया है कि इसका जो आपका यह जो year है, इसका जो accounts, आप board of directors से जो अप्रूव कराते हो, अगर इसके बीच में, अगर इसके बीच में, company के management, bank वालों से फिर से request करके, loan को पुराने वाले agreement में, या किसी ऐसे agreement में change करते ही, कि लोन फिर से है कि या long term में repayable है, तो वो क्या करेगी, जब यहाँ पे balance sheet को बना के, जब वहाँ पे signature होगा, तो long term में ही उसको दिखाए, कोई दिकत नहीं है, यह पढ़ा हम लोगों ने, कि या एक loan आपका, पहले long term था, हमने कोई default कर दिया, payment नहीं कर पाए, तो loan payable on demand हो गया, लेकिन board of directors के approval of financial statement के पहले, अगर directors या इनकी company की जो management है, वो bank वाले से request करके बोलते के, प्लीज चलो कोई बात नहीं जो गलती हुआ, अब आगे गलती नहीं करेंगे, फिर से loan आप पुराने term पे लेकर आ जाईए, और वो bank मान जाता है, तो पर बचे, even though इस दिन के, इस दिन पे यहां पे non-current assets के अंदर में, sorry, liability के अंदर में उसको show किया जाएगा, हम उसको restate नहीं करेंगे, change नहीं करेंगे, when there is a breach of loan agreement before the end of reporting period, and the liability has become payable on demand at the end of reporting period, such loan are not classified as current if the bank have agreed for restructuring before financial statement approved for the issue, यहां जब approval होता है, and will be repaired later after 12 months, from the reporting, मतलब अगर फिर से long term रहता है, तो हम long term कुरूप में दिखाएंगे, यह जितने सारी बाते पढ़ा रहा हुने, बच्चे, मैं बोलो चैना बोलो, यहां पे index, index 1 को आपको add करना, कि सारी बाते index 1 के अंदर में आपका है, ठीक है न, कोई doubt इसके अंदर में, हम लोगों यह कौन सा division है, division 2 है, division 1 एस वाला था, division 2 का कौन सा part है, part 2 है, part 1 में हमारे पास क्या था, part 1 में balance sheet का format था, part 2 में क्या है कि SPL का format है, तो मैंने लिखा हुआ है, शारी यहां पे आपको धोमिल पढ़ गया होगा, नहीं दिख रहा होगा, बट मैं इसको हटा देता हूँ, हो मेरे बचे, expenses में cost of material consume, purchase of stock in trade, है ना, यह तब आएगा जब आप manufacturing के अंदर हो, यह तब है जब आप resell में deal कर रहो, समान खरीद रहो और आगे बेच रहो, changes in inventory of finished goods, stock in trade and WIP आपका, employees के सारे खर्चे हम यहां दिखाते हैं, finance cost सब यहां जाते हैं, depreciation, amortation expense, यहां चला गय बागी सारे खर्चे, क्या कोई और भी नया हम heading बना सकते हैं, बना सकते हैं, हमें index allow करता है, कि अगर proper presentation के लिए कोई और आपको heading देने का मन करें, तो आप कर सकते हैं, तो आपका total, आपका expensive हो गया, आपी profit loss यहां पर आगे, exceptional items हमने याद कीजे, extra ordinary items को हमारे index के अंदर मे separate presentation के requirement नहीं होती है, इंडेस के अंदर में, जो ace में था बचे, ace में extraordinary अलग आपका, जो exceptional items, उसका दो अलग अलग heading से आपको याद होगा, पर इंडेस में the original any extra separate presentation of आपका extraordinary items, वो जिस heading के साथ, उस heading के अंदर दिखा सकते हैं, exceptional items जो है, उनको अलग से दिखाना होगा, फिर profit before tax and so on, यहाँ पर आदेखना, यह चीज तुम्हें क्यों बता हूँ, फिर आपका यह आएगा, आप tax को minus करके profit for the continuing operation, फिर जो discontinued operation, continued, ace में discontinued था, यहाँ पर discontinued operation है, उनका आपका profit कितना है, जी उस पर क्या tax करके आपका यहाँ पर, फिर आपका total profit, continuing का and discontinuing का, इसके बाद other comprehensive income, यानि कि OCI, OCI में क्या आता है, जो इस साल, इस साल हमारे profit loss में नहीं आया, हमारे profit loss की income में नहीं आया, लेकिन वो income है, वो इस साल आगे कभी ने कभी हो सकता है कि income में बन जाए, OCI, other comprehensive income, मतलब इस साल के profit loss में तो नहीं आया है, बट वो हमें दिख रहा है कि वो income हो स जो कि future में कभी भी profit loss में convert नहीं होंगे जो आज तो फायदा हुआ है लेकि वो कभी भी future में आकर याने कि आगे आने वाले वर्षों में यहां पे वो कभी भी आपका consider नहीं किये जाएंगे यहां पे कभी आपका expense income में नहीं आएंगे जैसे कि मैंने example बताया था profit on revolution of आपका fixed assets है ना बच्चे और फिर आपका कुछ ऐसे items जो आज तो हमारे income नहीं बट future में वो profit loss में convert हो सकते हैं जैसे investment पे आपका investment को revolution करने पे कुछ घाटा फायदा है ना तो यह सारी बात है या दखना OCI में दो पार्ट है दो पार्ट में इसको show करते हैं जी एक तो वो जो कभी भी profit loss में आपका classify नहीं की जाएंगे और वो जो बाद में कभी ने कभी profit loss में आपका reclassify हो जाएंगे यह भी एक्जाम में अच्छा question बनता है मैं भी दिखाओंगा कैसे फिर आपका total comprehensive income total क्या हो गया एक तो आपका OCI प्लस आपका profit 40 दोनों को add कर दो तो क्या बनता आपक total आपका फिर EPS दिखाना होता continuing का discontinued का discontinued का discontinued दोनों का मिला कर आपका basic और diluted now मैंने important point for exam में बता दिया कि जो extra order items है they are not required to show under separate rating मैंने भी बताया OCI में मेरे बच्चे यहाँ पे दो पार्ट में classification है items that will be reclassified subsequently to profit loss account और यह जो कभी reclassified नहीं होगा हमने पढ़ावा इसके बारे में आप याद कीजिए profit loss क्या होगा जी total of income less expense या नहीं के profit for the year plus आपका OCI मिलके total आपका profit loss होगा ठीक ना and and आपका total comprehensive income क्या होगा total comprehensive income तो is the change in equity during the period resulting from transactions and other event आपका equity जो change इतने से आपका हुआ है ठीक है वो आपका निकल किया आएगा ना इसके बाद आपके exam में index one में अभी आ सकता है write short notes on items to be shown in notes to account as per index one notes to account में क्या क्या हम show करते है मेरे बच्चे यह exam में हो सकता है कि four marks में question बन जाए चार नमर में हो गया बन जाए तो कोई दिकरत नहीं है तो disclosure जो notes to account में चाहे index one क्या बोलता है जितने जो भी आपने measurement basis पे किया जी आपने assets को liability को कैसे कैसे value क्या वो बताईए accounting policy क्या है जो contingent liability है उसको उसके बार में inform कीजी आप हमें ठीक है ना आपका contract इतना complete वही incomplete contract information required by AS index not specifically disclose elsewhere कोई ऐसा information जो index चाहता है बट हमने कहीं disclose नहीं क्या वी तक उसको भी देख रहे है मतलब यह जब पढ़ेंगे और जो हमने पढ़ा हुआ है हमने क्या पढ़ा है कि वो सारी बाते जो आपने financial statement को बनाया है उनके बारे में disclose करना और कुछ ऐसी बाते भी जो index नहीं बोला है कि भी आपको disclose करना है बट management को लगता है कि यार ये चीज़ disclose करना चाहिए आपको disclose करना पड़ेगा ठीक ना प्रोपोज डिविडेंट जो होगा या डिक्लियर डिविडेंट वह भी आपको disclose करना पड़ेगा आपने जो एजंशन लिए हैं जो description इस सारी बाते आपको जहां जो जज्जमेंट लिए और डिस्लोज करना पड़ेगा फोर मार्क्स में जाए और शॉर्ट लिए जो मैंने बोल्ड लिखा वो काफी रहेगा आपके लिए ठीक है नबर चार नमर में इतना रहेगा आपके लिए अब section is which of the falling are not covered under the heading of financial assets as per index 1 बताओ financial assets के अंदर में कौन-कौन से आपके मतलब format में जो financial assets है कौन-कौन से items उसमें कौन साइटम covered इंवेस्मेंट covered है इंवेस्मेंट प्रोपर्टी ना ना यह covered नहीं है याद केज़े सर यह तो लिखाने की non current के current क्या फरक पड़ता है वो कहता है कि financial assets में बताइए तो हमने कहा कि यह financial assets में यह होता है है ना यह आपका होता है investment अरे बदमास तूट दूँगा तुझे यह होता है यह भी होता है यह भी होता है यह नहीं होता है याद केजि़े इसको मनें अलग से दिखाया था because it's not a contractual right है ना a contractual right नहीं है non current assets held for sale are shown under the head non current assets ना नहीं ने उसके अंदर current ना यह भी नहीं none क्योंकि उसका एक अलग heading होता है separate heading होता है याद किजिए कि जो non current assets held for sale हो किसी के heading नहीं आता है उसका last अलग से heading होता है एक जाम में पूछ देगा कि investment property is a financial instrument true or false investment property का financial instrument है अभी यहां देखा नहीं है अगर financial instrument होता तो फिर मैं इसके अंदर में दिखाता तो मैं क्या बोलूंगा इस यह कहता है तो हम false पे टिक मां कर देंगे section B में कोर्षिन बन सकता है two like fifty thousand in a bank account earned mark against unclaimed dividend कहता है कि या फिर margin of money कह देगा या security अगेंस आपका guarantee कह देगा तो balance sheet में किस केडिंग में दिखाते हैं क्या यह cash and cash equivalent में नहीं जी यह तो इसको कहीं भी हम यूज कर सकते हैं क्या other financial sets है आपका क्या वो other financial sets है and short term नहीं नहीं याद किजिए मैंने आपको बताया था यह वो bank balance है जिस bank balance पे थोड़ा restriction होता है यानि कि क्या हो गया इसको restriction होता है यानि कि वो C का हुआ बच्चे C item यहाँ टिकमा करेंगे आप देखलें न मैंने आपको बताया था format of balance sheet as per index 1 is given under balance sheet का format किसके अंदर दिया हुआ है तो balance sheet का फॉर्मेट एक तो index 1 लिखना गलत हो जागा index 1 नहीं format of balance sheet as per index index लिखे क्योंकि 1 ने तो format दिया ही नहीं है में से कोई एक सही होगा डिविजन 1 ना डिविजन 1 के अंदर में आपका एस के मुताबिक था index के मुताबिक का है जी division 2 के अंदर में तो यह ठीक है five का भी आपका हो गया format of profit loss account आपका as per again index होगा index आपका बताओ जी format of आपका profit loss क्या होगा यह तो part two था तो part two part two division two आपका होगा यहां चले गए आपका ठीक है बागी सब गलत है following items are shown under the head other comprehensive income कौन-कौन से items that will not be reclassified to profit loss account ठीक है बट यह भी तो है items that will be reclassified to यह भी ठीक है यानि कि बोथ में ठीक माग करेंगे और यह नहीं इसमें क्या तो काम खराब हो जाए क्योंकि जब यह भी ठीक है यह भी ठीक है तो best वाले को select करते हैं जो हमें C में दिख रहा है expenses recognized in SPL should be based on their जड़ा बताओ कि जो expenses हम profit loss में दिखाते हैं SPL में किसके basis पे दिखाते हैं we show on the basis of their nature nature के basis पे not there should not be based on their functions function के basis पर नहीं function का मतलब क्या होता जी आपका administrative expense selling expense यह function हुआ office expense कि कहां पे कौन सा function पे खर्च हो रहा है तो function पे तुम दिखाते हैं नहीं हम तो दिखाते हैं employee के खर्चे nature है finance से जुड़ावा खर्च आपका किसी एक हम आपका जगा के खर्च नहीं दिखा के तो मुने बचे expenses जो को गनाई जीने SPL should be based on आपका their nature and they should not be based on their function ये आपका fill in the blanks में भी आ सकता है ठीक है न क्योंकि अच्छा point है ये MCQ में भी आ सकता है आप त्यार रहेंगे इसके लिए फिर कहता है आपका SPL should begin with operating item and then non operating item and then should end with OCI and their related tax effect मेरे बचे ये line आपका MCQ में भी आ सकता है true false में भी आ सकता है और ये आपका यहां पे fill in the blanks में भी आ सकता है तो ये आपको ये अच्छे lines हैं ये lines आपको पता रखने पड़ेंगे operating items फिर non operating then फिर OCI and then आपका their related tax effect आपका income tax feeble क्या है कौन सा obligation एक्जामें आ गया contractual है कि legal है तुम क्या बोलते है income tax feeble is a legal obligation मैंने समझाया है वह आपको तो ये बात ध्यार नखेंगे prepaid expenses किसके adding में दिखाते हैं जी क्या वह आपका non current assets financial assets prepaid expense मतलब जो हमने advance में expense pay किया है और वो क्यों जी services को लेने के लिए तो financial assets तो होई नहीं सकता है वो तो financial assets का मतलब होता है कि जो cash में आपका convertible है ये cash में convertible तो नहीं है तो फिर हम यहां पर financial वाले तो ऐसी खतम हो गए अब बताओ क्या होगा क्या प्रिपेड non current हो सकता है ये भी गलत हो गया तो कहां चला गए अदर में ये सारी बाते सोचने के शक्ति मैंने आपका इंदर में डाली हुई है मैं जानता हूं कि आप बहतर तरीके से तैरी कर रहे है ठीक है बच्चे चलिए मैंने आपका index one खतम किया ये बहुत बहतर तरीके से मैंने आपका end किया और आपको इसी तरीके से मेरे होना ही चाहिए इसके साथ-साथ आपने क्या करना है इसके साथ-साथ आपको क्या करना है कि जो क्लास में मेरे साथ आपने नोट्स त्यार किया हुआ है जो क्लास में हमने कोशन्स आपको कराए हुए है उनको बस अब पेज प्लटना है इसका देखो यही फाइदा होगा कि अच्छा आप तो ठीक है ठीक है मुझे तो आप रिविजन हो गया जी इतने फटाफट आप चुलो सरन इसको ऐसे करा है ऐसे करा है जब तक आप इसके साथ-साथ क्लास में जो नोट्स आपने बनाए है क्लास में जो को साथ आप हो उनके भी जो कोशन अगर आप साथ-साथ नहीं करतों मेरे बच्चे तो आपकी त्यारी एक्जामें अधूरी रहेगी बिलीब कीजे इस डेवल का त्यारी करने के बाद आप बहुत अच्छा परफूम करेंगे ठीक है ना चलिए ओल ते वेस्ट आगे बढ़त हाई आए आए हम शुरू करते हें इंड्स 2 इन इन्वेंटरी वरिशन अग्रों एप्रिस्क्राइब करता है Аकाउंटिंग ट्रिटमेंट इन्वेंटरी इफ तोट आपका उनका ट्रिटमेंट कैसे किया जाएगा? उसके बारे में ये बातें बताता है. Inventories मेरे बचे क्या होते हैं? जो held for sale in आपका ordinary course of business है, यानि कि आपका finished goods हो गया, finished goods हो गया, stocking trade हो गया, जो हमने बनाकर रखे हैं या भी market से purchase करके रखे हैं for retail, in the process of production of such sale, यानि कि आपका WIP हो गया और फिर आपका कहता है कि in the form of materials and supplies materials supplies के अंदर में आपका raw materials आ गया है raw materials आपके cover हो गया है यही नहीं आपके यहां पे जो क्या बोलते हैं जो primary packing material होता है बचे primary packing material primary packing materials primary packing का मतलब होता है जो जिसमें हम लोग अपने समान को रखते हैं तो उनको safe करने के लिए कहीं वो damage ना हो जाए जैसे कि आप cigarette पीते हो आपको पता होगा पीते हो मुझे पता है नहीं पीते हो तो बहुत अच्छी बात है मैं नहीं पीता cigarette का जो packets होता है उसके अंदर जो एक आपने देखा होगा वो चलो cigarette चोड़ो ना biscuit तो खाया होगा कम से कम बदमाच वो biscuit के अंदर में जो एक पैक होता जिसमें की कोई branding नहीं होती हम उसको इसलिए रखते हैं ताकि वो safe रहे biscuit अंदर में आपका उसको बोलते है प्रैमरी पैकिंग तो मैं इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि आपके लिए एक्जाम में एक अच्छा point है एक्जाम में कोशन है कि point for exam के अंदर में आ सकता है कि वेदर packing material and publicity दो तरीके का एक packing material है दूसरा publicity material क्या वो covered है भाई the term material supplies तो आप बोला कि देखो जी इसमें packing material तो yes है लेकिन आपका publicity यानि कि जो secondary packing होता वो no है क्योंकि जो आप अपने advertisement के लिए यूज करते हैं वो आपका यहां covered नहीं होता क्या इसमें loose tools and spare parts भी cover होगा इंडेस 2 में नहीं जी loose tools और spare parts की accounting कैसे होगा बचे वो index 16 आपको बताता है हो सकते exam में आ जाए कि accounting of loose tools and spare parts are covered under index 2 16 10 और कुछ और भी तो क्या करेंगे index 16 में टिकमा करेंगे बात समझ मारी है यह सर तो यह हमने आपको यहाँ पर बताया now कहते है कि यह जो आपका standard है यानि कि index 2 applies to all inventories except किसको किसको छोड़के जी financial instruments financial instruments क्या होते बचे आपका financial assets financial abilities तीक ना उन पर यह covered नहीं होता biological जो assets होते हैं उन पर follow नहीं होगा उसके पाद जो agriculture produce होते at the point of harvest यह आपका at the point of harvest का मतलब मैंने क्या बताया था कि अगर मानलो कोई आम का पेड़ है इस पे फल लगे वे इस पे फल लगे वे जब इस पे फल लगे वे तो उस समय तक इसकी accounting कैसे होगी वो आपका index 41 के मताबिक होता है बच्चे हाँ यह फल तूटने के बाद जब आपके go down में आ जाते ना go down में आपका तो go down में जब store हो जाएंगे अब उसकी accounting कैसे होगी वो आपका index 2 के मताबिक होता है तब ही कहा गया at the point of harvest यानि कि harvest यानि कि इनको इससे अलग करने तक यहां तक जो accounting होगा वो index 41 होगा एक बार इसके जो फल आपके तोड़के आपने warehouse में store में go down में रख दिये तो फिर उसकी accounting आपका index 2 के मताबिक शुरू हो जाती है ठीक ना this standard does not apply to the measurement of inventory held by यह बहुत important है आपके लिए this standard does not apply to the measurement of inventory held by पहले तो यह जो आपका index 2 है ना बच्चे वो index 2 कहता है कि हमारे मुताबिक जो measurement होगा index 2 के मुताबिक जो measurement होगा वो होगा shall be measured at lower of cost price and energy है ना जो आपका आपके inventory का जो cost है और जो उसका energy है net realizable value उन दोनों में से जो lower होगा हम उससे value करेंगे यह index 2 कहता है index 2 कहता है लेकिन जो कुछ लोगों को इस तरीके से value करने में हमने relaxation दिया हुआ है कुछ अलग तरीके से हमने बोला है कि even though आप inventory के definition में आते हैं inventory अगर आपका है फिर भी उसको कुछ और तरीके से major करने के लिए बोला गया है उसमें मैंने बच्चे पहले तो producers of forest product अगरिकल्चर प्रोड्यूस आपका मतलब कि यह जो आपका अब यह जो है ना मैंने बताया नहीं जैसे जब तक यह आम का पेड़ पे लगा वफल तब तक तो वह index 41 चल रहा है लेकिन इसको तोड़के तो आपके producers होंगे forest product का अगरिकल्चर प्रोडूस का after harvest यानि कि इसके बाद या minerals and minerals products आप बनाते हैं तो they are measured at net realisable value आपका उनका measurement सिब NRV पे होगा उनका cost को हम यहाँ पे consider नहीं करेंगे for comparing the value of cost or NRV which average lower मतलब जो simple समय आपको class में बता है इसका main region क्या है जी क्योंकि उनको cost निकालना अपने product का बड़ा tough हो जाता है unorganized sector आपका है इसलिए कोई बात ने जी जो producer of harvest product होंगे mineral आप बनाते है mineral products बनाते हैं आपका dairy product बनाते हैं तो आपके लिए क्या होगा यहाँ पे आपका index 2 कहत है कि आपको cost price और NRB which average lower को compare नहीं करना आपको सिर्फ NRB check करना है net realizable value और उसी पर अपनी inventory को value करना ठीक ना तो इस बात को ध्यान लिखा हुआ है यह कहां लिखा हुआ है यह कहां लिखा हुआ है तो मेरे बच्ची यह स्टूम के guidance note के अंदर में इनको बताया गया guidance note मतलब इनके लिए special बताया गया है कि आपको क्या करना है जी इस तरीके से value करना बात समझे मागई यह सर आइए फिर देखते हैं community broker जो community trader होते हैं यानि के जो security के trade में deal करते हैं उनके लिखा गया बच्चे कि उनको inventory को measure करना है किस पे जी at fair value less cost of sale आपका fair value less cost of sale हमने आपको बता इनर्वी क्या होता है एक आपका जो individual होता है ना एक मतलब कि मैं अपना इनर्वी चेक करूंगा कि मेरा जो product है मैं उसको कितने में बेज कर कितना पैसर कर सकता हूं जो fair value होता है बच्चे वो क्या होता है जी वो आपका industry specific होता है यानि कि जो यहां पे stock market में जो trade करते हैं जो community broker होते हैं वो क्या देखते हैं कि यहां हमारा जो shares है हमारी जो security है वो आपका इस पूरे community market के अंदर में कितने आप अच्छे price पे बेज सकते हो लेस जो उसे कुछ खर्चे जुड़े हुए उसको minus करके यहां पे value करने की बात की जाती है हमने बहुत detail में fair value का और आप lower of cost price and NRB लेकिन जो community में trade करते हैं उनको NRB वर्ड नहीं है क्या बोलते हैं fair value less cost of sale में आपका यह industry standard चलता है given in guidance notes again आपका under index 2 आपका ठीक है ना यह भी guidance notes भी बाते बताए गई गई हैं broker trader को नहीं होते हैं मैंने लिग दी आपको कि जो community के sale purchase में वो involved होते हैं inventory का measurement बताई चुका आपका now inventory में दो word है एक है आपका cost दूसरा NRB cost में क्या क्या cover होगा जी तो मुझे हमने आपको बताया cost में यहाँ पे क्या क्या चीज़े निकल के आती हैं हमने पढ़ा हुआ है एक तो cost of purchase है ना जिस raw metal को आपने purchase किया फिर उस raw metal को finished goods को convert करने में जो आपने conversion cost डाला and other costs incurred in bringing the inventory to their present location condition याद कीजे मैंने आपको एक diagram से बताया था कि मेरे बचे यह वो जगह है जहां से आप क्या करते हैं जी मालों आप raw material प्रशेज करते हैं raw material आपने क्या क्या यहां पे purchase किया इसको प्रशेज करके आप कहां लेकर जाते हैं factory के अंदर में factory के अंदर में जह यहां से गलत हमने यहां पे आपका टिकमा कर दिया हमने कहा कि यहां से लेकर आपने यहां तक जो खर्चे लगाए होंगे और उसके साथ-साथ इसको यहां पे store करने तक में जितने सारे खर्चे की होंगे वो सब आपके यहां पे क्या होगा cost of purchase में add होगा raw material हो गया conversion cost में क यहां थे एक आपका variable आपका और एक हमने कहा था fixed variable का जो आपका recovery होता बच्चे जो हम cost add करते हैं वो add करते है actual production के basis पे actual production के basis पे हम add करते हैं और यह add होता है normal capacity के basis पे आपका normal capacity के basis पे हमने एक exception भी बताया था कि अगर आपका जो actual production है अगर वो normal को exceed कर जाता है तो fix का allocation आप actual के basis पे करते हैं ठीक है ना और फिर आपका other cost incurred in bringing the inventory to present location and condition में हमने क्या बोला जैसे यहां से यहां तक पहुंचाने का आपने जो भारा पे किया होगा है ना बच्चे goods damage ना हो जाए तो यहां का कुछ और भी खर्चे कोई भी खर्च अगर आपने यहां पे किया है वो सब इसमें consider किया जागा मैंने कुछ अच्छे question भी बनाया है उस बात को बताने के लिए फिलाल cost to purchase अब इसमें क्या क्या होगा जी तो हमने पढ़ा हुआ है एक तो purchase price आपका हो गया raw material का कुछ import duty या कोई और भी asset taxes हमने पे किये हैं उनको भी add किजे transport handling charges कुछ हमने पे किया उसको लाने में खर्चे किये हैं उसको भी add किजे कोई other cost directly attributable to acquisition of finished goods material and services आपका इनको add कि और रिवेट है other similar direction जो आपको मिला तो उसको minus कीजे आपका निकल किया जागा cost of purchase cost of conversion में मेरे बताया कि दो चीज़े होगा जी एक आपका direct labor यहां देखिया आप यहां पर मैंने लिखा हुआ है यहां पर cost of conversion के अंदर में क्या क्या होगा एक तो आपका direct labor हो गया कहां चला गया बदमाश direct labor आपका हो गया यहां पर वेज़ेज इसको बोलते हम यहां पर वेज़ेज और दूसरा हमार पास क्या हो गया factory overheads अगें factory overheads को दो पार्ट में डिवाइड किया आपका fixed and दूसर production होगा normal capacity के basis पे होगा लेकिन अगर actual production normal को exceed कर देगा तो allocation क्या करता हम actual basis पे करता हैं बहुत बहुतर तरीक से इसको पड़ेवे कई सारे question भी मैंने कराया थे आपको जो variable production overd होता बच्चे यह are allocated on the basis of actual use of production facility आपका actual use के basis पे हम इसको करते हैं other cost में क्या आएगा other cost में क्या other cost का मतलब यह इसकी बात कर रहूं मैं यहां पर यह देखिए आपका other cost यहने कि incurred in bringing the inventory to the present location and condition हमने यहां पर raw metal cost ले लिया direct labor और factory खर्चे ले ले लिये और क्या कर खर्चे होगा तो हम कहते भी यहां तक पहुँचाने कर खर्चे हो गया चाहे product के designing पे कोई एक जो product बना रहा हूं उसका डिजाइन त्यार करना उसके कुछ खर्चे हो गया वो सारे खर्चे आपके कहां कवर होंगे अधर कोस के अंदर में तो बचे अधर कोस्ट आर इंकुड़ेड इन दे कॉस्ट अप इन्वेंटरी ओल्ली टुदे एक्सेंट देयर इंकुर्ड इन आप फैक्टरी से गोडाउन में लेके जा रहे हो तो कहीं गुर्स डैमेज ना हो जाए तो एक नहीं होता बड़ा सा पैक प्रैमरी पैक के अंदर में सब पुछ कवर होता है हम उसको रखके समान वहां लेके जाते हैं यह सब प्रैमरी पैकिंग में कवर मतलब अदर मिनिंग कॉस्ट में क्या होगा जी कॉस्ट णिकल क्या अधर कोस्ट तक ले जाने में प्रैमरी जो पैकिंग आपने क्या होगा जो प्रそうですね आपने बनाया है अगर मानलो उसके लिए कोई designing cost आपने किसी को पे किया है को और्टीटक को appointment किया है वो सब खरचे होगए वो सब उसके अंदर में covered हो जाएंगे अब हम उसके बाद आपके पास लेकर आते हैं यह तो हमारे पास हो गया से और भी हमारा क्या बोलेंगे commission on sales हो गया हमने कोई commission on sale आपने pay किया है जी या आपका निकल किया गया तो etc ऐसे कोई भी खर्चे या फिर हमने मालो कि sale किया है आपको और हमने का कि ठीक है जी कोई बात नहीं हम घर तक पहुंचाने तक के जिम्यदारी हम उठाते हैं आपके office तक पहुंचाने के जिम्यदारी हम खुद उठाते हैं तो 5000 में उस समान आपको sale किया लेकिन आपको आपके तक पहुंचाने में customer के घर तक पहुंचाने में उसके office तक पहुचाने में 200 का मालो फ्रेट लगा मुझे ही पे करना पड़ा तो ये सारे खर्चे जो मेरे से जुड़े हुए हम उनको वहाँ पर से से मैनस करके क्या करते नर्वी निकालते हैं नॉर्मल सेलिंग प्राइस में इसको मैनस करके आपका estimated cost of completion ये कब हम मैनस करते हैं जी के सब WIP मैं कोशन के साथ अभी दिखाऊंगा अब चीनता नहीं करें यहां पर धान करा कि जो आपका NRV होता है ना माफ कीजिए ये जो आपका NRV ठीक बोला था ये जो NRV होता बच्चे ये आपका होता है entity specific value NRV हर एक entity का अलग-अलग हो सकता है मेरा कुछ अलग आपका कुछ अलग किसी और के कुछ अलग है बट जो fair value था आपका जो community market के वालु के हमने दिया था वो fair value में परपचे entity specific नहीं होता है वो क्या होता market specific होता है industry specific पूरे industry का आपका save होगा क्योंकि वहाँ पे fair value का मतलब क्या बताया गया बताईए क्या पड़ाया आपने कि most advantageous market में वो कितने में बिख सकता है है ना तो उसको हम बोलते हैं आपका क्या जी आपका industry specific आपका तो हमने शाद कहीं पर mention किया भी था यह देखिए आपका exam में यह भी बड़ा अच्छा point बनता है exam के लिए कि जो इनर्वी है वो आपका entity specific होता है जो fair value होता बचे यह market specific होता है market specific यानि कि market को consider करते हुए आपका दिखाई होता है now exam में आपकी question आ सकता है इसी को पर बेस में बचे कि calculate value of stock of finished goods and WIP as per index 2 मैं आपका solution rap sheet में लिखूंगा मालो one number आपका जो भी number question कर रहेगा वो number यहां mention करूंगा जी और मैं पहले finished goods का तो मैं लिखूंगा finished goods finished goods और ऐसे करके एक तरफ मैंने क्या लिखा आपका cost और एक तरफ क्या लिखा जी NRV NRV आपका ठीक है न cost कितना है यह देखो आप finished goods का cost बता रहा है cost incurred till date finished goods है तो पूरा आपका यहने कि 62 NRV कितना है जी तो selling price कहता है कि 74 है 74 और minus आपका commission कितना है 5 रुपेज आपका तो यह आपका कितना निकल के आगया 69 69 इन दोनों में से lower कौन सा निकल के आ रहा है आपका यहां पे lower कौन सा निकल के आ रहा है 62 अगर वो कहता है कि जड़ा बता हो WIP का क्या होगा working progress सा क्या होगा again मैं क्या करूंगा कि WIP का value करने के लिए हमारे पास क्या दिख रहा है जी आपका cost तो cost यहां पे कितना है और फिर इसका इनर्वी कितना है तो देखो ना कहता है कि WIP पे cost हमने कितना दिख लगाया 44 रुपेज यह हमारा 44 हो गया cost incurred till date आपका 44 रुपेज ठीक ना अब मेरा इनर्वी कितना है तो मैं कहूंगा क्यार इनर्वी तो इसका होगा नहीं और 18 रुपेज खर्च करना पड़ेगा यह estimated additional cost है of completion of WIP into finished goods समझे मरी बात ना मैं 74 रुपेज मैनस 5 69 तब कमा सकता हूं अगर finished goods होगा तो WIP को अगर मैं finished goods में convert करूंगा तो मुझे अभी और 18 रुपेज खर्च करना पड़ेगा और खर्च करना पड़ेगा तो मेरे पास यहां पर इसका inner way कितना आगा जी net realizable value हम realize कितना कर सकता है मिल कितना सकता है तो 74 में sale करने के लिए एक 5 रुपेज खर्च करना है एक एतीन का और खर्च करना it's 51 आपका इन दोनों में से lower क्या दिख रहा है जी 44 आपका lower हमें क्या दिख रहा है 44 तो 44 में क्या करूंगा यह तरी के स्वरिबचे एक कोशन मैं और आपको दिया हुआ जी कि आपको यहां पर कहता कि सी ओसी लिम्टे पुर्डूसेश सौब ड्रिंक इन दे मन्त ऑफ एप्रिल इट प्रोडूसेज वन थाउजन पैकेट सब्सॉप डिंक एप्रिल में कहता कि एक हजर पैकेट इसने मन चारिक मेट्रियल यह आपका वेरेबल फैक्टरी ओवरेट उस होता है आप जानते हैं मैंने क्लास में बताया हुआ है फिक्स पोडेक्शन ओवरेट बता रहा है ट्रांसपोर्ट कोस्टू स्टूर बता रहा आपका पोड़क्ट डिजाइनिंग एक्समेंस आपका प्रैमर इस आपसी कोशन आपका मतलब कि फोर मार्क्स में बनेगा चार नंबर में और इसके एक ही पार्ट है वह यह कॉस्ट परिउंट निका लिए और कुछ भी नहीं पुछता आप से पता मैं क्या करूंगा एक्जाम में कैसे करूंगा मैं मैं इसका सुलूशन दिया हुआ है ल लगा दिया यहां पर दो कॉलम आपका ठीक है नब यह हमारा टोटल हो गया और यहां पर ओगया कौस्ट आपका पर युट्री मैट्रीज़ कोस्ट कितना है यहां पर नाम आपका आ गया डारेक्ज कोश एधना मतलब हो लिखो जो समझ में उनको आ जाया कितना लगाया जी 8 lakhs रुपे यहाद किजिए material cost फिर क्या था आपका material के बाद conversion cost यह material cost हो गया फिर था आपका conversion cost conversion cost के अंदर में आपको मैं याद इलाओं conversion cost के अंदर में मेरे बच्छे एक था आपका direct labor cost तो direct labor cost बताएजे यहाँ पर कितना है दारेक लेडार कोस आपका टू लेक्स रुपिछ यहाँ थोल अच रुपिज़werk में दू लाक रुपिज़् यहाँपर लिखते है तोटल में आपका फिर आपका था आपको fix कहता है कि टू लक सिप्टी था होज तो fixed हमारे कितना हो गया है है हम पर to fifty का amount आपका हो गया है तो फिप्टी का m neighborhood हमारे पास कितना है जी variable यहां पे variable देखिये आपका variable में क्या cover हो जाएगा इंडारक better अबस मेरे बचे एक तो आपका transport cost आएगा तो transport cost यह हमने लिखा transport cost आपका कितना बता रहे हैं पर जी 50,000 का माउंट 50,000 का माउंट अपका फिर मेरे बचे product designing expense मैंने कहा था आईगा product designing expense यह जो चीज लिखो के ना साफ लिखना बस आपको सजाना नहीं है आप समझ जो प्रैमरी पैकिंग तोटल कोस्त कितना आपका हो गया वन लेक थरी थाउजन क्या सेकेंडरी पैकिंग यानि कि पॉब्लिसिटीव मैट्रिल आएगा नहीं आएगा बस खतम होगी बात हमारा यहां पे जिना बताओ टोटल कोस्त कितना निकल के आगया टोटल कोस्त यहां पे फिप्तिं फिप्टिं 16,000 लेक तो 16,000 लेक आपका 10,000 का माउंट पाठीक नगी हमारा निकल आपका कोस्त परिणट आपका पूछ रही आप जानते हैं कि का परिणट निकालने के लिए आपको क्या करना होगा कि यह जो एट लैक्सरुपीज खर्च हुआ है ना एट लैक् तो आपको यहां पर क्या करना होता है कि 8 lakhs को 1 lakh से डिवाइड करते हैं, आप लिख देना यहां पर, कि यहीं लिख देना आप कि 1 lakh units, 1 lakh units पर आपको कितना होगा, तो यह कितना आ गया, 8 हो गया, यह कितना हो गया, 2 हो गया, यह कितना हो जाएगा, 2.5 हो जाएगा, यह कितना होगा point five zero आपका निकल किया जाएगा point eight zero निकल किया जाएगा अब माफ कीजू माफ कीजू मैंने यहां गलती कर दिया यह तो चाहता था कि मतलब जोश में काम ना करूँ आप जानते हैं सब इस वाद को मैंने क्या गलती किया पिर बचे यह जो fixed over it होता है हम इसको कैसे locate करते हैं यह 250,000 का जो amount है यह आपका normal capacity के basis पे location होता है 120,000, 120,000, 120,000, तो generally बच्चा क्या करता है कि एक्जाम में total cost टिकता कर देगा और यहां पर क्या करेगा वो 1,000,000 से divide कर देगा क्योंकि एक unit का निकालना वो गलत हो जाएगा क्योंकि मैंने बच्चे fix जो factory overhead है वो normal capacity के basis पे होता है इसलिए advisable है कि हमेशा आप total column करके फिर cost पर निकालिए और सब कुछ ठीक है बट यहां पर आपका जो location होगा 250 को 120 से यानि कि normal जो capacity है यह आगया 2.08 rounding up में यह आपका 1 ठीक था यह कितना हो गया जी 0.50 आगया यह आपका 0.80 आगया और यह आपका 1.3 आगया अब बताएगे यहां पर कितना निकल के आता है तो 8 प्लस 2 10 तो 12.08 हो गया प्लस आपका 1 प्लस आपका 1.3 और प्लस 1.3 आपका यह आगया बचे 15.68 का amount आपका इतना ही करना है बात समझ मारी है ना तो आपका क्या हुआ मेरे बचे यह चीज़ मैंने आपको बता है इस बात को ध्यान रखेंगे एक चीज़ और भी आपके लिए इंपोर्टेंट है इंडेस 2 में कि कौन-कौन से खर्चे जो इन्वेंटरी के अंदर में हम इंक्लूड नहीं करते हैं इंडेस 2 के मताबिक तो वो सारे खर्चे जो आपका material cost यानि के purchase cost, conversion cost और other cost directly related to bringing the आपका inventory in present location and condition, मतलब कि designing cost हो गया, वो transportation cost आपका हो गया, primary packing हो गया, इनको छोड़के बाकी जितने सारे खर्चे हैं, वो सब भी exclude किये जाते हैं, चाहे वो abnormal wastage हो, चाहे storage cost हो, चाहे administrative overhead हो, चाहे selling distribution हो, चाहे कोई after sale warranty cost हो, they never become part of your cost of inventory, some more important point for revision, exam में, कुछ और भी बाते जो आपके लिए यहाँ पे बनेगा, जैसे कि, valuation of inventory at lower of cost and energy should be done item by item basis, if not possible, अगर यह possible नहीं, यह तभी हम क्या करते हैं, जी group basis पर करते हैं, अब देखो, यह कोशन है, मैंने आपको दिया वा, कि company deals in three product ABC, which are neither similar nor interchangeable, वो similar नहीं है, interchangeable नहीं है, तो कहते हैं अगर नहीं, तो फिर अलगल इन्वेंटर निकालते हैं, at the time of closing of account for 21-22, historical cost और NRV, item का दिया हुआ है, जैसे कि, तीन आइटम है, तीनों का historical cost, तीनों का NRV, बोलता बताओ कितना होगा, तो हमने क्या पढ़ाया जी, क्या में, क्या में, इनको एड़ कर दू, क्या में इनको एड़ करू, 40-32 हो यह, और फिर इसको एड़ करू, नहीं सर, हम individual-individual देखते हैं, individual आपका, क्योंकि question एक नंबर का है, we do not read anything to show in that rough sheet, even though you want, अगर आप कुछ आप चाते हो, you can show it, और क्या करेंगे जी, कि 40-28 में lower क्या हो गया, 28 हो गया, इस दोनों में lower क्या हो गया, 32 हो गया, इन में lower क्या हो गया, 16 हो गया, answer बता ही कितना हो गया, 28 प्लस 32 प्लस आपका 16, यह आगय 26, इसके बाद एक और point जो हम लोग इंडेस 2 में पढ़े हैं, जिसका कोई भी जिक्र मेरे बचे, AS2 में नहीं है, हैना मने लिख दिया है, concept of deferred settlement term not covered under AS2, यह एक ऐसा concept है, जो इंडेस 2 में है, बट AS2 में नहीं है, यह क्या है जी, यह कहता है, कि कोई stock, कोई goods आपने purchase किया, और purchase किया, on credit पे, trade पे, तो जब trade पे purchase करें को तो फिर क्या होगा, इंडेस 2 कहता है, trade period अगर normal है, जैसे मानलो मैं आपके दुकान में आता हूँ, और आप कहता हो कि सर मैं आपको दो मेने का देता हूँ, trade period, कोई और आता उसको भी दो मेने का देते हो, कोई और आता उसको यह facility आपने दिया हुआ है, तो बोलते हैं, यह तो normal आपका, इनका तरीका ही चलना है, normal industry practices आपका है, तो जो भी price पे मैंने purchase किया होगा, वही मेरा cost होगा, लेकि मेरे बच्चे, अगर मुझे ऐसा दिखता है, कि मुझे आपने क्या किया, कुछ ऐसा बोला था, याद किजे संदोश से, दो लोग आपके पास आते हैं, इन्होंने क्या क्या, आपका, मालो, one unit आप से purchase किया, one unit और इनको आपने 50,000 में दिया, मुझे क्या किया, इन्होंने क्या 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 कैश पे आप से लिया, cash पे, मैं लेता हूँ क्रेट पे, मैं लेता हूँ क्रेट पे, और आप मुझे देते हो 70,000 में, 70,000 में, तो ओविस बात है कि यानि कि 70,000 में, there is element of interest, इसमें interest मिला हुआ है, जो आप मुझे दो महिना, तीर महिना, पांच महिना, एक साल, दो महिना, जो भी terms होगा, अगर आप credit प्रेट हमें form part of your, आपका cost of inventory, वो interest को expense मानते, उसको profit loss में दिखाए, inventory के cost उसी पे दिखाए, जो उसका purchase price होना चाहिए, actually में, यानि कि आपका cash price वाला, इसी पर बोला किया मेरे बच्चे, आप सुनिए ध्यान से, यहां पर क्या बताता आपका, कहता है कि an entity may acquire inventory on deferred settlement, deferred मतलब कि part part में payment करना, installment में, when the arrangement effectively contains financing element, अगर आपको लगता है, कि जो आपने arrangement किया है, deferred पे लेते समय कि हाँ जी, मैं part part में payment करूंगा, उसने कहा कि ठीक है, जी part part में payment करो करेंगे, तो हम आप से 50 ने, हम सत्तरा जार रुपे आप से चार्ज करेंगे, साथ चार्ज करेंगे, 65 चार्ज करेंगे, 55, मतलब कि जो भी cash price उसे जादा चार्ज करेंगे, तो अगर when the arrangement effectively contains a financing element, that element, for example, a difference between purchase price for the normal credit term and the amount paid is recognized as interest expense over the period of the financing, not covered under AS2, not only in AS2, but only in AS2. In simple words, we have studied that if you believe that you have a material purchase or inventory purchase and inventory, which is a normal credit period, you have taken more credit from the normal credit period, and you have seen or you know that there is an interest element, that should not become part of the cost, that interest element, which is in the next year, which will pay the expense group in the next year. There is a question in your booklet, in the study mat, I have given this question here, I did a question in the class, a firm which is a dealer of television, has purchased 100 televisions on deferred payment basis for 5,000 per month, per TV, you can see what you tell here, here it says that a firm which is a dealer of TV, has purchased 100 television, on deferred payment basis, this means part part in the past, how do I do it? 5,000 per month per television, amount is to be paid in 12 monthly equal installment, so check that the total payment that you are doing, total payment, total payment, per TV which is how much you are doing, so 5,000 per month per month, 12 installment is to be 60,000 per month, we are doing payment, okay, but it says that the cash cost, the cash cost price is what you are doing, if I am doing cash, how much I am doing, how much I am doing, for you, 56,000, 56,000, at the end of year, it says that 25 television is in stock, what should be the cost of inventory, amount transfer to profit loss account, as per index 2, okay, so you can see how much cost of inventory, we said that we have inventory of 25,000, so 25 inventory, which television is in stock, and how do I multiply, 60,000, not 56,000, not 56,000, 56,000, it says that the value is coming, what is our cost of inventory, of inventory, meaning that 25 into 56,000, it says that the amount transfer to profit loss account, the amount transfer to profit loss account, we have said that 25 television, and how much we pay total, 60,000, so with this, we have our cost of 14,000, what will the rest of amount, what will the interest, which will be how much, 25 into 60,000, minus your 14,000, which is 1,000,000, our interest, which will charge to profit loss account, that's the problem, okay, so I will give you a question, I have given this solution, I have given you to know why I am doing this, see this, I have told you the things I have told you, so I will keep this, sorry, I have done a mistake, I had done a mistake, the amount transfer to profit loss account, that will be seen in the entire 100,000, the cost of inventory, that will be seen in the 25,000, but how much profit loss will go, the amount of television purchase of 4,000,000, now, the next topic, which we have studied, allocation of cost of joint product and by product, joint product, by product, costum, how do we allocate about it, so please remember what we have read about joint product, joint product means that we have 3, 4 products, 2 products, more than one product, when we will make one product, in the same process, that is called joint product, so I have said that joint product, when you have 3 products, you have called Intest 2, which mean you have 3, undcerningu, etc. cost, total cost cost, now it is now gonna be combined, now it becomes for 3 artists, combined in combien they cost cost 5 lakhs, now after you have tried 3, 1 kind of process, इस शुरू होगा अलग-अलग हमें यह जानना कि 5 lakhs रुपेज इस तीनों में किस रेशियो में डिवाइड होगा किस रेशियो में तो आपको इंडेस 2 ने कहा है कि पहला प्रिफरेंस क्या होगा जी इन तीनों पोड़क का पता करो कि मतलब आज जिस दिन हम इसको क्या कर रहें अब अलग-अलग कर रहें इन तीनों पोड़क को इन तीनों का सेलिंग प्राइस क्या है जो भी इन तीनों का सेलिंग वैलू होगा मेरे बचे एड़ पोइंट पोड़क उस रेशियो में क्या करना इस 5 lakhs को आप डिवाइड कर दे सेलिंग प्राइस होगा उस रेशियो में क्या करेंगे इसको एलोकेट करेंगे है ना मैंने बता दी यहां पर अब यह चीज़े आप जब सुन रहे होंगे तो मुझे विश्वास से आपको सारी बात याद आती रहेंगी है ना क्योंकि जो इंडेस तू में मुझे याद है साथ से आठ घंटे लगा हैं पूरा समझने में उसको हम एक घंटे में करसे समझेंगे वही बात कर रहें आपे अब प्रोडेक्शन प्रोसेस में रिजल्ट इन मोर दैन वन प्रोड़क बिंग पूर्डूस सैमल्टन स्लीड इस इस जए सब ज्वाइन पूर्ड़क आइस क्रीम हमें एक साथ बनाते हैं विन दो कॉस्ट अब कर्वर्जन ओफ इस पॉड़क अर नौट सेपरेटल इडेंटिफिएबल अभी कॉस्ट कर्वर्जन हमने पूटल मिला के पांच लाख रुपे की हैं तो दे आर एलोकेटेट बिट्विन दे पॉड़क बेस्ट रेशी ओप सेल्स वैल्यू रेशी ओप सेल्स वैल्यू और एच पॉड़क इस पॉड़क एड़ पोइंट ओफ इस प्रिफिट अव आपका यह हमारा प्रेफरेबल है एक्जाम में पूछ सकता है कि जरब बता हो जी कि ज्वाइंड कोस्ट अफ ज्वाइंड प्रॉड़क अगर अगर इन केस ये नहीं पता चल पता तो on completion of product जो sale value होगा बच्चे उस ratio में हम डिवाइड करेंगे यह हमारा joint product था, buy product के case में हमने देखा था, buy product का मतलब क्या, कि हम जो product main बना रहे हैं, उसके साथ कुछ आपका, छोटा मुटा और भी कुछ बन गया यह से हम sugar बनाते हैं और molessage बनके त्यार हो जाते हैं, या फिर मेरे बच्चे हम लोग, मैंने एक class में आपके example दिया था, मैं अपनी company जब छोटा बच्चा था आपके जैसा, तो एक export की company में थे, वो export की काम करते थे, मतलब कपड़े बनाते थे, लेकि उन्होंने क्या-क्या उसके साथ-साथ जो समान, जो उसकी scrap निकल जाते थे, उसे उन्होंने क्या-क्या cushion बनाना शुरूर कर देता, तो अज़ बाइ-product है ना, जो e-material value का होता है, तो कहते हैं कि बाइ-product में दो बाते हमें सज़ेस्ट करता है, हमारे इंडेस-2, if amount is material, तो हम क्या करते हैं जी, आपका बाइ-product था, और उसको cost of main product से deduct करके फिर आप क्या किजिए, उसके accounting कीजिए, मिर बचे इन ही बातों को समझाने के लिए, मैंने question number five, यह हम लोगों ने class में भी किया है, और मैंने लिख दिया है कि आपके exam में यह four marks में question आ सकते हैं, इने manufacturing process of mars limited one by product BP emerges, एक बाइ-product ह जिसका नाम है BP, besides two main product MP1 और MP2, यह आपका होगे joint product, जो main product है, वो क्या होगे joint product आपका और यह होगे आपका by product, apart from scrap, कुछ scrap भी निकला है, ठीक है, तो details of cost of production process आ रहे अंदर, आपका कहता है कि यह दखो, raw material आपका 14,500 नूट्स का लगा है, इसमें इतना खर्च लगा, 150, MP1 आपका 5000 नूट्स बना है, MP2 4000 नूट्स बना है, और आपका by product 2000 नूट्स का निकले हुए, by product आपका, closing stock MP1 का इतना पुड़ा है, MP2 का इतना by product सा कोई closing stock नहीं पुड़ा हुआ, ठीक ना, कहता है कि variable overheads आपके लगे, इतने fix लगे, आपके इतने, average market price of MP1, MP2 60 and 50, पर दाकि average market price, MP1 और MP2 जो है आपके है, इनका जो market price है, बच्चे, वो 60-50 है, पर इतने, by product is sold at the rate of आपका 20 पर इतने, by product आपका 20, there is a profit of 5000 on sale of by product after incurring separate processing charge of रुपेज कितना, 8000 and packing charge of 2000, मतलब, यह जो by product आप बनाएं ना, जो by product आपका 2000 निकले हैं, बच्चे, कहता है कि उनको हमने sale किया है, 20 की सबसे, 20 की सबसे जो sale कि उसे 5000 का हमें profit हुआ है, लेकिन इतने रुपे में sale करने के लिए, हमें अलग से, अलग से क्या हुआ है, कि आपका यहां पर processing charges, 8000 और packing charges, आपने 2000 खर्च किये हैं, 5000 कहता है कि scrap से भी realized हुआ है, scrap, मतलब कि कुछ और भी scrap अलग सरा होगा, उससे realized हुआ है, calculate the value of closing stock of MP1, MP2 at the end, assuming that BP is क्या है, e-material, मतलब जो buy product है में बच्चे, हो कहता है कि e-material है, अगर वो e-material होगा, तो हम क्या करेंगे जी, आप उसका NRW पता कीजिए, और main product के cost से minus करके, बाकी cost का allocation कीजिए, कैसे मैं आपक को दिखाता हूँ, याद कीजिए, हमने पढ़ा हुआ है, देखो, यहां पर क्या हुआ, पहले मेरे बच्चे, आपको NRW of byproduct पता करना होगा, कैसे पता करेंगे, तो आपका जो byproduct था, उसके इंस कितने थे, 2000, सारे बिग गये, किस rate से आपका, 20 के हिसाब से, तो हमें उसका NRW निकालना है, तो 2000 into 20, यानि कि 40,000 हो गया, लेकिन इतने में sale करने के लिए, अभी और इससे जूड़े वे खर्च, NRW क्या होता है, selling price, less any expenses directly related to sale आपका, तो उससे जूड़ा खर्च कौन कौन सा है, profit उससे खर्च थोड़े कोई आपका, कहता कि processing charges, जो separately आपने लगा 8,000, वो मैनस करना पड़ेगा, packing जो आपने 2000 और खर्च के मेरे बचे वो मैनस करना पड़ेगा, तो आपका जो NRW हो गया, buy product का, वो कितना निकल के आगया, 30,000, ठीक ना, 30,000 निकल के आगया, अब हमें क्या करना होगा, कि बस अब हमें, क्योंकि main तो हमारा, जो joint product है, उसको divide कर ना, तो joint product के सारे cost लिया हमने, यह देखो, आपका सारे cost हो गया, एक, दो, तीन, चार, उन चारों को हमने क्या क्या add किया, उसमें से हमें क्या minus करना, एक तो जो आपका main product है, उसका scrap value, था ना बचे, कि कहता है कि यहाँ पे आपका check हीजे, कि in a manufacturing process आपका एक by product emerge हुआ है, besides two main product ही है आपका, और apart from scrap, कुछ scrap भी भी का है, कबारी के भाव पे आपका, तो हमने कहा कि भया, total cost of production कितना हो जाएगा, तो जितना cost लगा, उसमें एक तो scrap को minus किजे, और एक minus किजे, इनर भी of BP by product, तो joint cost कितना हो गया, 320, इस 320 को अब हमें क्या करना है, कि दो main product में divide करना है, कौन-कौन से, यह तो आपका, MP1, MP2, अब आप question में देखो कि क्या, इन दोनों का जो selling value है, इन दोनों का selling value, at the point of split up आपको दिया हुआ है, एक बाच यह करते हैं, पर बाचे हमारे पास at the point of split up नहीं पता, यह एक ही बात कहता है, average market price of MP1, MP2, 60 और 50 है आपका, तो market price मतल है, अगर यहाँ पर दो market price बताता, at the point of split up और एक आपको final, तब तो मेरे बचे split up वाला लेता, लेकिन का split up का नहीं बता रहा है, तो जो final है, वह हम लेंगे जी, आपका 60, 50, और हमें, यहाँ देखना, हमें इस cost का allocation करने के लिए, हमें selling price में selling value चाहिए, तो हमने क्या-क्य MP1, MP2 का पता क्या selling value कितना है जी, तो यह देखो आप यहाँ पर, हमारे पास मेरे बचे जो output निकला था ना, वो इतना-इतना, याद रखना, इस पे नहीं, हम इसका selling value लेंगे, क्यों, क्योंकि जो cost लगा है, यह cost इन सब पे लगा है, इन सब पे लगा है, तो total cost, less sale of scrap, less आपने क्या क्या energy of byproduct और उसको हमने क्या करना है, इसके selling value से divide करना है, तो हमने क्या क्या क्या, कि पता क्या कि 5000 into 60 और यह, आपका selling value का ratio क्या गया, 3 to 2, 3 to 2, अब मेरे बचे हम लोग क्या करेंगे, 3 to 2 में, इस 320 को हमने क्या क्या, BP1, BP2 में divide कर दिया, ठीक न, अब यहाँ पर आगया, allocation of joint cost आगया, 3 to 2 में, तो BP1 में आपका 192 और यहां पर आपका यह चला गया, तो cost परिंट कितना हो गया, जी, यह तो जो 192 लगा मेरे बचे, वो कितने पर लगा आपका, वो लगा था, आपके, कितने पर 5000 पर, तो हमें क्या करना होगा, इसको 5000 से डिवाइड क करना होगा, और जो 128 cost लगा, वो कितने पर लगा था, 4000 पर, तो 4000 से तो cost परिंट निकल किया जाएगा, किया है हमने class में, आप इतना fast को समझा रहे हैं, इतने तरीके से मैंने question कराया है, हमने chapter के उपर में, तो हमने cost परिंट निकाल दिया, अब value of inventory निकालना है, तो इसको इसके closing stock से multiply कर देजिए, इसको इसके closing stock से multiply कर देजिए, और आपका यह हो गया cost of inventory, माफ कीजिए, yes, cost of inventory निकल किया गया, this is what the cost price, अब आपको inventory की value को बताने के लिए मेरे बच्चे, एक तो आपको cost चाहिए, दुसरा NRV चाहिए, NRV वी नो, NRV कैसे जी, जितने units हैं, into 60 रुपिज है, और इसका 200, यह कितने units है, यह 100, 100 into आपका 50 है, है न, selling price, और क्योंकि selling price इसले लिया, क्योंकि sales से जुड़ावा कोई directly expense बताने ही रहा है, तो वही हमाल लेंगे NRV आपका, value क्या हो गया, दोनों में slower, तो आपका यह निकल के आगया, चार नंबर आपको मिल सजाते वह नहीं, जितना असानी से आप लिख दो, उतना ही लिखना है, examiner को आपके word समझ में आ जाए, वो scaling करना, ज्यादा उनको समझाना, computation of value of EA, वो कुछ नहीं करना है, फटा-फट काम करो, है न, आपने जो final answer जो वहां पे, यहां फिल किया होगा न, बच्चे, यह 96, 600, और यहां पे आपका इसका कितना जी 32, वो आपको दिया रहाएगा, option आपको, तो वो आपको marks लाएगा, और कुछ भी नहीं आपको, ठीक है न, यह बात ध्यान रखेंगे, को doubt इसके अंदर में, नहीं से, ठीक है, आगे बढ़ता हूँ, टेक्निक, टेक्निक स्वोर्ड मेजर्मेंट ऑफ कोस्ट क्या आपका होता है, कोस्ट टेक्निक या नहीं कि, आपने पढ़ा हूँ, एक होता है, नोन हिस्टोरिकल, एक होता आपका हिस्टोरिकल, नोन हिस्टोरिकल में, दो हमने बच्चे, स्टैंडर्ड कोस्ट मेजर्में करने का अगर standard cost या retail method आप नहीं follow कर पाते हैं या फिर नहीं कर रहे हैं तो फिर आपको historical cost technique मतलब कि जो उपर में तरीका बताया ना हमने कि purchase price प्लस आपका conversion cost प्लस other cost उसके थूँ आप निकाल लेजे उसको बोलते है non sorry उसको बोलते है historical cost technique it means cost to be calculated इसका मतलब होता है cost आपको निकालना है if any of the two methods cannot be applied कौन सा दो यह दोनों आपका तो कहते है कि it should be computed as per the historical cost आपका ठीक है retail method हम generally कहां प्यूज करते है retail industry में यह बहुत अच्छा point आपके लिए exam में one mark का question से बन सकता है तो retail industry में आपका जहां पर inventory different types के बहुत जादा होते हैं वहां पर आपका apply क्या जाता है यह क्या था cost technique था cost technique आपका इसके बाद cost formula cost formula में बच्चे अगर inventory are not ordinary interchangeable तो use specific identification मतलब अगर हमने inventory purchase किया किसी खास product को बनाने के लिए तो specific identification method को यूज करते हैं और अगर मालो कि वह interchangeable है inventory कई सारे goods बनाने भी use होता है तो हमें दो method suggest किया गया FIFO और दूसरा weighted method weighted average method आपका तीर method यहां पर हो गया specific identification FIFO और तिसरा weighted average method आपका एक्जाम में पूछ सकता है कि inventory अगर ordinary interchangeable नहीं है तो कौन सा method यूज होगा तो कहा टिकमा करेंगे आप टिकमा करेंगे specific identification method में अगर वह interchangeable होंगे तो फिर भी हम इस दो पर आप टिकमा करेंगे ठीक है ना तो यह वी हो गया short notes on nrv nrv के बारे में यह सब मैंने समझाया हुआ आपको क्लास में इसको पढ़ लेंगे और इसको लिखने कोशिच करेंगे इसको में आपको बताने के लिए कि आपका MCQ कोशन कैसे कैसे बन सकते हैं एक अच्छा कासा idea आपको मिल जाएगा ताकि आपका आत्म विश्वास ने बढ़े आपका तो मने लिख दिया एकस्पेक्टेड कोशन इन सेक्शन एन सेक्शन बी में क्या इससे बन सकता है इंडेस टू अप्राइश टू और इंवेंट्री एकसेट अल किसको छोड़के जी तो financial instrument इस पर भी दो नहीं लगता बाइलोजिकल पर भी नहीं लगता अग्रिकल्चर प्रोडूस अफ्टर हार्बेस मिनर्स यह जो होते हैं वो कौन से प्राइस से वैलू करते हैं जी तो क्या लोर अप कोस्ट और इनर्पी ना उनको क्या बोला गया था इनर्पी वैलू करने के लिए अरे पढ़ाया है भी बदमाश रिविजन भी करा दिया अब ऐसे देखोगे तो कैसे काम चलेगा जो कमर्टी ब्रोकर्ट जो पता हैं एम सी क्यू में और आपका जो सेक्शन भी है उसमें वही चीजे एक्जामनर पूछता है जिन पे अक्सर बच्चे ध्यान नही देते हैं बोलते हैं यह थोड़े आएगा वही आता है क्योंकि वह देखने चाहते हैं कि बच्चा कितने इंडेफ्ट यह मतलब ही होता है वनमार कोशन का मतलब ही होता है कि जो बच्चा है इंडेफ्ट स्टेडी किया है जो सी ओसी का बच्चा है समझे मैं आपकी बात कर हूँ वही इन सब कोशन के अंसर दे सकते हैं बागी बच्चे तो बस यहां पे कहता कि कमुलिटी ब्रोकर एंड ट्रेडर वैलू देर सर हम तो अरे आप अगर मेरी क्लास अभी देख रहे तो आप हमारे सी उसी वाले हैं मेरे ही बच्चे हैं अब क्यों ऐसे गुसा करते हो द इन्वेंटर किसे वैलू करते हैं जी तो इन्डेस टू के मुताबिक लोर अफ कोस्ट एंड इनर्वी आपका यह तिक वाख हो गया कंप्यूटर्शन अफ इनर्वी इज बट कंप्यूतर फ्यर फेर वैलू इज एंडिटिस स्पिस्पिक यह तो आप भूल करiren जो एनर्वी है वह होता हैं अडिटिस स्पिस्पिक और जो आपका फेर वैलू होता है that is market specific ठीक है ना तो बागी क्यों पढ़ है हम लोग यहां पर फेर वैलू कहां डिफाइंड क्या गया इंडे सोन वन थ्री में यह सब बाते आपको ध्यान अकने पड़ेंगी सारी बाते अब 7th question पे आप आजे कुछ practical questions आपके पास है COC limited normal production capacity कहता है कि 1 lakh है जी normal बता रहा आपका production capacity 1 lakh fixed factory overhead कहता है कि are estimated at 5 lakhs रुपेज 5 lakh रुपेज calculate fixed factory overhead cost per unit if actual production is 125 याद किजे अगर actual आपका normal से exceed कर जाता है अगर आपका जो normal है ना कितना था जी 1 lakh अगर यह normal से exceed कर जाता है मरे बच्चे तो हम लोग क्या करते है कि जो हमारा factory overhead होता है हम उसको actual से divide करते है 5 lakhs divided by कितना 125 यह कितना हो गया 4 4 यानि कि आप यहां तिकमा करेंगे अगर normal production capacity 2 lakh है fixed overhead कहता है कि आपका 5 lakhs है और बोलता हो कि बताओ cost per unit कितना होगा fix का अगर actual आपका 125 है बच्चे क्या actual normal quick sheet कर रहा है नहीं तो हम क्या करेंगे 5 lakhs को 2 lakhs से divide करेंगे 2.5 sir क्या हमें इसको rough sheet में दिखाना होगा कोई requirement नहीं है आपके बाश कल्कुटर है ना इसलिए तो दिया गया है आप इसमें करो काम करो rough sheet में करने वाला बच्चा बेकुफ होगा मैं आपकी बात नहीं कर रहा ऐसे question को rough sheet में क्यों दिखाएंगे time के ओर बात करेंगे फटा फटा मार्क्स लेजिए अच्छा a firm dealer of computer has purchased 100 computer on deferred payment system for 5000 per month the amount is to be paid in 12 monthly equal installment cash cost per unit आपका कहता है कि 56,000 है at the end में 25 computer अभी हमने किया था what will be the cost of inventory सिब cost of inventory बताना है तो 25 into 56 बता ही कितना हो जाएगा 56,000 यह आगे आपका 14 lakhs रुपेज अभी कोई काम का है नहीं कल्कुटर काफी है कोई rough sheet पे कुछ नहीं करना आपको बोलता है कि भया value of stock of WIP बनाएए तो एक तरफ WIP का जब हम निकालते है तो एक तरफ हमें cost लिखना होता है और एक आपका NRB तो cost कितना है यह देखो cost लो यह तो बता है नहीं रहा है कोई बात नहीं आप दिए मांग लगाओ finished goods का कितना है जी 62 रुपेज cost है और जो estimated cost जो लगता है कि अभी finished goods पे और लगेगा वो 18 है यानि कि 62 रुपेज में 18 रुपेज आपका भी नहीं लगा होगा कभी तो अब आगे लगेगा तो cost हमारा कितना लगा होगा अभी तक 62 मैनस 18 44 रुपेज अरे बेकुफ बोलू क्या मैं आपको अरे पिछले वाला कोशन जो भी उपर कराया था वहाँ पे आपको क्या था cost बताया था मैं आपको दिखा दूँ ये लेजे कहा गया वो कोशन ये ये रख़वा आप ने ये नहीं था कहा गया ये रहा ये रहा न ये वो कोशन इसमें cost incurred till date आपको 44 बता रहा था आपने शायद ध्यान दिया कि 44 प्लस 18 मिलके आपका 62 होता है उसी के application बताया था तो यहां तो बता रहा था हमने कहा कि यार उसका यहां नहीं बता तो ठीक है 62 में total cost 62 लगेगा 18 रुपी जब भी नहीं लगा तो बागे कितना लगा 44 वो हमने cost निकाल लिया sorry गला थोड़ा सा खराब हो रहा है but anyway कहां चला गया वो यह हमने कहा आज यह आपका 44 हो गया inner भी कितना है एक बार वो चेकर लेते हैं हम लोग inner भी तो 74 मैनस आपका 5 मैनस आपका 18 बताई कितना निकल के आगया 74 मैनस 5 मैनस आपका 18 यह आगया 51 लोर बताई कितना आगया 44 तो यहां पे आपका जो जो कॉलम ऐसा दिया रहा है गा उसमें 44 से बिख देना आपको ठीक है 11 कोशना आई यह क्लास में लोगोंने किया हुआ है यह क्लास में रिगूर क्लास में किया हुआ है वन मार के कोशन आपका है कि इनने पोड़ेक्शन प्रोसेस नुर्मल वेस कहता है कि 4% है of the input 6,000 मिलिएन टन of input were in the process कहता है कि 6,000 आपने 6,000 आपने यहाँ पर लगाया था और कहता है कि resulting इन्हे wastage of 300 300 आपका million ton यहाँ पर metric ton lost हो गया cost कहता है कि per million ton आपका 1250 है बोलता कि show the treatment of आपका abnormal loss तो मुने बचे 6,000 million tons आपने input लगाया था 4% कितना हो जागा इसका 6,000 का 4% 240 तो normal हो गया यानि कि abnormal कितना हो गया फिर आपका 300 में 260 normal है तो 60 abnormal हो गया और आपको याद होगा abnormal का जो cost होता है वो आपका हम inventory cost मेड नहीं करते है तो 60 metric ton into आपका 1250 जो परिवट आपका है 1250 यह amount क्या होगा यह cost of होगा abnormal loss और यह EF सो बोला show the treatment of abnormal loss तो मेरे पचे यहां पर नहीं एक बड़ा सा line रहेगा मतलब कि आपको बड़ा सा box रहेगा तो यह कितना आपका 1250 into 60 आपको लिखना होगा 75,000 will be transfer to profit loss account आपको profit loss में transfer करना है क्योंकि abnormal cost never becomes part of cost of inventory बस इतनी बात करती है कहता कि following costs are excluded from the cost of inventory and recognized as expense in the period in which they are incurred कौन से खर्चे हैं जो inventory के cost से exclude होते हैं मतलब inventory कोस में include नहीं करते हैं और उसको उस सालकम profit loss में दिखा देते हैं चेकिजे abnormal amount of wastage यह होता है storage cost unless यह भी होता है यह तो दोनों हो गया तिसरा आपका administrative यह भी होता है selling भी होता है all में टिकमा कर देना सब्सक्राइब लिखो तो बदमाच मतलब सभी आगए इसके अंदर में ठीक है 12 कहता है कि cost of inventory comprises cost of purchase भी होता है cost of conversion भी होता है other cost भी होता है तो all में टिकमा कर देंगे ठीक है वन मार का कोशन आपका देखे एक बार solution limited purchase inventory 60 lakhs का on first for 2022 on two years credit हमने class में किया वह कोशन है पूरे entry करके दिखाया था मैंने entry करके समझाया था rate of interest कहता for similar transaction 10% चल दा जी cost price बताओ inventory का कैसे किया था याद है आपको ये कैसे होगा 60 lakhs ये तो आपका हमने इतने में purchase किया है लेकिन दो मैंने credit पे और इसमें हमें दिखता है कि rate of interest इसमें कितना मिला हुआ 10% तो कैसे निकालते थे 60 lakhs into 100 divide by 110 and to the power 2 क्योंकि दो साल का है तो बताओ कितना आ गया 60 lakhs पहले तो इसको कर लो na 100 divide by 110 is equal to 1 into is equal to 0.826 something आ रहा होगा और into आपका 60 lakhs ये आ गया 49 ये आ गया 49 58678 हो गया आपका ये कोस्त हो गया एक नमर कोस्त है हमें कुछ नहीं करना ये भी नहीं दिखाना है तो सब आपका वरकिंग आप जो तो रफशीट में दिखा दो ना रफशीट कर लो लिखेगा तभी तो दिमांगों बैठेगा फिर इसको आप लिख देना आपको 14 कोशन A limited uses single raw material and convert into the finished goods during the current period the cost of production and the sale prices are shown below कहता है कि ये या raw material जो cost है आपका raw material आपका 24 रुपीज लगा हुआ है raw material एक unit को बनाने में ये cost आपको बता रहा per unit का है सारा कुछ एक unit पे कि 3 unit of raw material 8 रुपे के साबसे 24 रुपीज मतलब जो product बनाते है उसमें 3 units of raw material लगता है 8 रुपीज के साबसे 24 cost of conversion इतना manufacturing total cost इतना हो गया और selling price आपका इतना है मतलब कि उसका जो cost हो गया 50 हो गया और selling price कितना हो गया 75 हो गया ऐसा चलना था on the balance sheet date कहता है ते जो steep fall in price of the product to 45 ओहो ये जो आपका 75 था अप कितना हो गया 45 हो गया because of competition and steep fall in the market prices currently materials can be purchased रुख जाओ पहले याद करो हमने क्या बताया हुआ है कि मेरे बचे अगर finished goods का stock value करना होगा तो cost price और NRB whichever is lower तो यहाँ पे कुछ और खर्चत तो नहीं बता रहा है तो हम lower कितना 45 पे दिखा देने है 45 पे लेकिन याद किजिए index 2 ने क्या आपको बताया है कि अगर आप raw material को value करते हो finished goods नहीं यह finished goods जिस raw material से बनता है उसको value करते हो मेरे बचे तो आपको बताया गया है कि अगर आपका finished goods का sale profitable है या फिर even nil profit भी होता है तब तो inventory हमेशे value होता है cost price पे याद है आपको मैं थोड़ा से याद दिला हूँ चले revision है मैं याद दिला देता हूँ मैंने आपको बताया था मेरे बचे कि if if sale of finished goods finished goods अगर आपका profitable है profitable है तब तो raw material जो होता है always profitable और nil मतलब जिरो भी होता है तो raw material always valued valued at its cost price इसके cost price प्राइस वैलू करते है लेकिन sale अगर if not profitable not profitable अगर profitable नहीं है तो बचे raw material को हम वैलू करते है उसके replacement cost पे यानि कि अगर हम raw material को replace करें हटा दे या फिर नया ले तो हमें कितने का पड़ेगा देखो ना यहां पर क्या बता रहा है कहता कि करेंटली जो raw material है ना वो फोर रुपीज बे पर्चेज कर सकते हैं जो पहले एट रुपीज में मिलता था ना अब क्योंकि मार्केट खरब हो गया तो चार रुपे पर पर्चेज कर सकते हैं और बैलंसरी डेट देर वा देर आर वन लैक्स उनिटस ऑफ रुपीज इन इस टॉक जो कि हमने एट रुपीज की साफ़ से पर्चेज किया तो दिख भी रहा है कि हमने पर्चेज किया था बोलता कि बताओ वैल्य उफ इन्वेंटरी बैलंसरी डेट पर क्या होगा तो मु मतलब कि लिखना पड़ेगा यहां पर आई बात समझ में इस अब किया है हमने कहां चले गए अरे किया है हमने किया है सब चीजे एच पर इंडेस टू फॉलिंग और कॉल को सूमुला स्पेस्विक अडेंटिफिकेशन भी है फीफो भी है लिफो नहीं है वेटेड है तो सी को टिकमा कर देंगे का लिखाए एकसेप्ट था ना तो हां सी में टिकमा को गया लो यह खतम हो गया हमने मेरे बच्चे इंडेस टू भी खतम किया इनिवेंट्री विलेशन कि अ झाल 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 स्टेट्मेंट ऑप कैश लो आपने पढ़ा हुआ है मेरे साथ regular class में जिसमें की cash from operating activity, cash from investing, cash from financing और फिर आपका net cash flow during the year आपका इन तीनों को plus minus करके A, ये आपका B हो गया, ये आपका C हो गया, इन सब को A, प्लस B, प्लस C करके आपका आगया net cash flow, ठीक है न, फिर opening cash and cash equivalent को एड किया, तो closing cash and cash equivalent आपका निकल किया जागा, इसी जो format, और ये format हमारा कौन सा है जी, indirect method का, आप ये भी जानते हैं, कि जो indirect method है, और जो direct method है, इन दोनों में सिफ एक जगा फरग होता है, जा जी operating activity, indirect मे हम net profit से अपने cash flow को निकालते हैं, और directly operation में क्या cash आया, क्या cash गया, उस method को, direct, not indirect, जो AS3 है, वो कहता है कि indirect method को favor कीजिए, लेकिन जो हमारा direct method, जो index 7 है मेरे बच्चे, गलत बोल दिया, AS3, यानि कि accounting standard 3 के मताविक, आपका indirect method को favor किया गया है, और जो आपका index 7 है, उसमें आपको कौन सा favor किया गया है, जी, direct method का, तो exam में हो सकता है कि आप से favor करते हैं, तो क्या बोलेंगे, आप direct method, ठीक ना, AS3 के मताविक, पुछ देगा, तो indirect method आपका, ना, इस format में, operation में कितना cash आया गया है, उसको हम यहां दिखाते हैं, investing, हमने जो fix assets, purchase किया है, sale किया है, हमने कोई investment किया है, उससे क्या पैसा आया गया, उनके बारे में हम यहा कमाया है, चाहे हमने interest कमाया, चाहे dividend कमाया, वो भी हम इसी activity के नदे दिखाते हैं, तिसरा आपका financing activity है, shares, debentures, bond, loan, कोई भी liability या shares के थ्रू जो पैसे आते हैं, हम उनको plus करेंगे, अगर उनका redemption या repayment होता है, तो उस पैसे को मिहां पर minus करते हैं, इन shares, debenture पे जो interest, dividend आप आपने पे किया, उसको हम यहां पर minus करेंगे, जिस activity का जो चीज़ हम उसी activity में दिखाते हैं, आप जानते हैं, net cash flow का मतलब A plus B plus C आपका, उसके बाद opening cash को add के closing के बराबर, ये cash and cash equivalent में क्या-क्या चीज़े consider की जाएंगी, ये ध्यान दीजे, हम लोगों ने, मैंने आपको बताया हुआ है, एक बाद हम पूरा proper तरीके से revision करें, कि cash and cash equivalent का मतलब हैं, वो सब कुछ, जो या तो cash है, या फिर cash equivalent है, मतलब कि जो readily convertable into cash है, without any loss in value, जिसको हम जब चाहें तब cash में convert कर सकते हैं, बिना उसके value को loss में डाले बगर बच्चे, हम उसको क्या बोलेंगे, यहा benefits किया हुआ है, वो जब चाहेंगे तब हम उसको तोड़ सकते हैं, दिरिजनो मतलब कि restriction कि आप दो साल के बाद या तीन साल के बाद ही पैसा निकाल सकते हो, तो demand deposit हो गया, cash at bank हो गया, short term highly liquid investment, ध्यान देना वाली बात है, मैंने class में बहुत तरीके से जोर दिया था, कि short term highly liquid investment उन्ही को कहा जाएगा, जिसको या तो three months या less period के लिए आपने रखा अपने पास, और ये three months या less कब से count किया जाएगा, not from the date of preparation of आपका cash flow, but from date of acquisition of that investment, हमने उस investment को जब acquire किया था ना बच्चे, मतलब जिस तीन हमने acquire किया था, उससे three months के अंदर या उससे कम period में, अगर ह हम उसको cash में convert करने के लिए हमने सोचा हुआ है, तो उसको हम cash and cash equivalent के बारे हम बोलेंगे आपका, ठीक है ना, that are readily convertible to known amount of cash and which are subject to an insignificant risk of changing value, मतलब कि जिसमें कोई risk नहीं है, तो इस सभी आपके cash and cash equivalent में होगा, अगर कोई investment आपका three months से ज्यादा period के लिए आपने acquire किया हुआ है तो मेरे बचे, आप जानते हैं कि ऐसा जो investment होगा, जो three months से ज्यादा period के लिए आपका हुआ है, वो हमारा investing activity में investment के अंदर में treat किया जाता है, ठीक है ना, इसके बाद मैंने एक question यहाँ पे आपके लिए बनाया है, बट उसके पहले मैं आपको बता दूँ कुछ और important बात जो आपके exam के लिए बहुत ही relevant है, उसमें मेरे बचे एक तो यह जो statement of cash flow है ना, यह सारी entities को बनाना होता है, सभी entities को, चाहे वो bank हो, चाहे वो financial institutions हो, सभी को बनाना होगा, इंडेस, इंडेस जिसमें भी apply हो रहा है, उन सब को बनाना होगा, कोई भी इससे आपका exception में नही आएगा, और यह जो आपका statement of cash flow है, इसे integral part of financial statement है ना, financial statement जिसमें की हमारा SPL balance sheet, आपका change in equity, statement of cash flow and notes to account, तो change in equity, आपका statement of cash flow भी integral part आपका है, ठीक है ना, benefits of cash flow, cash flow statement है यहाँ पे, benefits of cash flow statement, यह एक्जाम में हो सकता है कि benefits of cash flow statement आप से पूछ दे, थ्री मार्स के अंदर में, आ आप इसको देख जाएंगे, इस पे ज्यादा time बार करने का मतलब बनता नहीं है, यह already हमने बहुत बहुत बेटर तरीके से class में पढ़ा हुआ है, कि cash flow का क्या benefit है जी, और यादखना, आपके exam में अब जो questions आएंगे ने बचे, उसमें बहुत सारी बाते ने लिखना आपन आप two points बात लिखिए, क्योंकि अब जो exam का pattern है, उसमें copy भरने के लिए marks नहीं मिलेगा, आप कितने selective अच्छे points आपने mention की, उसमें marks मिलेंगे, और ऐसे points को ना मैंने यहां पे आपका cover किया हुआ है, कि जैसे कि अगर आप से बोलते benefit बताओ, three marks में, four marks में कोशन आजा है, तो आप कैसे में लिखे, but provides information that enables users to evaluate the change in net assets of an entity, useful in assessing the ability of entity to generate cash and cash equivalent, enhances the comparability and often used as an indicator of the amount, timing and certainty of future cash flow, future में कितना cash flow आपका generate होगा, and useful in examining the relationship between profitability and net cash flow, तो यह points आपको mention करना बहुत important है, आप इसके सिवाए, आपको अगर जैसे कोशन मालो, आपका two marks में आ गया, तो मैं तो जो bold में मैंने लिखा ना बचे उतना लिखके आ जाओंगा, three marks से four marks में आ गया, तो मैं sentence में लिखूंगा, बट selective लिखूंगा, मुझे बहुत जादा कुछ नहीं लिखना, इस बात को ध्यान लखेंगे आप, है ना हम लोग आप content पे marks देंगे, ना कि कितना बड़ा लिखा उस पे marks नहीं मिलेगा आपका, तो यह ठीक है, मैंने एक question आपके लिए हाँ पर बनाया हुआ है, इसके बाद, आप चेके जे, यह cash and cash equivalent में कौन कौन से items आएंगे, हो सकता है, एक्जाम में आपका आजाए, कि चार-पांच नाम दे दे जी, और पूछे कि बताओ, इसमें से कौन सा नाम आपका cash and cash equivalent में covered होगा, तो यह class में हमने किया हुआ है, but revision के तौर पर मैंने आपको यहां पे दे दिया, company has provided the following information regarding various assets held by the company on 31st March 2022, find out which of the following items will be part of cash and cash equivalent for the purpose of preparation of cash flow statement as per guidance provided by index 7 आपका, जैसे कि यह fixed deposit कहता है with SBI, SBI के पास आपने ABD किया हुआ है, 12% कहता है कि उसमे rate of return मिलेगा, लेकिन maturity कहता है मैंने बच्चे 3 years का है, 3 साल का, तो maturity period बताने का मतलब है कि आप 3 months के, 3 years के बाद ही उसको break कर सकते है, उसके पहले नहीं, तो जब maturity period आपको mention कर दे कि 3 साल, 4 साल, 5 साल तो इसका मतलब कि वो आपका cash and cash equivalent का part नहीं होगा, वो cash and cash equivalent का part नहीं होगा, तो फिर अगर बात उठता है कि अगर cash and cash equivalent का part नहीं होगा, तो फिर हम क्या करेंगे, obvious बात है कि हमने investment क्या है, वो investing activity के अंदर जाएगा, है ना, औ अगला है कि fixed deposit with SBI, sorry, fixed deposit with HDFC, कहता है कि 10% original term कहता है कि again 2 years का है, but due for maturity on 36, 2022, समझने वाली बात है, इस question को इसने इस तरीके से बनाया है कि बच्चा confused होया है, कि या हम तो जो cash flow बना रहे हैं, वो 31st March को बना रहे हैं, अगर cash flow को हम 31st March को बना रहे हैं, तो जो आपका 3 months है, ज June, 3 मेने के अंदर में कहता है कि अब वो measured हो जाएगा, मिरे बच्चे ये गलत है, क्योंकि 3 months की accounting not from date of preparation of cash flow step होता है, but ये 3 months कब से count करते हैं, from the date of acquisition of that investment, जब हमने उस investment को acquire ही किया था 3 months के अंदर में बेच देने के लिए, तब वो cash and cash agreement का part बनेगा, otherwise ये भी क्या होगा, हमा है कि redeemable preference shares in ABC Limited, धन्दगना, किसी company के preference shares में आपने investment किया है, ये investment आपका है, हमने 31st January 2022 को acquire किया था, समझने वाली बात है, और redemption कहता है कि 30th April, 3 मेना, यानि कि 3 मेना count करो, तो January के बाद, February, March, April, 3 months सी निकल के आते हैं, तो 3 months या उससे less, 3 months भी count होगा, इसका मतलब क्या, ये आपका cash and cash equivalent का part बनेगा, है ना, ये third वाला जो है मेरे बच्छे, वो आपका cash and cash equivalent का part बनेगा, है ना, ये cash cash equivalent में नहीं है, ये भी आपका cover नहीं हुआ, फूर्थ, cash wealth at various banks, कहता कि, और वो कहता कि, all branches of bank in India, मेरे बच्छे, bank in India हो, चाहे bank आपका बाहर हो, even international bank हो, वो भी cash and cash equivalent का part बोला जाएगा, तो फूर्थ भी cash and cash equivalent में, चाहे बरांच इंडिया में हो, चाहे इंडिया से बाहर क्या फरक पड़ता है, cash balance at various banks, कहता कि, branches of foreign bank outside कुछ भी हो, कोई भी बरांच, कोई भी आपका bank, सब में cash and cash equivalent क्योंकि हम पैसा कभी भी निकाल सकते है, bank overdraft कहता है, of SBI Fort branch, मेरे बच्चे, bank overdraft, याद एकना, हमारा जो index seven है, index seven के अंदर मेरे बच्चे, bank overdraft भी cash and cash equivalent का part माना जाता है, index seven, याद कीजे, A3 में, अगर bank overdraft कुछ है, तो वो हम आपका financing activity में उसको दिखाते थे, लेकिन index seven में bank overdraft को साब साब लिखा है, कि it will also become part of cash and cash equivalent, और अगर bank overdraft है, मेरे बच्चे, तो वो आपका negative होगा, आपके पास तो हम cash and cash equivalent क्या करते हैं, उसको minus करते हैं, ठीक है न, तो anyway, आपका bank overdraft कहेगा, तो हम क्या करेंगे, यह आपका cash and cash equivalent का अंदर consider किया जाता है, treasury bill, 90 days में चोटे, 90 दिन न, तो यह भी क्या होगा, cash and cash equivalent का part बोला जाएगा, तो जिनको मैंने, तिक माक, तिक माक किया है, वो cash and cash equivalent में, जो तिक माक नहीं किया, वो आपका चला गया, किसमें जी, investing activity के अंदर में, कोई doubt इसके अंदर में, नहीं सर, now, the most important part, यह जो आपका, यहाँ पे मेरे बच्चे, यह जो bank overdraft है न, bank overdraft 7th वाला, इ it is considered as integral part of entity cash management, ठीक है, मतलब कि company को cash की requirement है, वहाँ से पैसा ले लो, और अपने business को आगे finance करो, यह चलते रहता है, मेरे बच्चे उनके अंदर में, चलते रहता है, लेकिन ध्याने न, आपके exam के लिए, हो सकता है कि यह line पूछ दे, कि bank overdraft taken for the purchase of assets, अगर exam में आ जाता, bank overdraft, तो वो cash and cash agreement में जाके वो plus minus हो जाएगा, लेकिन मेरे बच्चे अगर कहता है कि bank overdraft taken for purchase of assets, तो आप intention देखो यहाँ पे, हमने bank overdraft business के operation के लिए नहीं दिया हुआ है, हमने किसी assets को purchase करने के लिए लिए है, और किसी assets को purchase करने के लिए अगर आप bank overdraft लोगे मेरे बच्चे, तो वो आपका कौन से activity में जाएगा जी, financing activity में, क्योंकि आपने business को finance किया है, समझ मरी बात ही हाँ पे, bank overdraft से भी exam में अगर आ जाए, तो बताए, bank overdraft कहा जाएगा, वो जाएगा आपका bank overdraft cash and cash equivalent में, लेकिन bank overdraft taken for purchase of machine, building, ऐसा कुछ बोलने किसी assets को purchase करने के लिए, तो बिजन bank overdraft का repayment क्या होगा, तो पैसे गया होगे, हम आपको उसको minus करेंगे, ठीके, इसके बाद हनना, एक और important बात आपको समझने वाला है, कि ये interest आपका paid on cash credit facility, cash credit facility मतलब bank overdraft इ, interest paid on cash credit facility, यानि कि bank overdraft, ये कहा शो किया जागा, is shown under the cash flow from financing activity, मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान दिख अगर सिब बोल दे, that becomes cash and cash equivalent, कहता कि bank overdraft taken for purchase of machine building, तो कहा जाएगा bank overdraft, आपका financing activity के अंदर में, bank overdraft चाहे वो cash and cash equivalent का part हो, चाहे bank overdraft आपने machine को building को purchase करने के लिया और उसको यहाँ पर दिखाया, कोई भी bank overdraft हो, अगर उस bank overdraft पे आपने किसी तरीके का interest में किया है, interest पे करोगा ना, bank आपसे interest लेता है मेरे बच्चे, तो जो भी interest लेंगे वो in every circumstances कहा जाएगा financing activity के अंदर में, दुबारा सुने मैंने क्या बताया, bank overdraft चाहे आपने cash and cash equivalent में include किया हो, चाहे bank overdraft को आपने यहाँ दिखाया financing activity में, कोई भी purpose हो, कोई भी region हो, उस bank overdraft पे अगर जो आप interest पे कर रहे हैं, वो interest हमेशा क्या होगा, financing activity के अंदर दिखाया जागा, वही मेरे बच्चे, यहाँ पे मैंने mention क्या है, interest paid on cash credit facility, जो bank overdraft पा दुस्ता नाम होता है, is shown under cash flow from financing activity, ठीक है, को doubt इसके अंदर में, नहीं सर, और एक बात और, कि यह जो cash and cash equivalent है ना, यह जित ने नाम यहाँ पे बताये गए हैं, मैंने बच्चे, cash flow statement, cash flow statement, क्या study करता है, cash flow study करता है, cash flow, cash flow statement कभी भी cash and cash equivalent के पीच में जो change जाते हैं, उस flow क study नहीं करता, बढ़ा है ना हमने, कि मालों कि cash में, cash आपके हाथ में था, उसमें से कुछ पैसा आपने bank में जमा कर दिया, त नहीं study करते हैं, क्योंकि जो भी item आपका cash and cash equivalent में है, वो items आपस में बढ़ रहें, घट रहें, बढ़ रहें, घट रहें, उनका flow थोड़े हम यहाँ पर दिखाते हैं, collectively, जो total cash and cash equivalent है, उनमें जो changes are enduring there, because of operation, investing, financing, हम उसकोश हो करते हैं, वो भी मैंने दे दिया बच्चे, cash flow exclude moments between items that constitute cash and cash equivalent, यह points बड़े important है, one market question के लिए, हो सकता है, section B में आजाए, हो सकता है, section A में आजाए, यह sentence दे और चार option दे बोले कि तिकमा करो, अभी दिखाऊंगा, मैंने MCQ आपके लिए ready किया है, तो वो questions यहाँ पे आपके लिए relevant बन जाएंगे, तो मैं सिभी इतना कहना चाहता हूं, कि मिरे बच्चे, जितनी बात हैं यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूं, यह जो notes के अंदर में, यह एक short revision है, भूल कर भी आपने से कोई भी बच्चा, regular class को पढ़ते समये, जो notes मेरे साथ बनाया है, या फिर जिससे भी आपने study किया है, फिर self study किया है, उस notes क पूरा देखकर ही जाएंगे, यहाँ पे एक quick revision होगा, फिर उसको देखेंगे, सारी बाते आपको recall हो जाएंगे, फिर आपको मजा आना शुरू हो जाएगा, ठीक ना, आइए, अगला topic है, presentation of statement of cash flow, आप जानते हैं कि cash flow statement का presentation में, तीन activity में flow के study करते हैं, एक आपका operating, एक investing और तीसरा आपका financing activity है ने बचे, now come to operating activity, operating activity क्या होता है, जिस भी primarily जिस activity में आप involved हो, जो आप business कर रहे हो, उस business से जो cash का inflow, outflow होगा ने बचे, वो operating activity के अंदर आता है, जिससे अगर मेरी बात की जाए, मैं education के अंदर हूँ, मैं classes पढ़ाता हूँ, आपको CFR पढ़ा र हूँ, आपके CA में, CA के बच्चे को पढ़ा रहा हूँ, CS के बच्चे को पढ़ा रहा हूँ, तो इससे जो revenue आएगा जाएगा, वो क्या operating activity में जाएगा, एक आदमी इसको बना के बेचता है, तो इसको बना कर कितना कमाया, कितना गमाया, वो कहां जाएगा, आपका लेना, लोन लेना, डिपोजिस लेना, तो जो भी आप काम कर रहे हैं, उससे जो भी cash का आना जाना होता, वो आपका operation है, मैंने, वो सारी बाते आपको यहां पर बताएगे, कुछ example भी मैंने आपको दिया हुआ है, cash flow from operating activity, आप primarily derived from principal revenue producing activity of the business, principal revenue producing, मतलब कि जो main काम आपका है जैसे example मैंने बताया कि देखो जी, operating cash inflow किसको कहा जाएगा, outflow किसको कहा जाएगा, तो जैसे कि cash receipts from the sale of goods हो गया, या आपका services जो मैंने render किया, मैं पढ़ा रहा हूँ, उससे जो मेरे पास cash आएगा, वो मेरा operation का है, जो supplier को payment कर रहा हूँ, goods services के लिए, वो मेरा operation के अंदर outflow है, royalty fees commission या फिर other revenue अगर मैं receive करता हूँ, तो ये मेरा क्या होगा, जैसे मालो मेरा काम agency का है, तो उस पे जो commission receive क्यों मेरा income है, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो fees जो receive कर रहा हूँ, मतलब मेरा सिब एक ही कहना है, कि जो principal आपका activity होगा, principal revenue generating activity, उससे जो भी कुछ जाएगा, operation में दिखाया जाएगा, है ना, आपने employee को जो आपने payment किया, वो सभी खर्चे operation के अंदर हो रहे है, अब यहाँ पे मैंने insurance company के बारे में लिया हुआ है, क्योंकि आपको सब के बारे में जानना है, अब एक insurance company क्या करती है, जी, premium pay करती है, sorry, premium receive करती है, claim pay करती ह other policy benefit pay करती है, तो यह जो भी आपका premium आना, claim pay करना, सब क्या operation के अंदर होता है, है ना, बचे, हमने कोई cash payment किया है, हमने tax का refund किया है, वो सभी आपका operation के अंदर है, यह refund of tax, unless they can be specifically identified with financing and investing activity, यहाँ रखना, tax के खर्चे, tax का refund हमेशा हम operating में दिखाते हैं, जब तक कि किसी और activity में वो classify ना हो जाए, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ, exam में कहे दे, exam में कहे दे कि भाया, income tax pay किया, बताओ कौन से activity है, operating बताना, यहाँ पर कोई, चौथा पांचवा नाम यहाँ पहनी बचे, operating, investing, financing आपका, income tax pay करना, income tax का refund आना, यह सभी क कहाँ जाएगा आपको operation के अंदर में, मालो कह देता कि sales पे किया, GST पे किया, इस अब क्या operation के अंदर आपके होते हैं, लेकिन ध्यान दखना, अगर कह दे, कि taxes paid, यह जो यह देखवा, हमने dividend जो रिसीब किया ना, बच्चे, interest रिसीब किया, हमारा investing है ना, अगर इस dividend पे, इस interest पे, जो हमने कमाया है, उस पे कोई tax pay कर रहा हूँ, उस पे कोई tax pay कर रहा हूँ, तो आपको क्या होगा, वो investing activity के अंदर जाएगा, इसलिए उपर में कहा गया है, कि अगर वो investing या financing activity में classify हो सकता है, तो वहाँ लिखो, अगर यहाँ पे classification नहीं हो पा रहा है, तो फिर आपको operating में दिखाना पड़ेगा, कहता है कि हमने, जो हमारे पास जो fixed assets थे हैं, या फिर investment हमने sale कर दिया, capital gain हो गया, उस पे हमने tax pay किया, तो capital gain जो इस से जुड़ा हुआ है, अगर हमने कोई tax pay किया, वो यहीं पे आपको जाएगा, investing activity में, यहाँ मेरे बचे financing activity में, मतलब जिस से अगर वो इस से या इस से आप जोड़ सकते हो, उस tax को तो आप वहाँ दिखाइए, otherwise आपको operation में दिखाना पड़ेगा, ऐसा हमें index 7 ने आपको हिदायत दिया है, ठीक है ना, तो यह बाते मैंने आपको बता दी है, अब आई जड़ा, उसके बाद हम लोग यहाँ पे आगे हैं, यह तो आप जानते हैं कि cash receipts and payment from contract, help for dealing or trading purposes, मैं कहरा हूं कि कोई भी काम्यार, जो principal revenue आपका generating activity है, उस से जोड़ा होगा, तो operation में हम उसको दिखाते हैं, कुछ certain specific issue जो आपका ध्यान रखना होगा, exam में, वो मैंने यहाँ पे mention कर दिया है, बच्चे, जैसे कि exam में पूछ दे, कि बताओ profit या loss on sale of assets किस activity के अंदर जाएगा, तो ऐसे बच्चे confused होते कि या profit loss तो कुछ cash में हुआ है नहीं, तो फिर हम क्यों दिखाएंगे, लेकि मेरे बच्चे धान देजे, कि अगर हम किसी assets को बेचते हैं, profit होगा या loss होगा, वो investing activity में जाता है, investing activity म कैसे जाता है, यह हमने already cash flow में पढ़ा हुआ है, फिर भी मैं आपको समझाना चाहूँगा, यह question पहले ध्यान से सुनो, कि profit loss on sale of assets किस activity में दिखाया जाएगा, exam में आ जाए, कि कौन से activity में दिखाया जाता है, तो यह investing में है, कैसे मैं आपको बताता हूँ, यह देखे आप यहाँ पर समझाओंगा, तो अगर मालो कोई एक आपका assets है, मालो एक आपका सुपोज की building है, मालो एक आपका यहाँ पर building है, समझना मेरी बात को, question कैसे हमें interpret करना exam में, और building मालो सुपोज आपका 1 lakh रुपीज का, एक लाका, जिसकी book में value कितनी है, 1 lakh रुपीज, अब इ sale price रहा building का, sale price बताई कितने में रहा आपका, 1 lakh 20,000, 1 lakh 24 रुपे, रहा ना बचे, हमने sale कितने में क्या होगा, 120 में, तो आपने 120 में जो building sale क्या, उसको हमने investing में दिखाया कि sale of building आपका 120, 120 कहने का मतलब कि जो book में हमने वो भी दिखा दिया, और 20,000 का जो profit है, वो भी तो इ एक्जाम में पुछ दे कि profit on sale of building, profit on sale of machine या loss on sale of machine building कहा जाएगा, investing है, loss का मतलब कि one lakh था, और मालो कि आपको 20 का यहां पे loss हो गया, loss हो गया आपका, 20 का, तो हमने कितने में sale किया, 80 में, तो loss भी तो investing में ही consider हुआ, बोलो ना हाँ, यानि कि एक्जाम में कोशन आजाए कि profit or loss on sale of machine या building या आपका fix sits, बताओ कौन सी activity में जाएगा, तो आपको answer क्या बताना है बच्चे यहां पे, वो बताना है आपका investing activity में, ठीक ना, investing activity में, लिख दे मने यहां पे, फिल कहता कि payment for properties built for let out, हमने एक building बनाया है, और building क्यों बनाया है जी, लेट आउट करने के लिए बतलब किसी को rent पे देने के लिए, तो rent पे देना यह हमारा क्या हो गया, एक आपका principal revenue activity आपका हो गया, हमने building क्यों बनाया है, rent पे देने के लिए, मेरे प्यारे बच्चों आप जानते हैं, अगर हमने building दिया है, rent पे बनाने के लिए, तो हमारा क्या operation में जाएगा, उस case म building को बनाने में जो खर्च की आपने वो भी operating activity में उस building को अगर आप वैजस कशिच पैसे आते है वोग आ भी आप उपरेटिंगति इंत और GB अगरा हमने कोई ब्लिंग बणाया हुआ हुआ है विरिÓ विट में परफस आप टो लेठाव बीलडिंग तो एक्सेट बिल्डीटर गळा उंडीमा जाने के敢 लगति subscribed तो डड़िज हैर हमने वही लिखा हुआ है कि cash receipts from rent and subsequent sale of property being let out उसब कहां जाएगा operating activity के अंदर operating activity में है ना ध्यान से ना लेकिन लेकिन सुनना एक हमारे पास surplus पैसा पड़ा हुआ था हमारे पास surplus पैसा पड़ा हुआ था उस surplus पैसे को हमने क्या किया जी एक building में लगा दिया intention को ध्यान देना होगा question क्या बोलना चाहता है property हमने construct किया property हमने acquire किया for the purpose of being let out let out करने के लिए operation है यह हम operation करना चाहते है business करना चाहते है सारे पैसे आने जाने operation में चले जाएंगे एक property मेरे बचे हमने क्या क्या acquire किया है और क्यों क्योंकि जस पैसा surplus था हमने invest कर दिया हमने हमें vacant छोड़ देना कोई बात नहीं तो वह क्या होगा वह हमारा investment है investment property investing activity में जाएगा है ना एक vacant property मेरा पड़ा हुआ था अब हमने सोचा क्यों vacant question देखो vacant property आपके पास है तो vacant property के मतलब कि हमने पहले से investment करकर रखा हुआ है हमारा पास कोई आया हमने उसको let out कर दिया किराय पर दे दिया यह भी आपका investing activity में जाएगा यानि कि वो investing में जाएगा या फिर आपका operation में जाएगा यह हमारा intention decide करेगा अगर हम उसको property को कंस्ट्रक्ट ही कर रहे है to let out with prime motive आपका operation में सारी चीज़े डाल दो अगर investment हमने किया जी कि छोड़ो कोई बात ने surplus पैसा था हम invest कर देते हैं एक building में आगे appreciation होगा देखेंगे investing activity हो गया और ऐसे vacant property को सोचा कि क्यों vacant छोड़े किसी को देखे कुछ कमा लेंगे तो वह भी मेरे बच्छी कमाना जोगा वह investing में ही जाएगा ठीक है ना तो यह सारी बाते मैंने आपको class में भी समझाई है यहां दुबारा बट वैक प्रोपर्टी लेट आउट एंड रेंट रिसीब विल बी क्लासिफाइड है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी यह सारी बाते बहुत ही important है वन मार्क के लिए चाहे वो section A हो चाहे section B हो ठीक ना तो यह ध्यान दखेंगे आपका उसी तरीके से अगर मानलो हम अधरेशन वालोकों ने मैंने क्या किया किकोई security में किसी शेर्संे डिवेंजर्स में बार्ण में एंजर्स कर दिया इनवेस्टिक पैसा कर दिया तो फिर वो operation हो गए आपका operating activity में आप समझे लो ना हमने पढ़ा है आप ऐसे मत देखो आपको वहाँ पर intention देखना होगा हमने लिखा आपके लिए कि यहां डिलिंग ट्रेडिंग कर देगा यहां कि आप operation में जाना चाहते हैं उसका जो भी cash का आना जाना होगा हम कहां दिखाएंगे जी आपका operating activity में लेकिन अगर मालो मतलब समझे ना मैं क्या बोला चाहता हूं लेकिन अगर आपने surplus पैसा था हमने कहीं पर इन्वेस कर दिया किसी कंपनी के शेर्फ दिमेंचर वें not with the motive to trade just to keep it as the investment कि हां जी future में appreciation होगा तो ठीक है कुछ dividend मिल जागा अच्छी बात है तो हम क्या करेंगे उसको investing activity में दिखाएंगे है ना उसी तरीके से अगर एक financial institutions है बैंक हो गया अच्छा एक ऐसे कोई भी लोग हो गया है पर बच जितने भी एक्जाम में अच्छे अच्छे points आपको ध्यान रखने हैं वन मार के question के लिए section A section B के लिए उन सारी बातों को मैंने operating activity का यहां पर no down कर दिया है ठीक ना अब आई जड़ा यहां पर investing activity operation की बात हो गई आप जानते हैं investing activity का मतलब क्या जी आपका जो हमने fix assets में property plant equipment में हमने investment property के अंदर में हमने किसी भी जगह पर पैसा invest किया है चाहे वो short term हो चाहे long term फरक नहीं पड़ता लेकिन with the prime motive to invest that money investment करना उस पे कुछ dividend interest कमाना not for the purpose of trade बस हमें कुछ income हो जाजी उसको पर में तो हम क्या करते हैं उसको investing activity में दिखाते हैं ठीक ना तो यह आपका यहां पर investing activity के बारे में बात कर दिया हमने only expenditure that result in a recognized asset in the balance sheet जो balance sheet में assets की category में आपका आ जाएगा तो उस case में हम क्या करते हैं उनका investing activity अब मैंने यहां पे कुछ example आपको दिये वे and quick revision है आपसे मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि हमने अभी दो चीज देखा operating और investing तो इन नाम मे आपको मुझे बताना होगा कि कौन सा नाम आपका operating में जाएगा कौन सा आपका investing में यह सारे points मुझे आपको ध्यान रख रहे होगे exam के लिए relevant है तो हमने कहा कि interest received on loan अगर हमने loan पे कोई interest received किया है loan पे पहले एक मिन माफ कीजिए मैंने पूरा question नहीं बढ़ा from the following transaction taken from private sector bank य नहीं भी operate कर रहा हो bank के बारे बात कर रहा है तो bank क्या करता है bank करता है deposits लेना deposits देना loan देना आपका आपसे FD saving deposit कही तरीके का लेना उस पे interest देना यही तो काम है loan देना security purchase sale करना यही bank का काम है तो जो भी उसका principal revenue activity होगा उसमें जो cash flow आएगा बच्चे जाएगा हम क्या करेंगा उसको operating में दिखाएगा बैंक के बारे में आप सोचेंगे आप कहता है कि interest receive loan loan operation है loan bank देता उस पे interest receive करता उसका काम है मेरे बच्चे interest हमने pay किया deposit पे operation है deposit हमने लिया यह भी हमारा operation है loan हमने customer को दिया operation है loan repaid by customer operation है सारे operation है आपका deposit repaid operation आपका है जो deposit हमने वापस कर दिया commission हमने रिसीब किया operation हम इसी में काम कर रहे है lease rental paid for various branches अगेन अगर जो ब्रांचेज आपके काम कर रहे है उनका rent पे कर रहो operation है operating activity service tax paid operation में पे कर रहे हैं आप service दे रहो अब तो service tax नहीं होता बट anyway पहले का है तो हमने वह भी कर दिया लेकिन furniture कहता है कि हमने purchase क्या है for new branches furniture purchase करना investing है हम investment कर रहे है recognize कोई assets create हो जागा तो हमारा क्या हो जागा इंवेस्टिंग हो जाएगा implementation of upgraded banking software again investing है हमने कोई नया software बनवाया हुआ है तो उस पे जो खज किया purchase of shares in 100% subsidiary for opening a branch in अबुदावी investing है हमने किसी company में पैसा यहां पे invest किया है तो यह हमारा operation नहीं बचे किसी company पे control करना चाहते है उसके लिए पैसा invest किया हमारा क्या होगा यह पर investing निकल के आएगा ठीक है ना तो यह points आपके लिए अच्छे हैं exam के लिए नया car purchase किया from Honda dealer in exchange of old car and balance in cash जो cash पे क्यों इंवेस्टिंग है जब हमने old को new exchange किया तो जितने का हमने दिया जितने का लिए वो तो कोई cash flow नहीं हुआ लेकि जो cash payment किया मेरे बच्चे वो तो investing हो ना वो investing आपका हो गया provident fund paid to employee operation हो गया issued employees stock option हमने employee को bank ने क्या किया अपनी employee को stock option issue किया अब employees को stock option जब देते हैं कि भाया हम इतने साल के बाद हम आपको shares दे देंगे shares देंगे हमारे पास काम किजिए तो there is no any involvement of cash कोई cash हुआ नहीं हमने तो एक option दिया आपको तो मिरे बच्चे इसका कोई flow नहीं हुआ no flow कुछ भी नहीं blank कर दिया मैंने मतलब कि कोई यहां पे flow नहीं हुआ है ना operating नहीं investing आपका ठीक ना तो हमने operating में देख लिया investing देख ल loan से शुकिया हमने bank से loan लिया यह सब क्या होगा financing activity होगा bank overdraft लिया bank overdraft कहा जाएगा through cash and cash equivalent में good bank overdraft taken for आपका purchase of machine वो कहा जाएगा वो financing activity में bank overdraft पे कोई भी interest पे क्या चाहे वो cash and cash equivalent में हो चाहे कोई भी तो कहा जाएगा financing activity में ठीक है ना तो आएए खेर अब आपको financing activity की बा flow arising from financing activity is important because it is useful in predicting वो तो हम जानते हैं जी कोई बड़ी बात नहीं है पुछता कि अब हम तीनों activity पे देखेंगे कौन से activity आप कहां पे लेके चलेंगे बट उसके पहले में बचे इस बात को जानना बहुत important है कि हम किस के लिए बात कर रहे हैं कोशन ध्यान देंगे from the following transaction taken from a parent company having multiple business and multiple segments identify which transaction will be classified as operating investing financing पुछ एक कमपनी है जिसके पास multiple business है multiple segments है कई सारे उसके subsidiary है कई सारे product में काम कर रहे हैं कहता कि बताओ कि इन में से कौन से activity operating होगा कौन से investing कौन से financing होगा दोखो यह operating investing financing में आने के पहले मतलब इस classification को समझने के पहले मैं आपको न पहले यहाँ पे कुछ अलग समझाना चाहता हूँ यह एक मैंने आपके लिए बनाया हुआ बड़ा important है मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लगता कि एक्जाम में शायद यह point आपको cover कर ले आपके एक्जाम में अगर मान लो कोई subsidiary company associate या joint venture में आपने पैसा invest किया है चाहे वो joint venture हो चाहे वो associate हो चाहे वो आपका company company हो आपने पैसा invest किया है investment क्या एक लिए तो कहते हैं कि the cash flow arising from obtaining or losing control मतलब ध्यान दीजे पहले आप मान लो यहाँ पे joint venture थे या पहले आप associates थे और अब मेरे बचे जो आपने share acquire किया ना तो वो company जिसमें जिसमें आप joint venture या associate थे अब वो subsidiary company बन गई ज्यान दीजे पहले वो company जैसे कि मेरी company COC limited है COC और कोई X limited है पहले मेरा joint venture था मतलब जो मैंने investment किया था उसके मुताबिक यह joint venture था और अब क्या होता है कि मैंने इसमें और इतना पैसा invest कर दिया कि अब यह आपका subsidiary company मेरी बन गए subsidiary company आपका थीक ना तो मैं कह रहा हूं कि अगर मालो किसी company में किसी company में आप investment करते हो और उस investment से यह जो definition है ना associate का joint venture का and subsidiary company का अगर यह change हो जाता है change हो जाने के मतलब कि पहले subsidiary था अब वो joint venture बन गया या फिर हमने कुछ shares बेच दिया तो पहले वो subsidiary था अब आपका joint venture वाई से वरसा कुछ भी हो सकता है मतलब अगर जिसमें पैसा आपने invest किया है अगर उसका definition change हो रहा है पहले joint venture था अब वो subsidiary company बन गया investment करने से तो मैं बचे ऐसे investment को हम investing activity में दिखाते हैं investing activity में है ना बचे तो जो भी हमने अगर मानलो definition change हो रहा है और उससे जो पैसा आ रहा है जा रहा है तो हम क्या करेंगा उसको investing हम investing activity में दिखाते हैं लेकिन मानलो जैसे कि आपका suppose that x limited मेरा एक subsidiary company था एक्स limited मेरा subsidiary company था और मेरा इसमें जो holding था ना वो पहले 80% था बचे 80% 80% मैंने shares acquired किया था मैंने क्या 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 इस company के अंदर में इस company के अंदर में मैंने क्या क्या 5% shares और purchase कर लिया अगर ऐसा होता है तो यह जो आप purchase कर रहे हो या फिर जो sale करोगे इससे जो पैसा आएगा जाएगा उसको financing activity में दिखाते हैं पढ़ा है हमने ना यह यह जो explanation है वो A3 में नहीं है यह सिर्फ आपका index 7 के अंदर है इसके बारे में कि अगर जिस company में हमने पैसा invest किया है अगर उस company में जो हमारा हमारे लिए उसका definition है वो joint venture है या फिर आपका holding subsidiary company है या फिर वो associate है अगर वो definition आपका maintain रहता है और तब पैसे का कुछ आना जाना होता है financing activity अगर उसका definition change हो जागा बच्चे तो वो investing activity यही बाते में नहीं है लिखावा ध्यानीजे exam में कोशन आ सकता है अलग से आपका तो the cash flow arising from obtaining और losing control of subsidiary और other businesses अदर मतलब यह हो गया आपका तुम क्या करेंगे investing activity में इसको दिखाएंगे means अगर definition change हो जाएगा यहां क्या हो रहा बच्चे आपका यह कितना मोटा जारा बदमाश यह क्या हो रहा आपका definition change हो रहा पहले वो associate था आप joint venture बन गया पहले वो joint venture था आप subscribe बन गया तो मुसको क्या करेंगे वो आपका और यह सभी जितने भी company में ऐसा आपने काम किया हो अगर उसका definition change हो रहा तो सबका जो cash आया गया उसको अलग-अलग आपको disclose करना होगा club नहीं कर सकते हैं लेकिन कहता cash for arising from changes in ownership, interest, ownership change हो रहा बस, इन्हें सफ्टरी कमपनी जैसे 80-85 हो गया, 85-75 हो गया और other businesses that do not result in gain or lose control, तो आप उसको कहां दिखाएंगे, financing activity में, और ऐसे ज उनको club करके हम एक अठा cash flow में दिखा सकते हैं, बहुत ध्यान से आदकना, ये सारी बाते बहुत ज़्यादा important है section A, section B के लिए, तो exam में अगर पूछ दे के बताओ जी, if there is an investment of 5% in C limited and the definition from joint venture converted into आपका, क्या बोलते हैं, subsidiary company, तो where it will be shown, कि इसमें दिखाया जाएगा, financing, investing है तो जब से definition change हुआ, यानि की investing activity में, है न बचे, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, और उनका separate disclosure के requirement होती है, हर एक आपका, जहाँ जहाँ आपने ऐसे company में पैसा लगाया है, पर जो financing में आगा, they can be clubbed आपका, ठीक है न, अब, यहाँ पे एक और note में, cash flow affecting loging control, are not deductive from those obtaining control, मतलब वही बात है कि दो company एक में हमने control loge किया, दूसरे company में हमने control gain किया, क्या हम इसो club कर सकते है, note allowed, जिसमें control loge किया है, उसका जो पैसा आया गया, उसको अलग दिखाना पड़ेगा, cash flow में, जिसमें control हमने gain किया, मतलब पैसा invest किया, उसको अलग दिखाना होगा, मतलब separate disclosure is required, they will be shown, कहता है कि separately in the statement of cash flow आपका, ठीक है, अब मैं वहाँ पे आता हूँ, जो उपर मैंने आपको जगा छोड़ा था, कहां चला गया वो, ये question आपका, ये question, कि जरा बताओ जी कि ये जो activities है, आप कि इसमें लेके चलोगे, सुनो ना, preference shares issue किया, financing activity है, purchase the shares of 100% subsidiary company, subsidiary company क काई हमने shares purchase किया, तो क्या investing है, हमने invest किया, जी company में पैसा आपका, है ना, बचे, first time, हमने किसी company में invest किया, 100% shares purchase कर ले, investing, invest करने हैं आपका, पहले हमारे पास वो कुछ नहीं था, अब वो subsidiary company बन गया, है ना, तो यहां पे, हमने क्या क्या, आपका, यहां पे, investing में चला ग बोनस shares issue किया, बोनस shares issue करने से कोई पैसे का लिंदन नहीं होता, तो कहीं नहीं जाएगा, no flow, purchase license for manufacturing of special drugs, special drugs को purchase करने के लिए, manufacture करने के लिए, हमने license purchase किया है, यह मनें बच्चे, intangible assets में हमने पैसा लगा है, license हमारा, intangible assets है, investing activity में चला गया, royalty received from goods patented by the company, जो goods हमने patent किसी को दिया है, उससे royalty आ रहा है, मेरा operation है, operating activity में जाएगा, rent received from let out building, from let out building, let out कहता है, is not the main business, कोई बात नहीं, even though letting out मेरा main business नहीं है, लेकिन property जो हमने बनाया था, with the purpose of let out, उससे जब भी हमारा पास कुछ आएगा, तो हम क्या करेंगा, operating में दिखा जाएंगे, हाँ, अगर कहता कि वेकेंड property आपका खाली परावा था, उसको let out कर दिया, उससे कुछ कमाया, तब वो आपको operating नहीं, तब वो investing में जाता है, लेकिन इवेंदो कोई property हमने कोई building त्यार किया, with the main purpose क्या जी, कि हम उसको let out करेंगे, ऐसा हमने structure ही बनाया है, कि चोटे कमरे की let out करेंगे, और फिर उससे हम कुछ let out कमा रहे हैं, तो वो आपका operation में ही जाएगा, मैंने भी बताया धूपर में आपका, dividend pay करना हमारा financing activity है, interest paid on security deposit, security, अगर deposit हम लेते हैं बचे, तो एक तरिक है कि वो financing होता है, business, business financing में यूज करते हैं, तो उस पे interest पे क्य cash, कुछ भी नहीं फिर आपका, जब कोई cash में हुआ ही नहीं, सब कुछ shares कर थूँ तो कोई cash का flow हुआ है, interim dividend paid, pay क्या ना, financing activity, dividend pay करना financing, dissolve the 100% subsidiary and received the amount in finance settlement, मैंने बचे, पहले कोई company, subsidiary company था, 100% subsidiary, हमने उसको क्या-क्या, आपका पूरा shares बेच दिया, तो identity जो है न, वो change हो गया, control change हो गया, पहले हुआ आपका हमारा subsidiary company तब कुछ भी नहीं रहा, investing में जाएगा, है न, investing में आपका, तो यह कहां जागा, investing में, अभी नीचे मैंने बताया था आपको, यह बाते बहुत important इस बात को ध्यान रखेंगे, अगला है, reporting cash flow from operating activity, मैंने बताया दिया है कि, entity के पास report करने के दो तरीके होते हैं, एक आपका direct, दूसरा indirect, लेकिन मेरे बच्चे, entities are encouraged to report cash flow from operating using direct method, किसके दुआरा, as per index 7, हम लोग index 7 की बात कर रहे हैं, index 7, एस 3 पुछ देगा, तो फिर आपका indirect method आपका हो जाएगा, reporting cash flow on a net basis, net basis का मतलब होता है, कि हमारे पास, मालों की पैसे आ रहे हैं, हमारे पास पैसे जा रहे हैं, कि हम net कर सकते हैं, यहाद देखना, index 7 ने जहां जहां आपको allow किया है, वहीं वहीं आप net कर सकते हैं, बाकि क कि कहां कहां net basis पे आपको report करना allowed है, कहता है, यहाँ पे, आप देखेंगे, if nothing is mentioned as per index 7, cash flow will be presented on gross basis, मतलब फिर net करना allowed नहीं है, gross basis का मतलब क्या होता है जी, receipts would be shown separately and payment will be shown separately, gross का मतलब कि अगर जैसे हमने एक machine बेचा है बचे, और एक हमने क्या क्या है, एक machine आपका खरीदा है, तो machine बेचना और machine खरीदना कि हम उसका net कर सकते हैं, वो net नहीं करना तब ही allowed है, जब हमें index 7 अलाव करता है, otherwise नहीं कर सकते ह वो कहां अलाव करते हैं, मैं आपको याद दिलाओं, कि जहां पर frequent transactions होते हैं, frequently transactions होते हैं, goods को purchase करना, sale करना, पैसा receive करना, frequent transactions हो रहे हैं, credit card का जो payment हमारे पास आता है, हम credit card के तुरू कर्च देते हैं, credit card के तुरू पैसा उनसे वापस repayment होता है, तो इन सब का net करना allowed है, व वही, अदरवाज कहीं भी नहीं, और कहां किया बताया गया है, पहला, पर आगे पढ़ेंगे, gross means, receipts would be shown separately and payment आपका, separately, cash flow arising from following operating investing financing may be reported on net basis, net basis मेरे बचे सिब इनको allow किया गया है, इनको, कौन-कौन साजी, cash receipts and payment on behalf of customer, एक customer है, उससे क्या कर रहे हैं, पैसा हम आ रहा है, जा रहा है, आ रहा जा रहा है, हम उसको net करके दिखा सकते हैं, allowed है, ठीक है न, तो यहां पर allow किया गया है, example में, जैसे कि bank है, bank आपका क्या करता जी, आपसे पैसा acceptance लेता है, फिर आपका वो payment करता होता होता है, कि bank में आपने पैसा जमा किया, फिर पैसा bank से निकाल लिया, हम हमेशा क्या करते हैं, जमा करते हैं, जमा करते हैं, तो bank को यहां पर net basis पे दिखाना allowed है, कि ठीक है, जिटना पैसा जमा हुआ, जितना पैसा निकला, उसका net करके आप दिखा सकते हो कि net पैसा आपके पास आया की गया, ठीक है आपको allow किया गया है, rent collected on behalf of and paid over to owners of property आप अगर rental business के अंदर हो आपने क्या किया है कि कुछ लोगों से मतलब की property अपने पास लिया है lease pay आगे rent पे देने के लिए तो जिनसे rent collect कर रहो और जितना rent pay कर रहो उसका net करके दिखाना allowed है हमारा India 7 के अंदर में पहला point हो गया cash receipts and payment on behalf of customer फिर cash receipts and payment for item which in which the turnover is quick and amount are large and the maturities are short जैसे कि credit card के example हमने दिया था आपके institute के study mat पे credit card के example दिया हुआ है वही principal amount relating to credit card customer purchase sale of investment आपका हो गया है ना other short term borrowings है जैसे कि आपका जिसका maturity rate 3 months या उससे less होगा तो उसको भी हम net करके दिखा सकते हैं ठीक है cash advances and loans made to customer and repayment of loan bank ने एडवांस दिये हैं तो जितना bank ने advance दिया और जितना repayment ले लिया उसका भी net करके उदिखा सकता है कि net इतना हमने advance दिया या हमने collect किया data से जो पैसा collect हो रहा उसको net पे दिखा सकते हैं suppliers को जो हम cash पे कर रहे हैं उसको net पे दिखा सकते हैं तो जहां पर जिस area में बताया गया है वहीं पर net allowed है बाकि कहीं पर net allowed नहीं है clear ना तो हम लोगोंने investing operating financing के बारे में देखा हमने देखा भी या सबसी important बात की property लेट आउट किया गया even though it's not your main business लेकिन property जो आपने बनाया था वहां पर main motive अगर rental कमाना था तो हम उसको क्या करेंगा operating में दिखाएंगे property हमने बनाया था not मतलब बनाने का structure हमारा rental करूप में था है नहीं हमने investment करूप में ऐसा लेकर छोड़ दिया intention आपका क्या था वह देखते हैं तो वह investing activity में है वहां से कोई rental कमाया वह भी investing में दिखाया जाएगा clear ना हमने सारी बाते आपको बता ही थोड़ा सा और आते हैं यहां पर इसके बाद आपका treatment of interest and dividend interest dividend के क्या treatment होगा अगर financing company में बच्चे तो interest पे करना dividend receive करना interest receive करना वो उसका operation है यह सब कहां दिखाएंगे operating में यह देखो आप जड़ा interest जो pay किया वो क्या है इनका operation है operating में जाएगा interest dividend जो receive किया वो भी क्या जाएगा आपको operating में जाएगा dividend pay करना पे तो हम shareholder को करेंगे financing वाला तो यह आपका financing में चला जाएगा है ना interest pay करना interest pay करना मरे बच्चे हम यह financing company market से आपका loan लेती है deposit को लेती है और फिर आगे loan करूप में देती है तो interest जो pay क्या वो कहां जाएगा operating में इंट्रेंस जो receive क्या वो कहां जाएगा operating में उप्रेशन उनका लेकिन जो dividend pay क्या it is paid to shareholder and shareholder से पैसा लेना operation का नहीं होता वो financing होता तो फ्रांसिंग में जाएगा बाकि कोई भी company हो अगर उन्होंने interest pay क्या financing है है ना अगर उन्होंने interest जो रिसीब क्या investing है उन्होंने dividend pay क्या वो सब क्या होगा financing के अंदर में होगा ठीक है ना ये भी हमारा हो गया taxes on income में पहले ही बता चुका हूँ कि taxes on income जो होगा बच्चे वो हमेशा क्या होगा कि income पे जो tax pay करते हैं पहले देखना क्या वो investing में आ जाएगा तो investing में दिखा देना क्या वो financing में आ जाएगा तो financing में दिखा देना अगर कहीं नहीं जाता तो आपको operating activity में दिखाना होगा ठीक है ना cash flow arising from taxes on income shall be separately discouraged and shall be clustered as cash flow from operating activity unless they can be specifically identified with financing and investing activity अब यहाँ पर एक कोशन आपके institute के study mate में हमने दे दिया कि शाद कहीं आ जाए कि एक स्लिम्टेड ने आपको advanced tax pay कि आप 530 current year में जिसमें से कहता है कि 30,000 आपने पे किया long term capital gain long term capital gain assets को बेचने पर होता है assets का हम कहां दिखाते investing में तो मने बच्छे investing पे जो टैक्स लगा LTCG वो investing में दिखाएंगे तो 30,000 जो है वो investing में चला जाएगा बाकि फाइब लक्स कहां जाएगा operating में वही मेरे बच्छे यहां पर answer group में मने बताया हुआ है ठीक ना आप इसको देख लेंगे investment in subsidiary सब तो आपका हो चुका है non cash transactions आप already जानते हैं जिनका cash में कोई लेंदर नहीं होता जैसे conversion of shares into debentures हो गया bonus issue करना तो non cash flow जो non cash transactions होते हैं वो cash flow से exclude के जाते हैं they are not sure anywhere components of cash and cash government already बता चुका हूँ दुबारा क्यों बता हूँ मैं यहां पर आपको ठीक ना इसके बाद हम आगे आपका other disclosure के अंदर में an entity shall disclose together with commentary by management the amount of significant cash and cash equivalent balances held by the entity that are not available for use by the group कुछ अगर कोई cash का वो part जो अभी आप यूज नहीं कर सकते हैं किसी आपने खास purpose के रखावाए जी हैना कोई आपने margin money रखावा है कुछ guarantee के रूप में रखावा है तो भी आपको disclose करना होगा यह requirement है आपका ठीक ना तो इस चीज़ को आप यहां पर देख लेंगे ना अब कौन-कौन से multiple choice question इस chapter से बन सकते हैं मेरे बच्चे मैंने बहुत सारे questions यहां पर दिये हैं सारे questions कराना मुश्किल है है ना लगबग 100-100 questions यहां पर मैंने बनाए हुए है उसमें कुछ मंदर 100 के करीब questions होंगे तो जो भी MCQ यहां पर है उन सब को आप study कर जाएंगे यहां पर सब को study कर जाएंगे मैं कुछ question यहां पर कराऊंगा और कुछ question आपने खुड try करना है इसका जो नीचे में answer दिया है मैंने वह 100% correct है तो उसमें कोई तिकत नहीं होगा in case कुछ doubt आपको अगर होता है तो आप मुझे से doubt session टाइम पर बात कर लेंगे ठीक ना मैं clarification आपको दे दूँगा आई जड़ा एक बाद देखते हैं कि MCQ इससे कैसे कैसे बन सकते हैं सुनी मेरी बात सुनी मेरी बात यससे यहां देखिया आप वन टू में ने डिलिर कर दिया आपके काम का नहीं था आपका लेबल बड़ा है हम CFR के बच्चे हैं तो उसकी इसाफसे कोशन में ने रखा हुआ है थर्ड में कहता है कि वीच अब फॉलिंग स्टेंडर्ड डिल्सिट प्रिपरेशन उपके इंडेस नहीं पुछ रहा है तो एस जो पुछेगा तो एस थ्री हो जाएगा थीक है ना वो पुछना कौन सा सजेस्ट करता है तो जिसको मतलब वो फेवर करेंगा उसी के बात करेंगा आपका इंडेस सेवन में कैश और कैश इक्मा कर देंगा आपका शॉर्ट टम हाईली लिक्विड आपका इंवेस्मेंट रेडली करम टेवल इंटू कैश सब यानि की दी में तिकमा कर देंगे एश पर इंडेस सेवन इंवेस्मेंट नॉमली क्लासिपाइज कैश एक्विवेलेंट ओनली वन इट हैज इस शॉर्ट में चोड़े प मताबिक आपको कौन सा आ सकता है ट्रेजरी बिल आ जाएगा जी दिखाया था कमर्शल पेपर भी आ जाएगा मनी मार्केट फंड भी आ जाएगा ओल डी में टिकमा कर देंगे आप डी में इस विजब दो फोलिंग इज आर कैश फोर्म ऑपरेटिंग एक्टिविटी कैश रसीफिफ फ्रम डिटर पेटर इस है कैश पेइमें टो क्रेटर अच्छ पेइमें टिकमा कर देंगे मतला इस इज देख लेंगा मैं क्यों कर रहा हूं मैं कुछ अच्छे कोशन पर आपको सा add करते हैं, तो उमने कहा था add आपका decreasing current effects, increasing current liability, याद आपको ना, तो check करो, increase na decrease na decreasing current effects, increasing current liability, ये भी नहीं, ये तो fixits है, decreasing current effects, D में टिकमा कर लेंगे आप, तो आप बिलकुल prepared है, a cash flow statement is like क्या, cash account, B में टिकमा कर लेंगे, cash के flow बता है, insurance claim receive for loss of machine due to fire, machine lost हुआ, उस पे machine आपका investing activity होता है, उस पे claim मिला, वो भी investing में जाएगा, B, एक स्रावडिन तो कोई वर्डी यहां पर नहीं होता, आई ज़रा मैं कुछ और, index 7 में आपका where could you find a bank current account debit balance, bank current account debit मतलब क्या bank overdraft हो गया, कहां जाता बचे, cash in cash equivalent में, A हो गया, अच्छा सा question रखा हुआ है, which of the following transaction would not create a cash flow, company purchase firm of its own shares from a shareholder, तो payment तो क्या होगा, यह तो cash flow है, amortization of patent, यह cash flow का part नहीं है, amortization मतलब कि depreciation charge करना, depreciation charge करना से कोई cash flow नहीं होता, तो B में तेक मां कर लेंगा, यह faray question कर जाने हैं मेरे बच्चे, faray question, सारे question बनने चाहिए, ठीक है ना, मैं कुछ आपको दिखाना चाहता हूँ, practical questions और इसमें कैसे कैसे आ सकते हैं, जैसे यह देखिए आप यहां पर, an increasing inventory of 50,000 over the course of a year, would be shown on the company's statement of cash flow, prepare under indirect method, दखो, increase हो रहा है inventory, जब increase हुआ inventory मतलब क्या current assets बढ़ रहा है, current assets बढ़ने का मतलब क्या पैसा ब्लोक हो गया, minus किया जाएगा, minus, ढूढ़ यह कौन सा है, an addition to net income, नहीं, direction from net income, in order to arrive net cash लो, यह ठीक हो गया, तो B ठीक है, investing में क्यों करेंगे, B ठीक है, है न बच्चे, net profit before working capital, आपका इतना जी, change in working capital during the year, आपका इस तरीके का, बताओ, cash generated from the operation क्या होगा, आपके पास calculator रहेगा, फटा-फटा हमें start करेंगे, कि यह 3,52,000, 3,52,000, calculator रपे हमारे पास, अगर concept है तो, stock decrease हुआ, पैसा आया होगा, plus कीजे, plus 2,68,800, decrease in creditors, creditors decrease in payment क्या होगा, minus कीजे, minus कीजे, minus 28,000, समझे लो ना, जो हमने काम किया हुआ है, increase in advance, advances मेरे बच्चे, increase कर रहा है आपका, तो advance हमने दिया होगा, पैसा minus कीजे, 1920 आपका, और फिर कहता कि, increase in outstanding, पैसा हमारे पास है, add कीजे, 38,400, amount आगया, 618,800, 880, यह आपका, B में टिक्मा कीजे, काम खतम हो गया, तो ऐसे ही करना है, हर एक कोशन का, मैंने आपको यहां पर answer भी दिया हुआ है, हर एक कोशन का, जो कोशन डिलीटेड लिख दिया, उसका answer से कोई मतलब नहीं है, बाकी आपका answer से यहां पर हैं, इसको पढ़े, बहतर तरीके से पढ़े, और तब जाके बाते आपकी बनेगी, ठीक है ना, तो मेरे बच्चे, यह जो नोट से यह सारे, इस वीडियो के description में है, वहां से download कीजे, त्यारी कीजे, एक ही मकसद है, एक्जामे कोई भी कोशन पुछ दे, किसी तरीके का पुछ दे, कितने भी गुमा के पुछ दे, मेरे बच्चे, यानि कि आप उसको छोड़के ना आए, इस बात को आप त्यार रहें, चलिए, All the West, मिलते हैं अगले आपका डिविजन स्रीज में, तेंक यू, बच्चों, आज हमारे रिविजन स्रीज में, अगला जो रिविजन है, वह है आपका इंडे स्टेन का, इवेंट्स आफ्टर दे रिपोर्टिंग पिरेट, आई जरा शुरू करते हैं, आपका इंडे स्टेन, यानि कि इवेंट्स आफ्टर दे रिपोर्टिंग पिरेट, इवेंट्स आफ्टर दे रिपोर्टिंग पिरेट, यह reporting period क्या होता है जी, अगर मैं इस diagram में आपको बताऊँ, और मालो यह हमारा current financial year है, यह हमारा current financial year है, तो जो current financial year है ना, this is call your reporting period, जिस period का हम report त्यार कर रहे हैं, या कह दो कि जिस period का हम अपना SPL और balance sheet बना रहे हैं, वो हमारा क्या होगा जी, वो हमारा reporting period होगा, जिस period का बन होता है हम उसको बोलते है reporting date इंडेस के अंदर में हम इसको क्या बोलते है reporting date एस के अंदर में इसको क्या बोलते है balance sheet date आपका ठीक ना तो यहां पे हम इसको क्या बोलते है reporting date ना यह इंडेस 10 दिल करता है कि देखो जी आप जो financial statement बना रहे हो यह इस time rate का बना रहे हो और यह financial statement मानलो कुछ समय के बाद आपका अगले साल आपका यह approval होता है इस financial statement का मानलो 15 जुन को मानलो 15 जुन को approval का मतलब क्या जी company के case में जो board of directors होते हैं board of directors वो जिस दिन यह financial statement को approve करेंगे मतलब उनका stamp sign लगे कि हाँ जी सब कुछ ठीक है हम इसको आगे public को AGM में चाहे किसी और purpose के लिए भी यूज कर सकते हैं तो मिरे बच्चे यह index deal करता है कि अगर इसके बीच में इसके बीच में कोई अगर event होता है तो क्या उन event को हम पहले इस SPL balance sheet में adjust कर दें उनको adjust करके फिर उसका approval किया जाए और फिर वो आगे जाए या उसको adjust ना किया जाए तो मिरे बच्चे हम लोग ने पढ़ा हुआ है कि जितने भी event इसके बीच में होते हैं उन सारे event को हमने दो पार्ट में divide किया था दो पार्ट में एक पार जिसको हम बोलते हैं आपका adjusting event और एक हम इसको बोलते हैं आपका adjusting event का क्या मतलब बताया था हमने पढ़ा है बचे adjusting event का मतलब होता है कि वो चीज वो चीज जो कि आपका इस date पे balance sheet date जो बना उसका होने का chances था indicative था मतलब कि हमें लग रहा था इस date पे कि वो हो जाएगा और उसका happening हो जाना मैं बचे कोई भी चीज जिसका इस date पे होने का अंदेशा था इस date पे होने का अंदेशा था और वो अगर हो जाता है तो कहते है कि ऐसे event को हमने नाम दिया था adjusting event यानि कि उसको adjust करके फिर जो financial statement होगा उस पे यहाँ पे board of directors का approval लेना चाहिए और आगे उस financial statement को use करना चाहिए any purpose के लिए जैसे कि हमने कुछ example बताया थे कि मान लो यहाँ पे कोई provision for doubtful dates आपने create किया था यानि कि हमें doubt है कि हमारा data से डूब जाएगा और सचूज में कुछ data से डूब गए तो मैं बच्चे जो indicative था यहाँ पे कि ऐसा हो सकता है अगर वो हो गया तो हम क्या करते हैं कि अपने financial statement को हम adjust करते हैं और adjust करके फिर उसका approval लेते हैं हमने आपको बताया था कि मान लो कि यहाँ पे कोई case हमारे उपर में pending है यहाँ पे वो क्या था जी provision बनाना पड़ेगा है ना मतलब जो contingent liability था अब उसको में provision liability करूपन उसको treat करना पड़ेगा हमने कई मतलब यह कोई भी चीज जो यहाँ पे होने के chances थे हैं और वो हो जाते हैं ऐसे को हमने क्या कहा था जी कि adjusting event होगा non adjusting event का मतलब का यहाँ पे उड़के होने की कोई संभावना नहीं थी यहाँ पे होने का कोई chance नहीं था कोई indication नहीं था और वो इस event इस बीच में आपका हो जाता है तो हम उसको बोलते है non adjusting event जैसे की हमारे पास हमने जो data थे बच्चे उसके हमने provision बनाया था लेकिन एक ऐसा data था जिसको हमने जो बड़ा amount हमने उसको कर्ज करूप में दिया था हमें doubt नहीं था कि वो पैसा डूबेगा लेकिन उसका date हो जाना वो insolvent हो जाना और उस case में हमारा पैसा sudden डूब जाना तो यह सारे जो है हम यहां पर adjust नहीं करते हैं और वो आपका ऐसी चला जाता है फिर हमने आगे पढ़ा था बच्चे कि जो non-adjusting होगा वो भी आपके दो तरीके के हो सकते हैं एक ऐसे जो material items होंगे material का मतलब की important जो हमें लगता है कि हमारे जो shareholders हैं हमारी जो public जो interested है हमारे financial statement उनको पता होना चाहिए उनको हम बोलते हैं material non-adjusting की बात कर रहे हैं दुबारा फुने हैं मैंने क्या बोला जिस चीज का यहां पर होने के chances थें जिनका indication था और वो हो गया तो मेरे बचे हम अपने financial statement को adjust करते हैं पिर क्या करते हैं जिसका हमें यहां पर कोई indication नहीं था बट यहां पर अगर हो गया तो वो सारे क्या cover किये जाएंगे non-adjusting event में non-adjusting में भी कुछ items आपके material होंगे कुछ आपका immaterial होगा material का मतलब कि हमें ऐसा लगता है हमें यानि की management को ऐसा लगता है कि ये चीजे हमें अपने जो shareholders हैं जो public है उनको पता होना चाहिए जो भी हमारे financial statement में interested party है उनको हम बोलते है material और हमें लगता है कि ने जी ये उनको नहीं पता कोई खास impact नहीं पड़ेगा उनके decision में तो उसको हम बोलते है material पर बचे अगर कोई non-adjusting event है और वो material है तो ऐसे event को हमें disclosure में दिखाना पड़ता है हमें adjustment नहीं करना होता financial statement को लेकिन disclosure में mention होता है कि देखो जी कुछ ऐसी घटना है घटी है कोई चोरी हो गया है कुछ आग लग गया है हो सकता है कि हमारी property का attachment हो गया हो हो सकता कि government ने हमारी कुछ property को acquire कर लिया हो हो सकता कि हमारे उपर में कोई rate पड़ गया हो कोई भी ऐसा चीज जो कि मतलब कि इसके बीच में होता है यहाँ पे उसका कोई indication नहीं था और वो material है तो मेरे बच्चे इसको हमें disclosure में दिखाना होता है हमें बताना होता है financial statement आपका कुछ भी change नहीं करना लेकिन हमें disclose करना होता है अगर वो immaterial है तो ना तो कोई disclosure की requirement है और नहीं हमें financial statement को कोई आपका वाँ पे change करना है ये सारी बाते इंडेस 10 कहता है इन ही बातों को मेरे बच्चे एक बार शॉर्ट में फटाफट में आपको यहां पे revision करा हूँ ज़रा सुनो मेरे बात मैं क्या बता रहा हूँ इंडेस 10 का पहले तो objective क्या है ये question आपके exam में 2 नंबर का 3 नंबर का बन सकता है अक्सर देखा गया है कि इंडेस के अंदर में उनका objective क्या है उनका scope क्या है ये जनली बच्चे ना छोड़ देते हैं क्या ये थोड़े आएगा लेकिन मेरे बच्चे पूछ सकता है आपको त्यार रहना पड़ेगा objective क्या जी तो देखो 3 objectives में ली आपको बताएगे है पहला guidelines for taking a decision guidelines for taking a decision regarding adjusting or non adjusting the financial statement for the event after the reporting period इस reporting period के बाद ये जो आपके बीच में चीज़े होंगे वो adjusting event होंगे कि non adjusting event होंगे इनका classification कैसे किया जागा ये classification करने का तरीका भी मेरे बच्चे हमें कौन बताता आपका industry बताता है वो भी बताया कि कैसे आप classify करोगे जैसे मैंने कहा ना कि classify कैसे करेंगे जी अगर यहाँ पे कोई indication है कि ऐसा हो सकता है और उसका हो जाना हम कहते हैं कि ये adjusting है हमारे पास यहाँ पे कोई भी indication नहीं है कि ऐसा कुछ हो सकता है और वो हो गया मेरे बच्चे तो हम उसको क्या बोलेंगे non adjusting कहेंगे है ना हमने classic तरीका बता है ना फिर second का guidelines regarding the disclosure regarding adjusting or non adjusting event in the financial statement financial statement के अंदर में इनके बारे में हमें क्या आपका disclose करना है क्या adjustment करना है इनके बारे में हमें क्या disclose करना adjustment करना वो भी हमें बता जाता जैसे मैंने आपको बताया कि अगर वो adjusting event होगा तो आप इसको adjust कर देजे यह financial statement में ही adjust कर दो आप और जो आपका true and fair picture दिखेगा जो मतलब actual है आपका इस दिन पे वही आगया पास कीजिए ठीक है ना जो non-adjusting होगा और वो material item है तो आपको disclosure की requirements ही होती है e-material है तो there is no any disclosure requirement आपका ठीक है तो यह हमारा second आपका हो गया तिसरा है guidelines when the going concern assumption is no longer appropriate उन्होंने special case में इंदे स्टेन में special case में मैं भी आपको कराऊंगा और कराया भी मैंने कि अकर हमारा going concern assumption affected हो जाता है मतलब कि इसके बीच में मेरे बच्चे कुछ ऐसी happening हो जाती है कुछ ऐसी happening जो यहाँ पे indicative नहीं था मतलब होगा ऐसा हमें यहाँ पे पता नहीं है लेकिन वो हो जाता है मेरे बच्चे वो हो गया तो ऐसे case में अगर हो गया तो हम उसको क्या बोलते है non adjusting लेकिन हमारा special case इंदे स्टेन में कहता है कि यह जो non adjusting कह रहे हो मतलब कि जिसका indication यहाँ पने था बट इसके बिच में हो जाता है और उसके होने से अगर going concern assumption ही आपका affected हो गया going concern assumption affected होने का मतलब कि अब हमारा future में business चलेगा नहीं चलेगा इसी पर doubt create हो गया हमें कहीं business बन तो नहीं करना पड़ देगा मतलब ऐसा लगता है कि हमें business करना पड़ सकता है ऐसा कुछ मतलब कि जिस देश से आपका business चलना था मेरे बच्चे जिससे कि Ukraine में और आपका Russia के अंदर में आपका business चलना था और मालों कि हम लोग रेशिया में थे और हमारा वहाँ business चलना था अचानक क्या हुआ कि इसके बिच में लड़ाई शुरू होगी तो यहां पर ऐसा कोई situation था नहीं बट यहां पर लड़ाई शुरू होई और लड़ाई शुरू होने से हमें इसको क्या बोलेंगे यह non-adjusting है लेकिन उस लड़ाई शुरू होने से अगर हमें लगता है कि अब हमारा business ही बंद हो जाएगा वो business आगे नहीं बढ़ सकता क्योंकि ऐसा situation आ चुका है कि हमारा जहां customer वहाँ पर हम समाने नहीं बेज सकते हैं तो कहा जाता है कि अगर going concern exemption affected होगा even though non-adjusting है तो आपको अपने financial statement को adjust करना पड़ेगा दुबारा सुनिए हमने क्या बोला एक बार दुबारा दो मिनट के अदर में हमने कहा कि देखो जी अगर यहां पे कोई indication था और वो हो जाए adjusting event है आप financial statement को यानि कि SPL को balance sheet को adjust करते हुए अपना accounts दुबारा सही कीजे और फिर approval लेजिए अगर यहां पे कोई indication नहीं था और इसके बीच में हो जाता है तो हम उसको बोलेंगे non adjusting non adjusting अगर material है तो हम क्या बोलेंगे जी disclosure के requirement है इं material तो कोई disclosure के भी requirement नहीं है यह बाते हो चुकी now special case में आपको बताया गया है कि देखो जी अगर इसके बीच में कोई ऐसा हो जाता है जो कि आपको non adjusting event लगता है लेकिन उस event से आपका going concern affected हो गया अब मैं युकरेन में business नहीं कर सकता मैं समार नहीं बेच सकता मुझे लगता है कि मेरा business बंद करना पड़ेगा तो उस case में कहा गया है कि अगर going concern आपका exemption affected होगा तो आपको accounts को adjust करना पड़ेगा even though वो non adjusting के category में आता है और क्या हमने सिखाए जी क्या adjust करना पड़ेगा हमें अपने balance sheet को यानि कि हमारा जो financial statement है उसको ये मानते में अब accounting करना पड़ेगा कि business हमारा बंद होगा यानि कि at realizable values को show करना पड़ेगा है ना पढ़ा ना हमने तो वही बात है आपका तो ये तीन पे guidance देता है एक तो adjusting non adjusting कैसे हम बोलेंगे एक तो वो तरीका बताता है माफ कीजिए हमें adjusting non adjusting को लेके क्या disclosure क्या adjustment के requirement है वो बताता है and अगर कोई going concern assumption is no longer अगर appropriate होगा तो फिर हमारा accounting कैसे होगा वो भी इंडेस्टेंग कहता है even though आपका वो यहाँ पे non adjusting के डेगरी में आता है ठीक ना यह तो objective था now scope में हमने क्या पढ़ाया जी scope दो है एक तो accounting for events after the reporting period reporting period के बाद जो आपका यहाँ पे events होगा उसका accounting कैसे किया जाएगा accounting यानि कि financial statement में क्या-क्या change किया जाएगा और साथी साथ उसके disclosure क्या-क्या होगे यानि कि हमें disclosure में क्या-क्या बताना होगा क्या-क्या जी scope में क्या एक तो accounting accounting होगा आपका कैसे किया जाएगा और disclosure में हमें क्या-क्या बताना होगा, वो भी आपको यहां पर बताता है, यह इसके दो दाएरे हैं, now, events after the reporting period, events after the reporting period, यानि कि इस बीच में जो events होंगे, वो कहता है, सुनेंगे धान से, events after the reporting period, आथ दो जी events, चाहे वो favorable हो, चाहे वो unfavorable हो, कुछ भी हो सकता है, आपके फायदे का भी घाटे का भी, that occur between the end of the reporting period, reporting period का जो end हुआ मेरे बच्चे, वो and the date when the financial statement are approved, जिस दिन financial statement approved होगा, इसके बीच में जो events होंगे, हम उनको events after the reporting period कहेंगे आपका, ठीक ना, यह आपका यहाँ पर इंडे स्टेन के बारे में बोला गया है, कोई doubt इसकंदर में नहीं सर, ना, यह financial statement जो approve करेंगे, वो कौन करेगा, approving authority, approving authority कौन होता है, company के case में में मेरे बच्चे board of directors, और किसी और case में, मान लो partnership हो गया, तो जो भी आपका person authorized है, to manage the entity on behalf of all the members, तो partnership में partners ही होते है, soul proprietor में, जो soul proprietor वही होगा, मतलब कि, जो भी उसको authorized किया गया, उनके बारे बात किया गया, ठीक ना, date of approval का माना जाएगा, date of approval, कहते हैं कि, date of approval तम माना जाएगा, जब financial statement आपका, ये जो BOD है, उनको approve कर दे, window financial statements are approved by BOD, और the approving authority, ये याद अखना, ये सारी बाते जो है न, आपके one market question में, या MCQ में बन सकते हैं, कौन approving authority होता है, इनकेस अब आपका company, चार option होगा, तो BOD में टिक्मा करेंगे, ठीक है न, तो ये सारी बाते, न, यहाँ पे हमने कहा कि, आपका special cases on date of approval, हम लोगों ने क्लास में पढ़ा हुआ है, मैंने लिख दिया है, important है, बने बच्छे section A, section B के लिए भी आपका, section A, section B में इसके question आ सकता है, special case on date of approval, मतलब कि, हमने ये जो B.O.T. ने आपका financial statement approve किया, वो date कौन समाना जाएगा, कौन समाना जाएगा, हमने classes में पढ़ा हुआ है, मैं उन cases को यहाँ पर लिखा हूँ मैंने, पहला तो अगर मान लो कि, shareholders approval कहता है, कि must है, जो financial statement, board of directors, यहाँ पर आपका अप्रूव करेंगे, कहता है कि, उसके पहले shareholders का, या कोई group का approval must है, तो मैंने बच्चे, हमें इस फरक नहीं पड़ता, जिस दिन आपका board of directors, यहाँ पर आप्रूव कर देंगे, मतलब कि, जब भी financial statement, आपका BOD approve कर देंगे, यह जो approving authority होगा, in case of other, हम उसी date को मानेंगे, अगर if management is required to issue, its financial statement to a supervisory board, supervisory board मतलब कि, जो हमारे काम को supervisory कर रहा है, जैसे कि, हमने divincher trustee की बात की थी, कुछ और government के दोरह मानलो, कोई लोग appoint किये गए है, कोई भी हो, अगर उनको भी, हमें financial statement पहले भेजना है, तो हम उससे भी कोई दिकत नहीं मेरे बचे, इस case में भी, जब board of directors approve कर देंगे, तब ही हम क्या करेंगे, approving मानेंगे, मतलब कि, हमने जितने cases पड़े थे, वो सारे cases में, जब financial statement, board of directors approve कर देगा, साइन कर देगा, वही डेट माना जाएगा, if authority has decided to approve the financial statement, only after the public announcement of some other financial information, तब भी आपको क्या बोला गया है, BOD, जिस दिन BOD approve करेगा, कोई भी case आजाए, कोई भी case, और आपको आजाए कि, बताओ जी कि, date of approval का कौन सामाना जाएगा, तो आपको यही देखना, in all the circumstances, BOD of directors बड़ी बच्चे, जिस दिन approve देगे न, approval मतलब जिस दिन साइन कर देंगे, उसी date को हमेशा हम मानेंगे, कि आपका यह approval हो चुका है, हाँ, एक आपको जो यहाँ पे fourth वाला है, यह आपका special अलग से हमने, यह case आपको दिखाया था, जिसमें तोड़ा समय समझना था, special case के इंदर में, कि कहता कि Board of directors ने approve कर दिया, approval हो गया, फिर उसके बाद जो company के management है, उन्होंने कुछ उसमें गलतियां डूंडी, फिर उस गलतियों को सुधारा गया, और फिर से जो Board of directors ने क्या क्या approval दिया, अब बताओ approval date कौन समाना जाएगा, तो यह पहला वाला approval यह बाद वाला approval, तो मेरे बचे कहते हैं कि जो बाद में, यानि कि अच्छे statement को सारी mistake को सुधारने के बाद, जिस निन BOD आपका approve करेगा, उसी दिन when it is approved by BOD after the rectification, यानि कि इस date पे आपको ठिकमा करना पड़ेगा, यह सारे कोशन आपके MCQ में भी बन सकते हैं, कि आपके एक case आ गया जी, और उस case के अंदर में चार date बता दिया, चारों का अलग-अलग बताओ कौन सा date होगा, तो आपको rectification के बाद, जो दुबारा BOD ने approve किया, उस date को हम मानेंगे date of approval आपका, ठीक है न, इसके बाद जितने भी हमारे events होते हैं, उन events को हमने दो पार्ट में divide किया, एक आपका adjusting और दूसरा आपका non-adjusting, जो मैं वहाँ पर समझा रहा था, adjusting events, ध्यान सुनेंगे, मैंने आपको बता दिया, एक बाद शौर्ट revision करा रहा हूँ, कहता कि adjusting events are those events, that provide evidence of the condition, that existed at the end of the reporting period, मेरे प्यारे बच्चों, एक्जाम में कोशन आ गया, मानलो कोई case study आ गया, या एक्जाम में आपको मानलो, चार शे नमर का भी इस इंडेस से कोशन आ गया, और आपसे पूछ रहा है कि, जैसे हम लोगो रहा है क्लास में क्या हुआ है, मैं आपको उसी को रिकॉल करा रहा हूँ, कि क्या ये adjusting event है, कि non adjusting event है, तो अच्छे marks अगर exam में आप लेना चाहते हैं, तो पहले आपको अगर लगता हूँ को adjusting है, तो adjusting के definition के साथ आपको शुरू करना चाहिए, एज़ पर इंडेस्टेन, events after the reporting period, adjusting events means आपको क्या फिर ये लिखना होगा, उसके बाद फिर अपना explanation देजिए, कि जो कोशन आपसे पूछ रहा है, आप उसको adjusting मानते हैं कि non-adjusting मानते हैं, ठीक है ना, तो ये क्या बोला जी, adjusting events are those events that provide evidence of condition, that existed at the reporting period, मेरे बच्चे, जो हमारा reporting period है ना, मतलब reporting period आपका, हमें इसमें उसका indication था, और यहाँ पे वो indication दिख रहा है, कि ऐसा हो सकता है, वो सबको यहाँ पे आपका बोला गया है, ठीक है ना, कहता है कि, and this shall adjust, and this shall adjust the amount recognized in the financial statement, to reflect the adjusting event, उनको हमें adjust करना होगा, यानि कि SPL में balance sheet में उनको हमें change करना पड़ेगा, examples कुछ यहाँ पे आपके institute के study material में है, जिन पे मेरा मानना है कि, अगर कोई case exam में बनाएगा, तो इन ही में से किसी पे case बनाएगा, हमने क्या क्या पड़ावा जी, कौन कौन से event को हम adjusting बोलेंगे, पहला, the settlement after the reporting period of a court case, कोई case हमारे उपर चला था, वो settled हो गया, मतलब confirmed हो गया, हमें कुछ pay करना है, तो ये चीज़े या फिर नहीं pay करना है, ये हम बोलते हैं कि, आपका events है, ठीक है ना, तो ये आपका क्या होगा जी event, अब मैं इसको थोड़ा सा आपको समझा दूँ, मैं थोड़ा सा समझाऊंगा, हमने ऐसे पढ़ा हुआ है, कि जैसे reporting date पे, साल के end में हमारे उपर कोई case था, और हमें लगता था, कि यार हम case हार भी सकते, जीद भी सकते हैं, तो हमने उसको contingent liability group में दिखाया था, in the notes, notes to account, वो बने बच्चे इस period में क्या हुआ की confirmed हो गया, इस period में आपका confirmed हो गया, कि हाँ जी, मैं case हार गया, इनके approval के पहले, मतलब उस 40 lakhs जो हमें पे करना है, वो हमारा अगर expense है, तो SPL में expense group में दिखाना पड़ेगा, और क्योंकि हमें पे करना है मेरे बच्चे अभी पे नहीं किया, तो balance sheet में क्या करेंगे, liability group में दिखाएंगे, या फिर अगर मालों कि हमें लगता है, हम case हार शुके है, हम के, यहाँ पे क्या था जी, contingent था, हम case हार शुके है, बट amount अभी नहीं पता, case हार शुके है, या हम sure है कि case हम हारेंगे, बट हमें amount नहीं पता कि हमें कितना pay करेगा, हम बस estimate लगा सकते हैं, बाते होती हैं आपका, तिसरा आपका, यहाँ पे एक contingent liability था, हम case जीद गए, मतलब अब हम नहीं pay करेंगे जी, तो फिर उस contingent को हटा के, फिर हम क्या करेंगे, approval यहाँ पे लेंगे, तो in short मेरे कहने के मतलब है, कि भया, जो आपका adjusting event होगा, अगर कोई settlement आपका ऐसा होता है, तो हम उसको address करेंगे, दूसरा कहते हैं कि, receipt of information after the reporting period, indicating that, asset was impaired at the end of the reporting period, मेरे बच्चे, कहते हैं कि, अगर मालो कि हमारे पास, यहाँ पे कोई हमारे पास asset है, और कुछ ऐसा, कुछ indication था पहले से, कि हमारे असेट्स हो सकता है कि impaired हो गया, impaired मतलब कि उसकी value, sudden गर गई है, because of change in technology, fashion and everything आपका, और वो सच्मुच में इसके बिच में हो जाता है, तो अगर impairment आपका हुआ है, assets के अंदर में, इसके बिच में, तो हम उसको भी क्या मानते है, adjusting event है, या फिर जितना हमने impairment loss यहां पर दिखाया हुआ है, अगर वो loss बढ़ गया मेरे बच्चे, यहां पर बढ़ गया, वो भी हमारा क्या होगा, adjusting event होगा, ठीक ना, यह सारे example ध्यानक ना, क्योंकि इनहीं पर exam में कोशन में बनने के चांसे है, तिसरा क्या है कि अगर मान लो कोई inventory, अगर हमारे पास inventory को हम value करते हैं, यहां पर क्या जी, cost price or energy which average lower, करते हैं न बच्चे, तो inventory जो हम, बहुत गंदा हो गया, मैं थोड़े सो clean कर लो, कितनी बार मैंने इस पर ऐसे से कर दिया है, यह लेजे, ठीक है, थोड़ा सा clean कर देता हो, यह थोड़ा सा clean हो गया आपका, अब अच्छा लगए का आपको देखने में चुली, यह लेजे, कहता है, कोशन के अंदर में, कि मान लो, हम लोगों ने क्या किया था, यहां पे हमारे पास जो balance sheet है, यहां पे जो हमारा balance sheet है, उस balance sheet में में बच्छे, inventory को हमने दिखाया था, cost price और N-R-V, whichever is lower आपका, है ना, अब होता क्या है, कि जो भी आपका हमने इसको major किया था, इसके बीच में हमें क्या दिखाया है, कि sudden fall हो गया N-R-V में, मतलब कि, जो हमने यहां पे already cost और N-R-V compare करके, यहां पे किया था बच्छे, और उस N-R-V में further यहां पे fall हो गया, अब fall होने से क्या होता है, कि N-R-V और down हो गया, हम इसको भी मानते हैं, कि यह यह adjusting event है, क्योंकि यह चीज़ ना, fader नहीं होती बच्छे, यह नहीं फड़र ऐसा नहीं होता कि, market में कोई 50 रुपे का है, वो आपका 10 रुपे का हो गया, वो indicative conditions यहां पे prevail करते हैं आपके, तो वो भी हमने क्या क्या, यहां पे बोला कि, आपका यहां पे क्या होगा जी, adjusting event के अंदर में होगा, ठीक ना, यह example सब को याद अख लेना आपको, कि कहां चला गए, inventory, sale of inventory, after the reporting period, may give evidence about the net reliable value, मतलब कि, अगर हमने क्या क्या, इसके बिश में, जो हमने inventory को value किया था ना, यहां पे, अब मान लो कि, यहां पे हम कुछ sale करते हैं, और sale, जो price है, वो इससे down हो जाता है, तो मानते हैं, वो indicative है, हम यहां पे, जो आपका inventory value किया जाएगा, जिसमें approval होगा, हम उसको NRB, इसी के मताबिक मान के, हम उसको address कर देते हैं, ठीक ना, यह भी आपको यहां पे, बोला गया है, इसके बाद कहता है, आपका आगे, इसके बाद आगे कहता है, चेक करेंगे हाँ पे, फोर्थ पॉइंट, कहता कि, determination after the reporting period, of the cost of assets purchased, और proceeds from assets sold, बड़ बच्चे हमने क्या किया था, कि इसके बीच में, कोई assets को purchased किया था, लेकिन assets का final price क्या होगा, अभी हमें नहीं पता था, हमने उसको कुछ अलग price भी यहां पे दिखाया था, हो सकता है कि, मैं कोई factory लगवा रहा हूँ, और factory लगवाने पे, अभी तक हमने मानलो कि, 10 कुरूर रुपे का payment कर दिया है, और वो इनसान जिसे हमने factory purchase किया है, अभी वो install करने का काम करना भी, full installation नहीं हुआ है, तो जब तक कि full install नहीं हो जाएंगे, उस पे और कितना खर्श लगएगा, हमें नहीं पता, हुआ क्या मैंने बच्चे कि, इसके बिच में, यानि कि कुछ दिरों के गुजरने के बाद, वो install हो गया, और install होने के बाद, अब actual उसका price क्या होगा, हमें पता चल गया, तो कहते हैं, यह भी adjusting event है, क्योंकि जो चीज आपके पास यहाँ पर prevail कर रहा है, अगर उस पे कोई change आता है, इसके बिच में, तो हम उसको adjusting event कहेंगे, कोई doubt इसकेंदर में, नहीं सर, तो उस case में बचे, अब यहाँ पर क्या होगा, वो negotiation आपको final हो गया, तो जो sale proceeds actual कितना होगा, या कितना है, हम उसको भी decide करने में, यह adjusting event आपका count किया जाएगा, इन short कोई भी assets जो आपके पास यहाँ पर है, उनका purchase price कितना होगा, या sale price exact कितना होगा, अगर इस period में आप पता कर लेते हो, तो हम उसको adjusting event के category में डालते हैं, वो adjusting event के category में आपका जाएगा, ठीक है ना, तो हमने यह भी आपको यहाँ पर बता दिया, फिर कहता है कि determination after the reporting period of the amount of profit sharing और bonus, में बचे कहता है कि यहाँ पर आपका इस बिश में अगर decide होता है, कि हमें अपने employee को bonus कितना देना है, या फिर profit sharing में से कितना amount देना है, वो भी adjusting event होगा, बशर्त है कि सब के साथ जितने points बता रहा हो में बचे सब के साथ एक ही condition है, कि वो situation यहाँ पर prevail होना चाहिए, यानि कि हमें bonus देना है, हमें profit में से कुछ share उनको देना है, यह पहले से agreement में होना चाहिए, अगर पहले से agreement में है, और वो bonus का amount कितना होगा, profit में से हम employee को exact amount कितना दे रहे हैं, जब वो बाद में पता चलेगा, वो भी आपका adjusting event ही होगा, उनको भी adjust करते वहीं आपको accounts का treatment करना है, ठीक है न, वो adjusting event में count होगा, तो यह जो example से बड़े ही important है, exam में इन में से ही कोई point बनेगा, और फिर मरे बच्चे यहाँ पे कहता है, six में, discovery of fraud or error that shows that, fraud error जो होंगे, वो हमेशा क्या होगा, adjusting event ही होगा, मतलब, कि अगर कोई fraud या error हुआ है, तो बने बच्चे, obvious बात है, कि वो इसी period का है, indication तो पहले से, अगर financial statement में कोई fraud का entry है, कोई error से entry हुआ है, तो वो तो already वहाँ adjust कर रहा है न, उसके लिए किस indication की requirement है, और वो अगर हमें यहाँ पे पता होता है, हम उसको सुधारते हैं, तो वो भी adjusting event के category में ही जाएगा, याद रहे की बात, exam में कोई भी question आएगा, तीन नमर, चार नमर का, और आपका कोई case आजा की बताओ जी, कि यह adjusting event है की नहीं है, तो पहले हम कहाँ से शुरू करेंगे, एज पर इंडेस्टेन, फिर क्या, adjusting event का definition क्या होता, आप वो बताएंगे, और फिर अपना आपका जो, आप जो answer देना चाहते, जो आपका view है, उसको लिखेंगे, और फिर आप last minute conclusion बताएंगे, कि adjusting है कि नहीं है, according to industry आपका, तो ये चीज हम लोगों ने क्या क्या, ये सारी बाते हमने खतम की है, ठीक है, now, non-adjusting event क्या होता आपका, non-adjusting, मेरे बच्चे कहता है, non-adjusting में, कि non-adjusting events are those events, that are indicative of condition, that arose after the reporting period, वो सारे conditions, जो कब create हुए है, कब create हुए है, कहता है कि after the reporting period, इस period के बार जो condition create हुए है, मतलब वो होंगे, ऐसा बिलकूल भी हमें यहां तक पता नहीं था, और वो इनके बीच में happening सो जाए, तो हम उनके क्या बोलेंगे हमेशा आपका, non-adjusting event, non-adjusting event में, non-adjusting event अगर आपका material है, तो हमें disclosure में उसको बताना पड़ेगा, हमें financial statement को adjust नहीं करना, बट disclosure में बताना पड़ेगा, अगर वो e-material है, तो फिर तो कोई दिक्रत नहीं है, ठीक है न, आप देखिए कितना अच्छा हमारा यहां पर उसने कुछ example भी आपको दिये हैं, कि कौन से non-adjusting में cover होंगे, बट पहले यहां पर सुने धान से, non-adjusting, non-adjusting event are those events that are indicative, ऐसे event जो indicate कर रहे हैं, कि वो चीज कब आराईज हुआ है, after the reporting period, उन सब को बोलेंगे non-adjusting, कहता है, an entity shall not adjust the amount, recognize in the financial statement, नहीं करना, आप इस बात को जानते हैं, example of non-adjusting event में कहते हैं, जी, decline in fair value of investment, investment का fair value decline हो गया, है ना, या फिर bad debts कुछ आपका हो गया, due to sudden dates of data, जो अभी बताया था मैंने, कि हमारे पास मेरे बचे, कुछ आपका sudden एक बड़ा data से या, कोई data से, हमें ऐसा कोई indication यहां पर नहीं था, और suppose that कि अचानक ही वो आदमी का date के कुछ हो जाता है, तो हम क्या करेंगे, वो आपका non-adjusting में होगा, अब आपको देखना है कि non-adjusting में material है कि immaterial है, अगर वो data का amount बहुत बड़ा है, लगता कि यार यह बहुत बड़ा है, हमेरे अब shareholders को पता होना चाहिए, हमारी management को पता होना चाहिए, disclosure में डाल दो, लगता कि यह कोई बहुत बड़ा नहीं है, दस बार अब बतलब की छोटे-चोटे amount है, तो immaterial मत दिखा उसको कोई बात नहीं, मत बताओ, वो अगले साल के financial statement आप दिखा था ना सीधे में, तो यह आपको, यह management पे छोड़ा जाता है चुली आपका, ठीक है ना, अब इसके बाद आपके non-adjusting event के अंदर में कहता है कि, आपका example में मैंने बता दिया आपका, now मैंने बच्छे special cases discussed in industry, वो तीन आपको special cases बताते हैं, एक आपका है long term loan arrangement का, एक going concern exemption का और तिसरा dividend का, going concern के बारे में मैंने आपको बता दिया, कि even though अगर मान लो कि आपका यहाँ पे, यहाँ पे मेरे बच्छे कोई indication नहीं था, कुछ ऐसी happening Ukraine की लड़ाई अगर हो जाती है, और हमें लगता है कि हमारा business का going concern affected हो चुका है, तो इंडेस 10 कहता है कि even though वो non adjusting event है, लेकि फिर भी आपको financial statement को adjust करना पड़ेगा, और adjustment में क्या बोलते हैं, वो कहते हैं कि यह मानते हुए अपना financial statement बनाईए, कि अब आपका business बंद होने वाला है, और asset situation में में बचे हम लोग करते हैं कि जो हमारा asset stability है उसको हम क्या करते हैं, realizable value पर दिखाना शुरू करते हैं, cost पे नहीं, हमें यह आपका बताया गया है, ठीक है न, तो हम वो इंडेस 105 पूस के बारे में हम देखें कि जब revision होगा तो, बटी यहां पे आप आईए, ठीक न, तो वही आपका यहां पे था, going concern पहले सुन लो यहां पे, entity shall not prepare its financial statement on a going concern basis, shall not prepare, वो नहीं बनाएंगे, यानि कि going concern assumption पे जब हम बनाते हैं न, तो हम assets को proper तरीके से accounting करते हैं, उसकी value आज हमार पास कितने किया है, अगर उनको लगता है कि हम entity को बन कर देंगे, या फिर to stage trading, या फिर trading हम बन कर देंगे, तो ऐसा मानते हैं हम क्या करेंगे, कि जो हमार पास alternative method है, हम उसके इसाब सब counting करते हैं, मतलब realizable value पे, पहली बात आपका, ये तीन केसे जिस्पिछल है, दूसरा है dividend, मतलब बच्छे कहते हैं कि dividend के बारे में, ध्यान सुनना, dividend के बारे में हमारा index 10 कहता है, कि अगर यहां पे, लो, ये कहां से आगे, मुझे इसको लेके आना पुड़ेगा, index 10, ये सब index का revision मैं आपको करा चुका हूँ, पीछे की classes में, और मैं अब आगे आपको करा रहा हूँ, आज पहले, हम लोग आ चुके हैं, index 10 के उपर में, 8 हो चुका है हम लोग का, ठीक है, ये रहा हमारा, ये रहा index 10, कहां थे हम लोग जी, हाँ, dividend, कहते हैं, dividend के बारे में, कि देखो जी, even though dividend हमें, declare करना है, अगर वो इस date पे, आपका indication था, company ने profit खुब सरा कमाया है, dividend pay करना चाहती है, यहाँ indicative था मेरे बच्चे, और इसके बीच में, dividend हमने propose कर दिया, कि हमें इतना pay करना है, कहते हैं कि, dividend एक special case में cover किया जाएगा, even though यहाँ पे indication था, इसके बीच में आपने propose कर दिया है, propose कर दिया है, लेकिन फिर भी आप उसको adjusting event नहीं मानेंगे, आप उसको adjust नहीं करेंगे, आपको क्या करना है जी, कि बस उसका एक आपको, एक material item मानते हुए, हमें उसको notes to account में disclose करना होगा, सर ऐसा क्यों, हमने कहा ना, ऐसा industry ने कहा है मेरे बच्चे, special case के अंदर में, कि अगर dividend हमें देना है, यह हमें पका यहाँ पता था, जी, indication था, हमने यहाँ पे declare भी कर दिया, कि हम इतना dividend देना चाहते हैं, फिर भी आप financial statement को adjust नहीं करेंगे, उनका सिर्फ एक ही रिजन है इसके पहले, इसके लिए आपको बोलने का, कि वहाँ board of directors से सिर्फ काम नहीं चलता है, dividend के case में, इसके बाद जो AGM होता है, annual general meeting होता है, वहाँ पे confirmation होता है, कि आखिर हमें actually कितना dividend पे करना है, तो क्योंकि dividend अभी sure नहीं है, कितना पे किया जाएगा, जब तो कि AGM ना हो जाए, इसलिए even though आपका indication था, इसके बीच में ऐसा happening होता है, फिर भी आप अपने profit loss से dividend को minus नहीं करेंगे, बस वो material item मानते हुआ हम क्या करेंगे जी, notes to account पे दिखाएंगे, ऐसा special case के अंदर में है मेरे बच्चे, तो special, जब dividend के बार हैं पुछे का तो क्या करेंगे, industry, events after reporting period, adjusting event क्या होता आपने बता दिया, फिर आप बोलेंगे under special circumstances, special case discussing industry, dividend even though that is, that has been proposed, that has been declared, but that will not be adjusted, that will not be counted as an adjusting event, ठीकर ना, that will be shown only in the notes to account, तो ये बाते आप यहां पे, हमने ले क्लास में बहुत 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 तरीके से पड़ा हुआ है, यहां भी आपको बहुत बहुत तरीके समझा रहा हूँ, देखो ना यहां पे क्या बोलता है, हमें उसको लाइबलिटी नहीं दिखा रहा है, हम उसे क्या करते हैं, नोट्स टू अकाउंट में दिखाते हैं, है ना, फूट्नोट के अंदर में, कोई डाउट इसके अंदर में, नहीं से, तो गोइंग कंसर्न हमने देख लिया यह, और तिसरा है मेरे बच्चे, लोंग टम लोन अर्रेंजमेंट्स, लोंग टम लोन अर्रेंजमेंट्स, ये भी स्पेशल केस के अंदर में डिसक्ष किया गया है, और यह जो आपका है ना, हमने अलिड़ी इंडेस वन के अंदर में, इसके बारे में पढ़ा हुआ है एक बार दुबारा मैं आपको समझा दो याद किजे हमने long term loan arrangement के बारे में क्या है यहाँ पे कहता है इंडेस्टेन का बचे explanation है कि यह आपका क्या है जी current year है जो कि 31st March 2022 को आपका end होता है और यह आपका क्या है रिपोर्टिंग डेट है इसको क्या बोलते है रिपोर्टिंग डेट आपका कहता है कि इसके पहले हमने कोई एक long term loan लिया था long term loan लिया था और मानलो loan था मेरे बचे आपका 50 क्रोर रुपे का और यह loan था मानलो 20 years के लिए हमने क्या क्या मेरे बचे हमने क्या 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 यहां पर मानलो हमने मतलब की 31 March 2022 के पहले यहां पर कोई default कर दिया हमने loan का जो interest या installment जो पे करना था हम नहीं पे कर पाए ना पे करने से automatically जो loan आपका long term था ना बचे 20 years के लिए वो हो गया अब आपका payable on demand payable on demand का मतलब की अब bank वाला आपसे wait नहीं करेगा अब आपको pay करना पड़ेगा तो हम लोग क्या करते हैं कि जो long term loans था उसको short term में current liability में convert कर देते हैं हैंना क्योंकि आप on demand आपका हो गया लेकिन हमारा industry कहता है कि देखो यह जो आपका period है यानि कि जिस दिन आपका approval होना है financial statement का अगर इसके बीच में कोई negotiation होता है कोई negotiation होता है bank से आपका जिससे आपने loan लिया है और उस negotiation से फिर से bank वाला आपको पुराने loan का जो terms था उसमें convert कर देता है convert कर देता है तो परबचे आपको loan के classification को change करने के जूरूत नहीं है वो non current से current पे आप नहीं दिखाएंगे उसको भी adjusting event मानते वे adjusting event मानते वे आपको क्या करना है कि आपको जो original जो पहले से था उसी तरीके से आप दिखाएंगे दुबारा सुनि तो मिरे बचे balance sheet जो बनेगा वो आपका क्या होगा जी अब आपका current liability group में दिखना शुरू हो जाएगा वो long term loan क्योंकि on demand हो गया लेकिन इंडेस 10 कहता है कि अगर इसके बिच में negotiation हम बैंक वाले से करते हैं और बैंक वाला इस बात से agree हो जाता है कि ठीक है कोई बात नहीं आगे से गलती नहीं करना फिर से loan आपका 20 years के लिए हमने उसी तरीके से जो पहले था उसी term से हमने छोड़ दिया तो मिरे बचे अगर ये जो चीजे आपको होती है बाद में भी होती है यहाँ पे कोई indication आपके पास नहीं था कि ऐसा हो सकता है बैंक वाला मान सकता है या को पहले non current था, non current में ही दिखेगा ठीक है ना तो यह आपका यहाँ पे long term loans arrangement special case में आपका cover है तीन बाते वो बताते है notwithstanding anything content यह तो आप पढ़ लेना मैं क्यों पढ़ूँ है वही चीजे जो मैंने आपको बताया हमने कई बार पढ़ा हुआ है वो चीजे निकल के आगी ठीक An entity shall disclose the date when the financial statement were approved इस इंडिया स्टेन का कहना है कि भया जिस दिन financial statement आपका approved हुआ एक तो आपको वो date को disclose करना पड़ेगा डिस्क्लोजर रिक्राम बहुत important था एक्जाम के लिए आपका ठीक है ना and साथ इसाथ who gave the approval मतलब board of directors ने दिया तो क्या उनके नाम है सब कुछ आपको conditions at the end of reporting period आपको ये भी disclose करना पड़ेगा कि कौन-कौन से ऐसे conditions थे हैं जो reporting period में आपके पास थे बात में adjusting चैन्द on adjusting जो भी आपके हुए है ठीक है और तिसरा आपका disclosure of non adjusting event after the reporting period कौन-कौन से ऐसे event है जो कि non adjusting है वो भी आपको बताना पड़ेगा non adjusting event भी आपको बताना पड़ेगा याद एखना non adjusting event पे हम किसके बारे में disclose करते हैं जी जो हमारा यहां पे क्या बूलते है material होता है जो material होते है उनके बारे में आपको disclose करना होता है तो हमें वो भी यहां पे क्या करना होगा disclose करना पड़ेगा परो नहीं यहां पे क्या बता एक तो नेचर ऑफ इवेंट वो कौन सा इवेंट है क्या हुआ वो और उसका क्या आपका एक एक एस्टिमेंट बताइए कि आपके एक तो कौन सा इवेंट वो बताइए जो मेट्रियल लगता है और दुसरा उसका हमारे फानेशिल स्टिमेंट पे क्या एफेक्ट होगा आप उसका एस्टिमेंट बताइए और अगर एस्टिमेंट नहीं लग सकता है आप नहीं लगा सकते कि उसका क्या इंपेक्ट होगा तो वो भी आपको mention करना हो, वो भी बताइए, कि हम इसका estimate नहीं लगा सकते हैं, तो पर बचे, disclosure requirement in this train का क्या निकल का है, पहले तो आपका date on which, आपका statement has been approved, and who has approved, पहला point, दूसरा, updating disclosure about condition at the reporting period, reporting period पे कौन कौन से conditions prevail कर रहे थे, उनके बारे में बताईए, जो आगे adjusting event में convert हुए, और तिसरा, आपका disclosure of non adjusting event के बारे में बताईए, इनमें हम किसके बारे में ब event है, और उसका financial effect statement पे क्या होगा, उसका estimate सी बता देजे निचे में, adjust नहीं करना है, और अगर estimate नहीं लगा सकते हैं, तो वो भी बताईए, कि बिया, estimate cannot be measured, अभी के time पे, ठीक है ना, आएए, now, examples of non adjusting event after reporting period, resulting in disclosure, समझो बात को धान से, यह हमारा क्या है, एक तो non adjusting event after the reporting period, यह नहीं कि non adjusting है, और resulting in disclosure का मतलब हो गया, जो हमारा index कहता है, यह तो material items माने जाएंगे, इनको तो आपको disclose करना ही करना है, ठीक ना, तो exam में चांसे जो कोशिस बनते हैं ना, जो cases बनेंगे, जो आपके exam में दो number में है, चार number में, कितने भी marks में, वो इनहीं सब item में से आपक देख रहे हैं, इस से हट कर कुछ आने का मतलब रही बनता, ठीक ना, तो आईए देखते हैं, क्या-क्या बोलते हैं, जो material items होगा, एक तो major business combination, या फिर कोई major subsidiary को हमने dispose यानी कि sale कर दिया, तो ऐसे item कहते हैं, कि यह या दखना, यह non adjusting कहने का मतलब कि यह पहले आपको बोल इनके बिश में होती है, जो approval जो आपका हुआ उसके बिश में, और यह चीजे जो होगा ना, नौन adjusting है, बट आपका material items है, और इनको हमें disclose करना होता है, notes to account में, announcing a plan to discontinue an operation, कोई operation हम बंद करना चाहते हैं, आप खुद पढ़के दे सकते हो, they are called material, और material की limit list से भी तक नहीं ह हुआ, कोई भी चीज जो management को लगता है कि भी यह material है, तो आपको उनको disclosure में डालना चाहिए, ठीक ना, तिसरा है कि major purchase of assets हो जाए, classification of assets as held for sale in accordance with 105, मतलब कि जो आपका assets था, आप हमने held for sale में डाल दिया, यह material item कहे जाएंगे, non current asset held for sale, discontinued operation, other disposal of assets, expropriation of major assets by government, expropriation of major assets का मतलब कि government new property आपसे कब यह मिले लिया, है न बचे, यह सारी चीजे आपका disclosure आएगा, फिर destruction of a major production plant by fire आग लगी और ऐसा कुछ lost हो गया, धानकना, going concern affected नहीं होना चाहिए, अगर इससे going concern कोशन ने कह दिया, affected हो गया, तब तो आपको adjusting event में लेकर आना पड़ेगा, अधवेज क्या होगा, यह disclosure किसे requirement होती है, announcing और commencing the implementation of a major restructuring, business कोई हम restructuring करना चाहते हैं, और यह announce किया यह commence किया, तो इसको भी आपको disclosure में डालना होगा, major ordinary share transaction and potential ordinary share transaction after the reporting, reporting date के बाद कोई share transferring हो है, किसी ने आपका बड़ा share परशेज कर लिया, या फिर किसी ने बड़ा share, कोई shareholder ने बड़ा आपका share किसी को बेच दिया, तो इन सब चीजों को disclose करना पड़ेगा, abnormally large changes after the reporting period in asset prices और foreign exchange rate, जहां foreign exchange में अगर business कर रहे हो तो उसका rate बहुत high हो गया है, या फिर assets का price बहुँ जादा आपका abnormally high हो चुका है, इनको भी disclose करना पड़ेगा, कोई significant commitment में, contingent liability में आपको आपका यहां पर entry क्यों कोई guarantee अपने दिया है किसी के बिहाब पे, उसको आपको लिखना पड़ेगा, material item group में, commencing major litigation arising solely out of the events that occurred after the reporting period, कोई ऐसा हुआ कि आपको पर litigation लग गया, फिर आपको उलाई लगना पड़ रहा है, यह सारी बात प्रिवेल नहीं कर रहा था, अगर प्रिवेल कर रहा होगा, फिर हो गया, तब तो वो adjusting हो जाएगा, है ना, तो यह आपके इनहीं के बीच में, वो create हुए है तो उसको non-adjusting material item कहेंगे, जो कि सिर्फ disclosure के requirement होती है, इसके बाद मेरे बच्चे, आब हमारे पास एक topic आपने पढ़ा था हमारे साथ, मैंने बहुत प्यारे तरीके साब को समझाया था, distribution of non-cash assets to owner, और मैंने बताया था कि यह topic जो है ना, distribution of non-cash assets to owner as dividend, dividend के रूप में, अगर हम उनको non-cash assets देते हैं, तो वो कहां पर cover किया जाएगा जी आपका, यहां पे index 10 के अंदर में, अगर आप अपने shareholders को non-cash assets, मतलब कोई building या कोई आपके पास investment है, या कोई machine है, कुछ भी अगर आप उनको देते हैं, dividend के बदले में, dividend के बदले मेरे बच्चे, तो हम उसको कहते हैं को इंदेस 10 के मताबिक उसका accounting होगा, अगर आप उनको cash में देते हैं, अगर कोई dividend हम pay करते हैं cash म तो उसकी accounting आपका index 32 के मताबिक होगा, है ना ये भी आपके पास एक बड़े कोशना सकता है कि बताओ जी, अगर हम distribution of non-cash assets to honor कर रहें, honor यानि के shareholders को as dividend, तो किस index में cover होगा, index आपका 10 के अंदर में, अगर हम cash में payment कर रहे हैं, तो किस में cover होगा, 32 के अंदर में आपका, ठ और वही entry जो मैंने class में आपको समझाया था ना, इस topic को समझाने के लिए, उन सारी entries को मैं यहां पर लेकर आ चुका हूँ, फटा फटा हम उसका एक revision कर लें, कि वो topic क्या है आपका, जब हम dividend को propose करते हैं, non-cash क्यों ना, या दखना, non-cash के रुपे मतलब कि हम company के पास shareholders को या part of shareholders को as dividend, तो पर बच्चे कहते हैं कि on आपका declaration, जब आप propose करोगे, जब propose किया जागा तो no entry will be pass, कोई entry नहीं होगा, जब हम यह declare करते हैं, मतलब कि अप्रूफ करते हैं कि हाँ जी, अब हमें देना है, तो entry क्या बनता है, retained earning यानि की profit को हम कम करके dividend payable account आप यहां प liability आपका balance sheet में आना शुरू हो जाएगा, और यह कौन से price में entry होगा जी, fair value of non cash assets given, पर बच्चे यह entry होता है, कि जो भी non cash assets आप देर हो अपने shareholders का, उनका जो fair value होगा, fair value होगा, यह सारी बाते आपके लिए important है, कि जब बताओ कि on date of declaration of non cash assets as dividend to shareholders, we make entry, या we create liability of dividend payable, by which amount, किस amount से create करते हैं, एक कहे देगा आपका, NRB of आपका non cash assets, एक कुछ और कहे देगा, तो मेरे बच्चे fair value जो होगा, उससे हम इस liability को create करते हैं, यह तो हमारा होगा जब declare किया गया, on reporting date, यानि कि जिसने हम financial statement बनाते हैं, उस दिन क्या होगा, कहते हैं कि जो dividend payable है, यान कि जो अभी तो हमने assets दिया नहीं न, हमने कहा कि हम आपको assets देंगे, तो उस दिन पर हो सकता है कि जो fair value होगा, वो अलग होगा, और देने के पहले आपका reporting date आगया, यानि कि आपका balance sheet date, यह देखिया, यह हमारा 31st March 2022 है, हमने क्या क्या बच्चे, यहां पे क्या क्या, dividend मान आपका declare कर दिया, हैना हमें dividend देना है, और यह हमारा reporting date आपका आगया, तो इस दिन पर entry हमने क्या क्या था, fair value of non cash assets से क्या था, जब reporting date आपका आगया, इस दिन पर हो सकता है कि जो fair value हो change हो जाए, change हो के हो सकता है कि बढ़ गया हो, हो सकता है कि कम हो गया हो, या हो सकता है कि Same रहे, इन तीनों case को मेरे बचे मैंने आपको बताया था कि जो आपका reporting date होगा, उस दिन हमें क्या करना है, जी, fair value assets का reassess करना है, अगर fair value non cash assets का decrease हो गया, अगर fair value non cash assets का कम हो गया, तो हम क्या करेंगे, जितने से कम हो गया, मालो यहां पे आपका यह amount था, 6 lakhs रुपेज यह 6 lakhs रुपे का था और मुरे बच्चे कहता है कि अब वो आपका 550 हो गया 5.5 lakh का हो गया तो अगर 550 हो गया तो dividend paypal जो हमने 6 lakhs हो जा था 550 रहागा मतलब 50 से कम करना पड़ेगा 50 से कम करने के लिए हमने dividend paypal को कम कर दिया और retained earnie को हमने क्या क्या बढ़ा दिया मतलब entry को हमने reverse कर दिया अगर यह fair value आपका non cash assets का increase हो चुका है तो इस entry को और उतने amount से बढ़ा देंगे 6 lakhs को था मालो 650 हो गया तो 50 और हम profit से minus करके dividend paypal 50 को बढ़ा देंगे यही तो पढ़ा है हमने बदमाश यही तो पढ़ा है और कहते हैं कि अगर कोई change नहीं हूँ आजी reporting date पर तो कोई entry पास नहीं किया जाएगा कोई entry पास नहीं किया जाएगा फिर on date of payment या settlement जब हम यह dividend pay कर रहे हैं उस दिन किया entry करेंगे तो जिस दिन हम payment करेंगे एक तो dividend paypal account को debit किया जाएगा जो liability हमारे पास थी paypal की खतम हो जाएगी और जो assets हमने उनको दे दिया वो assets हमारे पास से चला जाएगा हम लोग cash में थोड़े payment कर रहे हैं है न हमारा assets चला जाएगा ध्यान देने वाली बात है कि मेरे बचे यह जो आपका dividend paypal account है वो जो balance आपके पास था balance कब on reporting date उस balance को आप यहां से हटाएगे बढ़ गढ़ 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 जो भी आपका हुआ और यह non-car assets carrying amount यह नहीं कि जो balance sheet में हमारा दिख रहा है उस पे उसको हटाएगे जी जितना हमारे पास balance sheet में था वही तो हटाएगे और differences कुछ निकल के आता है differences इन दोनों के बिश में obvious बात है कि जो आपका balance sheet में जो reporting date पर दिख रहा होगा बचे dividend payable वो fair value of assets दिख रहा होगा और balance sheet में क्या दिख रहा है जी वो assets कितने पर दिख रहा है carrying amount पे तो differences होगा ही होगा अगर कोई difference होता है तो अब उसको कहां से does करते है profit loss account से debit में आया तब भी profit loss यानि कि SPL और नीचे में आया तो भी आपका SPL ये आपका entry निकल के आता है यहाँ पर हमारे लिए exam में क्या क्या अच्छे points से जो exam में पूछ सकते हैं तो यह तो आपके पास निकल का है कि बताओ जी अगर हम dividend pay करते है shareholders को non cash में कौन से इंडेस में इसका discussion है इंडेस 10 अगर हम cash में payment करते हो तो किस इंडेस में discussion है इंडेस 32 के अंदर में फिर आगा कि बताओ कि जब आपने on date of आपका proposal क्या entry पास किया जाएगा चार option होगा no entry on date of declaration या approval कौन से entry होगी तो हम क्या बोलेंगे return earning to dividend payable account यह entry कितने amount से होता है तो उस date पे जिस दिन हमने dividend declare किया है उस दिन हमारे उस non current assets non cash assets की जो fair value है उससे किया जाएगा reporting date पे हम क्या करते है जी reporting date पे अगर हमारे उस assets का fair value बढ़ गया घट गया है तो इस entry को हम क्या करते है according लिए आपका उतने amount से बढ़ा देते हैं या कम कर देते हैं और फिर जब हम payment करेंगे जब payment करेंगे जब settlement होगा actually तो settlement पे क्या होगा कि dividend payable liability को हटा देंगे और bank से तो payment नहीं हो रहा ना non cash assets दे रहे हैं वो assets को होगी तो reporting date पे जितना भी आपका amount रहा होगा dividend payable का वही amount अटाएंगे non cash assets जो है जो हमने दिया वो कितने से अटेगा उसके carrying amount से जो difference होगा वो कहां से डिस किया जागा profit loss account से इसी entry को मेरे बचे आपको यहां पे समझाया गया है आपका theory में कि आपका theory में कि accounting principle of dividend कैसे करे आते है when an entity declares distribution declares a distribution and has an obligation to distribute the asset concern to its owner it must recognize liability for the dividend payable जैसे ही आपने क्या किया जी आपने declare कर दिया जैसे ही आपने declare कर दिया यह कैदो approve कर दिया तो आपको dividend payable की liability recognize करनी पड़ेंगी और वही liability हमने क्या क्या यहां पे आपका रिको गनाईज किया entry group पे मैंने आपको दिखा दिया है फिर कहता है कि measurement of dividend payable an entity shall measure a liability to distribute non-cash asset as dividend to its owner at the fair value of the asset to be distributed हम उसी पे measure किये याद किजे यह liability हम कितने पर दिखा रहे है fair value of asset given आपको कहां चला गया fair value of non-cash assets given आपको उसी पे तो liability दिखाया फिर कहता है यहां पे at the end of each reporting period and at the date of settlement the entity shall review and adjust the carrying amount of the amount of dividend payable with any change in the carrying amount of dividend payable recognized in the equity as adjustment to the amount of distribution यह adjust कोन से करने की बात करना है यह adjust जो हमने किया कि जब हमें fair value बढ़ गढ़ गढ़ गया तो हमें क्या करना होगा जी उसको adjust करना होगा ठीक है न और फिर आपका कहता है कि accounting for any difference between carrying amount of the asset distributed and the carrying amount of dividend payable when an entity settle the dividend payable by profit and loss account कहता है कि dividend payable का जो carrying amount है यह पतलब कि जो balance sheet में जो दिखरा हुए जितना में pay करना है और non current assets का जो carrying amount है इसमें कोई difference आएगा तो हम क्या करेंगे profit loss account से उसको adjust करेंगे ठीक है न और इस तरीके से मेरे बच्चे हमारा जो index आपका 10 है इसका भी revision हमने खतम किया हाँ जी बच्चो हम लोगों अपना marathon part 2 को proper तरीके से end किया believe किजिए आपकी त्यारी deepest है exam के time पर बस एक ही काम आपको करना है mind में tension को नहीं हावी होने देना है cool रही है smile face के साथ रही है believe किजिए कि जो भी exam में questions आएगा वो already आप पढ़ चुके उसको revise कर चुके है अभी पता है क्या होगा आगे के कुछ दिनों के अंदर में tension create होगा कहीं में भूल तो नहीं जाओंगा या जाओंगी कहीं exam में गया कुछ अलग से कोशना गया यह जो negative thoughts आपके दिमाग में आ रहे होंगे या आएंगे वो सोभावी के बच्चे सब के अंदर आते हैं और जो भी बच्चा इन बातों को सोचता है यानि कि वो serious है अपने exam को लेकर उस बच्चे के exam बहुत अच्छा जाने वाला है मैं इस बात को जानता हूँ मेरा अपना past year का experience बता रहा हूँ इसलिए आप enjoy कीजिए यह महापर्व है exam और आपके लिए कभी कभी हो आता है साल में सिर्फ दो वार तो आपको तो enjoy करना ही पड़ेगा और बिना इसको enjoy किये अगर live भी आगे नहीं बर सकती मेरे बच्चे त आपके life बहुत अच्छी होने वाली है आपकी जरनी बहुत अच्छी होने वाली बच्चे आप सबको all the best all the best and thank you आप सबको thank you बच्चो thank you हलो बच्चो कैसे हैं आप मैं CAC में संतोष कुमार मैंने और मेरे टीम ने डिसाइड किया कि जो quality education मैं और मेरे टीम एक particular area में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों ने फ़ला जाए at the regionable coast under the brand name of COC education private limited मेरे बच्चों इस success को हमने पाया commerce के किसी भी कोर्स के हो वह पूरे और इंडिया में बैठके हमारे कोर्से से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं में जो दूसरों से अलग करते हैं वह हमारा डेली डाउट सिशन हमारा जो का एकेडमिक इंस्टेक्टर टी में आपके कॉंट्रोंस आपके ग्रोथ पे वह नजर बढाया रखता है और आपको कॉंट्रोंस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टेडी के लिए मेरे बच्चों कुछ रिवियोज पूरे ओल अलवरे इंडिया से हैं मैं चाहता हूं क्यों आप से शेर करो अब हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें थैंक यू थैंक यू भच्छ